सार्वजनिक रूप से बोलने की कला डेल कारनेगी की पुस्तक श्याम द्वारा सुनाई गई अध्याए एक दर्शकों के सामने आत्म विश्वास हासिल करना दर्शकों की उपस्थिती में अकसर एक अजीब सी अनुभूती होती है यह कई आँखों की निगाहों से आगे बढ़ सकता है जो वक्ता की और मुड़ती है खास कर अगर वह खुद को लगातार उस नजर पर लोटने की अनुमती देता है अधिकांश वक्ता इसके प्रती एक अनाम रोमांच एक वास्त्विक चीज वातावरण में व्याप्त, मूर्थ, अप्रकट, अवर्णनिये के रूप में सचेत रहे हैं सभी लेखकों ने दर्शकों को प्रभावित करने में वक्ता की आँख की शक्ती का प्रमान दिया है यह प्रभाव जिस पर अब हम विचार कर रहे हैं, वह उस तस्वीर के विपरीध है जिस शक्ती से उनकी आँखें उस पर प्रभाव डाल सकती हैं खास कर इस से पहले की वह बोलना शुरू करे, वक्तरित्व की आंतरिक आग भड़कने के बाद दर्शकों की आँखों का सारा आतंक खत्म हो जाता है विलियम पिटेंजर, एक्स टेंपोर भाशन, सार्वजनिक भाशन के छात्र लगातार पूछते हैं मैं आत्म चेतना और उस डर पर कैसे काबू पा सकता हूँ, जो दर्शकों के सामने मुझे पंगू बना देता है क्या आपने कभी ट्रेन की खिडकी से देखने पर ध्यान दिया है कि कुछ घोडे ट्रैक के पास चर रहे हैं और गरजती कारों को देखने के लिए भी नहीं रुकते हैं, जबकि अगले रेलवे क्रॉसिंग पर एक किसान की पत्नी घबराई हुई, अपने डरे हुए घोडे को शांत करने की कोशिश कर रही होगी ट्रेन चली जाती है, आप उस घोडे का इलाज कैसे करेंगे जो पीछे के जंगल में कारों के चरने से डरता है, जहां उसने कभी भाप इंजन या आटो मोबाइल नहीं देखे होंगे, या जहां वह अकसर मशीनों को देखता है, वहां उसे चलाता या चराता है अपने आपको आत्म चेतना और भय से चुटकारा पाने के लिए होर्स सेंस का उपयोग करें, जितनी बार संभव हो दर्शकों का सामना करें, और आप जल्द ही शर्माना बंद कर देंगे किसी ग्रंत को पढ़कर आप कभी भी मंच के भय से मुक्ति नहीं पा सकते एक किताब आपको इस बारे में बहतरीन सुझाव दे सकती है कि पानी में खुद को कैसे बहतर तरीके से रखा जाए लेकिन देर सबेर आपको भीगना ही होगा, शायद आपका गला भी घोंट दिया जाए और आप आधे डरे हुए हों जिससे आपकी मौत हो जाए समुद्र के किनारे बहुत सारे गीले रहित सनान सूट पहने जाते हैं, लेकिन कोई भी उनमें तैरना नहीं सीखता डुबकी लगाना ही एक मात्र रास्ता है, दर्शकों के सामने बोलने का अभ्यास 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 दर्शकों के सभी डर को दूर कर देगा, जैसे तैराकी में अभ्यास से पानी में आत्म विश्वास और सुविधा पैदा होगी आपको बोल कर बोलना सीखना होगा प्रेरित पॉलूस हमें बताता है कि प्रत्येक मनुष्य को अपना उद्धार स्वयम करना होगा हम यहां केवल आपको यह सुझाव दे सकते हैं कि आप अपनी छलांग के लिए सबसे अच्छी तैयारी कैसे करें असली छलांग आपके लिए कोई नहीं उठा सकता डॉक्टर लिख सकता है लेकिन आपको दवा लेनी होगी यदि आप शुरुआत में मंच के डर से पेडित हैं तो निराश न हो एक सेवा निवरित ड्राय घोडे की तुलना में डैन पैच को पीड़ा होने की अधिक संभावना थी किसी मूर्ख को दर्शकों के सामने आने से कभी दुख नहीं होता क्योंकि उसकी क्षमता महसूस करने की क्षमता नहीं है एक ऐसा आगात जो एक सभ्य व्यक्ति को मार सकता है जल्द ही एक जंगली व्यक्ति पर ठीक हो जाता है हम जीवन के पैमाने पर जितना उपर जाते हैं दुख सहने की क्षमता उतनी ही अधिक होती है किसी न किसी कारण से कुछ मास्टर वक्ता कभी भी मंच के डर पर पूरी तरह काबू नहीं पापाते हैं लेकिन इस पर काबू पाने के लिए आपको कोई कसर नहीं छोड़नी होगी डैनियल वेबिस्टर अपनी पहली उपस्थिती में असफल रहे और उन्हें अपना भाशन समाप्त किये बिना अपनी सीट लेनी पड़ी क्योंकि वह घबराए हुए थे ग्लैड स्टोन अकसर किसी संबोधन की शुरुवात में आत्म चेतना से परेशान रहते थे सार्वजनिक रूप से बात करने से पहले बीचर हमेशा परेशान रहते थे लोहार कभी-कभी घोडे की नाक के चारों और रसी कसकर घुमा देते हैं और इस तरह थोड़ा दर्द पहुँचा कर उसका ध्यान जूते लगाने की प्रक्रिया से भटका देते हैं गिलास से हवा निकालने का एक तरीका पानी डालना है अपने विशय में लीन रहें जब आप बोल रहे हों तो लोहार के घरेलू सिध्धान्त को लागू करें यदि आप अपने विशय के बारे में गहराई से महसूस करते हैं तो आप कुछ और नहीं सोच पाएंगे एक आग्रता कम महत्वपूर्ण मामलों से ध्यान भटकाने की एक प्रक्रिया है जब आप एक बार मंच पर हों तो अपने कोट के कट के बारे में सोचने में बहुत देर हो चुकी है इसलिए आप जो कहने जा रहे हैं उस पर अपनी रुचि केंद्रित करें अपने भाशन सामग्री से अपने दिमाग को भरें और गिलास में पानी भरने की तरह यह काम करेगा अपने निराधार भय को दूर भगाओ आत्म चेतना स्वयम की अनुचित चेतना है और वितरण के उद्देश्य से स्वयम आपके विशय में गौण है न केवल दर्शकों की राय में बलकि यदि आप बुद्धिमान हैं तो अपने आप में भी किसी भी अन्य दृष्टिकोंड को रखने का अर्थ स्वयम को एक संदेश वाहक के बजाए एक प्रदर्शन करता के रूप में मानना है जिसके पास देने योग्य संदेश है क्या आपको एलबर्ट हबबार्ड का जबरदस्थ छोटा ट्रैक्ट ए मैसेज टू गार्सिया याद है युवा ने अपने आपको उस संदेश के अधीन कर लिया जो उसने दिया था ऐसा ही आपको भी करना चाहिए जितना द्रिड संकल्प आप जुटा सकते हैं अपने मन को स्वयम के विचारों से भरना सरा सरा हंकार है जबकि इससे भी बड़ी चीज सत्य है इसे अपने आप से सकती से कहें और अपनी आत्म चेतना को शर्म सार करके शांत कर दें यदि थेटर में आग लग जाती है तो आप मंच पर दोड सकते हैं और बिना किसी आत्म चेतना के दर्शकों को चिल्ला कर निर्देश दे सकते हैं क्योंकि आप जो कह रहे थे उसका महत्व आपके मन से सभी डर के विचारों को बाहर निकाल देगा खराब काम करने के डर से होने वाली आत्म चेतना से कहीं अधिक बुरा अच्छा करने की धारणा से होने वाली आत्म चेतना है महानता का पहला लक्षन वह है जब कोई व्यक्ति महान दिखने और कार्य करने का प्रयास नहीं करता। इससे पहले कि आप अपने आपको एक आदमी कह सकें। किपलिंग हमें आश्वासन देते हैं। आपको बहुत अच्छा नहीं दिखना चाहिए और नहीं बहुत बुधिमान बात करनी चाहिए। कोई भी चीज इतनी अच्छी तरह से खुद को विज्यापित नहीं करती जितनी दंब, कोई व्यक्ती स्वयम से इतना भरा हो सकता है कि वह खाली हो जाए। वोल्टेर ने कहा हमें आत्म प्रेम को छिपाना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं किया जा सकता। आप इसे सच मानते हैं क्योंकि आपने दूसरों में अत्यधिक आत्म प्रेम को पहचान लिया है। यदि आपके पास यह है तो दूसरे इसे आप में देख रहे हैं। इस दुनिया में स्वयम से भी बड़ी चीजें हैं और उनके लिए काम करने में स्वयम को भुला दिया जाएगा। या जो बेहतर है उसे केवल इसलिए याद रखा जाता है ताकि हमें उच्चतर चीजों की और जीतने में मदद मिल सके। कहने को कुछ है कई वक्ताओं के साथ समस्या ये है कि वे दर्शकों के सामने अपना दिमाग खाली रख कर जाते हैं। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि प्रकृती, निर्वात से घ्रणा करते हुए उन्हें निकट्तम उपियोगी चीज से भर देती है, जो आम तौर पर होता है। मुझे आश्चर्य है कि क्या मैं यह सही कर रहा हूं। मेरे बाल कैसे दिखते हैं। मुझे पता है कि मैं असफल हो जाओंगा। उनकी भविश्य सूचक आत्माए निश्चित रूप से सही होंगी। आत्म विश्वास हासिल करने के लिए अपने विश्य में तलीन रहना ही पर्याप्त नहीं है। आपके पास आत्म विश्वासी होने के लिए कुछ होना चाहिए। यदि आप बिना किसी तैयारी या अपने विश्य के पूर्व ज्यान के बिना दर्शकों के सामने जाते हैं तो आपको सचेत रहना चाहिए, आपको अपने दर्शकों का समय चुराने में शर्मानी चाहिए अपने आपको तयार करें, जाने कि आप किस बारे में बात करने जा रहे हैं और सामान्य तोर पर आप इसे कैसे कहने जा रहे हैं पहले कुछ वाकियों पर पूरी तरह से काम करें ताकि आपको शुरुआत में शब्द ढूंडने में परिशानी न हो अपने विशय को अपने सुनने वालों से बहतर जाने और आपको डरने की कोई बात नहीं है सफलता के लिए तैयारी करने के बाद इसकी उम्मीद करें अपने व्यवहार को मामूली रूप से आश्वस्त होने दें लेकिन सबसे बढ़कर अपने भीतर से मामूली आत्मविश्वास से भरे रहें अतियात्म विश्वास बुरा है, लेकिन विफलता की पूर्व सूचना को सहन करना और भी बुरा है, क्योंकि एक साहसी व्यक्ति अपने व्यवहार से ध्यान आकरशित कर सकता है, जबकि एक खरगोश जैसा कायर व्यक्ति आपदा को आमंत्रित करता है। विनम्रता कोई व्यक्तिगत छूट नहीं है जिसे हमें दूसरों की उपस्थिती में पेश करना चाहिए। इस पुरानी व्याख्या के विरुद्ध सबसे स्वस्थ आधुनिक प्रतिक्रिया हुई है। इर्विंग ने एक बार चार्ल्स डिकेंस के सम्मान में दिये गए रात्रिभोज में उनका परिचय कराया था। अपने भाशन के बीच में इर्विंग जिंचके, शर्मिंदा हुए और अजीब तरीके से बैठ गए। अपने बगल में बैठे एक मित्र की और मुड़ते हुए उन्होंने कहा। वहाँ, मैंने तुमसे कहा था कि मैं असफल हो जाओंगा और मैं असफल हो गया। यदि आपको विश्वास है कि आप असफल होंगे, तो आपके लिए कोई उम्मीद नहीं है। आप करेंगे। अपने आपको इस विचार से मुक्त करो कि मैं धूल में पड़ा एक बिचारा कीडा हूँ। आप अनंत क्षमताओं वाले भगवान हैं। यदि मन हो तो सभी चीजें तयार हैं। चील चेहरे पर बादल रहित सूरज को देखती है। अपने श्रोताओं पर प्रभुत्व स्थापित करें सार्वजनिक भाशन में बिजली की तरह एक सकारात्मक और एक नकारात्मक शक्ती होती है। या तो आप या आपके दर्शकों के पास सकारात्मक कारक होगा। आत्म निर्देशन की अपनी सारी शक्ती को बुलाएं और याद रखें कि यद्यपी आपके श्रोता आपसे कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। सत्य आप दोनों से अधिक महत्वपूर्ण हैं क्योंकि यह शाश्वत है। यदि आपका मन इसके नेत्रित्व में डगमगा गया, तो तलवार आपके हाथ से गिर जाएगी। एक भीड या यहां तक कि लोगों के एक छोटे समुह को निर्देश देने, नेत्रित्व करने या प्रेरित करने में सक्षम होने की आपकी धारणा आपको बहुत बड़ी अशिष्टा के रूप में भैभीत कर सकती है, जैसा कि वास्तव में हो सकता है, लेकिन एक बार बोल आपको ठेस नहीं पहुंचाएंगे. यदि लिवरपूल में बीचर ने वायर स्क्रीन के पीछे बात की होती, तो उन्होंने दर्शकों को उन अति परिपक्व मिसाइलों को फेंकने के लिए आमंतरित किया होता, जिनसे वे भरी हुई थी, लेकिन वे एक आदमी था, उसने निडर होकर अपने विरोधी श्रोताओं का सामना किया और उन्हें जीत लिया. अपने दर्शकों का सामना करते समय एक क्षण रुकें और उन्हें सौ से अधिक अवसरों पर देखें, जिन में से एक वे चाहते हैं कि आप सफल हों, क्योंकि कौन आदमी इतना मूर्ख है कि अपना समय, शायद अपना पैसा इस उम्मीद में बर्बाद कर दे कि आप बातचीत करके उसका निवेश बर्बाद कर देंगे. नीरस, समापन संकेत शुरू करने में जल्दबाजी न करें. जल्दबाजी नियंतरण की कमी को दर्शाती है. माफी न मांगे. ये आवश्यक नहीं होना चाहिए. और यदि ऐसा है, तो इससे मदद नहीं मिलेगी. आगे सीधे बढ़ो. गहरी सांस लें, आराम करें और शांत बातचीत के लहजे में बातचीत शुरू करें जैसे कि आप किसी बड़े दोस्त से बात कर रहे हों. आपको यह उतना बुरा नहीं लगेगा जितना आपने सोचा था. वास्तव में यह ठंडी डुबकी लगाने जैसा है. आपके अंद के बाद अपने विचार सोचने पर मजबूर करना सबसे बड़ी खुशी है जिसे आप कभी भी जान सकते हैं. इससे डरने के बजाए आपको उतना ही चिंतित होना चाहिए जितना की लोमडी अपने पटे को खींचती है या रेस के घोडे अपनी लगाम को खींचते हैं. इ ज़िदी आपके घुटने कापते हैं तो अपने दर्शकों का साहस पूर्वक सामना करें. उन्हें रोकें. आपके दर्शकों में आपकी और आप जिस उद्देश्य का प्रतिनिधित्व करते हैं उसकी कुछ जीत नहित है. जाओ, इसे जीतो. मान लीज़िए कि Charles Martell Tours में सार्सेन पर हथोड़ा चलाने से डर्ते थे. मान लीज़िए कि कोलंबस को अग्यात पश्चिम में जाने का डर था. मान लीज़िए कि हमारे पूर्वज systems जोर्ज तृतिये के अत्याचार का विरोध करने में बहुत दर्पोक थे. मान लीज़ कि कोई भी व्यक्ति जिसने कभी कोई सार्थक कार्य किया वह कायर रहा हो. दुनिया की प्रगतिक अश्रे उन लोगों को जाता है जिन्होंने साहस किया है और आपको उस प्रभावी शब्द को बोलने का साहस करना चाहिए जिसे बोलने के लिए आपके दिल में अक्सर एक वाक्य बोलने के लिए साहस की आवश्यक्ता होती है लेकिन याद रखें कि लोग उन लोगों के लिए कोई समारक नहीं बनाते हैं और नहीं उनकी प्रशंसा करते हैं जो वह करने से डरते हैं, जो वह कर सकते हैं क्या यह सब असहानुभूती पूर्ण हैं? क्या आप कहते हैं? यार, तुम्हें सहानुभूती की नहीं, बलकि एक धक्के की जरूरत है किसी को संदेह नहीं है कि स्वभाव और घबराहट और बीमारी और यहां तक की प्रशंसनिय विनम्रता, अकेले या संयुक्त रूप से दर्शकों के सामने वक्ता के गाल को फड़कने का कारण बन सकती है लेकिन किसी को भी संदेह नहीं हो सकता है कि लाड़ प्यार इस कमजोरी को बढ़ा देगा जीत निडर मनहस्थिती में निहित है प्रो वाल्टर डील स्कॉट कहते हैं व्यवसाय में सफलता या विफलता मानसिक क्षमता से भी अधिक मानसिक दृष्टिकोंड के कारण होती है भय की मनोवृत्ति को दूर भगाएं आत्म विश्वास पूर्ण मनोवृत्ति को अपनाएं और याद रखें कि इसे हासिल करने का एक मात्र तरीका इसे हासिल करना है इस आधार अध्याय में हमने अनुसरन करने योग्य बहुत सी बातों को सपष्ट करने का प्रयास किया है इन में से कई विचारों को अधिक विशिष्ट तरीके से प्रवर्धित और लागू किया जाएगा लेकिन इन सभी अध्यायों के माध्यम से एक कलापर जो श्री मान ग्लैड स्टोन को सारवजनिक प्रेस से अधिक शक्तिशाली माना जाता है उचित आत्म विश्वास का स्वर बार-बार बजना चाहिए अध्याय दो एक रिस्ता का पाप एक दिन एक रूपता से एन्नुई का जन्म हुआ मोटे वर्षों के साथ हमारी अंग्रेजी इतनी बदल गई है कि कई शब्द अब मूल अर्थ से कहीं अधिक अर्थ देते हैं यह नीरस शब्द के बारे में सत्य है एक ही स्वर होने से इसका अर्थ अधिक व्यापक रूप से विविधता का अभाव हो गया है नीरस वक्ता न केवल समान मात्रा और स्वर की पिछ में बोलता है बलकि हमेशा एक ही जोर, एक ही गती, एक ही विचार का उप्योग करता है या विचार को पूरी तरह से दूर कर देता है एक रस्ता, सार्वजनिक वक्ता का प्रमुख और सबसे आम पाप कोई अपराद नहीं है, ये चूक का पाप है क्योंकि इसमें प्रार्थना पुस्तक की स्वीकारोक्ती के अनुसार जीना शामिल है हमने उन चीजों को अधूरा छोड़ दिया है, जो हमें करनी चाहिए थी, हो गया एमर्सन कहते हैं, कला का गुण वैराग्य में निहित है, एक वस्तु को शर्मनाक विविधता से अलग करने में ये वही है, जो नीरस वक्ता करने में विफल रहता है वह एक विचार या वाक्यांश को दूसरे से अलग नहीं करता है, विस सभी एक ही तरीके से व्यक्त किये जाते हैं आपको यह बताना कि आपकी वानी नीरस है, आपके लिए बहुत कम मायने रख सकता है इसलिए आईए हम जीवन के अन्यक शेत्रों में नीरस्ता की प्रकृती और अभिशाप को देखें फिर हम अधिक पूरी तरह से समझेंगे कि यह एक अन्य था अच्छी वानी को कैसे नश्ट कर देगा यदि निकटवर्ती अपार्टमेंट में विक्टरोला बार-बार केवल तीन चैनों को पीसता है तो यह मान लेना काफी सुरक्षित है कि आपके पडोसी के पास कोई अन्य रिकॉर्ड नहीं है यदि कोई वक्ता अपनी कुछ ही शक्तियों का उप्योग करता है तो यह स्तथ्य की ओर स्पष्ट रूप से इंगित करता है कि उसकी शेश शक्तियां विक्सित नहीं है एक रस्ता हमारी सीमाओं को उजागर करती है पीडित पर इसके प्रभाव में एक रस्ता वास्तव में घातक होती है यह गालों से फूल और आँखों से चमक को उतनी ही तेजी से खत्म कर देती है जितनी तेजी से पाप करती है और अक्सर दुष्टता की ओर ले जाती है सबसे बुरी सजा जिसे मानव प्रतिभा कभी इजाद कर पाई है वह है अत्यधिक एक रस्ता एकांत कारावास मेज पर एक कंचा बिछाएं और दिन के 18 घंटे कुछ न करें बलकि उस कंचे को एक बिंदू से दूसरे बिंदू पर और फिर वापस बदलें और यदि आप लंबे समय तक जारी रखेंगे तो आप पागल हो जाएंगे तो यह चीज जो जीवन को छोटा कर देती है और हमारी जेलों में सबसे क्रूर सज्जाओं के रूप में उप्योग की जाती है वह चीज है जो भाशन के पूरे जीवन और शक्ति को नश्ट कर देगी इससे बचें क्योंकि आप एक घातक सुस्त बोर से दूर रहेंगे निश्क्री अमीरों के पास आधा दर्जन घर हो सकते हैं वे प्रिथवी के चारों कोनों से एकत्र किये गए सभी प्रकार के खाद्य पदार्थों का प्रबंधन कर सकते हैं और अपनी इच्छा नुसार अफ्रीका या अलास्का के लिए रवाना हो सकते हैं लेकिन गरीबी से तरस्त व्यक्ति को पैदल चलना पड़ता है या सडक पर कार लेनी पड़ती है उसके पास नौका, ओएंटो या विशेश ट्रेन का विकल्प नहीं होता है उसे अपने जीवन का अधिकांश हिस्सा श्रम में बिताना होगा और खाद्य बाजार की मुख्य वस्तूँ से संतुष्ट रहना होगा एक रसता दरिद्रता है, चाहे वाणी में हो या जीवन में जिस प्रकार व्यवसाई अपनी संपत्ती बढ़ाने के लिए परिश्रम करता है उसी प्रकार अपनी वाणी की विविधता बढ़ाने का प्रयास करें पक्षियों के गीत, जंगल के किनारे और पहाड नीरस नहीं है बलकि भूरे पत्थरों की लंबी कतारें और पक्की सड़कों की मीलों लंबी कतारें बहुत समान है प्रकृती अपनी संपता में हमें अनंत विविधता प्रदान करती है मनुष्य अपनी सीमाओं के कारण प्रायह नीरस होता है भाशन देने के अपने तरीकों में प्रकृती की ओर वापस लोटें विविधता की शक्ती उसके आनंद देने वाले गुण में निहित है उदाहरण के लिए दुनिया की महान सच्चाईयों को अकसर आकरशक कहानियों Less Miserables में समाहित किया गया है यदि आप पुरुषों को सिखाना या प्रभावित करना चाहते हैं तो आपको पहले या आखिरी में उन्हें खुश करना होगा पियानों पर एक ही स्वर को बार बार बजाएं इससे आपको एक रस्ता के अप्रिय जगजोड देने वाले प्रभाव का कान पर कुछ अंदाजा हो जाएगा शब्दकोश नीरस को ठकाव के परियाय के रूप में परिभाशित करता है यह इसे हलके ढंक से कह रहा है यह परिशान करने वाला है डिपार्टमेंटल स्टोर का राजकुमार केवल एक ही धुन बजाकर जनता को निराश नहीं करता है आओ मेरा सामान खरीदो वह 125,000 डॉलर के और प्रस्तुती देता है और प्रसन्न लोग स्वाभाविक रूप से खरीदारी के मूड में आ जाते हैं एक रस्ता पर कैसे विजय प्राप्त करें हम अपने वाड्रोप को फिर से तैयार करके पोशाक में एक रस्ता को दूर करते हैं हम अपनी वानी की शक्तियों को बढ़ा कर वानी में एक रस्ता से बचते हैं हम अपने उपकरणों को बढ़ा कर अपनी बोलने की शक्ति को बढ़ाते हैं। बढ़ाई के पास एक इमारत के कई हिस्सों का निर्मान करने के लिए विशेश उपकरण होते हैं। औरगेनिस्ट के पास कुछ कुण्जियां और स्टॉप होते हैं जिनका उप्योग वह अपने सामन जस्य और प्रभाव उत्पन करने के लिए करता है। इसी तरह वक्ता के पास कुछ यंत्र और उपकरण होते हैं, जिनके द्वारा वह अपना तर्क तैयार करता है, भावनाओं से खेलता है और अपने श्रोताओं के विश्वासों का मार्क दर्शन करता है. आपको इन उपकरणों की एक अवधारना देना और उनका उपयोग करना सीखने में व्यावाहरिक मदद देना ततकाल निम्नलिखित अध्याईयों का उद्देश्य है. इसराईल के बच्चे लिमोसिन में रेगिस्तान में क्यो नहीं घूमते थे? और नूह के पास जहाज पर चलती-फिरती तस्वीरें और बात करने वाली मशीने क्यो नहीं थी? वे कानून जो हमें आउंटो मोबाइल चलाने, चलती फिरती तस्वीरें बनाने या विक्टरोला पर संगीत बनाने में सक्षम बनाते हैं वे तब भी उतने ही अच्छे ढंग से काम करते जितने आज करते हैं यह कानून की अज्ञानता ही थी जिसने युगों युगों तक मानवता को हमारी आधुनिक सुविधाओं से वंचित रखा कई वक्ता अभी भी अपने भाशन में ओंटो मोबाइल या ओवर लैंड एक्स्प्रेस विधियों का उपयोग करने के बजाए बैल गाड़ी विधियों का उपयोग करते हैं वे बोलने में दक्षता लाने वाले कानूनों से अनभिजन हैं जिस हद तक आप उन कानूनों का सम्मान करते हैं और उनका उपयोग करते हैं जिनकी हम जाँच करने जा रहे हैं और सीखते हैं कि उनका उपयोग कैसे करना है आपके बोलने में दक्षता और ताकत होगी और जिस हद तक आप उनकी उपेक्षा करेंगे आपकी बातचीत कमजोर और अप्रभावी होगी हम आपको इन सिद्धान्तों की वास्तविक कामकाजी निपुन्टा की आवश्यक्ता के बारे में पूरी तरह से प्रभावित नहीं कर सकते हैं वे सफल बोलने की नीव हैं नेपोलियन ने कहा अपने सिद्धान्तों को सही करें और बाकी सब विस्तार का विशय है मरे हुए घोडे पर जूता लगाना बेकार है और ईसाई जगत के सभी अच्छे सिद्धान्त कभी भी मरे हुए घोडे से जीवन्त भाशन नहीं देंगे तो यह समझ लें कि सार्वजनिक रूप से बोलना कुछ मृत नियमों में महारत हासिल करने का मामला नहीं है सार्वजनिक भाशन का सबसे महत्वपूर्ण नियम सत्य, बल, भावना और जीवन की आवश्यक्ता है बाकी सब भूल जाओ, लेकिन यह नहीं जब आप अगले कुछ अध्यायों में उल्लिखित भाशन की यांत्रिकी में महारत हासिल कर लेंगे तो आप एक रस्ता से परेशान नहीं होंगे इन सिध्धान्तों का पूरा ज्यान और उन्हें लागू करने की क्षमता आपको अपनी अभिव्यक्ति की शक्तियों में काफी विविधता प्रदान करेगी लेकिन उनके बारे में सोचने या पढ़ने से उन पर महारत हासिल और लागू नहीं की जा सकती आपको अभ्यास करना होगा, अभ्यास करना होगा, अभ्यास करना होगा यदि कोई भी आपकी बात नहीं सुनेगा, तो अपनी बात सुने आपको हमेशा अपना सबसे अच्छा आलोचक और सबसे गंभीर आलोचक बनना चाहिए निम्नलिखित अध्यायों में हमने जो तक्नीकी सिद्धांत बताए हैं वे हमारी अपनी मनमानी रचनाय नहीं हैं वे सभी उन प्रथाओं पर आधारित हैं जिन्हें अच्छे वक्ता और अभिनेता अपना प्रभाव प्राप्त करने के लिए स्वाभाविक रूप से और अंजाने में या निर्देश के तहत अपनाते हैं विद्यार्थी को यह चेतावनी देना व्यर्थ है कि उसे स्वाभाविक होना चाहिए स्वाभाविक होना नीरस होना हो सकता है आर्कटिक में कुछ छोटे बीज और एसिड टैंग वाली छोटी स्ट्रॉबेरी एक प्राकृतिक बेरी है लेकिन इसकी तुलना उस उन्नत किस्म से नहीं की जा सकती जिसका आनंद हम यहां लेते हैं चट्टानी पहाडी पर बौना ओक प्राकृतिक है लेकिन सम्रिद्ध नम निचली भूमी में पाए जाने वाले खूबसूरत पेड की तुलना में एक घटिया चीज है प्राकृतिक बने लेकिन अपने प्राकृतिक उपहारों में तब तक सुधार करें जब तक आप आदर्श के करीब न पहुँच जाएं क्योंकि हमें फल, पेड और वानी में आदर्श प्रकृति के लिए प्रयास करना चाहिए प्रश्न और अभ्यास अध्याय तीन जोर और अधीनता के माध्यम से दक्षिता एक शब्द में कहें तो जोर देने का सिध्धान्त किसी विशेश नियम को याद रखने से नहीं, बलकि किसी विशेश भावना से परिपूर्ण होने से ही इसका सर्वोत्तम पालन किया जाता है जो बंदूक बहुत अधिक बिखेरती है, वह पक्षियों को नहीं पकड़ती यही सिध्धान्त वानी पर भी लागू होता है जो वक्ता किसी वाक्य में बेतर्तीब धंक से अपना बल और जोर लगाता है, उसे परिणाम नहीं मिलेंगे प्रत्येक शब्द विशेश महत्व का नहीं होता, इसलिए केवल कुछ शब्दों पर ही जोर देने की आवश्यक्ता होती है आप मास्चूसेट्स और मिनिये पोलिस कहते हैं, आप प्रत्येक अक्षर पर समान रूप से जोर नहीं देते हैं लेकिन उच्चारण वाले अक्षर पर जोर से प्रहार करते हैं और महत्वहीन अक्षर पर जल्दी करते हैं अब आप इस सिध्धान्त को वाक्य बोलने में क्यों नहीं लागू करते हैं? कुछ हद तक आप ऐसा करते हैं? सामान रे बोल चाल में, लेकिन क्या आप सार्वजनिक चर्चा में हैं? यह वहाँ है कि जोर की कमी के कारण होने वाली एक रस्ता बहुत दर्दनाक रूप से स्पष्ठ है जहां तक जोर देने का सवाल है, आप औसत वाक्य को सिर्फ एक बड़ा शब्द मान सकते हैं, जिसमें महत्वपूर्ण शब्द उच्चारन वाला शब्दांश हो सकता है निम्न लिखित पर ध्यान दें, भाग्य संयोग का विशय नहीं है, ये पसंद का सवाल है आप प्रत्येक शब्दांश पर समान रूप से जोर देते हुए मा से चू सेट भी कह सकते हैं, जैसा कि पिछले वाक्यों में प्रत्येक शब्द पर समान रूप से जोर देने के लिए है जोर से बोल कर देखो, नीसंदेह आप नियती पर जोर देना चाहेंगे, क्योंकि यह आपकी घोषणा में मुख्य विचार है, और आप न करने पर भी कुछ जोर देंगे अन्य था आपके श्रोता सोच सकते हैं कि आप इस बात की पुष्टी कर रहे हैं कि नियती संयोग का विशय है हर तरह से आपको अवसर पर जोर देना चाहिए, क्योंकि यह कथन के दो बड़े विचारों में से एक है मौका पर जोर देने का एक और कारण यह है कि अगले वाक्य में इसकी तुलना विकल्प से की जाती है जाहिर है, लेखक ने जान बूज कर इन विचारों की तुलना की है, ताकि वे अधिक सशक्त हो सकें और यहां हम देखते हैं कि विरोधा भास जोर देने वाले सबसे पहले उपकरणों में से एक है एक सारवजनिक वक्ता के रूप में आप अपनी आवाज के साथ विरोधा भास पर जोर देने में सहायता कर सकते हैं यदि आप कहते हैं, मेरा घोडा काला नहीं है, तुरंत कौन सा रंग दिमाग में आता है? सफेद, स्वाभाविक रूप से, काले के विपरीथ है. यदि आप इस विचार को सामने लाना चाहते हैं कि भाग्य पसंद का मामला है, तो आप पहले यह कहकर अधिक प्रभावी ढंग से ऐसा कर सकते हैं कि नियती मौका का मामला नहीं है. जब आप कहते हैं मेरा घोड़ा काला नहीं है तो क्या घोड़े के रंग का हम पर अधिक प्रभाव नहीं पड़ता वह सफेध हैं कि तुलना में यह तब होगा जब आप केवल यह कहते हुए सुनेंगे कि आपका घोड़ा सफेध है कथन के दूसरे वाक्य में केवल एक महत्वपूर्ण शब्द विकल्प है यह एक ऐसा शब्द है जो चर्चा किये जा रहे विशय की गुणवत्ता को सकारात्मक रूप से परिभाशित करता है और उन पंक्तियों के लेखक इसे सशक्त रूप से सामने लाना चाहते थे बहुत अधिक बल से प्रहार करें लगभग हर वाक्य में कुछ माउंटेन पीक शब्द हैं जो बड़े महत्वपूर्ण विचारों का प्रतिनिधित्व करते हैं जब आप शाम का अखबार उठाते हैं तो आप एक नजर में बता सकते हैं कि कौन से महत्वपूर्ण समाचार लेख हैं संपादक को धन्यवाद वह हांग कांग में होल्डप के बारे में उसी आकार में नहीं बताता जैसा वह आपके ग्रह शहर में पांच फायर मैन की मौत की रिपोर्ट करने के लिए उप्योग करता है बोल्ड रिलीफ में जोर दिखाने के लिए आकार का प्रकार उसका उपकरण है वह कभी-कभी दिन भर की चौकाने वाली खबरों को लाल सुर्खियों में भी सामने लाता है यह भाशन निर्मान के लिए एक वरदान होगा यदि वक्ता उसी तरह अपने दर्शकों का ध्यान केंद्रित रखेंगे और केवल महत्वपूर्ण विचारों का प्रतिनिधित्व करने वाले शब्दों पर जोर देंगे औसत वक्ता प्रत्येक शब्द पर लगभग समान मात्रा में जोर देते हुए नियती पर पूर्वगामी पंक्तियाओं प्रस्तुत करेगा यह कहने के बजाए यह पसंद का मामला है वह यह कहेगा यह पसंद का मामला है या यह पसंद का मामला है दोनों ही समान रूप से बुरे हैं दे नियू यॉर्क सन के मशहूर समपादक चार्ल्स डाना ने अपने एक समबाददाता से कहा कि अगर वह सड़क पर जाएं और देखें कि कोई कुट्टा किसी आदमी को काट रहा है तो उस पर ध्यान न दें। दसन ऐसी महत्वहीन घटनाओं पर अपने पाठकों का समय और ध्यान बरबाद नहीं कर सकता था। लेकिन श्रीमान ने कहा डाना यदि आप किसी आदमी को कुट्टे को काटते हुए देखते हैं तो जल्दी से कारियाले वापस जाए और कहानी लिखें बेशक ये खबर है ये असामान्य है। अब जो वक्ता कहता है कि यह पसंद का मामला है वह उन चीजों पर बहुत अधिक जोर दे रहा है जो महानगरिये पाठकों के लिए कुट्टे के काटने से ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है और जब वह पसंद पर जोर देने में विफल रहता है तो वह उस रिपोर्टर क की तरह होता है जो उपर चला गया आदमी एक कुट्टे को काट रहा है आदर्श वक्ता अपने बड़े शब्दों को पहाड की चोटियों की तरह खड़ा कर देता है उसके महत्वहीन शब्द जलधारा की तरह डूबे हुए हैं उनके बड़े विचार विशाल बांज व्र का मामला है हाल ही में न्यू यॉर्क अमेरिकन ने आर्थर ब्रिजबेन का एक संपाद किये छापा निम्न लिखित पर ध्यान दें उसी प्रकार में मुद्रित करें जैसा की यहां दिया गया है हम नहीं जानते कि जब राष्ट्रपती को वह संदेश मिला तो उन्होंने क्य सोचा या जब हाथी ने चूहे को देखा तो उन्होंने क्या सोचा लेकिन हम यह जानते हैं कि राष्ट्रपती ने क्या किया थौट और डी आईडी शब्द तुरंत पाठक का ध्यान आकरशित करते हैं क्योंकि वह दूसरों से भिन्न हैं विशेश रूप से इसलिए नहीं कि वे बड़े हैं यदि इस वाक्य के बाकी सभी शब्दों को उनके आकार से दस गुना बड़ा कर दिया जाए और डी आईडी और थौट को उनके वर्तमान आकार में रखा जाए तो भी वे सशक्त होंगे क्योंकि भिन्न रॉबर्ट चेंबर्स के उपन्यास दी बिजनेस आफ लाइफ से निम्न लिखित को लें आपके पास जो शब्द हैं वे सभी सशक्त हैं क्योंकि उन्हें अलग-अलग बनाया गया है उसने क्रोधित आश्चर्य से उसकी ओर देखा ठीक है आप इसे क्या कहेंगे अगर इस चीज का दोशी होता जिसके लिए तुमने मुझ पर आरोप लगाया है तो मैंने जो किया वह कायरता पूर्ण होता अन्य था यह उचित है एक फिफ्ट इवेन्यू बस मिनिसिंग फोर्ड न्यू यॉर्क तक ध्यान आकरशित करेगी जबकि बैल टीमों में से एक जो अकसर वहां से गुजरती है वह फिफ्ट इवेन्यू पर ध्यान आकरशित करेगी किसी शब्द को प्रभावशाली बनाने के लिए उसे उसके आसपास के शब्दों को बोलने के तरीके से अलग तरीके से पेश करें यदि आप उची आवाज में बात कर रहे हैं तो जोड़दार पर अपने जोड़दार विचारों को कम स्वर में लें विभक्ति, भावना, विराम, पिच का परिवर्तन, गती का परिवर्तन पर अध्याय पढ़ें। इन में से प्रत्येक विस्तार से समझाएगा कि एक निश्चित सिध्धान्त के उप्योग के माध्यम से जोर कैसे प्राप्त किया जाए। हालां कि इस अध्याय में हम जोर देने के केवल एक ही रूप पर विचार कर रहे हैं। महत्वपूर्ण शब्द पर बल लगाना और महत्वहीन शब्दों को अधीन करना। मत भूलिये, यह मुख्य तरीकों में से एक है जिसे आपको अपने प्रभाव प्राप्त करने के लिए लगातार नियोजित करना चाहिए। आईए हम जोर को जोर के साथ भ्रमित न करें। चिल्लाना, इमानदारी, बुद्धिमत्ता या भावना का प्रतीक नहीं है। जिस प्रकार का बल हम सशक्त शब्द पर लागू करना चाहते हैं, वह पूरी तरह से भौतिक नहीं है। सच है, जोरदार शब्द अधिक जोर से बोला जा सकता है या इसे अधिक धीरे से बोला जा सकता है, लेकिन वानचित वास्तविक गुण, तीवरता, इमानदारी है। यह भीतर से बाहर से आना चाहिए। कल रात एक वक्ता ने कहा, इस देश का अभिशाप शिक्षा की कमी नहीं है, यह राजनीती है। उन्होंने अभिशाप, अभाव, शिक्षा, राजनीती पर जोर दिया। अन्य शब्दों पर जल्दबाजी की गई और इस प्रकार उन्हें कोई तुलनात्मक महत्व नहीं दिया गया। जब उसने गुस्से से अपने हाथ एक साथ पटक दिये, तो राजनीती शब्द बड़ी भावना के साथ फूट पड़ा। उनका जोर सही भी था और सशक्त भी। उन्होंने हमारा सारा ध्यान इस ए, औफ, इट्स जैसे शब्दों पर केंद्रित करने के बज रैकिंग पारलर का दौरा करने में अपना समय बिताया। एक वक्ता के लिए अपने श्रोताओं का ध्यान आकरशित करने का केवल एक ही बहाना है। उसके पास उनके लिए या तो सच्चाई होनी चाहिए या मनोरंजन। यदि वह छोटी-छोटी बातों में उनका ध्यान भटकाएगा तो वाल स्ट्रीट और गगन चुम्बी इमारतों के महत्व के शब्दों तक पहुँचने पर उनमें न तो जीवंतता बचेगी और नहीं इच्छा। आप अपनी रोजमर्रा की बातचीत में इन छोटे-छोटे शब्दों पर ध्यान नहीं देते। क्योंकि आप बातचीत में बोर नहीं हैं? मंच पर रोजमर्रा के भाशन की सही पद्धती लागू करें। जैसा कि हमने अन्यत्र देखा है, सारवजनिक रूप से बोलना काफी हद तक विस्तृत बातचीत के समान है। कभी-कभी अधिक जोर देने के लिए किसी शब्द के हर एक अ पर लागू किया जाना चाहिए। यह विशेश ध्यान आकर्शित करने के लिए एक अच्छा उपकरण है और यह एक मनभावन विविधता प्रदान करता है। पैट्रिक हेंरी के उल्लेखनिय चर्मोत कर्श को बहुत प्रभावी ढंक से प्रस्तुत किया जा सकता है। जिसे चुना जा सकता है। हमें जो कीमत चुकानी होगी, जो बलिदान हमें देना होगा, जो बोज हमें उठाना होगा, जो हमले हमें सहने होंगे, यह जानते हुए भी कि हमें कितनी कीमत चुकानी होगी, फिर भी हम भरती होते हैं और हम युद्ध के लिए भरती होते हैं, क्योंकि हम अपने उद्देश्य के न्याय को जानते हैं और हम इसकी निश्चित विजय को भी जानते हैं अल्बर्ट जे द्वारा पास प्रॉस्पेरिटी अराउंड से बेवरिज, प्रोग्रेसिव पार्टी के शिकागो राष्ट्रिय सम्मेलन से पहले किसी एक शब्द पर जोड़ देकर उसके विपरी तार्थक का सुझाव देने की प्रवृत्ती होती है ध्यान दें कि निम्न लिखित वाक्य में केवल अलग-अलग शब्दों पर जोड़ देने से अर्थ कैसे बदल जाता है सशक्त शब्दों के पूरक के लिए कोष्ट की अभिव्यक्तियों की वास्तव में आवश्यक्ता नहीं होगी मैं इस वसंत में एक घर खरीदने का इरादा रखता हूँ भले ही आपने ऐसा नहीं किया हो मैं इस वसंत में एक घर खरीदने का इरादा रखता था लेकिन किसी कारणवश ऐसा नहीं हुआ मेरा इरादा इस वसंत में एक घर खरीदने का था पहले की तरह किराय पर लेने के बजाए इस वसंत में मेरा इरादा एक घर खरीदने का था आटो मोबाइल नहीं मेरा इरादा इस वसंत में अगले वसंत के बजाए एक घर खरीदने का था जब अख़बारों में किसी बड़े युद्ध की खबर आती है तो वे बार-बार उन ही तथियों पर जोर नहीं देते वे नई जानकारी या नया जुकाव प्राप्त करने का प्रयास करते हैं जो समाचार सुभ़ के संसकरण में महत्वपूर्ण स्थान रखता है वह दोपहर के बाद के संसकरण में एक छोटे से स्थान पर सिमट कर रह जाएगा हम नए विचारों और नए तथियों में रुची रखते हैं यह सिद्धान्त आपके जोर को निर्धारित करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमी का निभाता है जब तक आप उस पर अतिरिक्त जोर देना न चाहें, एक ही विचार पर बार-बार जोर न दें सीनेटर थस्टन ने प्रिष्ट पचास पर अपने भाशन में बल पर अधिक्तम जोर देने की इच्छा जताई ध्यान दें कि कैसे बल पर बार-बार जोर दिया जाता है हाला कि एक सामान्य नियम के रूप में नया विचार, नया जुकाव चाहे किसी युद्ध की अखबार की रिपोर्ट में हो या किसी वक्ता द्वारा अपने विचारों का प्रतिपादन जोरदार होता है निम्न लिखित चैन में बड़ा जोरदार है क्योंकि यह नया विचार है सभी मनुष्यों के पास आँखें होती हैं लेकिन यह आदमी बड़ी आँख की मांग करता है बड़ी आँखों वाला यह आदमी कहता है कि वह नदियों या हवाई जहाज के लिए सुरक्षा उपकरणों की नहीं बलकि नए सितारों और सूरज की खोज करेगा नए तारे और सूरज शायद ही बड़े शब्द जितने सशक्त हों क्यों? क्योंकि हम उम्मीद करते हैं कि एक खगोल शास्त्री खाना पकाने के व्यंजनों के बजाए स्वरगिये पिंडों की खोज करेगा अगले वाक्य में गणतंत्र की आवश्यक्ता है शब्द सशक्त हैं वे एक नया और महत्वपूर्ण विचार प्रस्तुत करते हैं गणतंत्रों को हमेशा पुरुषों की आवश्यक्ता रही है लेकिन लेखक का कहना है कि उन्हें नए पुरुषों की आवश्यक्ता है नया सशक्त है क्योंकि यह एक नए विचार का परिचाय देता है इसी प्रकार मिट्टी, अनाज, उपकरण भी सशक्त है इस चैन में सबसे सशक्त शब्दों को इटैलिकाइज किया गया है क्या कोई और भी है जिस पर आप जोड़ देंगे? क्यों? बूढे खगोल शास्त्री ने कहा मुझे एक बड़ी आँख दो और मैं नए तारे और सूरज की खोज करूँगा गन तंत्र को आज ऐसे नए लोगों की आवश्यक्ता है जो मिट्टी के प्रती, अनाज के प्रती, औजारों के प्रती बुद्धिमान हो यदि इश्वर लोगों के लिए वाट फुल्टन और मैक कोर्मिक जैसे केवल दो या तीन व्यक्तियों को ही खड़ा करेगा तो वे राज्य के लिए कैलिफोर्निया या मैक्सिको नामक हजाने के बकसे से अधिक मूल्यवान होंगे और मनुष्य की वास्त्विक सर्वोच्चता उसकी शिक्षा की क्षमता पर आधारित है मनुष्य अपने बचपन की अवधि में अद्वितिय है जिसका अर्थ है लचीलापन और शिक्षा की अवधि एक पतंगे का बचपन रोबिन के अंडे सैने और उसकी परिपक्वता के बीच की दूरी कुछ घंटों या कुछ हफ्तों का प्रतिनिधित्व करती है लेकिन विकास के लिए 20 साल मनुष्य के पालने और उसकी नागरिक्ता के बीच होते हैं यह लंबा बचपन हजारों वर्षों में जातियों और सभ्यताओं द्वारा अर्जित सभी संचित भंडार को लड़के को सौपना संभव बनाता है गुमनाम आपको यह समझना चाहिए कि जोर देने के कोई स्टील रिवेट नियम नहीं है यह निर्दिष्ट करना हमेशा संभव नहीं होता कि किस शब्द पर जोर दिया जाना चाहिए और किस पर नहीं एक वक्ता किसी भाशन की एक व्याख्या करेगा दूसरा वक्ता एक अलग व्याख्या लाने के लिए अलग-अलग जोर देगा कोई यह नहीं कह सकता कि एक व्याख्या सही है और दूसरी गलत हमारे सभी चेहनित अभ्यासों में इस सिध्धान्त को ध्यान में रखा जाना चाहिए यहां आपकी अपनी बुद्ध को आपके लाब के लिए मार्कदर्शन और मार्कदर्शन करना चाहिए अध्याय चार पिछ के परिवर्तन के माध्यम से दक्षता भाशन केवल गायन का एक संशोधित रूप है मुख्य अंतर यह है कि गायन में स्वर लंबे होते हैं और अंतराल छोटे होते हैं जबकि भाशन में शब्दों को स्टायकाटो स्वर कहा जा सकता है स्वर नहीं विशेश रूप से लंबा होना और शब्दों के बीच का अंतराल अधिक स्पष्ट होना तथ्य यह है कि गायन में हमारे पास स्वरों की एक बड़ी श्रंखला होती है जो इसे सामान्य भाशन से उचित रूप से अलग नहीं करती है वानी में भी स्वरों की विविधता होती है और यहां तक की सामान्य बातचीत में भी तीन से छह अर्ध स्वरों का अंतर होता है, जैसा की मैंने अपनी जांच में पाया है, और कुछ व्यक्तियों में यह सीमा एक सब्तक तक होती है। विलियम शेप पेग्रेल, पॉपुलर साइंस मन्थली, जैसा की सभी जानते हैं, पिछ से हमारा तातपर्य स्वर की सांपेक्ष स्थिती से है, जैसे उच्च, मध्यम, निम्न या इनके बीच कोई भिन्नता। सार्वजनिक भाषण में हम इसे न केवल किसी एक उचारण, विस्मयादिबोधक या एक आक्षरिय, ओ, या के रूप में लागू करते हैं, बलकि किसी भी शब्दांश, शब्द और यहां तक की वाक्यों के समुह पर भी लागू करते हैं, जो एक ही स्वर में बोले जा सक इस अंतर को ध्यान में रखना महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुशल वक्ता न केवल क्रमिक अक्षरों की पिच को बदलता है, अध्याय साथ विभक्ति के माध्यम से दक्षता देखें, बलकि क्रमिक वाक्यों के विभिन भागों या शब्द समुहों को एक अलग पिच देत यह विशय का वह चरण है, जिस पर हम इस अध्याय में विचार कर रहे हैं, विचार में प्रत्येक परिवर्तन आवाज की पिच में बदलाव की मांग करता है, चाहे वक्ता सचेत रूप से, अंजाने में या अवचेतन रूप से नियम का पालन करता है, यह तारकिक आधार है, जिस पर सभी अच्छी आवाज में बदलाव किये जाते हैं, फिर भी इस कानून का उलंगन किसी भी अन्य की तुलना में अधिक बार किया जाता है, सार्वजनिक वक्ता, एक अपराधी बिना पता लगाए और सजा दिये राज्य के कानून की अवहेलना कर सकता है, लेक कि एक रस्ता न केवल अपराधी का पाप है, जैसा कि हमने दिखाया है, लेकिन पीडितों पर भी एक प्लेई, पिछ में बदलाव लगभग सभी शुरुआती लोगों के लिए एक बाधा है, और कई अनुभवी वक्ताओं के लिए भी, यह विशेश रूप से सच है, जब भाशन के शब्दों को याद किया गया हो, यदि आप सुनना चाहते हैं कि पिछ की एक रस्ता कैसी लगती है, तो पियानों पर एक ही स्वर को बार-बार बजाएं, आपकी बोलने की आवाज में उच्च से निम्न तक की पिछ होती है, चरम सीमाओं के बीच बहुत सारे शे की पुनरा वृत्ति को सुन्दर्ता की नीव बनाया जा सकता है, क्योंकि उस एक मूल स्वर के बारे में बुनाई सद्भाव, एक सतत, आग्रह पूर्ण गुणवत्ता उत्पन्न करती है, जो शुद्ध विभिन्न प्रकार के तार अनुक्रमों में महसूस नहीं की जाती है इसी तरह किसी अनुष्ठान में तेज आवाज में शायद ही कभी गंभीर सुन्दर्ता होती है, लेकिन सार्वजनिक वक्ता को एक रस्ता से बचना चाहिए क्योंकि वह एक महामारी है पिच का निरंतर परिवर्तन प्रकृती की सर्वोच्च विधि है, दक्षता के सिध्धानतों की खोज में हमें लगातार प्रकृती की ओर वापस जाना होगा सचमुच सुनो, पक्षियों का गाना सुनो, इन में से कौन सी पंक वाली जनजातियां अपने गायन प्रयासों में सबसे अधिक आनंद दायक हैं, जिनकी आवाज मधुर होते हुए भी बहुत कम या कोई रेंज नहीं होती है, या जिनकी आवाज कैनरी, लार्क और नाइटि जब बिना बदलाव के दोहराई जाती है, तो मजबूर श्रोता को परेशान कर सकती है, छोटा बच्चा शायद ही कभी नीरस स्वर में बोलता है, सडक पर या घर में आप जो छोटे-छोटे लोगों की बातचीत सुनते हैं, उन पर गौर करें और स्वर में लगातार होने वाले बदलावों पर ध्यान दें, अधिकांश वयसकों की अचेतन वानी भी इसी तरह मनभावन विविधताओं से भरी होती है, कल्पना कीजिए कि कोई निम्न लिखित बोल रहा है, और विचार करें कि क्या प्रभाव उतना नहीं होगा जितना बताया गया है, याद रख प्रभाव की स्वाभाविक्ता में अंतर देखें, निम्न लिखित अभ्यास को पिछ के कई बदलावों के साथ पूरी तरह से बातचीत के लहजे में बोला जाना चाहिए, इसका अभ्यास तब तक करें जब तक कि आपकी डिलीवरी के कारण अगले कमरे में कोई अजनबी यह न सोचे कि आप एक याद किया हुआ एकालाब देने के बजाए किसी मित्र के साथ किसी वास्तविक घटना पर चर्चा कर रहे हैं। मैं जाकर यह किया है। ठीक है, आप साथ साथ चले, तारों से जगमगाते आकाश के उपर, और मैं शर्त लगा सकता हूँ बूढ़े आदमी, यह स्विकार करो कि तुम भैभीत थे। मैं भी ऐसा ही था, तो आप छट पर टहल रहे थे। गर्मियों की चांदनी को पानी पर अपनी सारी चमक बिखेरते हुए देखा, जैसे वे किनारे पर लहरा रहे थे। काफी देर तक आपने साहस जुटाया, जब आपने देखा कि कोई भी निकट नहीं था, तो आपने उसे करीब खीच लिया और उसे बताया कि आप उसको प्यार करता था, तो मैंने किया, खैर, मुझे आपसे और कुछ पूछने की जरूरत नहीं है, और मुझे यकीन है कि मै आपकी खुशी की कामना करता हूँ, सोचो, जब तुम्हारी शादी हो जाएगी, तो मैं घूमूँगा, और तुमसे मिलूँगा, एह, मेरे लड़के, जब हनीमून खत्म हो जाएगा, और आप शान्त हो जाएंगे, तो हम क्या प्रयास करेंगे, आप जो ड्यूस कहते हैं अस्विकार कर दिया आपने, अस्विकार कर दिया, मैं भी ऐसा ही था, गुमनाम पिच बदलने की आवश्यक्ता इतनी स्पष्ट है कि इसे तुरंत समझा जाना चाहिए और लागू किया जाना चाहिए हालां कि खुद को पिच की एक करस्ता से मुक्त करने के लिए धैर्य पूर्वक अभ्यास की आवश्यक्ता होती है स्वाभाविक बातचीत में आप पहले किसी विचार के बारे में सोचते हैं और फिर उसे व्यक्त करने के लिए शब्द ढूंडते हैं याद किये, गए भाषणों में आप शब्दों को बोलने के लिए उत्तरदाई होते हैं, और फिर सोचते हैं कि उनका क्या मतलब है और कई वक्ता इस बारे में बहुत कम चिंता करते हैं। क्या इसमें कोई आश्चर्य है कि प्रक्रिया को उलटने से परिणाम उलट जाना चाहिए? अपनी अभिव्यक्ति के तरीकों में प्रक्रिती की ओर वापस लोटें। यदि आप निर्देशों का पालन करते हैं तो आप देखेंगे कि आपने कई रीडिंग के बाद पिच में कई बदलाव किये हैं। यह काम नहीं है जो मनुष्य को मारता है, यह चिंता है। काम स्वस्थ है। आप शायद ही किसी आदमी पर उसकी सहन शक्ती से अधिक कुछ डाल सकते हैं। चिंता ब्लेड पर जंग है। यह क्रांती नहीं है जो मशीनरी को नश्ट करती है बलकि घर्शन है। पिच बदलने से जोर पड़ता है, यह एक अत्यंत महत्वपून कथन है। पिच में विविधता श्रोता की रुची को बनाए रखती है, लेकिन असामान्य जोर देने के लिए ध्यान आकर्शित करने के लिए सबसे सुरक्षित तरीकों में से एक है अपनी आवाज की पिच को अचानक और एक चेहनिट डिग्री में बदलना। एक महान विरोधा भास हमेशा ध्यान आकर्शित करता है, सफेद काले के मुकाबले सफेद दिखाता है, सहारा के सननाटे में तोप, शिकागो की तुलना में अधिक तेज गर्जना करती है, ये विरोधा भास की शक्ती के सरल उदारण है, कांग्रेस आगे क्या करने जा रह और अपने द्वारा उठाए गए प्रश्न की गंभीरता का सुझाव दिया, पिच परिवर्तन के पूर्वगामी क्रम को समान रूप से अच्छे प्रभाव के साथ उलटा किया जा सकता है, हालां कि गंभीरता में थोड़े से बदलाव के साथ कोई भी तरीका समझदारी से उपयोग किये जाने पर जोर पैदा करता है, यानि प्राप्त किये जाने वाले जोर के प्रकार की सामान्य घ्यान सराहना के साथ, पिच के इन विरोधा भासों का प्रयास करते समय अप्रिय चरम सीमाओं से बचना महत्वपूर्ण है, अधिकांश वक्ता अपनी आवाज ब क्योंकि किसी आवाज को शक्तिशाली होने के लिए स्पष्ट रूप से आवश्चक नहीं है और मनभावन होने के लिए ऐसा होना भी जरूरी नहीं है। अध्याय पांच गती में परिवर्तन के माध्यम से दक्षता सुनिये कि वह आस्था के बिंदूओं को कैसे स्पष्ट करता है। अब नम्रता से शांत, अब उग्र क्रोध में वह मोहर लगा रहा है और उचल रहा है। शरीर में कोई बदलाव नहीं, यह टेंपो शब्द है और इसका अर्थ है गती की दर, जैसा कि उस गती को निश्पादित करने में लगने वाले समय से मापा जाता है। अब तक इसका उपयोग काफी हद तक गायन और संगीत कला तक ही सीमित रहा है। लेकिन अधिक ठोस मामलों में गती को लागू होते हुए सुनना आश्चर्य जनक नहीं होगा। क्योंकि यह शब्द के वास्तविक अर्थ को पूरी तरह से दर्शाता है कि एक बैल गाड़ी धीमी गती से चलती है। तेज गती से चलने वाली एक एक्सप्रेस ट्रेन। हमारी बंदूकें जो एक मिनट में 600 बार फायर करती हैं। तेज गती से फायर करती हैं पुराना थूथन लोडर जिसे लोड करने में तीन मिनट लगते थे धीमी गती से चलाया गया। प्रत्येक संगीतकार इस सिध्धान्त को समझता है। आठवे स्वर की तुलना में खुद को जोर देने और शक्ती के अपने मुख्य साधनों में से एक से वंचित कर रहा है। बेसबॉल पिचर, क्रिकेट में गेंदबाज, टेनिस सर्वर, सभी अपनी गेंद को फेंकने में गती में बदलाव की कीमत को जानते हैं। और इसलिए सार्व जनिक वक्ता को इस की शक्ती का निरीक्षन करना चाहिए। टेंपो का परिवर्तन वित्रण में स्वाभाविक्ता लाता है। जैसा कि एक रस्ता ध्याय में बताया गया है स्वाभाविक्ता या कम से कम प्रतीत होने वाली स्वाभाविक्ता बहुत वांचनिये हैं और टेंपो में निरंतर पर दिखक से कहा कि गति में बदलाव अभिनेता के सबसे प्रभावी उपकरणों में से एक है, हालां कि यह स्वीकार किया जाना चाहिए कि कई अभिनेताओं की रुक-रुक कर बोली जाने वाली भाशा धुंधले दरपणों का संकेत देती है, फिर भी सार्वजनिक वक्ता के लिए अभिनेता की गतिके उपियोग का अध्यान करना अच्छा होगा, हालां कि किसी गुण की स्वाभाविक्ता का अध्यान करने के लिए एक अधिक मौलिक और प्रभावी स्रोत है, जो एक बार खो जाने पर पुनह प्राप्त करने से कत्राता है वहसरोत किसी भी अच्छी तरह से विक्सित समूह की आम बातचीत है यह वह मानक है जिसे हम मंच और मंच दोनों पर कुछ अंतरों के साथ हासिल करने का प्रयास करते हैं निश्चित रूप से जो आगे बढ़ने पर दिखाई देगा यह उन विशिष्ट भागों का पुनरुत पादन है जो वास्तव में संपूर्णता का प्रतिनिधित्व करते हैं यथार्थवादी कहानिकार समवाद लिखते समय इसे समझता है और हमें गति में परिवर्तन के माध्यम से स्वाभाविक्ता की तलाश में इसे ध्यान में रखना चाहिए मान लीजिए कि आप निम्नलिखित वाक्यों में से पहला वाक्य धीमी गति से बोलते हैं दूसरा वाक्य तेजी से यह देखते हुए कि प्रभाव कितना स्वाभाविक है फिर दोनों को समान तेजी से बोलें और अंतर नोट करें मुझे याद नहीं आ रहा कि मैंने अपने चाकु से क्या किया ओह अब मुझे याद आया कि मैंने इसे मैरी को दिया था हम यहां देखते हैं कि गती में बदलाव अकसर एक ही वाक्य में होता है क्योंकि गती न केवल एकल शब्दों, शब्दों के समूहों और वाक्यों के समूहों पर लागू होती है बलकि सार्वजनिक भाशन के प्रमुक हिस्सों पर भी लागू होती है साहित्यकार का सच्चा काम अपने अर्थ को गूंथना या बुनना है, उसे अपने चारों ओर समाहित करना, ताकि प्रत्येक वाक्य, क्रमिक वाक्यांशों द्वारा पहले एक प्रकार की गांट में आ जाए और फिर निलंबित अर्थ के एक क्षण के बाद खुद को हल और स् जोर्ज सेंटसबरी, अंग्रेजी गद्य शैली पर, विविध निबंधों में, विराम, इसका एक विशिष्ट मूल्य है, जो मौन में व्यक्त होता है, दूसरे शब्दों में, जब आवाज प्रतीक्षा कर रही है, आंदोलन का संगीत चल रहा है, इसे प्रबंधित करने के लिए इसकी व्यंजनों और क्षतिपूर्ती के साथ कान की उसी सुन्दर्ता की आवश्यक्ता होती है, जिस पर हमें सभी तुटिहीन गद्य लए के लिए निर्भर रहना पड़ता है, जब कोई मुआवजा न हो, जब विराम अंजाने में हो, जटके और कमी का एहसास हो होता है, जैसे कोई पिन या बंधन तूट कर गिर गया हो, जॉन फ्रैंकलिन जेनुंग, बयान बाजी के कार्य सिध्धान्त, सार्वजनिक भाशन में विराम, केवल मौन नहीं है, ये जान बूज कर वाकपठू बनाया गया मौन है, जब एक आदमी कहता है, मुझे बहुत वक्ता लड़ खडाने के बावजूत प्रभावी हो सकता है, लेकिन इसके कारण कभी नहीं, दूसरी और सार्वजनिक बोलने में शक्ति विक्सित करने का सबसे महत्वपूर्ण साधन किसी महत्वपूर्ण शब्द या वाक्यांश के पहले या बाद में या पहले और इस संभावित उपकरण का तब तक अध्ययन करें, जब तक आप इसे आत्मसाथ और आत्मसाथ नहीं कर लेते। अगर ये हिंदुस्तानी में बोला जाता तो बहतर होता, शायद ऐसा इसलिए है क्योंकि हम अनुभव के फल को उत्सुकता से नहीं खाते हैं। जब वह प्रभावशाली ढंक से अधिकार की धाली में हमारे सामने रखा जाता है, हम अपने लिए फल तोड़ना पसंद करते हैं। न केवल इसका स्वाद बहतर होता है, बलकि हम उस पेड को कभी नहीं भूलते। सौभाग्य से इस उदाहरण में ये कोई मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि पेड हमारे चारों और घने खड़े हैं। एक आदमी दूसरे के पक्ष में वकालत कर रहा है, मेरे दोस्तों, इस आदमी ने आपके और मेरे लिए ये अद्भुत बलिदान दिया है। क्या इस विराम ने आश्चरे जनक रूप से इस कथन की शक्ती को नहीं बढ़ाया? देखिए कि कैसे उन्होंने आपके और मेरे लिए शब्दों को व्यक्त करने के लिए आरक्षित शक्ती और प्रभावशालिता जुटाई। स्वाभाविक रूप से इस तरह के पूर्व निर्धारित विराम के दोरान वक्ता का दिमाग उस विचार पर केंद्रित होता है जिसे वह अभी व्यक्ती देने वाला है। वह अपने विचारों को एक पल के लिए भी इधर उधर भटकने देने का साहस नहीं करेगा, बलकि वह अपने विचारों और भावनाओं को सर्वोच्च रूप से उस बलिदान पर केंद्रित करेगा, जिसकी सेवा, मधूरता और दिव्यता को वह अपनी अपील से लागू 1. विराम अंतिम वॉली देने से पहले वक्ता के दिमाग को अपनी ताकत इकठा करने में सक्षम बनाता है, तैयारी के लिए रुके बिना या रंग रूटों की प्रतीक्षा किये बिना युद्ध में भागना अकसर खतरनाक होता है, उदाहरण के तौर पर कस्टर के नर सं अमीद नहीं होगी, रुकें और लेंस गर्मी इकठा कर लेता है, आपके विचार आपके श्रोताओं के दिमाग में तब तक आग नहीं लगाएंगे, जब तक कि आप एक या दो सेकंड की एकागरता से आने वाली शक्ती को इकठा करने के लिए नहीं रुकते, मेपल के पे और जब पेड या कुआ फिर से खोला जाता है, तो परिणाम एक मजबूत प्रवा होता है, अपने दिमाग के साथ समान सामान्य घ्यान का प्रयोग करें, यदि आप किसी विचार को विशेश रूप से प्रभावशाली बनाना चाहते हैं, तो उसके उच्चारण से ठीक प परिपक्व न हो जाए, मौन से आपकी शक्ती आती है, वानी चांदी जैसी है, मौन सुनहरा है, वानी मानवीय है, मौन दिव्य है, मौन को वानी का जनक कहा गया है, ये होना चाहिए, हमारे बहुत से सार्वजनिक भाशनों का कोई पिता नहीं होता, वे बिना रुके या प्रभावों के पीछे प्रयास करते हैं. प्रकृती के तरीकों पर वापस जाएं और रुकें. डू. विराम आपके संदेश को प्राप्त करने के लिए ऑंडिटर के दिमाग को तैयार करता है. हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा कि पूरा ब्रह्मांड गती में है. ऐसा ही है और सभी पूर्ण गती लाय है. लाय का हिस्सा विश्राम है. विश्राम पूरी प्रकृती में गती विधी का अनुसरण करता है. उदाहरण, दिन और रात, वसंत गर्मिया, शरद रतु सर्दिया, सांसों के बीच आराम की अवधी, दिल की धड़कनों के बीच पूर्ण विश्राम का एक ख्षण. रुकें और अपने दर्शकों की ध्यान केंद्रित करने की शक्ति को विश्राम दें. इतनी शांती के बाद आप जो कहेंगे उसका असर बहुत ज्यादा होगा. जब आपके देहाती चचेरे भाई बहन शहर में आते हैं, तो गुजरती कार का शोर उन्हें जगा देगा. हालांकि यह शायद ही कभी एक अनुभवी शहरवासी को प्रभावित करता है. लगातार कारों के गुजरने से उसकी ध्यान शक्ति खत्म हो गई है. ऐसे व्यक्ति में जो शहर का दौरा करता है, लेकिन शायद ही कभी ध्यान का मूल्य आग्रह पूर्ण होता है. उसके लिए शोर एक लंबे विराम के बाद आता है, इसलिए इसकी शक्ति है. हे नगर के निवासियों, तुम्हारे लिए कोई विराम नहीं है, इसलिए कम ध्यान देने योग्य मूल्य. कई घंटों तक ट्रेन में सफर करने के बाद, आप उसकी दहाड के इतने आदी हो जाएंगे कि वह अपना ध्यान खो देगी, जब तक की ट्रेन थोड़ी देर के लिए रुक कर दो बारा शुरू न हो जाए. यदि आप इतनी दूर की घड़ी की टिक टिक को सुनने का प्रयास करें कि आप उसे बमुश्किल सुन सकें, तो आप पाएंगे कि कई बार आप उसे भेद नहीं पाते, लेकिन कुछ हिक्षणों में ध्वनी फिर से स्पष्ट हो जाती है. आपका मन आराम के लिए रुकेगा चाहे आप ऐसा करना चाहें या नहीं. आपके दर्शकों का ध्यान बिलकुल उसी तरह से काम करेगा. इस कानून को पहचाने और रुक कर इसकी तैयारी करें. इसे दोहराया जाए. विराम के बाद जो विचार आता है, वह विराम न होने की तुलना में कहीं अधिक गतिशील होता है. एक रात के बारे में आप से जो कहा गया है, उसका आपके दिमाग पर उतना प्रभाव नहीं पड़ेगा जितना की सुबह कहा गया हो, जब आपका दर्शकों का कमजोर सीमित दिमाग भी आराम की मांग करेगा. प्रकृती का निरीक्षण करें, उसके नियमों का अध्ययन करें और अपनी बात चीत में उनका पालन करें. 3. विराम प्रभावी सस्पेंस बनाता है. सस्पेंस जीवन में हमारी रुची के एक बड़े हिस्से के लिए जिम्मेदार है. आपके भाशन के साथ भी ऐसा ही होगा. यदि आप किसी नाटक या उपन्यास का कठानक पहले से जानते हैं, तो अकसर उसकी अधिकांश रुच की खत्म हो जाती है. हम परिणाम के बारे में अनुमान लगाते रहना पसंद करते हैं. सस्पेंस पैदा करने की क्षमता महिला की दूसरे लिंग को बनाए रखने की शक्ति का हिस्सा है. सरकस कलाबाज इस सिध्धान्त का उपयोग तब करता है जब वह किसी उपलब्धी को प्रदर्शित करने के कई प्रयासों में जान बूज कर विफल हो जाता है और फिर उसे हासिल कर लेता है. यहां तक की जिस सोच समझकर वह प्रारंभिक तैयारी की विवस्था करता है उससे हमारी यह अपेक्षा बढ़ जाती है कि हमें इंतजार कराया जाना पसंद है. ना अपना कर्तब दिखाने से पहले बहुत देर तक मनाना पड़ा और उसके साथ काम करना पड़ा तो उसे उस समय की तुलना में बहुत अधिक तालिया मिली जब उसने अपना कर्तब एक बार में ही कर दिखाया था. हम ना केवल इंतजार करना पसंद करते हैं बलकि हम जिस च लेखने के लिए इंतजार करते हैं कि रहस्य कैसे सुलजता है और यदि यह बहुत जल्दी सुलज जाता है तो आप कहानी को अधूरा छोड़ देते हैं। और बनाय रखने के लिए विराम एक मूलेवान उपकरण है। हमने एक बार श्रीमान को सुना था। ब्रायन ने एक भाशन में कहा यह सुनना मेरा सौभाग्य था और वह रुख गए। जबकि दर्शकों को एक सेकंड के लिए आश्चर्य हुआ कि महान प्रचारक को सुनना उनका सौभाग्य था और वह फिर से रुख गए। हम उस आदमी के बारे में थोड़ा और जानते थे जिसके बारे में उसने सुना था। लेकिन फिर भी आश्चर्य था कि उसने किस प्रचारक का जिक्र किया था और फिर उन्होंने निशकर्ष निकाला। डवाइटल तु उसने श्रीमान को कैसे देखा था। इसके बाद मूडी अपने समय के सबसे महान उपदेशक बने रहे। डैश विरामों को दर्शाते हैं और हमारे पास निम्न लिखित हैं। महान प्रचारक डवाइटल को सुनना मेरा सौभाग्य था। तुन का मिजाज। मैं उन्हें अ छोटी छोटी चीजों का अनुप्रयोग है जो सफल और असफल वक्ता के बीच बहुत अंतर पैदा करता है। चार एक महत्वपूर्ण विचार के बाद रुकने से उसे समझने का समय मिल जाता है। मिसौरी का कोई भी किसान आपको बताएगा कि बहुत तेजी से होने वाल बारिश के लिए प्रार्थना कर रहा है। भगवान हमें कोई चंक फ्लोटर न भेजें। बस हमें एक अच्छी पुरानी रिमजिम फुहार दीजिए। बारिश की तरह एक भाशन भी किसी के लिए अच्छा नहीं होगा अगर वह इतनी तेजी से आए कि उसे भीग किसान की पतनी अपनी धुलाई करते समय इसी सिध्धान्त का पालन करती है जब वह कपड़े पानी में डालती है और कई घंटों तक रुकती है ताकि पानी उन्हें सोख ले। चिकितसक आपके टर्बाइनेट्स पर कोकीन डालता है और उन्हें हटाने से पहले उसे देखिए इसका क्या असर होता है। प्राकृतिक इतिहास संग्रहाले में 10 मिनट बिताते हैं, एक्वेरियम में ज्हांकते हैं, ब्रुकलिन ब्रिज को पार करते हैं, चिडिया घर तक जाते हैं और ग्रांट के मकबरे से वापस आते हैं और कॉल करते हैं कि न्यू यॉर्क देख रहा हूं। यदि आप बिना रुके अपने महत्वपूर्ण बिंदूओं पर तेजी से आगे बढ़ते हैं, तो आपके दर्शकों को इस बात का पर्यापत अंदाजा होगा कि आपने क्या बताने की कोशिश की है। समय लीजिए, आपके पास भी उतना ही है जितना हमारे सबसे अमीर करोडपती के पास है। आपके दर्शक आपका इंतजार करेंगे। इसमें महारत हासिल करें और रुक रुक कर इसका उपयोग करें। हेमलेट का अच्छा किरदार निभाया है और फिर भी प्रत्येक ने अलग-अलग भूमिका निभाई है। कौन पूर्णता के सबसे करीब आता है यह एक राय का सवाल है। यदि आप एक मूल पत को प्रज्वलित करने के लिए पर्याप्त रूप से व्यक्तिकत हैं, तो आप अपने स्वयम के मार्ग का अनुसरन करने का साहस करके सर्वोत्तम सफल होंगे। एक पल के लिए रुकें कचरे के बीच कुएं से होने का एक क्षणिक स्वाद और लो। प्रेत कारवां उस लक्षे तक पहुँच गया है जहां से वह निकला था। ओ, जल्दी करो, जिस सांसारिक आशा पर मनुष्य अपना हृदय लगाते हैं, वह राक हो जाती है या वह सफल हो जाती है और तुरंत ही रेगिस्तान के धूल भरे चहरे पर बर्फ की तरह प्रकाश एक या दो घंटे के लिए खत्म हो जाता है। समय के पक्षी के पास फड़़ाने का थोड़ा सा ही रास्ता है और पक्षी पंक पर है। आप देखेंगे कि विरामचहनों का रुखने से कोई लेना देना नहीं है, आप एक अवधी को बहुत तेजी से चला सकते हैं और एक लंबा विराम लगा सकते हैं जहां किसी प्रका में जंगल में गाते हुए तुम ओ जंगल अब स्वर्ग थे। आपको सांस लेने और वाक्यांशों के माध्यम से आने वाले प्राकृतिक विराम के साथ जोर देने के लिए विराम को भ्रमित नहीं करना चाहिए। उदाहरण के लिए बायरण के इस चैन में बताए गए विर प्रम्भिक गर्जना है। इन स्पष्ट भेदों पर विस्तार से ध्यान देना आवश्यक नहीं है। आप देखेंगे कि स्वाभाविक बातचीत में हमारे शब्द समूहों या वाक्यांशों में एकत्रित हो जाते हैं और हम अकसर उनके बीच सांस लेने के लिए रुखते नहीं हो। यहां सावधानी का एक गंभीर शब्द अवश्य कहा जाना चाहिए। रुक कर अधिक काम न करें। ऐसा करने से आपकी वाणी भारी और रूखी हो जाएगी। और यह मत सोचिए कि विराम सामान्य विचारों को महान और गरिमा पूर्ण कथन में बदल सकता महत्वहीन विचारों के साथ संयुक्त एक भव्य तरीका एक हेंबलर्टोनियन को गधे के साथ जोडने जैसा है। आपको पुराने स्कूल का हास्यास पद उद्गोश ए मिड़नाइट मर्डर याद है जो एक रोमांचक चर्मोत कर्ष तक भव्य तरीके से आगे बढ़ा और समाप्थ हुआ और लगा तार एक मच्छर की हत्या कर दी। नाट की ये ढंक से संभाला गया विराम हमेशा सहिशनु श्रोताओं को हसाता रहा। प्रहसन में ये सब बहुत अच्छा है लेकिन ऐसा विरोधी चर्मोत कर्ष तब दर्दनाक हो जाता है जब वक्ता अंज अंजाने में ही उदात्त से हस्यासपत की ओर गिर जाता है। बूम रैंक के अलावा किसी अन्य तरीके से प्रभावी होने के लिए विराम को उस विचार से पहले या बाद में होना चाहिए जो वास्तव में सार्थक है या कम से कम एक विचार जिसका भाशन के बाकी हिस्सो पर प्रभाव महत्वपूर्ण है। विलियम पिटेंजर ने अपने खंड एक्स्टेंपोर स्पीच में एक महान अमेरिकी राजनेता और वक्ता द्वारा। अंजाने में किये गए विराम के हास्यासपत उप्योग का एक उदारण बताया है। उन्होंने नियागरा फॉल् तो वक्तृत्व वृत्ति कठिनाईयों से जूँज रही थी। जैसे ही उन्होंने घोशना की सज्जनों मैं 147 फीट उचे आपके शानदार मोतियाबिंद को देखने गया था। पीच में मधुर ताल में गिरता है। अब सब खत्म हो रहा है, अब फिर से जोर से गूंज रहा है। और भी तेज, साफ और सुरीला जैसे आधी आ रही है। आसान बल के साथ यह उन सभी कोशिकाओं को खोल देता है जहां मेमोरी सोई हुई थी। विलियम काउपर कार्य। भाशा की अभिव्यक्ति, वस्तुतह, स्वर स्वर को चाया देने की इस सूक्ष्म शक्ती से कई गुना बढ़ जाती है। और इस स्वर चाया को हम विभक्ती कहते हैं। एक शब्द के भीतर पिछ का परिवर्तन और भी अधिक महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वाक्यांश से वाक्यांश में पिछ के परिवर्तन की तुलना में अधिक नाजुक है। दरसल एक के बिना दूसरे का अभ्यास नहीं किया जा सकता। नंगे शब्द केवल इतनी सारी इंटे हैं कि उनसे एक फुटपाथ, एक गिराज या एक गिरजा घर बन जाएगा। यह शब्दों के शेक्स्पियर के टिपपणिकार जेमसन ने हमें विभक्ती के प्रभाव का एक मरमग्योधारन दिया है। लेडी मैकबेत की भूमिका के प्रतिरूपन में श्रीमती। हम असफल हैं। शब्द देने में सिडन्स ने क्रमिक रूप से तीन अलग-अलग स्वर अपनाए। प उसने उस बात पर ध्यान केंद्रित किया जिसके बारे में मैं आश्वस्त हूँ कि यह सही रीडिंग है कि हम सरल अवधी के साथ असफल हो जाते हैं। आवाज को गहरे, धीमे, द्रढ स्वर में संशोधित करते हैं जो मुद्दे को तुरंत सुल्जा देता है। जैसे कि उ उसने कहा था, अगर हम असफल होते हैं, तो क्यों तब हम असफल हो जाते हैं और सब कुछ खत्म हो जाता है। हमारे भाशन का यह सबसे अभिव्यंजक तत्व किसी विदेशी भाशा को बोलने में स्वाभाविक्ता प्राप्त करने में महारत हासिल करने वाला अंतिम है। विविध विभक्तियों के बिना वानी काश्ठिय और नीरस हो जाती है। विभक्तियां केवल दो प्रकार की होती हैं, आरोही और अवरोही, फिर भी ये दोनों इतने चायांकित या इतने संयुक्त हो सकते हैं कि वे कई प्रकार के मॉडुलेशन उत्पन्न करने में सक जैसा कि शायद एक या दो रेखाओं द्वारा दर्शाया जा सकता है। अपक संयोजन प्रभावित हो सकते हैं। ध्यान दें कि फीकी प्रशंसा या विनम्र संदेह या राय की अनिश्चितता को व्यक्त करने के लिए एक बढ़ती हुई विभक्ती कैसे बनाई जा सकती है। फिर ध्यान दें कि आम तोर पर गिरते हुए विभक्ती के साथ बोले गए समान शब्द निश्चितता या अच्छे स्वभाव वाले अनुमोदन या उत्साही प्रशंसा इत्यादी को कैसे दर्शा सकते हैं। सामान्य तोर पर हम पाते हैं कि आवाज का उपर की ओर जुकना संदेह और अनिश्चितता का संकेत देगा। जबकि एक निश्चित गिरता हुआ मोड यह सुझाव देगा कि आप अपनी जमीन के बारे में निश्चित हैं। छात्रों को यह पसंद नहीं है कि उन्हें बताया जाए कि उनके भाशन इतने बुरे नहीं हैं जो बढ़ते भाव के साथ बोले गए हैं। इन शब्दों को लंबे समय तक गिरते विभक्ती के साथ उच्चारित करने से वानी का हार्दिक समर्थन होगा। उस काल्पनिक व्यक्ती को अलविदा कहें जिसे आप कल फिर से देखने की उम्मीद करते हैं तब एक प्रियमित्र से आप दोबारा मिलने की उम्मीद नहीं करते। विभक्ती में अंतर पर ध्यान दें। मैंने आनंद मय समय बिताया जब एक आपचारिक चाय के समापन पर एक तुछ महिला द्वारा बोला गया शब्द उन प्रेमियों के बीच बोले गए शब्दों की तुलना में पूरी तरह से अलग मोड लेता है जिन्होंने आनंद लिया है। इसे दोहराते हुए दोनों पात्रों की नकल करें और अंतर देखें। की अध्यक्षता करता है। वहाँ वह कॉफी और शराब पीते हैं और मनुष्य के दिमाग से जुड़े हर विशय पर बात करते हैं। प्रत्येक विशय उसका विशय है। वह एक बुजुर्ग व्यक्ती है। उसका चहरा खराब है और उसकी बाई पलक जुकी हुई है। उन्होंने मुझे बताया कि वह ब्रिटिश सेवा में मलेशिया में कहीं न्यायाधीश हैं जहां वे जरूरत से ज्यादा शराब पीते हैं जो उनके लिए अच्छा है। निम्न लिखित दो चैनों को बड़ी गंभीरता से वित्रित करें और ध्यान दें कि विभक्तियां पूर्व गामी से कैसे भिन्न हैं। फिर इन चैनों को हलके सतही तरीके से दोबारा पढ़ें। यह ध्यान में रखते हुए कि द्रिष्टिकोन में परिवर्तन विभक्ति के परिवर्तन के माध्यम से व्यक्त होता है। सभी विचारों से अधिक गहरी है। आत्माएं आत्माओं को वक कभी नहीं सिखा सकती जो स्वयम को सिखाया गया है। क्रंच यह पूरी तरह से सपष्ट किया जाना चाहिए कि विभक्ति ज्यादा तर एकल शब्दों के भीतर सूक्ष्म नाजुक छायाकन से संबंधित है। और किसी भी तरह से वाक्य बोलने में आवाज में सामान निव्रिद्ध या गिरावट से पूरा नहीं होता है। फिर भी कुछ वाक्यों को ऐसे विभक्ति के साथ प्रभावी धंग से प्रस्तुत किया जा सकता है। इस वाक्य को कई तरीकों से आजमाएं जब तक कि आप अंतिम दो अक्षरों तक नहीं पहुँच जाते। जैसा कि संकेत दिया गया है, कोई modulation न करें और फिर भी मैंने उसे dis, high बताया, तीक्ष्णता से, कम, तीव्रता से। और फिर भी मैंने उसे यह बताया, उच्च, निम्न, अब इस वाक्य में महत्वपूर्ण शब्दों को विभक्त करके देखिए, ताकि अर्थ के विभिन रंग सामने आ सकें। उपर वर्णित पहला रूप, एक ही शब्द के भीतर, पिछ में बदलाव दिखाता है, जिन रूपों पर आप स्वयम काम करेंगे, उनमें पूरे वाक्य में ऐसे कई विभक्तियां दिखनी चाहिए। जोड देने के मुख्य तरीकों में से एक है, जोड़दार शब्दों पर लंबे समय तक गिरने वाले विभक्ति को नियोजित करना, यानि किसी शब्द में आंतरिक स्वर्ध्वनी पर आवाज को कम पिछ पर आने देना, इसे प्रत्येक, एली मोसिनरी और नश्ट करें जो लंबे समय तक पढ़ने वाले विभक्तियों को अभिव्यंजक बनाने में मदद करेंगे? सर, आप इस छोटी सी संस्था को नश्ट कर सकते हैं, ये कमजोर है, ये आपके हाथ में है मैं जानता हूँ कि ये हमारे देश के साहित्यक क्षितिज की कमतर रोश्णी में से एक है, आप इसे बाहर रख सकते हैं परन्तु यदि तुम ऐसा करते हो, तो तुम्हें अपना काम जारी रखना होगा, आपको एक-एक करके विज्ञान की उन सभी महान रोश्णी को बुझाना होगा, जो एक सदी से भी अधिक समय से हमारी धर्ती पर अपनी चमक बिखेर रही हैं श्रीमान, जैसा कि मैंने कहा, ये एक छोटा सा कॉलेज है और फिर भी ऐसे लोग हैं जो इसे पसंद करते हैं सर, मैं नहीं जानता कि दूसरों को कैसा महसूस हो सकता है, लेकिन जहां तक मेरी बात है, जब मैं अपनी मात्र संस्था को सीनेट हाउस में सीजर की तरह उन लोगों से घिरा हुआ देखता हूँ, जो बार-बार चाकू से वार कर रहे हैं, तो मैं नहीं चाहता कि वह मेरे पास आए, और कह, हे मेरे पुत्र, तू भी, डैनियल वेबस्टर, सावधान रहें की अतिन करें, बहुत अधिक मॉडूलेशन कृत्रिमता का एक अप्रिय प्रभाव पैदा करता है, जैसे एक परिपक्व मैटरन बिल्ली का बच्चा बनने की कोशिश कर रही है, यह प्रसव में और धैर्य पूर्वक आत्म निरीक्षन करके देखें कि विभक्ती द्वारा अर्थ के कितने रंग व्यक्त किये जा सकते हैं, इस प्रकार का सामान्य ज्यान अभ्यास आपको नियमों की पुस्तक से अधिक लाब देगा, लेकिन अपनी आवाज सुनना न भूल इसका देखने का क्षेत्र संकीर्ण या व्यापक है, जब उच्च शक्ती का उपयोग किया जाता है, तो ध्यान बहुत सीमित सीमाओं के भीतर ही सीमित रहता है, लेकिन इसकी क्रिया अत्यधिक तीव्र और ध्यान खींचने वाली होती है, ये कुछ ही चीजें देखता है, लेकिन इन में से कुछ को पूरे-पूरे देखा जाता है, इस प्रकार केंदरित मांसिक उर्जा और गतिविधी, चाहे वह धारणा की हो या विचार की, जलते हुए कांच द्वारा केंदरित सूर्य की किरणों की तरह कार्य करती है, वस्तु को प्रकाशित किया जाता है, आग लगाई जाती है, प्रभाव इतने गहरे हैं कि उन्हें कभी मिटाया नहीं जा सकता, इस प्रकार का ध्यान सरवाधिक उत्पादक मांसिक श्रम की प्रमुक्षर्थ है, डैनियल पुटनम, मनोविज्ञान, जब आप अपनी चाती को थपठपा रहे हों, उसी समय अप मस्तिश्क को एक ही समय में दो या दो से अधिक कारे कुशलता पूर्वक करने से पहले विशेश प्रशिक्षन की आवश्यक्ता होती है, ऐसा प्रतीत हो सकता है कि यह अपने उत्तर और उत्तर पश्चिम कोने के बीच एक बाल को विभाजित करने जैसा है, लेकिन कुछ मन मनोवैज्यानिकों का तर्क है कि कोई भी मस्तिश्क दो अलग-अलग विचारों को बिलकुल एक साथ नहीं सोच सकता है, जो एक साथ प्रतीत होता है, वह वास्तव में पहले विचार से दूसरे और फिर वापस आने के लिए बहुत तेजी से घूमता है, जैसा कि उपर जो भी हो, यह निर्विवाद है कि जिस क्षण ध्यान निश्चित रूप से दूसरे या तीसरे विचार की ओर जाता है, मस्तिश्क एक विचार पर अपनी पकड़ खो देता है। और उनका अंत कमजोर तरीके से करते हैं। एक अच्छी तरह से तयार लिखित भाशन में जोरदार शब्द आम तोर पर वाक्य के एक छोर पर आता है। लेकिन एक जोरदार शब्द को जोरदार अभिव्यक्ति की आवश्यक्ता होती है। और यह वही है जो उसे नहीं मिलत बहुत बारीकी से आपका अनुसरण करता है। और यदि आप जो कह रहे हैं उससे अपना ध्यान हटा कर जो कहने जा रहे हैं तो आपके दर्शक भी अपना ध्यान हटा लेंगे। हो सकता है कि वे जान बूझ कर और जान बूझ कर ऐसा न करें। लेकिन वे निश्चित रू विरामों में आपको तेजी से आगे का सर्वेक्षन नहीं करना है। वे उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितना की मोटर कार चलाने में आगे की ओर देखना। सावधानी बिलकुल दूसरे प्रकार की है। एक वाक्य बोलते समय उसके बाद आने वाले वाक्य के बारे में न सो प्रसव के दोरान रुक रुक कर आप तेजी से आगे देखते हैं और प्रभावी हमले के लिए खुद को तयार करते हैं। वास्तविक भाशन के क्षणों के दोरान बोलें अनुमान न लगाएं। अपना ध्यान बांटो और अपनी शक्ती बांटो। आंतरिक मनुष्य के बाहरी प्रभाव पर इस मामले में यहां एक और शब्द की आवश्यक्ता है, विशेश रूप से स्परशात्मक एकागरता के रूप में। क्या पढ़ते हो महाराज? हेमलेट ने उत्तर दिया, शब्द, शब्द, शब्द यह दुनिया भर की पुरानी मुसीबत है। शब शब्दों की प्रलाप यांतरिक ताल को सुना है, उनकी परेशानी मानसिक है, वे उन विचारों पर ध्यान केंद्रित नहीं कर रहे हैं, जो शब्दों को इमानदारी और द्रढ़ विश्वास के साथ जारी करते हैं, बलकि वे केवल यांतरिक रूप से शब्द ध्वनियो का उचारण कर रहे हैं, श्रोता और वक्ता दोनों के लिए समान रूप से दर्दनाक अनुभव, तोता भी उतना ही वाकपटू होता है, एक बार फिर शेक्स्पियर हमें हेमलेट के चाचा राजा की निष्ठाहीन प्रार्थना की यह धुन सुनाए, वह इस प्रकार सपष रूप से विलाप करता है, मेरे शब्द ऊपर उड़ते हैं, मेरे विचार नीचे रहते हैं, विचार के बिना शब्द कभी स्वर्ग नहीं जाते, सच तो यह है कि एक वक्ता के रूप में आपके शब्दों को हर बार बोले जाने पर दोबारा जन्म लेना चाहिए, फिर उ पूरी तरह से सपष्ट कारण के लिए दोहराव से कुछ भी नहीं खोते हैं, क्योंकि वे केंद्रित विचार और भावना से उत्पन्न होते हैं और केवल कुछ कहने की आवश्यक्ता नहीं होती है, जिसका आम तोर पर कुछ भी मतलब होता है, और बदले में कुछ भी नही के बराबर होता है, यदि आपके शब्दों के नीचे का विचार गर्म, ताजा, सहज है, आपके स्वयम का हिस्सा है, तो आपके उच्चारण में सांस और जीवन होगा, शब्द तो केवल परिणाम हैं, कारण को उत्तेजित किये बिना परिणाम प्राप्त करने का प्रयास बारे में सोचें, संकेंदरित, इस बारे मं सोचें कि एक लेंस किसी दे गए वृत्त के भीतर प्रकाश की किरणों को कैसे एकत्रित और केंदरित करता है? यह उन्हें वापसी की प्रक्रिया द्वारा केंदरित करता है. यह एक कठोर कहावत की तरह लग सकता है, लेकिन जो व्यक्ति ध्यान केंद्रित नहीं कर सकता, वह या तो इच्छा शक्ती से कमजोर है, घबराया हुआ है, या उसने कभी नहीं सीखा कि इच्छा शक्ती किसके लिए अच्छी है. आपको द्रड़ता पूर्वक, अपना ध्यान, बाकी सभी चीजों से हटा कर ध्यान केंद्रित क करते हैं, जो आपको परेशान कर रहा है, तो वह दर्ड और अधिक तीवर हो जाएगा. अपना आशीरवाद गिनों और वे बढ़ेंगे. अपने विचार को अपने स्ट्रोक्स पर केंद्रित करें और आपका टेनिस खेल धीरे-धीरे बहतर हो जाएगा. ध्यान केंद्रित करने का अर्थ केवल एक चीज़ पर ध्यान देना है और किसी अन्य चीज़ पर ध्यान नहीं देना है. यदि आपको लगता है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, तो कुछ गड़बड है. पहले उस पर ध्यान दे, कारण हटा दे और लक्षन गायब हो जाएगा. इच्छा शक्ती अध्याय पढ़ें. हर कीमत पर इच्छा करके और फिर करके अपनी इच्छा शक्ती विक्सित करें. ध्यान लगाओ और तुम जीत जाओगे. अध्याय 9. बल. हालांकि सावधान रहना उचित है. उदासीनता निश्चित रूप से संकट उत्पन नहीं करती है. और अच्छ प्रतीत होते थे. फिर भी उन्होंने आपको हिलाया नहीं, जकड़ा नहीं. नाठ की ये भाशा में वे समाप्त करने में विफल रहे. जिसका अर्थ है कि उनका संदेश दर्शुकों तक फट लाइट के माध्यम से नहीं पहुँच पाया. उन पर कोई मुक्का, कोई प्रह का कारण बनता है. ऐसी प्रत्येक प्रस्तुती केवल दर्शकों के लिए होती है. और यदि यह उन्हें प्रभावित करने में विफल रहती है और अभिव्यक्ति अच्छी है तो इसके लिए जीने का कोई बहाना नहीं है. नहीं यह लंबे समय तक जीवित रहेगा. बल क्य है. हमारे कुछ सबसे सपष्ट शब्द जांच के तहद गुपत अर्थ खोलते हैं और यह उन्हें से एक है. आरंभ करने के लिए हमें आंतरिक और बाहरी शक्ति के बीच अंतर को पहचानना चाहिए. एक कारण है दूसरा प्रभाव. एक आध्यात्मिक, दूसरा भौतिक. इस महत्वपूर्ण विशेश में चेतन बल निर्जीव बल से भिन्न होता है. मनुष्य की शक्ति भीतर से आती है और खुद को बाहर से व्यक्त करती है. शिमोस पाउडर के बल से एक अलग प्रकार की होती है, जो इसे विसफोट करने के लिए बाहर से कुछ प्रभाव की प्रतीक्षा करती है. बाहरी उत्तेजनाओं के प्रती चाहे कितना भी समवेधन शील क्यों न हो, मनुष्य में शक्ति का असली स्रोत उसके भीतर ही निहित है. यह महज मनो विज्ञान जैसा लग सकता है, लेकिन इसका सार्वजनिक बोलने पर अत्यधिक व्यावहारिक प् भी सकती है और नहीं भी. उदाहरण के लिए जोर का अर्थ बल नहीं है, हालां कि कभी-कभी बल के साथ शोर भी शामिल हो सकता है. केवल दाहारने से कोई अच्छा भाशन नहीं होता, फिर भी ऐसे क्षण होते हैं. ध्यान रखें, ऐसे क्षण नहीं होते जब बड़ी नहीं अपने हाथ से हवा को बहुत ज्यादा देखें, लेकिन सभी का उपयोग धीरे से करें, क्योंकि बहुत तेज तूफान में और जैसा कि मैं कह सकता हूँ, आपके जुनून के बवंडर में आपको एक संयम प्राप्त करना होगा और पैदा करना होगा, जो इसे सहजता दे सके, ओ, यह मुझे बहुत आहत करता है, एक मजबूत पेरिविग धप्थपाए हुए साथी को, एक जुनून को फाड़ते हुए, बहुत चितड़े करने के लिए, ग्राउंड लिंक्स के कानों को फाड़ने के लिए सुनने के लिए, डो, जो, अधिकांश भाग में, अकथनिये मूख प्रदर्शन और शोर के अलावा कुछ भी करने में सक्षम नहीं है, मैं ऐसे व्यक्ति को टर्मैगंट करने के लिए कोड़े लगवाना चाहता, ये हेरोदेस हेरोदेस को बाहर निकालता है, प्रार्थना करें कि आप इससे बचें, बहुत अधिक संयमित बनें, बलकि अपने विवेक को अपना शिक्षक बनने दें, कार्य को शब्द के अनुरूप बनाएं, शब्द को कार्य के अनुरूप बनाएं, इस विशेश रीति से ऐसा करो कि तुम स्वभाव की नम्रता का उलंगन न करो, किसी भी चीज की इतनी अधिकता खेलने के और समय की आयू और शरीर उसका रूप और दबाव, अब यह अति हो गया है, यह देरी से हुआ है, हालांकि यह अकुशल लोगों को हंसाता है, लेकिन विवेक्षी लोगों को दुखी करने के अलावा और कुछ नहीं कर सकता है, जिसकी निंदा आपकी अनुमती में दूसर जो न तो ईसाईयों के लहजे में है, नहीं ईसाई, बुद्परस्त या आदमी की चाल में इतने अकड और दहाड रहे हैं, कि मैंने सोचा है कि प्रकृती के कुछ यात्रियों ने मनुश्यों को बनाया है, और उन्हें अच्छा नहीं बनाया है, उन्होंने मानवता की इतन ग्रनित नकल की है, तीन बल कारण और प्रभाव दोनों है, आंतरिक बल जो बाहरी बल से पहले होना चाहिए, चार तत्वों का एक संयोजन है, जो उत्रोत्तर कारे करता है, सबसे पहले बल द्रढ विश्वास से उत्पन्न होता है, आप जो कहने जा रहे हैं, उसे बल पू विश्वास पर मजबूत पकड़ बनानी होगी, द्रढ विश्वास आश्वस्त करता है, दी सेटरडे इवनिंग पोस्ट ने एक लेक में इंग्लैंड के टी, आर, विंस्टन स्पेंसर चर्चिल ने चर्चिल और रूजवेल्ट की सार्वजनिक मंच की सफलता का श्रेय, उनकी सशक्त प्रस्तुती को दिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता की हाथ में क्या है, ये लोग कुछ समय के लिए खुद को यह विश्वास दिला लेते हैं कि पृत्वी पर वही एक चीज सबसे महत्वपूर्ण है, इसलिए वे अपने दर्शकों से ऐसा करो या तुम नश्ठ हो जाओ के अंदाज में बात करते हैं, इस प्रकार का बोलना जीतता है और यह वह पौरुषपूर्ण, जोरदार, आक्रामक रवया है, जो हमारे महानतम नेताओं के मंच करियर को अलग करता है और बनाए रखता है, लेकिन आईए, हम अंतर एक शक्ति की उत्वत् द्रण विश्वास उस व्यक्ति को कैसे प्रभावित करता है, जो इसे महसूस करता है, हमने पूछ ताज का उत्तर उसी प्रश्ण में दे दिया है, जिसका उसे अनुभव है, दोश सित्य बापनातमक तनाव पैदा करती है, एक्शन में नियोटोर, रूसवेल्ट और विल नैतिक और शारिरिक बल शक्ति के तारों की जकडन से पहले और साथ में होने में एक जैसे हैं, यह धनुष की डोरी का कसाव, मांस्पेशियों की यह गांठ, स्प्रिंग से पहले का संकुचन है, जो दर्शकों को वक्ता में आरक्षित शक्ति को लगभग महसूस कराता है, कुछ सचमुच अद्भुत तरीके से यह उससे कहीं अधिक है, जो एक वक्ता नहीं कहता और करता है, जो उसके भीतर की गतिशीलता को प्रकट करता है, एक बार इस तरह संग्रहित बल को धीला छोड़ दिया जाए, तो उसमें से कुछ भी आ सकता है, और यह श्रोता को सच द्रढ़ विश्वास होता है, और नहीं भावनातमक तनाव। यदि आप चूरा से सने हुए हैं तो मंच से दूर रहें, क्योंकि आपका अपना भाषन आपको घायल कर देगा। इस द्रढ़ विश्वास के तनाव से बाहर आकर, दर्षकों को उस द्रढ़ विश्वास के तनाव को साज़ा करने का संकल्प मिलता है। उद्देश्य बल की रीड है, इसके बिना वानी फीकी है, यह चमक सकती है, लेकिन यह रीड विहीन जैलिफिश की इंद्रधनुशी छवी है। यदि आप अपने दर्शकों के साथ मजबूती से जुड़े रहना चाहते हैं, तो आपको अपने संकल्प पर द्रधता से कायम रहना होगा। अंत में यह सभी द्रध विश्वास तनाव उद्देश्य बेजान और बेकार है, जब तक कि इसका परिणाम प्रणोधन में न हो। आपको याद है कि कैसे यंग ने अपने अद्भुत नाइट थौट्स में उस व्यक्ति का चित्रण किया है, जो अपने विवेक पूर्ण उद्देश्य को हल करने के लिए प्रेरित करता है, संकल्प करता है और संकल्प करता है और उसी तरह मर जाता है। अपनी शक्ति को मरने न दें, इसे अपने द्रढ़ विश्वास, भावनात्मक तनाव, संकल्प और प्रेरक शक्ति में पूर्ण जीवन में लाएं। क्या बल प्राप्त किया जा सकता है? हाँ, यदि अधिग्रहन करता के पास ऐसी कोई क्षमता है जैसा की हमने अभी बताया है, इस महत्व पूर्ण कारक को कैसे प्राप्त किया जाए? इसका सुझाव इसके विशलेशन में ही दिया गया है. अपने विशय के साथ तब तक रहें, जब तक आप इसके महत्व के बारे में आश्वस्त न हो जाएं। यदि आपका संदेश स्वयम आपको तनाव में नहीं डालता है, तो अपने आपको एक साथ खींच लें। जब किसी व्यक्ति को दरार में छलांग लगाने की आवश्यक्ता का सामना करना पड़ता है, तो वह प्रेरणा की प्रतीक्षा नहीं करता है, वह वसंत के लिए अपनी मान स्पेशियों को तनाव में डालता है, यह बिना उद्देश्य के नहीं है कि हमारी अंग्रेजी भा यह सत्य दोहराने लायक है, भीतर का मनुष्य ही अंतिम कारक है, उसे इंधन की आपूर्ती करनी होगी, दर्शक या यहां तक की वह स्वयम भी माचिस जोड सकता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, केवल इसलिए कि आग लग जाए, आपका इंजन चाहे कितनी भी कुश इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कि आपने संतुलन, ठहराव, मॉडूलेशन और गति में कितनी अच्छी तरह से महारत हासिल कर ली है, अगर आपके भाशन में आग की कमी है, तो यह मृत है, न तो एक मृत इंजन और नहीं एक मृत वानी किसी को हिला सकती है, बलके चार क मापनिय रूप से आपके नियंत्रण में हैं और उन्हें प्राप्त किया जा सकता है, विचार, विशय के बारे में भावना, शब्दांकन और प्रस्तुती, शब्दों को छोड़कर इनमें से प्रत्येक पर इस खंड में कमोबेश पूरी तरह से चर्चा की गई है, जिसके वाक्य में शब्दों का प्रभाव किस प्रकार पड़ता है, जिनके नाम किसी भी शिक्षक से आसानी से सीखे जा सकते हैं, बल प्राप्त करने के लिए शब्दों के उपियोग पर कुछ सुझाव यहां दिये गए हैं, शब्दों का चयन सादे शब्द कम इस्तेमाल किये जाने वाले शब्दों की तुलना में अधिक सशक्त होते हैं, बाजी गरी में प्रतिष्ठा की तुलना में अधिक शक्ती होती है, छोटे शब्द लंबे शब्दों की तुलना में अधिक मजबूत होते हैं, अंत में समा अधिक प्रत्यक्षता होती है। अलंकारिक रूप से वर्ण नात्मक शब्द प्रत्यक्ष नामों की तुलना में अधिक प्रभावी होते हैं। उन शब्दों से शुरुआत करें जो ध्याना करशित करते हैं। प्रोफेसर कहते हैं उन शब्दों के साथ समाप्त करें जो विशिष्टता के योग्य हों। बैरेट वेंडेल। कमजोर विचारों के मुकाबले मजबूत विचारों को स्थापित करें ताकि इसके विपरीत ताकत हासिल की जा सके। विश्टरित वाक्य सनरचना से बचें, छोटे वाक्य लंबे वाक्यों की तुलना में अधिक मजबूत होते हैं। हर बेकार शब्द को हटा दें ताकि वास्तव में महत्वपून शब्दों को प्रमुखता दी जा सके। प्रत्येक वाक्य को एक संक्षिप्त पिटाई करने वाला राम बनने दें, जो ध्यान पर अपने अंतिम प्रहार की ओर जूल रहा हो। एक परिचित घरेलू मुहावरा यदि अधिक उप्योग में न लाया जाए, तो अत्यधिक उपचारिक विद्वतापूर्ण अभिव्यक्ति की तुलना में अधिक प्रभावी होता है। की सुन्दर्ता पर निर्भर रहना अधिक इमानदार नहीं है। उन्हें पकड़ने के बजाए पुरुषों को आकर्शित क्यों न करें हमला करके। बल का प्रयोग क्यों करें। ऐसी अपील में काफी सच्चाई है, लेकिन पूरी सच्चाई नहीं। सपश्टता, अनुनय, सौंदर्य, सत्य का सरल कथन ये सभी वास्तव में आवश्यक हैं। ये सभी किसी विशय की सशक्त प्रस्तुती के निश्चित भाग हैं। एक मात्र भाग न होते हुए भी। मजबूत मांस बर्फ जितना आकर्शक नहीं हो सकता है, लेकिन यह सब भूख और भोजन की अवस्था पर निर्भर करता है। आप छोटे-छोटे स्ट्रॉक्स से कोई आकरामक संदेश नहीं दे सकते। नहीं, इसे कठोर, तेज सौर जाल घूंसे से दबाएं। आप चकमक पत्थर से या प्रेम भरी थपकियों से दर्शकों पर हमला नहीं कर सकते। एक भीड भरे थेटर में उदासीन तरीके से कहें, मुझे ऐसा लगता है कि घर में आग लग गई है और आपकी घोशना का हं द्रण विश्वास के साथ निश्चित होती है। अधिकार रखने वाले व्यक्ति के रूप में सिखाया। दर्शक कभी भी इस बात से प्रभावित नहीं होंगे कि आपको जो सत्य लगता है या जो आपकी विनम्र राय में सच हो सकता है। यदि आप इमानदारी से कर सकते हैं तो अपने निश्कर्षों के रूप में द्र विश्वास से उन्हें वितरित करें, उन्हें अधिकार की अग्नि से अभिव्यक्त करें, उन्हें एक अल्टिमेटम के रूप में उच्चारण करें। यदि आप विश्वास के साथ नहीं बोल सकते तो चुप रहें। उस युवा मंतरी के पास क्या ताकत थी जिसने नहीं तो त्याग दें तुम्हारे पाप, जैसे थे और धार्मिक्ता में बदल जाते हैं। यदि मैं इसे व्यक्त कर सकूँ, तो तुम एक हद तक नश्ट हो जाओगे। प्रभावशाली वानी में युग की जलक अवश्य होनी चाहिए। यह गुलाब जल युग नहीं है और गुन-गुना आधा अधूरा भाशन जीत नहीं पाएगा। यह यात्रा हतोडों की सदी है, ओवर लैंड एक्सप्रेस की जो शेहरों के नीचे और पहाडी सुरंगों के माध्यम से चलती है। और यदि आप एक लोक प्रिय दर्शकों को आकरशित करना चाहते हैं, तो कथा में लीन मत हो जाओ, अपना सारा ध्यान अभिनय की तकनीक और ताकत पर केंद्रित रखें। बड़े चर्मोतकर्श भाशनों में एक किक और एक दुरगटना के साथ साथ एक असीम सूक्ष्म तीवरता है, जो इस पाठ का सुझाव देती है। वही अच्छी तरह से ग प्लेट ग्लास और उसके पार की ओक की दीवारों के माध्यम से एक गोली को उड़ाने के लिए एक राइफल की आवश्यक्ता होती है। बल का प्रयोग कब करें? एक श्रोता स्वर्ग के राज्य के विपरीत है। हिंसक हमेशा इसे बल पूर्वक नहीं लेते हैं। ऐसे सम अंकार में सुन्दर्ता और शांती ही एक मात्र घंटियाओं होनी चाहिए। बल केवल विपरीत उप्योग के महानचर्मों में से एक है। न तो यह और नहीं अन्यस्वरों को छोड़कर शांतो चारण विविध बने और विविधता में उससे भी अधिक बल पाएं जो अधि आप भोर की सुन्दर्ता पर एक निबंध पड़ रहे हैं। शहद के दूध के सुन्दर फूल के बारे में बात कर रहे हैं या गैस इंजन के तंत्र की व्याख्या कर रहे हैं तो वित्रण की एक जोड़दार शैली पूरी तरह से अनुचित है। लेकिन जब आप त जोरियां बंद हो गई हैं और चाबियां खो गई हैं। संयोजनों का पता लगाने का प्रयास न करें। दरारों में थोड़ा सा नाइट्रो ग्लिसरीन डालें और फ्यूज जलाएं। जैसे ही ये पंक्तियां लिखी जा रहे हैं। सडक के नीचे एक ठेकेदार एक महान इ पीलता के लिए अंतिम तर्क यह तत्य है कि मंच के प्रयोजनों के लिए सब कुछ बढ़ाया जाना चाहिए। यही कारण है कि इतने कम भाशन अगली सुबह रिपोर्ट में अच्छी तरह से पढ़े जाते हैं। बयान कच्चे और अतिरंजत दिखाई देते हैं क्योंकि वे संगत नहीं हैं, दर्शकों के सामने एक चमकते वक्ता की जबरदस्त प्रस्तुती से जो चौकस उत्साह से भर गया। इसलिए अपना भाशन तयार करते समय आपको हलके बयान देने की गलती नहीं करनी चाहिए। आपके श्रोता अनिवारे रूप से विचार विमर्ष के ठंडे धूसरपन में आपके शब्दों को धीमा कर देंगे। ति एक भाशन में उपयुक्तता और अनुपात का विशेश अध्ययन होना चाहिए। यदि आप चाहें तो डिलीवरी की गड़गडाहट को छोड़ दें लेकिन वेंडेल फिलिप्स की तरह अपने भाशन में मूख बिजली डालें। अपने विचारों को सांस लें और शक्त बनाएं। अध्याय दस, भावना और उत्साह। उत्साह वह गुप्त और सामंजस्य पूर्ण भावना है जो प्रतिभा के उत्पादन पर मंडराती है। इसहाक, डिस्रायली, साहित्तिक चरित्र। यदि आप तितली के पंकों की नसें या सडक सनरचना जैसे विश हैं। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि पुरुष ऐसे उपाय के लिए मतदान करें जो बाल श्रम को खत्म कर देगा, या यदि आप उन्हें स्वतंतरता के लिए हथियार उठाने के लिए प्रेरित करेंगे, तो आपको सीधे उनकी भावनाओं पर प्रहार करना होगा। इसलिए क्योंकि यह सही लगता है, एक अपच रोगी के अलावा कोई भी अपना आहार चाट से नहीं चुनता। हमारी भावनाएं तै करती हैं कि हम क्या खाएंगे और आम तोर पर हम कैसे व्यवहार करेंगे। मनुष्य एक भावनाशील प्राणी है, इसलिए सार्व जनिक वक्ता की लोगों को कार्रवाई के लिए प्रेरित करने की क्षमता लगभग पूरी तरह से उनकी भावनाओं को छूने की क्षमता पर निर्भर करती है। नीलामी ब्लॉक में नीग्रो माताओं ने अपने बच्चों को गुलामी के लिए बेचे जाते हुए देखकर अमेरिका के कुछ सबसे उत्तेजक भाशन दिये। यह सच है कि मा को बोलने की तकनीक का कोई ग्यान नहीं था, लेकिन उसके पास सभी तकनीकों से बढ़कर तर्क से भी अधिक प्रभावी कुछ था। भावना दुनिया के महान भाशन टैरिफ कटोती या डागघर विनियोजन पर नहीं दिये गए हैं। जो भाशन जीवित रहेंगे, उनमें भावनात्मक ताकत भरी होगी। सम्रिद्धी और शान्ती वागपटुता के कमजोर विकास करता है। जब बड़ी गलतियों को सुधारना हो, जब जनता का हिर्दय जोश से जल रहा हो, वही यादगार भाशन का अवसर होता है। पैट्रिक हेनरी ने एक अमर संबोधन दिया, क्योंकि एक युगांतर कारी संकट में उन्होंने स्वतंतरता की गुहार लगाई थी। उसने खुद को इस हद तक जागरित कर लिया था कि वह इमानदारी और जोश से कह सकता था। मुझे आजादी दो या मुझे मौद दो। अगर वह आज जीवित होते और नयायाधीशों को वापस बुलाने के लिए तर्क देते तो उनकी प्रसिद्ध कुछ और होती। उत्साह की शक्ती राजनीतिक दल बैंड बाजे किराय पर लेते हैं और तालियां बजाने के लिए पैसे खर्च करते हैं। उनका तर्क है कि वोट पाने के लिए उत्साह जगाना तर्क वितर्क से अधिक प्रभावी है। वे कहां तक सही हैं यह सुनने वालों पर निर्भर करता है। लेकिन उत्साह की संक्रामक प्रकृती के बारे में कोई संदेह नहीं हो सकता। नियू यॉर्क में एक घड़ी निर्माता ने घड़ी विज्यापनों की दो श्रंखलाएं आजमाईं। एक ने घड़ी के साथ दी जाने वाली बेहतर निर्मान, कारीगरी, स्थाइत्व और गारंटी का तर्क दिया। दूसरे का शीरशक था गर्व करने योग्य एक घड़ी और स्वामित्व के आनंद और गौरव पर ध्यान केंद्रित किया। बादवाली सीरीज पहले की तुलना में दोगुनी भिकी। लोकोमोटिव कारियों के एक सेल्समैन ने लेखक को सूचित किया कि रेल इंजन बेचने में यांत्रिक उतक्रिष्टता पर आधारित तर्क की तुलना में भावनात्मक अपील अधिक मजबूत थी। यह दर्शाने के लिए बिना संख्या वाले उदाहरणों का हवाला दिया जा सकता है कि अपने सभी कारियों में हम भावनात्मक प्राणी हैं। जो वक्ता कुशलता पूर्वक बोलेगा उसे भावना जगाने की शक्ति विकसित करनी होगी। वेबस्टर जो एक महानवाद विवाद करता थे, जानते थे कि एक वक्ता की शक्ति का असली रहस्य भावनात्मक है। वाक पठुता के बारे में वह स्पष्टता से कहते हैं प्रभावित जुनून, तीवर अभिव्यक्ति, उद्गोशना का आडंबर सभी इसकी आकांक्षा कर सकते हैं। उस तक नहीं पहुंच सकते। ये आता है, यदी आता भी है, जैसे कि धर्ती से किसी फववारे का फूटना या ज्वाला मुखी की आग का फूटना, स्वतहस्फूर्थ, मूल, देशी शक्ति के साथ। स्कूलों में सिखाई जाने वाली शालीनताएं, महंगे आभूशन और वानी की सीखी हुई युक्तियां पुरुशों को आश्चरे चकित और निराश करती हैं, जब उनका अपना जीवन और उनकी पत्नियों, उनके बच्चों और उनके देश का भाग्य समय के फैसले पर निर्भर होता है, तब शब्द अपनी शक्ति खो देते हैं, अलंकार व्यर्थ हो जाता है और सभी विस्तृत वक्तृत्व घ्रिनित हो जाते हैं, यहां तक कि स्वयम प्रतिभाशाली व्यक्ति भी उच्च गुणों की उपस्थिती में खुद को धिकारा और दबा हुआ म आखों से चमकना, हर विशेशता को सूचित करना और पूरे मनुष्य को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करना, ठीक उसके विशय की ओर यह यह वागपटुता है, या यूं कहें कि यह सभी वागपटुता से महान और उच्चतर कुछ है, यह क्रिया है, श्रेष्ठ उदा पर सामान के डिब्बे से एक नकली को बोल रही थी, हर मिलने वाले व्यक्ति से कुछ न कुछ सीखने की इमर्सन की सलाह को याद करते हुए, पर यह वेक्षक इस वक्ता की अपील को सुनने के लिए रुख गया, वह एक हेयर टॉनिक बेच रहा था, जिसके बारे में उसने दावा किया था कि उसने इसे एरिजोना में खोजा था, उसने यह दिखाने के लिए अपनी टोपी उतार दी कि इस उपाये ने उसके लिए क्या किया है, यह दिखाने के लिए कि यह पानी की तरह हानिरहित है, उसमें अपना चेहरा धोया और इसके गुणों को इतने उत्स पाढ़ उचित मात्रा में विद्युत भोजन न मिलने से पुरुशों के बाल मर जाते हैं और जड़ जाते हैं नी संदेह उसके पास एक उपाय था तांबे की एक छोटी सी प्लेट जिसे जूते के निचले हिस्से में कील से ठोक दिया जाए उन्होंने गंजेपन से बचने की वांचनियता को उत्साही और ज्वलंत शब्दों में चित्रित किया और अपनी तांबे की प्लेटों पर श्रद्धांजली अर्पित की जब कहानी ठंडे अक्षरों में बताई जाती है तो यह अजीब लग सकता है वक्ता के उत्साह ने उसके दर्शकों को अपने साथ ले लिया था और वे इन जादूई प्लेटों के मालिक बनने की चिंता में उसके स्टैंड के चारों और क्वार्टर फैला कर कुचल गए थे एमर्सन के सुझाव को अच्छी तरह से लिया गया था पर यह वेक्षक ने उत्साह की अदभुत प्रेरक शक्ती को फिर से देखा था उत्साह ने पवितर भूमी को सारा सेंस से चुड़ाने के लिए लाखों लोगों को धर्म युद्ध के लिए भेजा उत्साह ने युरोप को धर्म पर 30 साल के युद्ध में जोंक दिया उत्साह ने अग्यात समुद्र में चलने वाले तीन छोटे जहाजों को एक नई दुनिया के तट पर भेजा जब नेपोलियन की सेना आल्प्स की छड़ाई में ठक गई और हतोत्साहित हो गई तो लेटल कॉर्पोरल ने उन्हें रोक दिया और बैंड को मार्सलेज बजाने का आदेश दिया इसकी आत्मा को जगजोड देने वाली तनाव के तहट कोई आल्प्स नहीं थे सुनना, एमर्सन ने कहा उत्साह के बिना कभी भी कोई भी महान उपलब्धी हासिल नहीं हुई कारलाईल ने घोशना की कि इतिहास के इतिहास में हर महान आंदोलन उत्साह की जीत रही है यह खसरे की तरह ही संक्रामक है वाकपटूता आधी प्रेरणा है उत्साह के स्पंदन में अपने दर्शकों को अपने साथ ले जाए डर, संकोच, इत्यादी को त्याग दो ओलिवर क्रॉमवेल ने कहा एक आदमी कभी इतना उचा नहीं उठता जब तक उसे पता नहो कि वह कहां जा रहा है हम उत्साह कैसे प्राप्त करें और विक्सित करें इसे धूमरपान जैकेट की तरह पहना नहीं जाना चाहिए एक किताब आपको इससे सुसज़ित नहीं कर सकती यह एक विकास प्रभाव है लेकिन किस बात का असर? आओ देखते हैं इमरसन ने लिखा एक चित्रकार ने मुझे बताया कि कोई भी किसी प्रकार से पेड़ बने बिना किसी पेड़ का चित्र नहीं बना सकता या केवल उसके रूप की रूपरेखा का अध्यान करके किसी बच्चे का चित्र नहीं बना सकता लेकिन कुछ समय तक उसकी गती और खेल को देखकर चित्रकार प्रवेश करता है उसका स्वभाव और फिर उसे हर द्रिष्टिकोन में अपनी इच्छा नुसार आकरशित कर सकता है इस प्रकार रूस ने अपनी भेडों की अंतरतम प्रकृती में प्रवेश किया मैं एक सार्वजनिक सर्वेक्षन में कारिरत एक ड्राफ्ट्समैन को जानता था जिसने पाया कि वह तब तक चट्टानों का रेखा चित्र नहीं बना सकता था जब तक कि उन्हें उनकी भूवएज्यानिक सनरचना के बारे में पहली बार समझाया न जाये जब सारा बर्नहार्थ कोई कठिन भूमिका निभाती है तो वह अकसर दोपहर चार बजे से प्रदर्शन के बाद तक किसी से बात नहीं करती है चार बजे से वह अपने चरित्र को जीती है बताया जाता है कि बूथ शेक्स्पियर की भूमिकाओं के बीच किसी को भी उससे बात करने की अनुमती नहीं देता था क्योंकि वह बूथ नहीं बलकि मैकबेट था दांते अपनी प्रिये फ्लोरेंस से निर्वासित मौत की सजा पाए गुफाओं में रहते थे, आधे भूखे रहते थे, फिर दांते ने दिवाइन कॉमेडी में अपने दिल की बात लिखी बुनियन ने अपनी तीर थेयात्रियों की प्रगती की भावना में इतनी गहराई से प्रवेश किया कि वह बेडफोर्ड जेल के फर्श पर गिर गया और खुशी से रोने लगा टर्नर, जो एक गैरेट में रहता था, दिन निकलने से पहले उठा और समुद्र पर उगते सूरज को देखने के लिए नौ मील तक पहाडियों पर चला ताकि वह इसकी अदभुत सुन्दर्ता की भावना को पकड़ सके वेंडेल फिलिप्स के वाक्य खामोश बिजली से भरे हुए थे क्योंकि वह अपने दिल में पांच मिलियन गुलामों का दुहक रखता था आपके बोलने में भाव लाने का केवल एक ही तरीका है और जो कुछ भी आप भूल जाते हैं उसे न भूलें आपको वास्तव में उस चरित्र में प्रवेश करना चाहिए जिसका आप प्रतिरूपन करते हैं जिस कारण की आप वकालत करते हैं, जिस मामले पर आप बहस करते हैं उसमें इतनी गहराई से प्रवेश करें कि यह आपको तयार कर दे तुम्हें रोमांचित करता है, तुम्हें पूरी तरह अपने वश में कर लेता है तब शब्द के सही अर्थ में आप अपने विशय के प्रति सहानुभूती रखते हैं क्योंकि इसकी भावना आपकी भावना है, आप इसे महसूस करते हैं और इसलिए आपका उत्साह वास्तविक और संक्रामक दोनों है जिस बढ़ाई ने कभी मनुष्य ने नहीं बोला के रूप में बात की उसने मानवता के प्रति प्रेम के जुनून से पैदा हुए शब्दों का उच्चारण किया उसने मानवता में प्रवेश किया और इस तरह मनुष्य बन गया लेकिन हमें उप्रोक्त शब्दों को किसी भावना को गढ़ने के आसान नुस्खे के रूप में नहीं देखना चाहिए जिसे बाद में समय की आवश्यक्ता के अनुरूप मात्रा में संतुष्ट दर्शकों तक पहुँचाया जा सकता है किसी भाशन में सच्ची भावना भाशन की हड़ी और खून ही होती है न कि कोई ऐसी चीज जिसे इसमें इच्छा नुसार जोड़ा या घटाया जा सके आदर्श संबोधन विशय में वक्ता और श्रोता उस समय की भावना और विचार से जुड़कर एक हो जाते हैं मानवता के प्रति सहानुभूती की आवश्यक्ता वक्ता में मानव स्वभाव के प्रति व्यापक और गहरी कोमलता की आवश्यक्ता पर बहुत अधिक जोड़ देना असंभव है विक्टर हुगो के जीवनी कारों में से एक-एक वक्ता और लेखक के रूप में उनकी शक्तिक अश्रेय, उनकी व्यापक सहानुभूती और गहन धार्मिक भावनाओं को देते हैं हाल ही में हमने कोलियर्स वीकली के संपादक को लगु कथा लेखन पर बोलते हुए सुना और उन्होंने मानवता के लिए इस व्यापक प्रेम, इस सच्ची धार्मिक भावना की आवश्यक्ता पर इतनी बार जोड दिया कि उन्होंने एक उपदेश देने के लिए दो बार म आफी मांगी, यदि कोई अमर भाशन कभी किसी स्वार्थी या संकीर्ण उद्देश के लिए दिया गया हो, तो वे मानवता की मदद करने की उतकट इच्चा से पैदा हुए हों। किनात्मत्याग महानता और कला का पहला नियम है। स्वार्थ सभी पापों का मूल कारण है। यही वह चीज है जिस पर सभी महानधर्मों, सभी योग्य दर्शनों ने प्रहार किया है। सच्ची सहानुभूती और प्रेम से भरे हृदय से ऐसे भाशन निकलते हैं जो मानव को प्रेरित करते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्व सीनेटर अलबर्ट जे। बेवरिज ने मौडर्न एलोकेंस के एक खंड की प्रस्तावना में कहा है, जनता के बीच सबसे गहरी भावना, उनके चरित्र में सबसे प्रभावशाली तत्व, धार्मिक तत्व है यह आत्म संरक्षन के नियम की तरह ही सहज और मौलिक है, यह लोगों की संपूर्ण बुद्धी और व्यक्तित्व की जानकारी देता है। और जो अपने अनगढ़ विचारों को व्यक्त करके लोगों को बहुत प्रभावित करेगा, उसके पास उनके साथ सहानुभूती का यह महान और अटूट बंधन होना चाहिए। जब अल्स्टर के लोगों ने होम रूल अधिनियम के पारित होने का विरोध करने के लिए खुद को सशस्त्र किया, तो उपस्थित लेखकों में से एक ने सौ लोगों को होम रूल को प्रत्येक द्वारा तयार किये जाने वाल चलता है। अन्य लोग सबसे आकरशक वाक्यांशों से सुसजित थे। लेकिन एक क्लर्क जिसके पास बहुत अधिक शिक्षा और अनुभव नहीं था, खड़ा हुआ और उसने बताया कि कैसे उसने अल्स्टर में अपने बचपन के दिन बिताए, कैसे उसकी मा ने उसे गो चलते हुए दिखाया गया था। उनकी आवाज कांप उठी और उपर की ओर इशारा करते हुए उन्होंने घोशना की कि यदी उल्स्टर के लोग युद्ध में जाएंगे तो वे अकेले नहीं जाएंगे, एक महानीश्वर उनके साथ जाएगा। भाशन ने दर्शकों को रोमांचित और उत्तेजित कर दिया। जब भी हम इसे याद करते हैं तो यह रोमांचित कर देता है। अन्य वक्ताओं के उच्च ध्वनी वाले वाक्यांश, एतिहासिक ज्यान, दार्शनिक उपचार, किसी भी गहरी रुची को जगाने में काफी हद तक विफल रहे। ज इस उद्देश्य की वकालत की, उसके प्रती उनकी व्यक्तिगत सहानुभूती जीत ली। जैसा कि वेबस्टर ने कहा, सहानुभूती या भावनाओं का दिखावा करने का प्रयास करने से कोई फायदा नहीं है। इसे सफलता पूर्वक नहीं किया जा सकता। प्रकृती हम वास्तविक्ता पर प्रीमियम डाल रही है। जो जूट है वह जल्द ही पता चल जाता है। अध्यन में भाशन को बनाने और ढालने वाले विचारों और भावनाओं को मंच से भाशन देते समय फिर से जन्म लेना चाहिए। ऐसा न हो कि आपके शब्द कुछ और कहें और आपकी आवाज और रवय्या कुछ और। यहां डिलीवरी के आधे अधूरे लापरवाही भरे तरीकों के लिए कोई जगह नहीं है। इमानदारी वाक पठुता की आत्मा है। कारलाइल सही थे, कोई मिराब्यू, नेपोलियन, बर्न्स, क्रॉम्वेल, कोई भी व्यक्ति क कुछ भी करने के लिए पर्याप्त नहीं है, लेकिन सबसे पहले इसके प्रती सही इमानदार है, जिसे मैं एक इमानदार व्यक्ति कहता हूँ। मुझे इमानदारी कहनी चाहिए, एक महान, गहरी, वास्तविक इमानदारी, किसी भी तरह से वीरता पूर्ण सभी पुरुश महान व्यक्ति की इमानदारी उस प्रकार की होती है, जिसके बारे में वह बात नहीं कर सकता, उसे इसकी जानकारी नहीं है। परिणाम संकेत आत्मक होंगे। पहली नजर में ऐसा लगेगा कि प्रवाह में शब्दों का ततपर आसान प्रयोग शामिल है। ऐसा नहीं है कि भाशन की प्रवाह गुणवत्ता बहुत अधिक है, क्योंकि यह एक समग्र प्रभाव है, इसकी प्रत्येक पूर्वस्थिती सावधानी पूर्वक ध्यान देने योग्य है। क्या आपने कभी उस अभिव्यक्ती का विशलेशन करना बंद किया है? एक तयार वक्ता? ततपरता अपने मू लर्थ में तयारी है और वे सबसे अधिक तयार हैं जो सबसे अच्छी तरह से तयार हैं। तुरित फाइरिंग हेयर ट्रिगर की तुलना में सतर्क उंगली पर अधिक निर्भर करती है। आपका प्रवाह दो महत्वपूर्ण स्थितियों के सीधे अनुपात में होगा। आप जो कहने जा रहे हैं उसके बारे में आपका ज्यान और जो आप जानते हैं उसे दर्शकों को बताने का आदी होना। ये हमें तयारी में प्रवाह का दूसरा महांतत्व देता है। इसमें वह सहजता भी शामिल होनी चाहिए जो अभ्यास से उत्पन्न होती है जिनमें से वर्तमान में और अधिक। ज्यान आवश्यक है श्रीमान जब ब्रायन राजनीतिक समस्याओं उस समय की प्रवृत्तियों और नैतिकता के सवालों पर बोलते है तो वह सबसे धारा प्रवाह वक्ता होते हैं। हालां कि यह माना जा सकता है कि वह फ्लोरिडा एवर ग्लेड्स के पक्षी जीवन पर बोलने में इतने पारंगत नहीं होंगे। कि वह फॉन ने दावा किया कि वह दर्शकों द्वारा सुझाए गए किसी भी विशय पर पूरे दिन बोल सकता है। अपने आप में एक पाप, उन्हें स्पार्टन्स द्वारा निर्वासित कर दिया गया था। लेकिन जिस मामले को आप प्रस्तुत करना चाहते हैं, उसमे तत्यों को प्राप्त करने से परे तैयारी होती है। इसमें सोचने और अपने विचारों को व्यवस्थित करने की क्षमता, एक पूर्ण और सटीक शब्दावली, बोलने और सांस लेने का आसान तरीका, आत्म चेतना की अनुपस्थिती और शामिल है। कुशल वित्रण की कई अन्य विशेष्टाएं जिन पर इस अध्याय के बजाए इस पुस्तक के अन्य भागों में विशेष ध्यान देने की आवश्यक्ता है। तैयारी या तो सामान्य या विशिष्ट हो सकती है। आम तोर पर यह दोनों होना चाहिए। जीवन भर पढ़ने का समय, प्रेरक विचारों के साथ संगती करने का समय, जीवन की समस्याओं से जूझने का यह अमूल्य मूल्य की एक सामान्य तैयारी है। एक अच्छी तरह से संग्रहीत दिमाग से और एक व्यापक अनुभव से सम्रिध। और सबसे अच्छी बात य है कि एक गर्मजोशी से भरे सहानुभूति पूर्ण हृदय से वक्ता को बहुत सारी सामगरी निकालनी होगी, जो कोई भी ततकाल अध्यन प्रदान नहीं कर सकता है। सामान्य तैयारी में वह सब शामिल है जो एक व्यक्ती ने अपने अंदर डाला है। वह सब जो मित्र ने टिपनी की, मैं शिलर द्वारा एक पकवाडे के भीतर की गई प्रगति से आश्चरे चकित हूँ। यह एक नई दोस्ती का प्रगतिशील प्रभाव था। उचित मित्रता विचारों और आदर्शों के निर्मान के सर्वोत्तम साधनों में से एक है, क्योंकि वे विचार को अभिव्यक्ति देने का अभ्यास करने में सक्षम बनाती हैं। जो वक्ता दर्शकों के सामने धारा प्रवाह बोलना चाहता है, उसे किसी मित्र के साथ धारा प्रवाह और मनुरंजक तरीके से बोलना सीखना चाहिए। अपने विचारों को शब्दों में व्यक लेकिन एक विचार दूसरे को जन्म देता है और आप यह जानकर आश्चर्य चकित हो जाते हैं कि जितना अधिक आप देते हैं उतना ही अधिक आपको देना पड़ता है। लेकिन उस पद्धती को प्लेट फॉर्म पर लागु नहीं किया जाना चाहिए। अभ्यास शामिल होना चाहिए, जो मानसिक तैयारी की तरह सामान्य और विशेश दोनों होना चाहिए। यदि यहां निर्धारित डिलीवरी के सिध्धानतों पर अभ्यास आपके प्रवाह को धीमा कर देता है, तो आश्चरे चकित या हतोतसाहित महसूस न करें। कुछ समय के लिए यह अपरिहारे होगा। उदाहरन के लिए जब आप उचित विभक्ती के लिए काम कर रहे हैं, तो विभक्ती आपके पहले विचारों की मांग करेगी और कुछ समय के लिए आपके भाशन का प्रवाह गौन होगा। हालां की यह चेतावनी पूरी तरह से कोठरी के लिए, घर पर आपके अभ्यास के लिए है। अपने साथ कोई भी विभक्ती का विचार मंच पर न लाएं। वहां आपको केवल अपने विशय के बारे में ही सोचना चाहिए। निससंदेह आपको अपने विशय को छोड़ कर बाकी सब कुछ भूल जाने की सलाह दी गई है। यह सलाह या तो बहुत अधिक या बहुत कम कहती है। सच तो यह है कि मंच पर रहते हुए आपको बहुत सी ऐसी बातें नहीं भूलनी चाहिए जो आपके विशय में नहीं हैं। लेकिन आपको उनके बारे में सोचना भी नहीं चाहिए। आपका ध्यान सचेत रूप से केवल आपके संदेश पर ही जाना चाहिए, लेकिन अवचेतन रूप से आप तकनीक के उन बिंदूओं पर ध्यान दे रहे होंगे जो अभ्यास से कमोबेश अभ्यस्त हो गए हैं। इन दोनों प्रकार के ध्यान के बीच एक अच्छा संतुलन महत्वपूर्ण है। आप इस कानून से तब तक नहीं बच सकते जब तक आप हवा के बिना नहीं रह सकते। आपके मंच के हावभाव, आपकी आवाज, आपकी विभक्ती सभी उतने ही अच्छे होंगे जितना क कि आपकी हावभाव, आवाज और विभक्ती की आदत उन्हें बहतर नहीं बनाती है। यहां तक कि यह विचार भी कि आप धारा प्रवाह बोल रहे हैं या नहीं, आपके बोलने के प्रवाह पर असर डालेगा। आत्म विश्वास पर शुरुवाती अध्याय पर लोटें और फिर से इसके उपदेशों को हृदयंगम करें। नियमों के बारे में सोचे बिना बोलना नियमों से सीखें। आपके लिए यह आवश्यक नहीं है या होना भी नहीं चाहिए कि आप यह सोचना बंद कर दें कि वर्ण माला को सही धंक से कैसे बोला जाए। वास्तव में आपके लिए Z, Y, Z आदत ने आदेश स्थापित किया है। बस इसलिए आपको बोलने में दक्षता के नियमों में महारत हासिल करनी चाहिए। जब तक कि सही धंक से बोलना आपके लिए दूसरा स्वभाव न बन जाए। पियानो बजाने वाले एक नौ सिखिया को बजाने की यांतरिकी में बहुत परेशानी होती है। लेकिन जैसे जैसे समय बीटता है उसकी उंगलियां प्रशिक्षित हो जाती हैं और लगभग सहज रूप से चाबियों पर सही धंक से घूमने लगती हैं। एक अनुभवहीन वक्ता के रूप में आपको शुरुआत में सिध् द्वारा आपने जो शब्दावली बढ़ाई है। चार अभ्यास द्वारा बोलने में जो सहजता विक्सित की है आपके अच्छी तरह से अध्ययन किये गए जोर की अर्थ व्यवस्था। सभी अवचेतन रूप से मंच पर आपकी सहायता के लिए आएंगे। तब आपने जो आदतें बनाई हैं वे आपको शानदार लाभान शर्जित कराएंगी। आपके भाशन का प्रवाह उस प्रवाह की गति पर होगा जिसे आपके अभ्यास ने आदत बना लिया है। लेकिन इसका मतलब काम है। कौन सी अच्छी आदत नहीं है। कठिन अभ्यास का विकल् प्रवानिक रूप से बोलने का अर्थ आपके लिए पूर्ण जीवन है तो आपको अच्छी तरह से बोले गए भाशन से बड़ी कोई खुशी नहीं होगी। आपने विचारों को इकठा करने और बोलने के निजी अभ्यास में जो समय बिताया है उसका भरपूर फल आपको गोशना की थी कि अभिनय नौ दस्वें स्वर का काम है। संदेश को एक तरफ रखते हुए सार्वजनिक भाशन के बारे में भी यही कहा जा सकता है। तक की एक विशिष्ट व्यावसाईक संपत्ती भी है। ग्लैड स्टोन जो खुद एक गहरी संगीत्मय आवाज के मालिक हैं ने कहा है भीड भरे व्यावसायों में हर सौ में से नब्बे आदमी शायद कभी भी औसत दरजे से उपर नहीं उठपाएंगे क्योंकि आवाज क प्रशिक्षन पूरी तरह से उपेक्षित है और इसका कोई महत्व नहीं माना जाता है। ये विचारणिय शब्द हैं। अच्छी आवाज के लिए तीन मूलभूत आवश्यक्ताएं हैं। 1. Metropolitan Opera Company के Easy Signore Bonsie का कहना है कि अच्छी आवाज का रहस्य विश्राम है और ये सच है क्योंकि विश्राम ही सहजता का आधार है। वायू तरंगें जो आवाज उत्पन्न करती हैं जब वे शिथिल मानस्पेशियों पर प्रहार करती हैं तो सिकोडी हुई मानस्पेशियों पर प्रहार करने की तुलना में एक अलग प्रकार का स्वर उत्पन्न करती है। इसे अपने लिए आजमाएं। अपने चेहरे और गले की मानस्पेशियों को सिकोडें जैसा कि आप नफरत करते समय करते हैं और जोर से बोलें मैं तुमसे नफरत करता हूँ। अब आराम करें ज सभी भी अपने स्वर को बाध्यना करें। सहजता आपका मूलमंत्र होना चाहिए। आवाज एक नाजुक वाद्ययंत्र है और आपको इसे हतोडे और चिम्टे से नहीं संभालना चाहिए। अपनी आवाज को मत जाने दो, जाने दो, काम नहीं करते। वानी की डोर आसान और बोज हलका हो। भाशन के दोरान आपका गला तनाव से मुक्त होना चाहिए। इसलिए मानस्पेशियों में संकुचन से बचना जरूरी है। गले को आवाज के लिए एक प्रकार की चिम्नी या फनल के रूप में कार्य करना चाहिए। इसलिए कोई भी अप्राकृतिक स अप्राकृतिक संकुचन न केवल इसके स्वर को नुकसान पहुंचाएगा बलकि इसके स्वास्थिको भी नुकसान पहुंचाएगा। घबराहट और मानसिक तनाव मुह और गले की सिकुडन के सामान निस्रोध हैं। इसलिए संतुलन और आत्म विश्वास के लिए संगर अब सारी शक्ती हटा लें और इसे गिरने दें। अपनी गर्दन और सिर को आगे की ओर जुका कर गले की मानस्पेशियों को आराम देने का अभ्यास करें। अपने शरीर के उपरी हिस्से को चारों ओर घुमाएं, कमर की रेखा एक धुरी के रूप में काम करें। अपने गर्दन को आराम दें और जैसे ही आपका शरीर हिलता है, गृत्वा कर्शन को इसे चारों ओर खींचने दें। फिर से अपने सिर को अपनी छाती पर आगे की ओर गिरने दें, अपना सिर उठाए, अपने जबडे को लटकने दें। तब तक आराम करें, जब तक आपका जैसे कि यह आपके चहरे पर लटका हुआ कोई वजन हो। याद रखें, इस पर नियंत्रन पाने के लिए आपको जबडे को आराम देना होगा। स्वर को ढालने के लिए और स्वर को बिना किसी बाधा के निकलने देने के लिए इसे स्वतंत्र और लचीला होना चाहिए। स्पष्ट और सुंदर स्वर के निर्मान में सहायता के लिए होठों को भी लचीला बनाया जाना चाहिए। होठों के लचीले पन के लिए अक्षरों को दोहराएं। मो कहते समय होठों को ओ अक्षर के आकार जैसा बनाते हुए उपर लाए। मुझे दोहराते हुए उन्हे इस अभ्यास में महारत हासिल करने के बाद होठों के लचीलेपन के लिए निम्न लिखित भुनियों को याद रखें, अभी व्यक्तियों को नहीं, ताकि आप उन्हें तेजी से दोहरा सकें. मई में ये, इ जैसा की मेट में है, यू जैसा उप्योग में है, ए ओ, मैं बर्फ, ओ, ओ, तेल, ए एट, मैं यह, यह हमारा, ओ नहीं, ओ नहीं, ओ ओ, ओ, ज, ए सभी, हाँ पैर, ए ओ, ए खाओ, ओ, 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 ए खाओ. सांस लेने की सारी क्रिया गले में नहीं, बल्कि शरीर के मध्य भाग में केंद्रित होनी चाहिए. आपको डायाफ्राम से सांस लेनी चाहिए. ध्यान दें की जब आप बिस्तर पर कपड़े उतार कर पीठ के बल लेटते हैं, तो आप किस तरह सांस लेते हैं? आप देखेंगे की सारी गतिविधी डायाफ्राम के आसपास केंद्रित है. यह सांस लेने का प्राकृतिक और सही तरीका है. लगातार निगरानी रखते हुए इसे अपनी आदत बना लें, क्योंकि यह आपको गले की मानस्पेशियों को अधिक आराम देने में सक्षम बनाएगा. अच्छी आवाज के लिए अगली मूल भूत आवश्यकता है. 2. खुलापन. यदि गले की मानस्पेशियां सिकुड जाती हैं, स्वर मार्ग आन्शिक रूप से बंद हो जाता है और मूह आधा बंद रहता है. तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि स्वर उज्जुल और स्पष्ट निकलेगा या बिलकुल भी निकलेगा? ध्वनी तरंगों की एक शुंखला है. और यदि आप जबडों और होटों को मजबूती से पकड़ कर अपने मूह को कैद कर लेते हैं, तो स्वर के लिए इसे पार करना बहुत मुश्किल होगा. और जब यह बाहर निकलेगा भी, तो इसमें बल और धारन शक्ती का अभाव होगा. अपना मुह पूरा खोलें, बोलने के सभी अंगों को आराम दें और स्वर को आसानी से बाहर निकलने दें. जमहाई लेना शुरू करें, लेकिन जमहाई लेने के बजाए, जब आपका गला खुला हो, तब बोलें. बोलते समय इस खुली भावना को आदतन बनाएं. हम कहते हैं कि इसे बनाएं, क्योंकि यह संकल्प और अभ्यास का मामला है. अगर आपके स्वर अंग स्वस्थ हैं, आपके स्वर मार्ग आंशिक रूप से बढ़े हुए टॉंसिल, एडेनोइट्स या नाक की बढ़ी हुई टर्बाइनेट हड़ियों द्वारा बंध हो सकत जिसे हम नाक से बात करना कहते हैं, वह नाक से बात करना नहीं है, जैसा कि आप बात करते समय अपनी नाक पकड़ कर आसानी से प्रदर्शित कर सकते हैं। अच्छी आवाज के लिए अंतिम मूलभूत आवशकता है थ्रीन अग्रता एक आवाज जो गले में अटकी हुई होती है वह गहरी, उदास और अनाकर्शक होती है स्वर को आगे की ओर बढ़ाया जाना चाहिए लेकिन उसे जबरदस्ती आगे की ओर न बढ़ाएं आपको याद होगा की हमारा पहला सिध्धान्त सहजता था स्वर को आगे और बाहर के बारे में सोचें विश्वास करें की यह आगे बढ़ रहा है और इसे आसानी से बहने दें आप गहरी सांस लेकर और मुह चोड़ा करके आह गाकर बता सकते हैं कि आप अपना स्वर आगे रख रहे हैं या नहीं यह महसूस करने की कोशिश करें कि छोटी छोटी ध्वनी तरंगे सामने के दांतों के ठीक उपर मुह की हड़ी के आर्क से टकराती हैं अनुभूती इतनी हलकी है कि आप शायद इसे तुरंत पहचान नहीं पाएंगे लेकिन अपने अभ्यास में बने रहें हमेशा स्वर को आगे की ओर सोचें और आपको यह महसूस करके पुरस्कृत किया जाएगा कि आपकी आवाज आपके मुह की छट से टकरा रही है स्वर को सही ढंक से आगे की ओर रखने से गहरे गले वाले स्वर दूर हो जाएंगे जो गले के लिए बहुत अप्रिय, अप्रभावी और हानिकारक होते हैं अगे का स्वर सोचो क्या आपको लगता है कि यह होटों पर प्रहार करता है? अपने हाथ की हथेली को अपने चेहरे के सामने रखें और जोर से कहें क्रैश, डैश, भरल, बज क्या आप महसूस कर सकते हैं कि आगे के स्वर आपके हाथ से टकरा रहे हैं? जब तक आप कर सकते हैं, तब तक अभ्यास करें याद रखें, अपनी आवाज को आगे बढ़ाने का एक मात्र तरीका उसे आगे बढ़ाना है आवाज की वहन शक्ती कैसे विकसित करें? दूर तक सुनाई देने के लिए जोर से बोलना जरूरी नहीं है बस जरूरत है सही ढंक से बोलने की एडित वाइन मैथिसन की आवाज पूरे बड़े थियेटर में फुसफुसाहट के साथ गूंजेगी एक बड़े सभागार के मंच पर गैलरी में सबसे आगे की सीट पर कागज की सरसराहट सपष्ट रूप से सुनी जा सकती है अगर आप अपनी आवाज का सही इस्तिमाल करेंगे तो आपको सुनने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी निससंदेह अपने भाशन को अपने सबसे दूर के लेखा परिक्षकों को संबोधित करना हमेशा अच्छा होता है यदि वे इसे प्राप्त कर लेते हैं तो निकटतम लोगों को कोई परेशानी नहीं होगी लेकिन इस स्पष्ट सुझाव के अलावा आपको आवाज उत्पादन के इन नियमों का पालन करना चाहिए सहजता, खुलेपन और आगे बढ़ने के सिध्धानतों को लागू करना याद रखें ये आपकी आवाज को सक्षम बनाने में प्रमुख कारक हैं दूर से सुना बात करते समय फर्ष की ओर न देखें यहाँ आदत न केवल वक्ता को शौकियां तोर पेश करती है बलकि यदि सिर को आगे की ओर जुका दिया जाए तो आवाज दर्षकों के ऊपर से गुजरने के बजाए जमीन की ओर निर्देशित हो जाएगी आवाज वायू कमपनों की एक श्रंखला है इसे मजबूत करने के लिए दो चीज़ें आवश्यक हैं अधिक हवा या सांस और अधिक कमपन श्वास ही आवाज का आधार है जिस प्रकार जिस गोली के पीछे थोड़ा सा पाउडर लगा हो उसमें बल और वहन करने की शक्ती नहीं होगी उसी प्रकार जिस आवाज के पीछे थोड़ी सी सांस होगी वह आवाज कमजोर होगी डाया फ्राम से गहरी सांस लेने से न केवल आवाज को बहतर समर्थन मिलेगा बलकि यह सामान्य स्वास्थे में सुधार करके इसे मजबूत प्रतिध्वनी भी देगा आम तौर पर खराब स्वास्थे का मतलब कमजोर आवाज है जबकि प्रचुर शारिरिक जीवन शक्ती एक मजबूत जीवन्त आवाज के माध्यम से दिखाई जाती है इसलिए जो कुछ भी सामान्य जीवन शक्ती में सुधार करता है वह एक उतक्रिष्ट आवाज को मजबूत करने वाला है बशर्ते आवाज का सही धंग से उपयोग करें स्वच्छता के अधिकांश नियमों पर अधिकारियों में मतभेद है लेकिन एक बिंदू पर वे सभी सहमत है गहरी सांस लेने से जीवन शक्ती और दीरगायू बढ़ती है इसका अभ्यास तब तक करें जब तक यह दूसरा स्वभाव न बन जाए जब भी आप बोल रहे हों तो गहरी सांसें लें लेकिन इस तरह की सांसें शांत रहें अपनी सांसों को ताजा किये बिना बहुत देर तक बोलने की कोशिश न करें प्रकृती बातचीत में अंजाने में इसका बहुत अच्छे से ख्याल रखती है और मंच पर बोलने के दौरान वह आपके लिए भी ऐसा ही करेगी यदि आप उसके पूर्वा भास में हस्तक्षेप नहीं करते हैं एक बहुत ही सफल वक्ता ने पूरे देश में दौड़ कर अपने भाशनों का अभ्यास करते हुए आवाज उठाने की शक्ती विक्सित की जोड़दार व्यायाम ने उन्हें गहरी सांस लेने के लिए मजबूर किया और फेपणों की शक्ती विक्सित की एक कठिन बास्केट बॉल या टेनिस खेल गहरी सांस लेने का अभ्यास करने का एक प्रभावी तरीका है जब ये तरीके सुविधाजनक नहीं होते हैं तो हम निम्न लिखित की अनुशंसा करते हैं अपने हाथों को अपनी बगल में कमर की रेखा पर रखें अपनी उंगलियों और अंगूठे से अपनी कमर को घेरने की कोशिश करके फेफडों से सारी हवा बाहर निकालें गहरी सांस लेना याद रखें, सारी गतिविधी शरीर के मध्य में केंद्रित होनी है, कंधे मत उठाओ जैसे ही सांस ली जाएगी आपके हाथ बाहर निकल जाएंगे व्यायाम को दोहराए, अपने हाथों को पीठ के निचले हिस्से पर रखें और सांस लेते हुए उन्हें बाहर निकालें विभिन प्राधिकारियों द्वारा गहरी सांस लेने की कई विधियाओं बताई गई है हवा को अपने फेपड़ों में ले जाना महत्वपूर्ण बात है शरीर आवाज के लिए साउंडिंग बोर्ड के रूप में कार्य करता है जैसे वाइलिन का शरीर उसके स्वरों के लिए साउंडिंग बोर्ड के रूप में कार्य करता है आप अभ्यास द्वारा इसके कमपन को बढ़ा सकते हैं अपनी उंगली को अपने होठों पर रखें और संगीत के पैमाने को गुन-गुनाएं, सोचें और आवाज को होठों पर आगे रखें क्या आपको होठ कमपन महसूस होते हैं? थोड़े अभ्यास के बाद वे कमपन करेंगे जिससे गुद-गुदी का एहसास होगा गुन-गुनाहट की ध्वनी को नाक में डालते हुए इस अभ्यास को दोहराएं नाक के उपरी हिस्से को अंगुठे और तरजनी के बीच में पकड़ें क्या आप नाक का कमपन महसूस कर सकते हैं? अपने हाथ की हथेली को अपने सिर के उपर रखकर इस गुन-गुनाने वाले व्यायाम को दोहराएं जब आप हेड टोन में गुन-गुनाते हैं तो वहाँ की आवाज के बारे में सोचें क्या आप वहाँ कमपन महसूस कर सकते हैं? अब उपरोक्त प्रक्रिया को दोहराते हुए अपने हाथ की हथेली को अपने सिर के पीछे रखें, फिर इसे चाती पर आजमाएं हमेशा अपने स्वर के बारे में सोचना याद रखें जहां आप कमपन महसूस करना चाहते हैं आपके शरीर के किसी भी हिस्से के बारे में सोचने मात्र से ही उसमें कमपन पैदा हो जाएगा गहरी सांस लेने के बाद अपने शरीर के सभी हिस्सों को एक ही समय में कमपन महसूस करने का प्रयास करते हुए निम्नलिखित को दोहराएं जब आप इसे प्राप्त कर लेंगे तो आप पाएंगे कि यह एक सुखद अनुभूती है क्या हो मेरे प्रसन्न साथियों, चलो भी हम इसे परियों की तरह आनंदमय चांदनी में निहारते हुए अठखेलियां करेंगे आवाज की शुद्धता यह गुण कभी-कभी सांस को बरबाद करने से नश्ठ हो जाता है सांस को सावधानी पूर्वक नियंत्रित करें, केवल उतना ही उप्योग करें जितना स्वर उत्पन्न करने के लिए आवश्यक हो आप जो भी देते हैं उसका सदुप्योग करें, ऐसा न करने पर सांस फूलने लगती है उड़ाओ की तरह सांस लो बोलने में, इसे एक कंजूस की तरह बता दो करकश होने पर कभी भी अपनी आवाज पर जोर डालने का प्रयास न करें बोलते समय ठंडा पानी न पियें, वानी के गर्मंगों को अचानक जटका लगने से आवाज घायल हो जाएगी अपनी आवाज को बहुत उंचा करने से बचें, इससे वह करकश हो जाएगी ये एक सामान्य दोश है, जब आपको अपनी आवाज बहुत उंचे दाएरे में लगे, तो उसे कम कर दें इसे आजमाने के लिए प्लेट फॉर्म पर पहुँचने तक प्रतीक्षा न करें अपनी दैनिक बातचीत में इसका अभ्यास करें श्रेणी के विकास के लिए वर्ण माला को यथा संभव न्यून तम पैमाने पर शुरू करते हुए और प्रत्येक अगले अक्षर पर एक नोट उपर ले जाते हुए दोहराएं एक विस्तृत श्रंखला आपको पिछ के कई बदलाव करने में सुविधा प्रदान करेगी बोलते समय अपनी आवाज सुनने की आदत न बनाएं आप जो कह रहे हैं उसके बारे में सोचने के लिए आपको अपने मस्तिश्क की आवशकता होगी अपने अवलोकन को निजी अभ्यास के लिए आरक्षित रखें अध्याय तेरा आवाज का आकर्शन मासूमियत के साथ मिला हुआ प्रसन्न चित्त स्वभाव सुन्दरता को आकर्शक ज्यान को आनंदमय और बुद्धि को अच्छे स्वभाव वाला बना देगा जोसेफ एडिसन डू टैटलर पो ने कहा कि सुन्दरता का स्वर उदासी है लेकिन वह स्पष्ट रूप से कारण से प्रभाव तक सोच रहा था इसके विपरीत नहीं क्योंकि उदासी शायद ही कभी सुन्दरता का उत्पादक होती है जो विशेश रूप से खुशी का प्रांथ है सूर्यास्त का अति सुन्दर सौंदर्य आनंद दायक नहीं है बलकि एक प्रकार की उदासी की ओर ले जाता है जो खुशी से दूर नहीं है गहरे शांत संगीत की भयाव सुन्दरता उदासी की चाया से कहीं अधिक है गोधूली के समय पक्षियों के गीत की मनमोहक छोटी लए लगभग निराशा जनक होती है शांत सौंदर्य के कुछ रूपों के कारण हम उदासी से प्रभावित होते हैं इसके दो कारण है गती उत्तेजक और आनंद पैदा करने वाली होती है जबकि शांती प्रतिबिम्ब की ओर ले जाती है और प्रतिबिम्ब अकसर उस चीज के लिए खेद जनक लालसा का स्वर सामने लाता है जो अतीत में है दूसरे शांत सौंदर्य अपेक्षा कृत अप्राप्य के लिए एक असपष्ट आकांक्षा पैदा करता है फिर भी धू मिल वांचित स्थिती या वस्तु को अपना बनाने के लिए आवश्यक जबरदस्त प्रयास के लिए प्रेरित नहीं करता है इन कारणों से हमें सौंदर्य के दुख और सौंदर्य के आनंद के बीच अंतर करना चाहिए सच है आनंद एक गहरी आंतरिक चीज है और इसमें बंधनकारी आशावादी आत्माओं के विचार से कहीं अधिक शामिल है क्योंकि इसमें हृदय की एक निश्चित सक्रिय संतुष्टी शामिल है हालनकि इस अध्याय में इस शब्द का आशावादी उत्साहपूर्ण अर्थ होगा हम अब ज्वलंत चमकदार आखों वाले हांस्ते हुए आनंद के बारे में सोच रहे हैं संगीत मय हरशित स्वर ध्वनी आकर्शन एक सूक्ष में चुमबक्त्व का निर्मान करते हैं जो आनंद दायक संक्रामक है अब अपमान जनक पाठक को यह लग सकता है कि लैंसेट लेना और इस आकर्शक आवाज की गुणवत्ता में कटोती करना एक तितली पंक को विच्छेदित करने और उसके आकर्शन को नश्ट करने के समान होगा फिर भी यदि हम कारण के बारे में निश्चित नहीं है तो हम कोई प्रभाव कैसे उत्पन्न कर सकते हैं नाक की अनुनाद आवाज के बेल टोन का उत्पादन करती है आवाज के उज्जवल स्वर के लिए नाक के स्वर मार्ग को पूरी तरह से मुक्त रखा जाना चाहिए और पिछले अध्याय में हमारी चेतावनी के बाद आप भ्रमित नहीं होंगे जिसे लोकप्रिय और गलती से नाक स्वर कहा जाता है असली नाक की गुणवत्ता जो प्रशिक्षित फ्रांसीसी गायकों और वक्ताओं की आवाज के काम से बहुत अच्छी तरह से चित्रित होती है नाक की अनुनाद विक्सित करने के लिए जब तक संभव हो एंजी ध्वनियों पर ध्यान देते हुए निम्न लिखित गाये आवाज को नासिका गुहा में पिछ करें उच्च और निम्न दोनों रजिस्टरों में अभ्यास करें और चमक के साथ रेंज विक्सित करें निम्न लिखित और आपके द्वारा चुने गए किसी भी अन्यचयन को फालसेटो आवाज में आजमाए एक पुरुष की फालसेटो आवाज बेहद उची और महिलाओं जैसी होती है इसलिए व्यायाम ठका देने वाला होने के बाद पुरुषों को फालसेटो का अभ्यास नहीं करना चाहिए उसने पूरी तरह से अपने कबीले के सर्वश्रेष्ट का तिरसकार किया और किसी भी पुरुष के नौवें को पूरी तरह से अशलील अंश घोशित किया अभिनेत्री मैरी एंडरसन ने कवी लॉंग फेलो से पूछा कि वह अपनी आवाज को बेहतर बनाने के लिए क्या कर सकती है उन्होंने उत्तर दिया प्रतिदिन आनंदमय गीतात्मक कविता जोर से पढ़ें आनंदमय स्वर उज्ज्वल स्वर हैं व्यायाम द्वारा उनका विकास करें खुशी के भाव में अपनी आवाज के व्यायाम का अभ्यास करें आनंद के प्रभाव में शरीर का विस्तार होता है स्वर मार्ग खुलते हैं हृदय और फेपणों की क्रिया तेज हो जाती है और अच्छे स्वर के लिए सभी प्राथमिक स्थितियां स्थापित हो जाती है फिफ्थ एवेन्यू के आलीशान घरों की तुलना में दक्षिन में नीग्रो केबिनों की तूटी खिडकियों से अधिक गाने निकलते हैं हेनरी वार्ड बीचर ने कहा कि उनके जीवन के सबसे खुशी के दिन तब नहीं थे जब वह एक अंतरराष्ट्रिय चरित्र बन गए थे बलकि तब थे जब वह लॉरेंस विले ओहियों में एक अज्यात मंत्री थे अपने स्वयम के चर्च में जाडू लगाते थे और यह आवाज के आकर्शन में खुद को व्यक्त करेगा एक टेलीफोन कमपनी ने हाल ही में अपने बूथों पर इस आदर्श वाक्य को प्रदर्शित किया मुसकान के साथ आवाज जीतती है ऐसा होता है इसे अजमाएं आनंद दायक गद्य या गीतात्मक कविता पढ़ने से आपकी आवाज में मुसकुराहट और आत्मा की खुशी लाने में मदद मिलेगी निम्न लिखित चैन अभ्यास के लिए उतकृष्ट है याद रखें कि जब आप पहली बार इन क्लासिक्स का अभ्यास करते हैं तो आपको केवल दो चीजों पर ध्यान देना होता है दिल और शरीर का आनंद दायक रवाईया और आवाज का उज्जवल स्वर जब ये लक्ष्य आपकी संतुष्टी तक पहुंच जाएं तो पिछले अध्यायों में दिये गए सारवजनिक भाषण के सिध्धानतों की सावधानी पूर्वक समीक्षा करें और इन अंशों को बार-बार पढ़ते हुए उन्हें अभ्यास में लाएं प्रत्येक चयन को स्मृती में रखना बहतर होगा मिल्टन के एललेग्रो से अभ्यास के लिए चयन, अपसरा, जल्दी करो और अपने साथ जेस्ट और यूवा जॉलिटी, क्विप्स और क्रैंक्स और प्रचंड विल्स, नोड्स और बेक्स और पुषपांजली मुस्कुराहट लाओ जैसे की हैबे के गाल पर लटकाओ और प्यार करो डिम्पल में रहते हैं चिकना, खेल जो जुर्रियों वाली देखभाल का उपहास करता है और हसी उसके दोनों किनारों को पकड़ती है आओ और जैसे ही तुम आगे बढ़ो, प्रकाश शानदार पैर की अंगुली पर यात्रा करो और अपने दाहिने हाथ में परवत अपसरा, मधुर स्वतंतरता को अपने साथ ले जाओ और यदि मैं तुम्हें उचित सम्मान देता हूँ मिर्थ, मुझे अपने दल में शामिल करो उसके साथ रहने के लिए और तुम्हारे साथ रहने के लिए अप्रकाशित सुखों में मुक्त ये सुनने के लिए कि लार्क अपनी उडान शुरू कर रहा है और गा रहा है आस्मान में अपने वाच टावर से सुस्त रात को चौका रहा है जब तक कि डूबी हुई सुभह नहीं उठती फिर दुहक के बावजूद आना और मेरी खिड़की पर स्वी टब्रियर या बेल या मुडे हुए एगलेंटाइन के माध्यम से शुभकल कहना जबकि मुर्ग जीवंत शोर के साथ अंधेरे को पीछे की ओर बिखेरता है और धेर या खलिहान के दर्वाजे तक अपने डंडों को पहले मजबूती से अकड़ता है अकसर सुनता हूँ कि कैसे शिकारी कुत्ते और सींग गहरी नींद में सोई हुई सुभह को जगाते हैं किसी करकश पहाड़ी के किनारे से उंची लकड़ी की गूंजती चीख के बीच से कभी कभी चलना अद्रिश्य नहीं हेज पंक्ती एलमस द्वारा हरी पहाड़ीों पर पूर्वी द्वार के ठीक सामने जहां महान सूर्य अपना राज्य शुरू करता है आग की लपटों और एंबर रोशनी में लिप्टे हुए हजारों पोशाकों में बादल चमकते हैं जबकि हाथ में हल चलाने वाला सीटी बजाता है रोएंदार भूमी पर और दूध वाली गाती हुई आनंदित हो रही है और घास काटने वाला अपनी हसिया तेज कर रहा है और हर चरवाहा अपनी कहानी सुना रहा है घाटी में नागफनी के नीचे समुद्र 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 खुला समुद्र नीला ताजा बुखार मुक्त बिना किसी निशान के बिना किसी सीमा के वह पृत्वी के चारों और विस्तरित क्षेत्रों में घूमता है यह बादलों के साथ खेलता है यह आकाश का उपहास करता है या पालने में लिप्टे प्राणी की तरह लेटा होता है। प्राणी की तरह लेटा होता है। और सुबह लाल, उस शोर भरे समय में जब मैं पैदा हुआ था, भेल ने सीटी बजाई, पोर पोईज लुडकी और डॉल्फिन ने अपनी पीट सोने की दिखाई। और ऐसा जंगली आक्रोश कभी नहीं सुना गया, जैसा कि समुद्र के बच्चे का जीवन में स्वागत किया गया था। तबसे मैंने शांती और संगर्ष में जीवन बिताया है, पूरे पचास क्रीश मकाल में एक घुमन्तु जीवन बिताया है, खर्च करने के लिए धन और दूर तक जाने की शक्ती है, लेकिन कभी भी बदलाव की तलाश या आह नहीं भरी है, और मृत्यू, जब भी वह मेरे के पास आती है, आती है विस्तृत, अबादित, समुद्र पर, बैरी कॉर्णवाल, सूरज कुछ पेड़ों और फूलों के लिए नहीं चमकता, बलकि व्यापक दुनिया की खुशी के लिए चमकता है, पहाड की चोटी पर अकेला चीड अपनी उदास शाखाओं को लहराता है और चिलाता है, तू मेरा सूरज है, और छोटा घास का मैदान बैंगनी अपना नीला प्याला उठाता है, और अपनी सुगंधित सांस के साथ फुसफुसाता है, तू मेरा सूरज है, और हजारों खेतों का अनाज हवा में सरसराता है, और उत्तर देता है, तू मेरा सूर और इसलिए ईश्वर स्वर्ग में दीप दिमान बैठता है, कुछ पसंदीदा लोगों के लिए नहीं, बलकि जीवन के ब्रह्मांड के लिए, और कोई भी प्राणी इतना गरीब या इतना नीच नहीं है, कि वह बच्चे की तरह आत्म विश्वास से न देखे और कहे, मेरे पिता, तुम मेरे हो, हैंरी वार्ड बीचर, जंगल का लार्क पक्षी, आनंद मय और बोजिल, मूरलैंड और लिया पर आपका मैटन मीठा हो, खुशी का प्रतीक, धन्य है आपका निवास स्थान, ओ, आपके साथ रेगिस्तान में रहने के लिए, जंगली है तेरा लेटा और जोर से, दूर तक उदास बादलों में प्रेम इसे उर्जा देता है, प्रेम ने इसे जन्म दिया, कहां, अपने ओस भरे पंख पर तुम कहां यात्रा कर रहे हो, तेरा स्वर्ग स्वर्ग में है, तेरा प्रेम प्रित्वी पर है, ओयर गिर गया और फववारे की चमक, ओयर मूर और पहाड हरा, ओयर लाल किरन जो दिन की शुरुआत करती है, धुंधले बादल के उपर, इंद्र धनुष के किनारे पर, संगीत मै करूब, उड़ना, गाना, दूर, फिर जब चमक आती है, हीदर में कम फूल खिलते हैं, आपका स्वागत और प्यार का बिस्तर म आनंदपूर्ण बातचीत में केंद्रिये विचारों पर एक लोचदार स्पर्ष, एक नाजुक अगात होता है, जो आमतौर पर एक विराम के बाद होता है, यह इलास्टिक स्पर्ष आवाज में जीवंतता जोडता है, बार-बार कोशिश करने पर जीब का दातों से टकरा बात करने का प्रयास करें और आपको काफी हद तक वही प्रभाव प्राप्त होगा, जोड़दार विचार को निर्नायक, लोचदार स्पर्ष के साथ व्यक्त करने के लिए जीब का उप्योग करके उच्चारण की जीवंतता प्राप्त की जाती है, सशक्त विचारों पर न प्रतिक्रियाशील जीब नितांत आवश्चक है, नेपोलियन के संबोधन से लेकर उसके मिस्र से लोटने पर निर्देशिका तक, आपने उस शानदार फ्रांस के साथ क्या किया है, जिसे मैंने आपको छोड़ दिया था? मैंने तुम्हें शान्ती से छोड़ा था, और मैं तुम्हें युद्ध में पाता हूँ मैंने तुम्हें विजई छोड़ा था, और मैं तुम्हें पराजित पाता हूँ मैंने इटली के लाखों लोगों को आपके पास छोड़ दिया और मुझे केवल लूट, खसोट और गरीबी ही नजर आती है आपने उने एक लाख फ्रांसीसी लोगों जो मेरे गौरवशाली साथी हैं के साथ क्या किया है? वे तो मुर्दे हैं ये स्थिती अधिक समय तक नहीं चल सकती तीन साल से भी कम समय में ये हमें निरंकुष्टा में डुबा देगा लोचदार स्पर्श के विकास के लिए निम्नलिखित चैन का अभ्यास करें इस अध्याय में सुझाए गए सभी तरीकों से आवाज का आकर्शन विक्सित करने की अभ्यास का उप्योग करते हुए इसे आनंदित भाव से कहें धारा मैं कूट और हर्न के निवास स्थान से आता हूं मैं अचानक सैली बनाता हूं और फर्न के बीच चमकता हूं एक घाटी में गुदगुदाने के लिए मैं तीस पहाडियों से तेजी से नीचे उतरता हूं या चोटियों के बीच फिसल जाता हूं बीस थोरपस तक एक छोटा सा शहर और आधा सौपुल आखिर तक मैं फिलिप के खेट के पास से बहती हुई लबालब नदी में मिल जाती हूं क्योंकि मनुष्य आ सकते हैं और मनुष्य जा सकते हैं परंतु मैं सरवदा चलता रहता हूं मैं पथरीले रास्तों पर बकबक करता हूं छोटे छोटे नुकीले और तिगुने टुकडों में मैं घुमावदार खाडियों में बुदबुदाता हूं मैं कंकड पत्थरों पर बढ़बढाता हूं मैं कई वक्रों के साथ अपने तटों पर चिंता करता हूं कई खेतों और प्रती भूमियों पर और कई परिवन भूमी पर विलो घास और मैलो के साथ. मैं बगबग करता हूँ, बगबग करता हूँ, बहते हुए लब बालब नदी में शामिल होने के लिए, क्योंकि मनुष्य आ सकते हैं और मनुष्य जा सकते हैं, परंतु मैं सरवदा चलता रहता हूँ. मैं इधर उधर घूमती रहती हूँ, अंदर बाहर, यहां फूलों की बाहर, और यहां वहां लस्टी ट्राउट, और यहां वहां भूरापन, और यहां वहां जागदार परत मेरे उपर, जैसे जैसे मैं यात्रा करती हूँ, कई चांदी जैसे पानी के तूटने के साथ सु मैं हैजल कवर से फिसलता हूँ, मैं मीठे को ले जाता हूँ, मुझे भूल जाओ जो खुश प्रेमियों के लिए उगते हैं। और बहता हूँ लबालब भरी नदी में शामिल होने के लिए, क्योंकि मनुष्य आ सकते हैं और मनुष्य जा सकते हैं, परंतु मैं सरवदा चलता रहता हूँ। अल्फरेड टैनिसन सडक पर खेलते बच्चे अपनी शारीरिक जीवन्तता से प्रसन्न होकर अपनी आवाज में एक प्रतिध्वनी और आकर्शन प्रदर्शित करते हैं, जो अस्पतालों के खामोश हॉलों में तैरती आवाजों से बिलकुल अलग है। एक कुशल चिकित्सक केवल आवाज से ही अपने मरीज की स्थिति के बारे में बहुत कुछ बता सकता है। खराब स्वास्थ्य या यहां तक की शारीरिक ठकावट आवाज के माध्यम से बताती है। सार्व जनिक संबोधन देने का प्रयास करने से पहले आराम करना और पूरी तरह से तरो ताजा होना हमेशा अच्छा होता है। जहां तक स्वास्थ्य का सवाल है न तो गुंजाईश और न ही जगह हमें यहां स्वच्छता के नियमों पर चर्चा करने की अनुमती देती है। इस विशय पर कई उत्कृष्ट पुस्तकें हैं। रोमन समराट टिबेरियस के शासनकाल में एक सीनेटर ने दूसरे को लिखा बुद्धिमान लोगों के लिए एक शब्द ही पर्याप्त है। परिधान अक्सर मनुष्य की घोषना करता है। आवाज हमेशा ऐसा करती है। यह चरित्र के सबसे महान खुलासा करताओं में से एक है। सतही महिला, क्रूर पुरुष, अपमान जनक, संस्कृति का व्यक्ति अक्सर आवाज में आंतरिक प्रकृति का खुलासा करता है। यहां तक की सबसे चतुर व्यक्ति भी विचार या भावना के थोड़े से बदलाव से इसके स्वर और गुणों को प्रभावित होने से होटल में जाई और कुछ बरलेस्क आकर्शन से कोरस लड़कियों की गूंजती आवाजें सुनें, स्पष्टि करण सरल है बजने जीवन देखा। इमर्सन ने कहा, जब कोई व्यक्ति इश्वर के साथ रहता है, तो उसकी आवाज नदी की कल-कल ध्वनी या मकई की सरसराह जैसी मधुर होगी। स्वार्थी विचार सोचना और आकर्शक व्यक्तित्व, सुन्दर चरित्र या आकर्शक आवाज होना असंभव है। यदि आप वाणी में आकर्शन चाहते हैं, तो मानव जाती के प्रतिगहरी, सच्ची सहानुभूती पैदा करें। प्यार आपकी आँखों से चमकेगा और आपकी आवाज में खुद को उजागर करेगा। कैनरी के गीत की मधुरता का एक रहस्य उसकी दूशित विचारों से मुक्ति हो सकती है। आपका चरित्र आपकी आवाज को सुन्दर बनाता है या खराब करता है। मनुष्य जैसा अपने हृदय म में सोचता है वैसी ही उसकी वाणी होती है। अध्याय 14, कथन की विशिष्टता और सठीकता, मनुष्य में भगवान बोलता है, हेसियोड, शब्द और दिन, और बोलने के धंग अनन्त हैं और शब्दों का क्षेत्र एक और से दूसरी और तक पहला हुआ है। और इसलिए इसे अभिव्यक्ति के संबंध में एक शब्दांश या शब्दांशों के समुह के उच्चारन के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। उच्चारन और उच्चारन विशिष्ट और सठीक उच्चारण सार्वजनिक भाशन के सबसे महत्वपूर्ण विचारों में से एक है किसी वक्ता को इस संतुष्ट भ्रम के तहट असपष्ट इमानदारी की आवाजें निकालते हुए सुनना कितना बेतुका है कि वह अपने श्रोताओं को कुछ बता रहा है बता रहे हैं बताने का अर्थ है संचार करना और प्रत्येक शब्द को अलग-अलग बताए बिना वह वास्तव में कैसे समवाद कर सकता है स्लोवेनली उच्चारण या तो शारीरिक विकृती या आदत के कारण होता है एक सर्जन या एक सर्जन दंत चिकितसक किसी विकृती को ठीक कर सकता है लेकिन आपकी अपनी इच्छा शक्ती आत्म अवलोकन और अभ्यास में संकल्प द्वारा काम करते हुए एक आदत को तोड़ देगी यह सब इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे इसके लायक समझते हैं या नहीं दोशपूर्ण वानी इतनी व्यापक है कि उससे मुक्ती अपवाद है सार्वजनिक वक्ताओं द्वारा राजा की अंग्रेजी को खराब करते हुए सुनना बेहद दर्दनाक है यदि वे वास्तव में इसकी हत्या नहीं करते हैं जैसा कि कुरेण ने एक बार कहा था तो वे अक्सर एक आई को खत्म कर देते हैं होमिलेटिक रिव्यू में लिखते हुए एक कनाडाई पादरी बताते हैं कि उनके छात्र दिनों में एक सहपाथी जो एक अंग्रेज था ने रविवार के लिए एक देशी चर्च की आपूर्ती की अगले सोमवार को उन्होंने एक मिशनरी बैठक आयोजित की अपने संबोधन के दौरान उन्होंने कहा कि कुछ किसानों ने सोचा कि वे मिशन के प्रती अपना कर्तव्य निभा रहे हैं जब उन्होंने काम के लिए अपने होड और हैंड दिये लेकिन प्रभु को और अधिक की आवश्यक्ता थी बैठक के अंत में एक युवा महिला ने गंभीरता से एक मित्र से कहा मुझे यकीन है कि अगर किसान अपने सुवर और मुर्गियां मिशनों को देते हैं तो अच्छा करेंगे ये अधिकांश लोगों की क्षमता से कहीं अधिक है किसी भी ऐसे व्यक्ती के लिए दर्शकों के सामने आना असहनिय अपमान है जो खुशी, घर और स्वर्ग से घर को बाहर निकालने में लगा रहता है और वॉल्डो मेसा रोज को शब्दों में कहें तो इसे नरक में आराम नहीं करने देगा जो व्यक्ती अपने अंदर ऐसे स्पष्ट दोशों को देखने के लिए परियाप्त आत्म घ्यान नहीं दिखाता है परियाप्त आत्म निपुणता दिखाता है उसका दूसरों को निर्देश देने का कोई काम नहीं है यदि वह कुछ बहतर नहीं कर सकता तो उसे चुप रहना चाहिए अगर वह कुछ बहतर नहीं करेगा तो उसे भी चुप रहना चाहिए आज कल कुछ असाध्य शारीरिक दोशों और कुछ असाध्य दोशों को छोड़ कर सारा मामला इच्छा शक्ति का है उन लोगों की सूची जिन्होंने निश्ठा पूर्वक कार्य करके असंभव को पूरा किया है योद्धाओं की रोल कॉल के समान प्रेरणा दायक है नाथन शेपर्ड कहते हैं आप में जितना कम होगा आपके पास जो कुछ है उसका अधिक्तम लाब उठाने की आपको उतनी ही अधिक आवश्यक्ता होगी आर्टिकूलेशन आर्टिकूलेशन भाशन की प्रारंभिक ध्वनियों का निर्मान और जुड़ना है हमारी अंग्रेजी शब्दावली बनाने वाले 10 लाख शब्दों में से तीसरे को सपष्ट रूप से बोलना एक भयावह कार्य लगता है लेकिन शुरुआत करने का तरीका वास्तव में सरल है सही धंग से उच्चारण करना सीखें और एक से दूसरे में आसान बदलाव के साथ प्रत्येक हमारी भाशा की 44 प्राथमिक ध्वनियों में से बहुत से सार्वजनिक वक्ताओं द्वारा अभिव्यक्ति को इतनी पीडा दायक धंग से अस्पष्ट करने के चार कारण है मौलिक ध्वनियों की अज्ञानता, लगभग एक जैसी ध्वनियों के बीच अंतर करने में विफलता, स्वरंगों का गंदा, आलसी प्रयोग और एक सुस्त इच्छा शक्ती जो कोई भी अभी भी स्वैम का स्वामी है, वह जानता होगा कि इन में से प्रत्येक दोश को कैसे संभालना है स्वर्ध्वनियां, तुरुटियों का सबसे कश्ट प्रत स्रोत हैं, विशेश कर जहां डिप्थॉन्ग पाए जाते हैं ओलिवर वेंडेल होम्स की इस अनोखी कविता में ऐसी गलतियाओं किसने नहीं सुनी हैं, सीखना आशा की पहुँच से परे निंदा करता है लापरवा होंट जो S-O-A-P के लिए S-S-O-A-P की बात करते हैं, उसका आदेश उसके उचित निवास से निर्वासित करता है, जो विदूशक आवाज है, जो R-O-A-D के लिए R-O-A-D का उच्चारन करती है उसके लिए कम कठोर जो अपने C-O-A-C-O-A-T को बुलाता है और अपने B-O-A-C-O-A-T को A-B-O-A-T मान कर चलाता है उसने एक को माफ कर दिया, हमारे क्लासिक शहर का घमंड Cambridge में किसने कहा M-A-S-O-A-S-T के बजाए M-O-A-S-T लेकिन अपनी भौहें सिकोडनी और एक शिक्षक की पुकार सुनने के लिए अपने गुस्से वाले पैर को R-A-S-U-U-T-A-R-U-U-T पर थपथपाया उपरोक्त सभी उदाहरण Monosyllables हैं लेकिन खराब अभिव्यक्ति अक्सर उन ध्वनियों के जुडने का परिणाम होती है जो एक साथ नहीं होती है उदाहरण के लिए किसी को भी सुन्दरता कहना मुश्किल नहीं लगता लेकिन कई लोग कृतव्य का उचारण ऐसे करते हैं जैसे कि इसे ड्यूटी या ज्यूटी लिखा गया हो ऐसा न केवल अनपढ़ वक्ताओं से होता है कि हम कॉलम के लिए कोलियम और सुन्दर के लिए प्रीटी जैसी गंदी अभिव्यक्तियां सुनते हैं बलकि महान वक्ता भी कभी-कभी उतने ही बेशर्मी से अपमान करते हैं जितना की कम विख्यात लोग ऐसी लगभग सभी गलतियां लापरवाही की हैं न कि लापरवाही की शुद्ध ज्यानता की क्योंकि कान कभी भी वह सुनने की कोशिश नहीं करते जो होंट कहते हैं किसी विदेशी के लिए यह जानकर निराशा हो रही होगी कि मौलिक ध्वनी उसे खांसी, खांसी, खुर्दुरे, संपूर्ण और थ्रू के उच्चारण का कोई संकेत नहीं देती है और हम एक सभ्य व्यक्ति को भी माफ कर सकते हैं, जो कभी-कभी बीच में अपना रास्ता भूल जाता है अंग्रेजी उच्चारण की पेचीदगियां, लेकिन सरल स्वर ध्वनियों के अभद्र उच्चारण के लिए कोई बहाना नहीं हो सकता है जो एक ही समय में हमारी भाषा का जीवन और सौंदर्य बनाते हैं जो स्पष्ट रूप से बोलने में आलसी हो, उसे अपनी जीव पर नियंत्रन रखना चाहिए व्यंजन ध्वनियां केवल उन लोगों के लिए गंभीर समस्या का कारण बनती है जो उच्चारित होने वाले शब्दों की वर्तनी पर ध्यान नहीं देते हैं जेकॉप, बैबिस्ट, सेवेम, अल्वस या सैडिस्फाई कहने के लिए लापरवाही के अलावा कुछ भी जिम्मेदार नहीं हो सकता है जिसके पास जम्हाई लेने की इच्छा है, उसे जम्हाई लेने दो ये वह प्रतिपादन है जो एक एंगलोफोबियक पादरी ने परिचित धर्मगरंथ का दिया है जिसके पास सुनने के लिए कान है, उसे सुनने दो सर, हम फ्रीडेवी का नाम सुनने के बाद एक फ्रांसीसी व्यक्ती जो प्रख्यात अंग्रेज को पत्र लिखना चाहता था, ने पत्र को इस प्रकार सम्बोधित किया सीरम फ्रिडावी. एकसेंचुएशन एकसेंचुएशन शब्दों में उचित अक्षरों पर जोर देना है, इसे ही सामान्य भाषा में उच्चारण कहा जाता है. उदाहरण के लिए हम उचित रूप से कहते हैं कि किसी शब्द का उच्चारण तब गलत होता है जब उसका उच्चारण विटे के बजाए विटे में किया जाता है हालां कि यह वास्तव में उच्चारण उच्चारण के केवल एक रूप के खिलाफ अपराद है एक बड़ी शब्दावली के लहजे को सीखना और बदलते उपयोग के साथ तालमेल बिठाना जीवन भर का काम है लेकिन सतर्क कान, शब्द की उत्पत्ति का अध्यन और शब्द कोश की आदत उस कार्य में शक्तिशाली सहायक साबित होगी जो अंततह कभी पूरा नहीं हो सकता उच्चारण, शुद्ध उच्चारण, किसी अक्षर या शब्द की सभी ध्वनियों का पूर्ण उच्चारण है गलत उच्चारण, किसी शब्द या शब्दांश के स्वरों को गलत ध्वनि देता है, जैसे ओस के लिए डू या दो ध्वनियों को अनुचित तरीके से जोडता है, जैसे कि पूरी तरह से हुल्ली गलत उच्चारण किसी शब्दांश या शब्द का अधूरा उच्चारण है, जिसमें छोड़ी गई या जोड़ी गई ध्वनी आम तोर पर व्यंजन होती है. आवश्यक्ता के स्थान पर आवश्यक्ता कहना गलत उच्चारण है, करने के लिए करना कहना अनुचित उच्चारण है, एक उच्चारण करता है, अर्थात दो ध्वनियों को जोड़ता है, जिन्हें जोड़ा नहीं जाना चाहिए. और इस प्रकार शब्द को सकारात्मक रूप से गलत ध्वनी देता है दूसरा शब्द की सभी ध्वनियों को छूने में विफल रहता है और उस विशेश तरीके से शब्द भी गलत लगता है 6. इस उपदेशक ने अपने अंतिम व्यंजनों के साथ क्या किया? आवश्यक ध्वनियों को इस तरह से छोड़ना उतना ही अपमान जनक है जितना शब्दों को एक साथ चलाने की आम आदत ताकि वे अपनी वयक्तिकता और विशिश्टता खोदें हलका अंधेरा, उपर नीचे, डोंचर नो, पार्टिकलर, जैमिनेशन ये सभी इतने आम हैं कि टिप पनी की आवश्यक्ता नहीं है अपूर्ण उच्चारण ध्यान की कमी और आलसी होटों के कारण होता है उच्चारण के दौरान अक्षरों के निर्मान पर दिड़ता से ध्यान दे कर इसे ठीक किया जा सकता है लचीले होट ध्वनियों के कठिन संयोजनों को बिना किसी छेड़चाड के उच्चारित कर देंगे लेकिन ऐसा लचीलापन आदतन शब्दों को सपष्टता और सटीकता के साथ बोलने के अलावा प्राप्त नहीं किया जा सकता है ध्वनियों की एक श्रिंखला का उच्चारण करने का दैनिक अभ्यास कुछ ही समय में होटों को लचीलापन और दिमाग को सतर्कता प्रदान करेगा ताकि कोई भी शब्द ध्वनि का उचित पूरक प्राप्त किये बिना उच्चारित नहो अपनी परिभाशा पर लोटते हुए हम देखते हैं कि जब किसी शब्द की ध्वनियों को सही ढंक से व्यक्त किया जाता है सही अक्षरों का उच्चारण किया जाता है और उसके उच्चारण में प्रति एक ध्वनि को पूरा मूल्य दिया जाता है तो हमारे पास सही उच्चारण होता है शायद यहां सावधानी के एक शब्द की आवश्यक्ता है ऐसा नहो कि कोई भी व्यक्ति हर ध्वनी को सपष्ट रूप से सामने लाने के लिए उत्सुक हो मामले को ज्यादा बढ़ा दे और उच्चारण की एकता और सहजता की उपेक्षा न कर दे सावधान रहें कि अक्षरों को इतना प्रमुक्ता न दें कि शब्द लंबे और कोणिये लगने लगें जोडों को शालीनता से सजा कर रखना चाहिए डिलीवरी से पहले अपनी पांडुलिपी को पढ़ने से न चूकें और हर उस ध्वनी पर ध्यान दें जिसका संभवतह गलत उच्चारण किया जा सकता है शब्द कोश से परामर्ष लें और आश्वासन को दो गुना सुनिश्चित करें यदि शब्दों की व्यवस्था सपष्ट उच्चारण के प्रतिकूल है तो शब्दों या क्रम को बदल दें और तब तक आराम न करें जब तक आप खिलाडियों को हेमलेट के निर्देशों का पालन नहीं कर लेते अध्याय पंदरा हाव भाव के बारे में सच्चाई जब वाइट फील्ड ने एक बूढ़े अंधे व्यक्ति को धलान के किनारे की ओर धीमे कदमों से आगे बढ़ते हुए दिखाया तो लौड चेस्टर फील्ड ने चिल्ला कर कहा हे भगवान वह चला गया इशारा वास्तव में एक साधारन मामला है जिसके लिए नियमों की किताब के बजाए अवलोकन और सामान्य ग्यान की आवश्यक्ता होती है इशारा आंतरिक स्थिति की बाहरी अभिव्यक्ति है यह महजिक, मानसिक या भावनात्मक आवेग का प्रभाव है जो भौतिक तरीकों से अभिव्यक्ति के लिए संघर्ष कर रहा है हालां कि आपको गलत अंत से शुरुवात नहीं करनी चाहिए यदि आप अपने हाव भाव या हाव भाव की कमी से परेशान हैं, तो कारण पर ध्यान दें, प्रभाव पर नहीं यह आपकी डिलीवरी में कुछ यांतरिक गतिविधियों से निपटने में कम से कम मदद नहीं करेगा यदि आपके सामने के आंगन में पेड़ आपके अनुकूल नहीं बढ़ रहा है, तो मिट्टी में खाट डालें, और पानी दें, और पेड़ को धूब दें जाहिर तौर पर इससे आपके पेड़ को कुछ शाखाओं पर कीलें ठोकने में मदद नहीं मिलेगी यदि आपकी टंकी सूखी है, तो बारिश होने तक प्रतीक्षा करें, या एक कुआँ खोदो, पंप को सूखे छेद में क्यों डुबोएं? जिस वक्ता के विचार और भावनाएं पहाडी ज़रने की तरह उसके भीतर उमड रही हों, उसे इशारे करने में ज्यादा परेशानी नहीं होगी, यह केवल उन्हें उचित रूप से निर्देशित करने का प्रश्न होगा यदि अपने विशय के प्रती, उसका उत्साह ऐसा नहीं है कि उसे नाठ की ये काररवाई के लिए स्वाभाविक प्रेरणा मिले, तो उसे नियमों की लंबी सूची देने से कोई फायदा नहीं होगा वह कुछ हरकतों पर काम कर सकता है, लेकिन वे जीवन का अनुकरण करने के लिए पेड़ पर कीलों से ठोकी गई मुर्जाई हुई शाखाओं की तरह दिखेंगे इशारों का जन्म होना चाहिए, निर्मान नहीं, लकडी का घोड़ा बच्चों का मनोरंजन कर सकता है, लेकिन कहीं जाने के लिए उसे जीवित घोड़ा चाहिए इस विशय पर निश्चित नियम बनाना न केवल असंभव है, बलकि इसकी कोशिश करना भी मूर्खता पूर्ण होगा, क्योंकि सब कुछ भाशन, अवसर, वक्ता के व्यक्तित्व और भावनाओं और दर्शकों के रवाईये पर निर्भर करता है हम उसे बता सकते हैं कि कई वक्ता तरजनी को छोड़ कर हाथ को बंद कर लेते हैं, और उस उंगली को सीधे दर्शकों की ओर इंगित करके अपने विचारों को वॉली की तरह बाहर निकाल देते हैं, या कि अन्य लोग जोर देने के लिए एक पैर दबाते हैं, या कि श्रीमान ब्रायन अकसर अपने हाथों को बड़ी ताकत से एक साथ पटकते हैं, एक हथेली को आसान तरीके से उपर की ओर रखते हैं, या कि ग्लैड स्टोन कभी-कभी संसद में क्लर्क की मेज पर जपट पड़ते थे और उस पर अपने हाथ से इतनी जोर से मारते थे कि डी इजरायली ने एक बार खुद को बढ़ाई देते हुए सदन को नीचे गिरा, दिया था कि उनके और माननिय सज्जन के बीच ऐसी बाधा खड़ी हो गई थी, ये सभी बातें और इससे भी अधिक क्या हम वक्ता को बता सकते हैं, लेकिन हम यह नहीं जान सकते कि वह इन इशारों का उप्योग कर सकता है या नहीं, इससे अधिक हम यह तय नहीं कर सकते हैं कि वह श्रीमान पहन सकता है या नहीं इस विशय पर सबसे अच्छा जो किया जा सकता है, वह है कुछ व्यावहारिक सुझाव देना और व्यक्तिगत अच्छाई को यह तैय करने देना कि प्रभावी नाठ किये कार्रवाई कहां समाप्त होती है और असाधारन गति कहां से शुरू होती है कोई भी इशारा जो केवल अपनी ओर ध्यान आकरशित करता है, वह बुरा है। के भाव और सिर को उच्छालने से लेकर हाथ और पैर की अभिव्यन्जक गतिविधियों तक, मुद्रा में बदलाव सबसे प्रभावी इशारा हो सकता है। जो हाव भाव के बारे में सच है, वह पूरे जीवन के बारे में सच है। यदि सडक पर लोग मुडते हैं और आपकी चाल देखते हैं, तो आपकी चाल बदलने से ज्यादा महत्वपूर्ण है। यदि आपके दर्शकों का ध्यान आपके हाव भाव की ओर जाता है, तो वे आश्वस्त नहीं होते हैं, क्योंकि ऐसा प्रतीत होता है कि वास्तव में उनका अध्ययन करने का उनका संदिक धधिकार है। क्या आपने कभी किसी वक्ता को ऐसे विचित्र इशारों का प्रयोग करते देखा है कि आप उनकी विचित्रता के उनमाद से मोहित हो गए, लेकिन उसके विचार का पालन नहीं कर सके। जिमनास्टिक से विचारों का गला घोंटे नहीं। सवोना रोला फ्लोरेंस के डोमों में मंडली के बीच उंचे मंच से नीचे उतरेगा और अपने श्रोताओं तक द्रढ विश्वास की आग लेकर जाएगा। बिली संडे अपने बेसबॉल चित्रन में से एक को नाटकिय रूप देते हुए मंच के कालीन पर फिसलता है। फिर भी दोनों उदाहरणों में संदेश किसी तरह इशारे से बड़ा है। यह मुख्य रूप से शांत विचार है कि लोगों ने नाटकिय अभिव्यक्ति के रूप को याद किया है। जब सर हेंरी इर्विंग ने शाइलोक के रूप में अपनी प्रसिद्ध प्रस्तुती दी, तो दर्शकों ने जो आखरी चीज देखी, वह उनका पीला, लालची हाथ, फैला हुआ पतला और प्रिष्ठ भूमी जैसा पंजा था। उस समय हर कोई इस भाव की जबरदस्त विशिष्ट गुणवत्ता से अभिभूत था, अब हमारे पास इसकी कला के बारे में सोचने और इसकी यथार्थवादी शक्ति पर चर्चा करने का समय है। केवल जब भाव भंगिमा को विचार के आत्म साथ करने वाले महत्व के अधीन कर दिया जाता है, तो जीवित सत्य की एक सहज, जीवन्त अभिव्यक्ती ही उचित होती है। और जब इसे असामान्य भौतिक उर्जा के एक टुकड़े के रूप में या अनुग्रह की कवित जनक रूप से लयबध विकास के लिए एक जगय है, ये डांस फ्लोर या मंच पर है, अपनी चपलता और शालीनता को अपने विचारों को व्यवसाय से बाहर न जाने दें। उपस्थित लेखकों में से एक ने इशारों में अपना पहला पाठ एक निश्चित कॉलेज जो कि खुद को कार्य में अभिव्यक्त करने के तरीके की तुलना में डायेट ओफ वर्म्स में क्या हुआ था, इसके बारे में कहीं अधिक जानता था। उनके निर्देश थे कि एक निश्चित शब्द पर अंदोलन शुरू करें, इसे एक सटीक वक्र पर जारी रखें औ और निशकर्ष पर उंगलियों को फैलाएं और तरजनी के साथ समाप्त करें। इस विशय पर बहुत सारे और बहुत से अधिक ऐसे मूर्खता पूर्ण निर्देश देते हुए प्रकाशित किये गए हैं। इशारा, मानसिक्ता और भावना की चीज है, ज्यामिती की चीज याद रखें, जब भी कोई जूता, उच्चारण का तरीका या कोई इशारा अपनी और ध्यान आकरशित करता है, तो वह बुरा होता है। जब आपने किसी अच्छे भाशन में वास्तव में अच्छे हाव-भाव किये हों, तो आपके सुनने वाले ये कहे बिना नहीं रहे और सारवजनिक वक्ता शायद ही पहले से जानते हों कि वे क्या इशारे करने जा रहे हैं। वे आज रात कुछ शब्दों पर एक इशारा करते हैं, और कल रात किसी भी शब्द पर एक ही बिंदु पर नहीं, उनकी विभिन मनोदशाएं और व्याख्याएं उनके इशारों को नियंत्रित करती हैं। ये सब आवेग और बुद्धिमान भावना का मामला है। उनके साथ बुद्धिमान शब्द को नजर अंदाज न करें। प्रकृती हमेशा एक ही प्रकार के सूर्यास्त या बर्फ के टुकड़े प्रदान नहीं करती है। और एक अच्छे वक्ता की यह अध्याय क्यों? जब हवलदार ने निराशा पूर्वक उस अजीब दस्ते में शामिल रंग रूट से बाहर निकलने और खुद को देखने के लिए आग्रह किया, तो उसने शानदार सलाह दी और व्यक्तिगत उपयोग के योग्य थी। विशेश रूप से जब आप सा जागरूक होने और आत्म जागरूक होने के बीच बहुत अंतर है। सहज इशारों को विकसित करने के लिए आपके अच्छे विवेक की आवश्यक्ता होगी और फिर भी अभ्यास पर उचित ध्यान देना होगा। कि पहली बार जब उनका उपयोग किया गया था तो वे सहज भावना के विस्फोर्ट में आये थे। फिर भी वाइट फिल्ड ने घोशना की कि जब तक वह 40 बार धर्मोपदेश नहीं दे देता तब तक उसका उपदेश पूर्ण नहीं होता। सहजता जो आरंभ करती है उसे अभ्यास पूरा करने दें। प्रत्येक प्रभावशाली वक्ता और प्रत्येक प्रतिभाशाली अभिनेता ने इशारों का अवलोकन, विचार और अभ्यास किया है जब तक कि उसकी नाटकिय गतिविधियां एक अवचेतन अधिकार नहीं बन जाती। ठीक उसी तरह, जैसे की विशेश रूप से अपने विचार पर ध्यान केंद्रित किये बिना सही धंग से उचारण करने की उसकी क्षमता। वर्ण नात्मक, विचारो तेजक और विशिष्ट गतिविधियों का अभ्यास करें। प्रभावी है, उस पर ज्यादा काम न करें। अपने कारियों में विविधता लाएं। एक अरस्ता सारी सुन्दर्ता और शक्ति को नश्ट कर देगी। पंप का हैंडल एक प्रभावी इशारा करता है। और गर्म दिनों में वह बहुत प्रभावशाली होता है, लेकिन इसकी अपनी सीमाएं होती है। कोई भी आंदोलन जो महत्वपूर्ण नहीं है, कमजोर करता है, उसे मत भूलिये। बेचैनी अभिव्यक्ति नहीं है, बहुत सारी बेकार हरकतें, दर्शकों का ध्यान केवल आप जो कह रहे हैं, उससे हटा देंगी। एक व्यापक रूप से विख्यात व्यक्ति ने हाल ही में एक रविवार को शाम के वक्ता का परिचय New York के दर्शकों से कराया। उस परिचाय आत्मक भाशन के बारे में याद रखने वाली एक मात्र बात ये है कि वक्ता ने बात करते समय घबराहट के साथ मेज को ढखने के साथ खिलवाड किया। हम स्वाभाविक रूप से चलती वस्तूओं को देखते हैं। एक चौकीदार खिड की गिराकर सुनने वालों का ध्यान श्रीमान से हटा सकता है। मंच के एक तरफ कुछ हरकतें करके एक कोरस लड़की लीड के बीच एक बड़े द्रिश्च से दर्शकों की रुची आकरशित कर सकती है। जब हमारे पूरवज गुफाओं में रहते थे तो उन्हें चलती वस्तूओं पर नजर रखनी पड़ती थी क्योंकि गती विधियों का मतलब खत्रा होता था। हम अभी तक इस आदत से उबर नहीं पाए हैं। विध्यापन दाताओं ने किसी भी शहर में चलती हुई विध्युत रोशनी के संकेतों का लाब उठाया है। एक छतुर वक्ता इस कानून का सम्मान करेगा और सभी अनावश्यक गती विधियों को समाप्त करके अपने दर्शकों का ध्यान बनाए रखेगा। इशारा या तो शब्दों के साथ होना चाहिए या शब्दों से पहले होना चाहिए ना कि उनका अनुसरन करना लेडी मैकबेथ कहती हैं। अपनी आँख, अपने हाथ, अपनी जीब में स्वागत रखें। इस क्रम को पलटें और आपको कॉमेडी मिलेगी। अपनी बात खत्म करने के बाद उसकी और इशारा करते हुए कहें वह वहाँ जाता है और देखें कि परिणाम हास्यासपत तो नहीं है। छोटी, जटकेदार हरकतें न करें कुछ वक्ता एक वेटर की नकल करते दिख रहे हैं जो टिप पाने में असफल रहा है। अपनी ग पहाँ में थोड़ा सा पंच और जीवन डालें। हालां कि आप इसे यंत्रवत नहीं कर सकते। यदि आप ऐसा करेंगे तो दर्शक इसका पता लगा लेंगे। हो सकता है कि उन्हें पता ही नहो कि क्या गलत है लेकिन इशारा उन्हें गलत लगेगा। चेहरे की अभिव्य थीएटर के सामने रुक कर कलाकारों की तस्वीरें देखी हैं। कोरस लड़कियों की पंक्ति पर ध्यान दें जिनसे अपेक्षा की जाती है कि वे डर व्यक्त कर रही है। उनका रवईया इतना यांत्रिक है कि यह प्रयास हास्यास्पद है। उसी भावना को व्यक्त करने वाले स्टार के चित्र पर ध्यान दें, उसकी मानस्पेशियां खिंची हुई हैं, उसकी भौहें उठी हुई हैं, वह सिक उड़ गया है और उसकी आँखों से डर जलक रहा है। जब फोटो खिंची गई तो उस एक्टर को डर महसूस हुआ। कोरस लड़कियों को लगा कि यह एक दुरलब घटना का समय है और उन्होंने डर की तुलना में उस भावना को अधिक करीब से व्यक्त किया। संयोग से यही एक कारण है कि वे कोरस में बने रहते हैं। चेहरे की मानस्पेशियों की हरकत का मतलब हाथ की हरकत से कहीं अधिक हो सकता है। वह व्यक्ती जो चेहरे पर निराशा के भाव लिए एक उदास धेर में बैठा है। वह अपने विचारों और भावनाओं को उतने ही प्रभावी धंग से व्यक्त कर रहा है जितना वह व्यक्ती जो अपनी बाहें लहरा रहा है और एक ड्रे वैगन के पीछे से चिल्ला रहा है। आंख को आ अधिक कारियों से नहीं गुजरते हैं। जब आपका सबसे करीबी दोस्त मर जाता है तो आप हाथ नहीं पहलाते और अपने दुहक के बारे में बात नहीं करते। आपके सूखी आँखों वाली खामोशी में बैठ कर सोचने की अधिक संभावना है। हडसन नदी समुद्र की ओर जाते समय अधिक शोर नहीं करती है। यह ब्रॉंक्स पार्क की छोटी खाड़ी की तुलना में आधी भी तेज नहीं है जिसे एक बुल फ्रॉग छलांग लगा कर पार कर सके। भॉंकने वाला कुट्ता आपकी पतलून कभी नहीं फारता। कम से कम वे कहते हैं कि वह नहीं फारता। उस मनुष्य से मत डरो जो हाथ हिलाता और क्रोध चिलाता है। परंतु जो मनुष्य जलती हुई आखों और जलते चेहरे के साथ चुप चाप आता है वह तुम्हें गिरा सकता है। उपद्रव बल नहीं है। प्रकृती में इन सिध्धानतों का पालन करें और अपने वितरण में उनका अभ्यास करें। इस अध्याय के लेखक ने एक बार एक प्रशिक्षक को इशारों में कक्षा में ड्रिलिंग करते हुए देखा। वे हैनरी अश्टम के उस अंच तक पहुँचे थे जिसमें विनम्र कार्डिनल कहते हैं विदाई, मेरी सभी म परकतें करना होगा। फिर भी इस वर्ग के सामने एक वक्तरित्व पुस्तिका थी जिसमें गैस बिल का भुक्तान करने से लेकर मृत्युशयया पर विदाई तक हर अवसर के लिए उचित संकेत दिये गए थे। इसलिए उन्हें निर्देश दिया गया कि वे दोनों तरफ अपनी भुजाएं पूरी लंबाई तक फैलाए और कहें विदाई मेरी सारी महानता के लिए एक लंबी विदाई इस तरह के संकेत का उपयोग संभवतह एक टेलीफोन कंपनी के सम्मेलन में रात रिभोज के बाद भाशन में किया जा सकता है जिसकी लाइने अटलांटिक स प्रशांत तक फैली हुई थी, लेकिन वोलसी द्वारा उस आंदोलन का उपयोग करने के बारे में सोचने से पता चलता है कि उसका भाग्य सही था मुद्रा वास्तव में, हावभाव में दर्शकों के सामने अपनाये जाने वाला शारीरिक द्रिष्टिकोंड शामिल होता है वह रवया कैसा होना चाहिए यह नियमों पर नहीं, बलकि भाशन की भावना और अवसर पर निर्भर करता है सीनेटर लाफोलिट अपने अगले पैर पर अपना वजन डाले हुए तीन घंटे तक खड़े रहे उन्होंने फोटलाइट पर जुक कर अपने बालों में अपनी उंगलियां फिराई और ट्रस्टों की निंदा की यह बहुत प्रभावी था लेकिन कलपना कीजिए कि एक वक्ता सड़क बनाने वाली मशीनरी के विकास पर भाशन देने के लिए इस तरह का रुख अपना रहा है यदि आपके पास एक उग्र आक्रामक संदेश है और आप खुद को जाने देंगे तो प्रकृती स्वाभाविक रूप से आपका वजन आपके आगे की ओर खींच लेगी एक गर्म राजनीतिक बहस या सड़क पर जगडे में एक व्यक्ति को यह सोचने के लिए कभी नहीं रुखना पड़ता कि उसे अपना वजन किस पर डालना चाहिए यदि आपके पास एक आराम दायक और शांत संदेश है तो आप कभी-कभी अपना वजन अपने पिछले पैरों पर रख सकते हैं लेकिन इसके बारे में चिंता न करें बस एक ऐसे व्यक्ति की तरह खड़े रहें जो वास्तव में महसूस करता है कि वह क्या कह रहा है एक सैनिक या बटलर की तरह अपनी एडियाओं आपस में सटा कर खड़े न रहें अब आपको ट्रैफिक पुलिस कर्मी की तरह उनके साथ दूर-दूर खड़ा नहीं होना पड़ेगा सरल अच्छे शिष्टाचार और सामान्य ज्यान का प्रयोग करें यहां सावधानी बरतने की जरूरत है हमने आपको सलाह दी है कि आप अपने हावभाव और मुद्राएं सहज रखें और पहले से लकड़ी की तरह तयार न करें लेकिन अपनी शारिरिक गतिविधियों पर महारत हासिल करने के महत्व को नजरंदाज करने की हद तक न जाएं मुक्त गतिद्वारा लचीला बनाया गया एक मांसल हाथ अंगुलियों के कड़े गुदगुदे गुच्छे की तुलना में हाव भाव में एक प्रभावी उपकरण होने की अधिक संभावना है यदि आपके कंधे स्वस्थ हैं और अच्छी तरह से उठाए गए हैं जबकि आपकी च्छाती आपकी ठोडी के साथ जुडाव से पीछे नहीं हटती है तो अच्छे तातकालिक इशारों का उपयोग करने की संभावना बहुत बहतर है अपनी गर्दन के पिछले हिस्से को अपने कॉलर से छूना अपनी च्छाती को उचा रखना और अपनी कमर का माप नीचे रखना सीखें इसलिए ताकत, संतुलन, लचीलेपन और शरीर की सुंदर्ता पर ध्यान देना अच्छे भाव की नीव है क्योंकि वे जीवन शक्ती की अभिव्यक्ती हैं और जीवन शक्ती के बिना कोई भी वक्ता शक्ती के सामराज्य में प्रवेश नहीं कर सकता है जब अब्राहम लिंकन जैसा अजीव व्यक्ती वक्तरित्व की उच्चतमूचाईयों तक पहुँचा तो उसने ऐसा अपनी आत्मा की महानता के कारण किया उसकी आत्मा की कठोरता और कलाहीन इमानदारी उसके मोटे शरीर में ठीक से व्यक्त हुई थी चरित्र, इमानदारी और संदेश की आग ने उसके श्रोताओं को उसके सामने प्रवाहित कर दिया जब एक निष्ठा हीन अपोलो के धीमे शब्दों ने कोई प्रभाव नहीं छोड़ा लेकिन शारीरिक अजीबता की बाधा से घ्रणा करने से पहले सुनिश्चित करें कि आप दूसरे लिंकन है टाई कोब ने जनता को बताया है कि जब उनकी बल्लेबाजी खराब होती है तो वह स्विंग देखने और अपनी बल्लेबाजी फॉर्म का पालन करने के लिए हाथ में बल्ला लेकर दरपन के सामने भी खड़े होते हैं यदि आप दर्शकों के सामने अच्छे से खड़ा होना सीखेंगे तो अपने आपको दरपन में देखें लेकिन बहुत बार नहीं दरपन के सामने चलने और खड़े होने का अभ्यास करें ताकि अजीब स्थिती पर विजय पाने के लिए मुद्रा न विकसित करें मंच पर उसी आसान तरीके से खड़े हो जाएं जैसे आप ड्राइंग रूम में महमानों के सामने खड़े होते हैं यदि आपकी स्थिती शोभायमान नहीं है तो नृत्य व्यायाम शाला के काम और अपने मन में शालीनता और संतुलन लाकर इसे ऐसा बनाएं लगातार एक ही स्थिती में न रहें विचार के किसी भी बड़े बदलाव के लिए स्थिती में बदलाव की आवश्यक्ता होती है घर पर हो यहां कोई नियम नहीं है यह सब स्वाद का मामला है मंच पर रहते हुए यह भूल जाएं कि आपके पास कोई हाथ है जब तक आप उनका उपयोग नहीं करना चाहते तब तक उन्हें प्रभावी ढंक से याद रखें गुरुत्वा कर्शन उनका खयाल रखेगा निसंदेह यदि आप उन्हें अपने पीछे रखना चाहते हैं या कभी कभार उन्हें मोडना चाहते हैं तो इससे आपकी वाणी खराब नहीं होगी बोलने में पैर या हाथ की स्थिति नहीं विचार और भावना बड़ी चीजें हैं बस अपने अंगों को वहां रखें जहां आप चाहते हैं कि आपकी इच्छा हो इसलिए इसका उप्योग करने में लापरवाही न करें आईए दोहराएं अभ्यास का तिरसकार न करें आपके हावभाव और हरकतें सहज होते हुए भी गलत हो सकती हैं चाहे वे कितने भी स्वाभावे क्यों न हो उनमें सुधार संभव है किसी के लिए भी आपके इशारों की तब तक आलोचना करना संभव है जब तक कि वे तयार न हो जाएं आप आडू के पेड की तब तक छटाई नहीं कर सकते जब तक वह बड़ा न हो जाए इसलिए खूब बोलो और अपनी बोली पर ध्यान दो जब आप स्वयम की जांच कर रहे हों तो यह देखने के लिए मूर्तियों और चित्रों का अध्ययन करना न भूलें कि कैसे प्रकृति के महान चित्रकारों ने अपने विशयों को क्रिया के माध्यम से विचारों को व्यक्त किया है सर्व श्रेष्ठ वक्ताओं और अभिनेताओं के हाव भाव पर ध्यान दे हर जगह जीवन की भौतिक अभिव्यक्ति का निरीक्षन करें पेड़ की पतियां हलकी सी हवा पर प्रतिक्रिया करती है आपके चेहरे की मानस्पेशियां आपकी आँखों की रोशनी भावना के थोड़े से बदलाव पर प्रतिक्रिया देनी चाहिए एमर्सन कहते हैं मैं जिस भी आदमी से मिलता हूँ वह किसी ना किसी तरह से मुझसे श्रेश्ट है उसमें मैं उसके बारे में सीखता हूँ अनपड इटालियन्स हाव भाव इतने अद्भुत और सुन्दर बनाते हैं कि बूत या बैरेट उनके पैरों पर बैठ गए होंगे और उन्हें निर्देश दिया गया होगा अपनी आँखें खोले इमर्सन फिर कहते हैं हम सुन्दर्ता में डूबे हुए हैं लेकिन हमारी आँखों में कोई स्पष्ट द्रिष्टी नहीं है इस किताब को एक तरफ फेंक दो बाहर जाओ और एक बच्चे को सेब के टुकड़े के लिए दूसरे से विनती करते हुए देखो सडक पर जगड़ा होते देखो जीवन को क्रियाशील होते देखो क्या आप जानना चाहते हैं कि जीत कैसे व्यक्त करें? चुनाव की रात विजेताओं के हाथ उँचे होते देखें क्या आप किसी कारण की पैरवी करना चाहते हैं? दैनिक जीवन में आप जिन सभी वकीलों को लगातार देखते हैं उनकी एक समग्र तस्वीर बनाएं भीक मांगो, उधार लो और जो सबसे अच्छा तुम पा सकते हो उसे चुराओ लेकिन इसे चोरी के रूप में मत दो इसे तब तक आत्मसाथ करें जब तक यह आपका हिस्सा न बन जाए फिर अभिव्यक्ति को बाहर आने दें अध्याय सोला वितरण के तरीके प्रवचन का शिखर, उसकी परणती, उसकी प्रस्तुती है सारी तैयारी इसी की ओर दिखती है श्रोता इसी की प्रतीक्षा करते हैं वक्ता का मूल्यांकन इसी से होता है वक्ता के जीवन की सारी शक्तियां उसकी वक्तृत्व कला में समाहित हो जाती है वह तारकिक तीक्ष्णता जिसके साथ वह अपने विशय के इर्द गिर्द तत्यों को पेश करता है वह अलंकारिक सुविधा जिसके साथ वह अपनी भाशा को व्यवस्थित करता है वह नियंत्रण जो उसने अभिव्यक्ति के एक अंग के रूप में अपने शरीर के उपयोग में हासिल किया है अधिग्रहन और अनुभव की जो भी समरिद्धी है उसकी ये सब तो अब घटनाएं है तथ्य ये है कि वह अपने संदेश को अपने श्रोताओं तक पहुंचा रहा है भाशन देने का समय वक्ता के लिए सर्वोच अपरिहार्य समय होता है यही वह तथ्य है जो पर्याप्त तयारी के अभाव को इतना दुस्साहस बना देता है और यही वह चीज है जो वक्ता के पूरे अस्थित्व में अवर्ण निये खुशी का ऐसा रोमांच पैदा करती है जब उसने कोई सफलता हासिल की हो यह ऐसा है जैसे मां अपने बेटे को दुनिया में लाने की खुशी में अपनी पीडा भूल रही हो जे बी और दर्शकों को कैसे आकरशित करें और रोके रखें संबोधन देने की चार मूलभूत विधियाओं है अन्य सभी इन में से एक या अधिक के संशोधन है पांडुलिपी से पढ़ना, लिखित भाशन देना और स्मृती से बोलना, नोट्स से बोलना और तातकालिक भा अपने लिए निर्णय लेते समय, आपको अवसर, दर्शकों की प्रकृती, आपके विशय की प्रकृती और समय और क्षमता की अपनी सीमाओं पर विचार करना चाहिए हालां कि यह आपको चेतावनी देने लायक है कि आप आत्म सत्यापन में उदार न बने अपने आप से साहस पूर्वक कहें, दूसरे क्या कर सकते हैं, मैं प्रयास कर सकता हूँ जहां दूसरे लोग जिजखते हैं, वहां एक साहसी भावना जीत हासिल करती है और एक कठिन कार्य में चुनौतियां असफल हो जाती है पांडुलिपी से पढ़ना यह विधी वास्तव में सार्वजनिक भाषन पर एक पुस्तक में संक्षिप्त बदलाव के लायक है क्योंकि आप जितना भी हो सके अपने आपको धोखा दे सकते हैं, सार्वजनिक पढ़ना सार्वजनिक भाषन नहीं है फिर भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो समर्थन के लिए इस टूटे हुए रीड को पकड़ लेते हैं इसलिए हमें यहां पढ़े गए भाषन क्षमा प्रार्थी मिध्या नाम पर चर्चा करनी चाहिए निश्चित रूप से उनमें से ऐसे अवसर हैं कांग्रेस का उद्गाटन, एक विचार शील निकाय के समक्ष, एक गंभीर प्रश्न की प्रस्तुती या एक एतिहासिक स्मरनोत्सव जब यह अकेले वक्ता को नहीं, बलकि उन सभी को लग सकता है जो इसमें रुची रखते हैं कि मुख्य बात ये है कि व्यक्त करना है की बेंच पर धकेल दिया जाता है, पांडोलिपी को गंभीरता से नए फ्रॉक कोट की विशाल भीतरी जेब से निकाल लिया जाता है और हर कोई अपने आपको इस्तीफा दे देता है, केवल आशा की एक कमजोर जिल्मिलाहट के साथ कि तथा कठित भाशन ऐसा नहीं हो सकता है जब तक यह गाड़ा है शब्द सुनहरे हो सकते हैं, लेकिन सुनने वालों की आँखें नम हो जाती है और सौ में से लगभग एक उदाहरण में अपराधी वास्तव में एक प्रभावशाली संबोधन देता है उनका बहाना उनकी माफी है एक नियम के रूप में उन्हें दोशी नहीं ठहराया जा सकता है क्योंकि किसी ने यह आदेश दिया है कि पांडुलिपी के बंधनों से मुक्त होना और अपने दर्शकों को वास्तव में आनंद दायक पाल पर अपने साथ ले जाना खतरनाक ऐसे महान अवसरों पर एक बड़ी परेशानी यह है कि ऐसे निबंधकार को उसकी बोलने की क्षमता के कारण नहीं चुना गया है बलकि इसलिए चुना गया है क्योंकि उसके दादा ने एक निश्चित लड़ाई लड़ी थी या उसके घटकों ने उसे कांग्रेस में रक्ती को देखने में दर्शकों की हमेशा रुची होती है उनकी प्रतिष्ठा के कारण वे उनके शब्दों को सम्मान के साथ सुनते हैं शायद रुची के साथ यहां तक की पांडुलिपी से ड्रोन किये जाने पर भी लेकिन अगर कागजात को किनारे रख दिया जाए तो ऐसा उद्धार कितना अधिक प्रभावी होगा कहीं भी पढ़ा जाने वाला संबोधन पल्पिट द पल्पिट जितना सामान्य नहीं है कि इन दिनों कम से कम हर कोई किसी विकलांकता को आमंतरित करने का जोखिम नहीं उठा सकता है इसमें कोई संदेह नहीं है कि बहुत से पादरी जोश के साथ आगे बढ़ना पसंद करते हैं उन्हें चुन्ने दें वे विरले ही लोग होते हैं जो जनता को अपने संदेश को स्वीकार करने के लिए प्रेरित करते हैं भाशा की सठीकता और लालित्य में वे जो हासिल करते हैं वे ताकत में खो देते हैं केवल च जो किसी व्यक्ति को अपना संबोधन या उपदेश पढ़ने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। जो किसी व्यक्ति को ये मानने का अधिकार नहीं है कि उसकी याददाश्ट पूरी तरह से खराब है जब तक कि वह स्मृति संस्कृति के प्रति जुप न जाए और असफल न हो जाए। मकसद तीन भी अकसर मकसद एक के साथ मेल खाता है। 4. यह द्रढ विश्वास कि पांडुलिपी को त्यागने का जोखिम उठाने के लिए भाशन बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन यदि यह महत्वपूर्ण है कि प्रत्येक शब्द इतना सटीक हो, शैली इतनी परिश्कृत हो और विचार इतने तारकिक हो कि उपदेशक को पूरा उपदेश लिखना पड़े, तो क्या संदेश इतना महत्वपूर्ण नहीं है कि इसके वितरण को पूर्ण करने म अतिरिक्त प्रयास की आवश्यक्ता हो? पढ़ने वाले उपदेशक की आँखें उसकी पांडूलिपी से बंधी होती हैं, वह दर्शकों को अपनी अभिव्यक्ती का लाब नहीं दे सकता। यदि अभिनेता अपनी क्यू बुक्स हाथ में रखें और अपने हिस्से पढ़ें तो एक नाटक थेटर को कितने समय तक भरेगा? कलपना कीजिए कि पैट्रिक हेनरी अपना प्रसिद्ध भाशन पढ़ रहे हैं, पीटर द हर्मिट, हाथ में पांडूलिपी, क्रूसेडरों को प्रोटसाहित करते हुए, नेपोलियन लगातार अपने कागजात देख रहा था, पिरामिडों पर सेना को संबोधित कर रहा था, या यीशु परवत पर उपदेश पढ़ रहे हैं, ये वक्ता अपने विशेयों से इतने भरे हुए थे, उनकी सामान्य तैयारी इतनी परियाप्त रूप से परियाप्त थी, कि उनकी तैयारी के बाहरी और द्रिश्य संकेत के रूप में संदर्भित करने या से करने के लिए पांडुलिपी की कोई आवश्यक्ता नहीं थी, कोई भी आयोजन इतना गरिमामय नहीं था कि उसमें भाशन देने के कृत्रिम प्रयास की आवश्यक्ता पड़े, किसी निबंध को उसके सही नाम से पुकारें, लेकिन उसे कभी भाशन न कहें, संभवतह सबस प्रतिष्ठित घटना, सृष्टी करता से प्रार्थना है. यदि आपने कभी किसी मौलिक प्रार्थना का पाठ सुना होगा, तो आपको उसकी सतहीता का एहसास अवश्य हुआ होगा. पांडुलिपी वितरन के बारे में, चाहे जो भी सिध्धान्त हों, तथ्य यह है कि य यह दक्षता के साथ काम नहीं करता है. जब भी संभव हो, इस से बचें, लिखित भाशन देना और स्मृति से बोलना, इस पध्धती के पक्ष में कुछ बिंदु हैं. यदि आपके पास समय और अवकाश है, तो अपने विचारों को तब तक निखारना और फिर से लिखना संभव है, जब तक कि वे स्पष्ट, संक्षिप्त शब्दों में व्यक्तना हो जाएं. पोप कभी-कभी एक दोहे को पूर्ण करने में पूरा दिन बिता देते थे. गिब्बन ने रोमन सामराज्य के पतन और पतन के लिए सामगरी इकठा करने और उसे दोबारा लिखने म 20 साल लगा दिये. हालां कि आप किसी भाषन के लिए इतनी श्रमसाध्य तैयारी नहीं कर सकते. आपको बेकार शब्दों को हटाने, पूरे पैराग्राफ को एक वाक्य में इकठा करने और उचित चित्रन चुनने के लिए समय निकालना चाहिए. नाटकों की तरह अच्छे भाषन लिखे नहीं जाते, उन्हें दोबारा लिखा गया है. National Cash Register Company अपने सबसे कुशल विक्रे संगठन के साथ इस योजना का पालन करती है. उन्हें अपने सेल्समेन से विक्रे वारता को शब्द शह याद करने की आवश्यक्ता होती है. उनका कहना है कि अपने विक्रे तरकों को रखने का एक सबसे अच्छा तरीका है. और वे इस बात पर जोर देते हैं कि प्रतियेक सेल्समेन इस समय उसके दिमाग में आने वाले किसी भी यादरिचिक वाक्यांशों को नियोजित करने के बजाए इस आदर्श तरीके का उपयोग करें. लिखने और पद्ध करने की पद्धति को कई प्रसिद्ध वक्ताओं ने अपनाया है. जूलियस सीजर, रॉबर्ट इंगरसोल और कुछ अवसरों पर वेंडल फिलिप्स विशिष्ट उदाहरं थे. प्रसिद्ध अभिनेताओं द्वारा प्राप्त किये गए अद्भुत प्रभाव, निश्चित रूप से याद की गई पंक्तियों के वितरण के माध्यम से प्राप्त किये गए थे. प्रस्तुती की इस पद्धती का प्रयास करने से पहले अनुभवहीन वक्ता को चेतावनी दी जानी चाहिए कि यह कठिन और प्रयास शील है. इसे कुशल बनाने के लिए ब पार्टमेंटल स्टोर प्रदर्शक को नवीनितम फरनीचर पॉलिश या नाश्ते के भोजन के बारे में उसकी याद की गई भाशा को दोहराते हुए सुने. याद किये गए भाशन को ताजा और सहज बनाने के लिए प्रशिक्षण की आवश्यक्ता होती है. और जब तक क हो सकते हैं कि रोम में मार्क ट्वेन की मार्क दर्शिका की तरह आप शुरुआत से ही अपनी पंक्तियों को दोहराने के लिए मजबूर हो जाएंगे. दूसरी और आप अपने लिखित शब्दों को याद करने की कोशिश में इतने व्यस्थ हो सकते हैं कि आप अपने आपक को सर्वोत्तम लगता है तो इसे इमानदारी से परकें. इसके खतरों से घबराएं नहीं बलकि दृढ अभ्यास से उनसे बचें. इन कठिनाईयों से आगे बढ़ने के सर्वोत्तम तरीकों में से एक है डौ जैसा कार्य करना. वालेस रेड़ क्लिफ अकसर ऐसा करते हैं. भ इस खंड में पाए गए नमूना भाषणों को प्रस्तुत करना और उन्हें अस्विकार करना उन सिध्धानतों पर पूरा ध्यान देते हुए जिन्हें हमने आपके सामने रखा है, आपको स्मृती और प्रस्तुती दोनों के लिए यह उत्कृष्ट अभ्यास लगेगा. विलियम एलरी चैनिंग, जो खुद एक प्रतिष्ठित वक्ता है, ने वर्षों पहले भाषण कला के अभ्यास के बारे में कहा था, क्या कोई मनोरंजन नहीं है, जिसका नाटक के साथ जुडाव हो, जिसे हमारे बीच उपयोगी रूप से पेश किया जा सके? मेरा मतलब है सस्वर पाठ, उत्कृष्ठ रुची, उत्साह और वाक पठुता की शक्ति वाले व्यक्ति द्वारा सुनाया गया प्रतिभावान कार्य, अत्यंत शुद्ध और उच्च संतुष्टी देने वाला होता है. यदि इस कला को बढ़ावा दिया गया और प्रोथसाहित किया गया, तो बड़ी संख्या में लोग, जो अब सबसे सुन्दर रचनाओं के प्रति असमवेदन शील हैं, अपनी उत्कृष्ठता और शक्ति के प्रति जागरित हो सकते हैं. नोट्स से बोलते हुए, डिलीवरी का तीसरा और सबसे लोग प्रियतरी का संभवत शुरुवाती लोगों के लिए भी सबसे अच्छा है. नोट्स से बोलना आदर्श डिलीवरी नहीं है, लेकिन रस्सियों से परे जाने से पहले हम उतले पानी में तैरना सीखते हैं. यहां बहुत ही सरल नोट्स का एक नमूना है, ध्यान दें. मैं, परिचय, किसी भी महान कार्य के निश्पादन के लिए ध्यान अपरिहार्य है. किस्सा, द्वितिय, परिभाशित एवं सचित्र, वेन, सामानने अवलोकन से, दो, महापुरुशों के जीवन से, कारलाइल, रॉबर्ट ई, ली, तृतिय, इसका संबंध अन्यमानसिक शक्तियों से है, वन, कारण, दो, कलपना, तीन, याद, चार, इच्छा, किस्सा, चतुर्थ, ध्यान आकरशित किया जा सकता है, एक, अनैचिक ध्यान, दो, स्वैचिक ध्यान, उदाहरण, मे, निशकर्ष, सटीक होंगे, क्योंकि अनुभव के साथ एक वक्ता अपना ध्यान आकरशित करने के लिए छोटी-छोटी तरकीबों का उप्योग करना सीखता है, वह किसी कैच शब्द को जोर से रेखांकित कर सकता है, एक महत्वपूर्ण विचार के चारों और एक लाल घेरा खींच सकत है, एक उपाख्यान के मुख्य शब्द को एक में सनलगन कर सकता है, लहरदार लाइन वाला बॉक्स और इसी तरह अनिश्चित काल तक, ये बिंदु याद रखने योग्ये हैं, क्योंकि टाइप राइटिंग की समानता या यहां तक की एक नियमित पैंस्क्रिप्ट के समा वक्ता की तेज नजर से कुछ भी नहीं बचता है, तो अनजाने में प्रिष्ठ पर दाग जैसी चीज आपको विचारों के संयोजन से शायद अपने संक्षेप में एक बड़े बिंदु को याद रखने में मदद कर सकती है, एक अनुभवहीन वक्ता को संभवतह दिये कम नोट्स का प्रयोग करें, वे कुछ समय के लिए आवश्यक हो सकते हैं, लेकिन उन्हें एक आवश्यक बुराई के रूप में देखने से न चुकें, और यहां तक कि जब आप उन्हें अपने सामने रखते हैं, तो उन्हें केवल तभी संदरभित करें, जब ऐसा करने के के लिए मजबूर किया जाए, तैयारी में अपने नोट्स को जितना चाहें, उतना पूर्ण बनाएं, लेकिन हर तरह से उन्हें प्लेटफॉर्म उपयोग के लिए संक्षिप्त करें, तातकालिक भाशन, निश्चित रूप से यह प्रस्तुती का आदर्ष तरीका है, यह के बीच सबसे लोकप्रिय और सबसे कुशल वक्ताओं की पसंदीदा विधी है, कभी-कभी असामयिक भाशन का अर्थ बिना तैयारी वाला भाशन कर दिया जाता है, और वास्तव में यह अक्सर बिलकुल वैसा ही होता है, लेकिन ऐसे किसी भी मायने में हम व्रिद्ध और युवा वक्ताओं को इसकी द्रढ़ता से अनुशंसा नहीं करते हैं, इसके विपरीत नोट्स के बिना अच्छा बोलने के लिए पूरी तैयारी की आवश्यक्ता होती है, जिस पर हमने प्रवाह अध्याय में पूरी तरह से चर्चा की है, जबकि अभी भी आपके कुछ व पयम लाते हैं, अपनी आत्मा में समाहित करते हैं और दर्शकों में खुद को शामिल करने के लिए तैयार होते हैं, यदि आप तातकालिकता दिखाते हैं, तो आप अपने दर्शकों के अधिक करीब आ सकते हैं, एक तरह से वे आपके सामने रखे गए कारे की सराहना करते ह और अपनी सहानुभूती व्यक्त करते हैं. Extemporize करें और आपको अपने notes के बीच रुकना और इधर-उधर टटोलना नहीं पड़ेगा. आप अपने संदेश से अपनी आँखें चमका सकते हैं और अपनी नजर से ही अपने दर्शकों को बांधे रख सकते हैं. जब आप उनके चेहरे पर लिखे आपके स्नेहपूर्ण सहज शब्दों के प्रभाव को पढ़ेंगे, तो आप स्वयम उनकी प्रतिक्रिया महसूस करेंगे. अध्ययन में लिखे गए वाक्य दर्शकों के सामने पुनर जीवित होने पर मृत और ठंडे हो सकते हैं. जब आप बोलते समय रचना करते हैं, तो आप अपने विचार की सारी मूँ लगनी को सुरक्षित रखते हैं. आप एक बिंदू को बढ़ा सकते हैं या दूसरे को छोड़ सकते हैं, जैसा कि अवसर या दर्शकों की मनोदशा की मांग हो सकती है. प्रत्येक वक्ता के लिए इसका उप्योग करना संभव नहीं है, यह वितरण के सभी तरीकों में से सबसे कठिन है, और कम से कम इसे बिना अधिक अभ्यास के सफलता पूर्वक उप्योग किया जा सकता है, लेकिन यह वह आदर्श है जिसके लिए सभी को प्रयास करना चाह जब तक आप नियंतरन हासिल नहीं कर लेते, तब तक याद किये गए संक्षिप्त विवरन से बोलने का अभ्यास करें, बहस करने वाले समाज में शामिल हो, बातचीत करें, बातचीत करें, और हमेशा तातकालिक बातें करें, आप एक या दो बार खुद को मूर्ख बना सक लेकिन क्या सफलता के लिए भुगतान करने के लिए यह बहुत बड़ी कीमत है? कागज के बजाए, अपने दिमाग से नोट्स बनाएं. प्रस्तुती की संयुक्त विधियां, दूसरी विधी का एक संशोधन कई महान वक्ताओं द्वारा अपनाया गया है. विशेश रूप से व्याख्याताओं द्वारा जिन्हें दिन बदिन विविध विशयों पर बो करते हैं, लेकिन यह एक एंकर है, फिर भी और तेजी से मुक्त नौकायन में बाधा डालता है, हालां कि यह कभी भी इतना हलका नहीं खींचता है. अन्य वक्ताओं ने अपने लिखित और प्रतिबद्ध भाशन की पूरी रूप रेखा अपने सामने रखकर एक हलका एंकर पेश किया. अन्य लोग फिर से संबोधन के कुछ महत्वपूर्ण भाग, परिचय, निशकर्ष, कुछ महत्वपूर्ण तर्क, कुछ पैट चितरन लिखते और प्रतिबद्ध करते हैं और बाकी की भाशा के लिए समय पर निर्भर रहते हैं. यह विधी नोट्स के साथ य जिसे हमने वितरण के संयुक्त तरीके कहा है, वह बहुत अधिक व्यक्तिगत भिन्नता के लिए खुला है. आपको स्वयम निर्णय लेना होगा कि आपके लिए, अवसर के लिए, आपके विशय के लिए, आपके दर्शकों के लिए सबसे अच्छा क्या है? इन चार कारकों के अपने अपने दावे हैं। आप जो भी रूप चुनें इतने उदासीन न हो कि आसान तरीका पसंद करने लगें। सबसे अच्छा तरीका चुनें। भले ही इसमें आपका समय और मेहनत कुछ भी खर्च हो। और इस बारे में आश्वस्त रहें। केवल अभ्यास वक्ता ही तर्क की संक्षिप्तता और ढंक से द्रढ विश्वास, भाषा की चमक और प्रस्तुती में शक्ती, शैली की समाप्ती और उच्चारण में आग दोनों हासिल करने की उम्मीद कर सकता है। अध्याय सत्रा विचार और आरक्षित शक्ती प्रॉविडेंस हमेशा अंतिम यदि आपको अपने बैंक खाते से अधिक राशी निकालनी पड़े तो क्या होगा? नियमानुसार चेक का विरोध किया जाएगा, लेकिन यदि बैंक के साथ आपके संबंध मित्रता पूर्ण है, तो आपके चेक का सम्मान किया जा सकता है और आपसे ओवरड्राफ्ट का भुक्तान करने के लिए कहा जाएगा? प्रकृती के पास ऐसा कोई पसंदीदा नहीं है, इसलिए वह कोई श्रेय नहीं देती. वह गैसोलीन टैंक की तरह अथक है, जब गैस का पूरा उप्योग हो जाता है, तो मशीन बंध हो जाती है. एक वक्ता के लिए बिना कुछ आर अरक्षित शक्ती किसमें शामिल होती है? अपने विशय की सामान्य और विशेश समझ पर एक अच्छी तरह से स्थापित निर्भरता में, विचार में सतर्क और साधन संपन्न होने की गुणवत्ता में, विशेश रूप से अपने पैरों पर खड़े होकर सोचने की क्षमत और उस आत्म कबजे में जो व्यक्ति को शारिरिक और मानसिक अपनी सभी शक्तियों का कप्तान बनाता है। आरक्षित शक्ति विचार के तत्वों में से दूसरा है। मानसिक भंडार एक खाली दिमाग, एक खाली कोठरी की तरह, एक गंभीर मामला हो सकता है या नहीं, यह सब उपलब्ध संसाधनों पर निर्भर करेगा। यदि अलमारी में खाना न हो, तो ग्रिहनी घबराकर खाली बरतन नहीं खड़ खड़ाती, वह किराने वाले को फोन करती है। यदि आपके पास कोई विचार नहीं है, तो अपने खाली पन और आहों को न खड़ खड़ाएं, बलकि कुछ विचार प्राप्त करें और तब तक न बोलें जब तक आप उन्हें प्राप्त न कर लें। हालां कि यह वह नहीं है जिसे न्यू इंग्लैंड के पुराने हाउसकीपर फोरहेंडेड कहते थे। खाली दिमाग का क्या किया जाए, इस समस्या का वास्त्विक समाधान यह है कि उसे कभी खाली न रहने दिया जाए। डकोटा के आटेशियन कुओं में पानी सतह पर आ जाता है और जमीन से कई फुट उपर उचल जाता है। इस प्रचंड प्रवाह का रहस्य निह संदेह नीचे भारी आपूर्ती है जिससे बाहर निकलने के लिए भीड उमड रही है। जब आप अपने जीवन को आटेशियन कुओं के संसाधनों से भर सकते हैं तो मानसिक पंप को प्राइम करने से रोकने का क्या फाइदा। केवल प्रयाप्त होना ही परयाप्त नहीं है। आपके पास परयाप्त से अधिक होना चाहिए। तब आपके विचारों और भावनाओं का दबाव आपके भाशन के प्रवाह को बनाय रखेगा और आपको आत्म विश्वास और शिष्टता देगा जो आरक्षित शक्ती को केवल सटीक वापसी किराया लेकर घर से दूर रहना बहुत हद तक परिस्थितियों पर निर्भर करता है। दूध की सामगरी होनी चाहिए। लेकिन हमें दूध कैसे मिलेगा? इसके दो तरीके हैं। एक तो गाय से सीधे संपर्क करना, दूसरा दूध वाले का सेकंड है। तो हम उसे मास्टर कहते हैं। न जानना मेरे लिए अधिक शर्म की बात है। काला, वे एकदम काले हैं। महोदया, यह युवक श्रीमान द्वारा संदर्भित है। होलब्रुक टैनीसन थे। हेंरी वार्ड बीचर ने कहा, मुझे विश्वास नहीं है कि मैं कभी सड़क पर किसी ऐसे व्यक्ति से मिला हूँ, जिससे मुझे उपदेश के लिए कुछ तत्व नहीं मिला हूँ। मैंने प्रकृति में ऐसी कोई चीज नहीं देखी जो उस दिशा में काम न करती हो, जिसके लिए मैं अपने जीवन की शक्ति देता हूँ। मेरे उपदेशों की सामगरी हर समय मेरा पीछा कर रही है और मेरे चारों और घूम रही है। यह कहने के बजाए कि लाखों में से केवल एक ही व्यक्ति देख सकता है। यह कहना सत्य के करीब होगा कि हम में से कोई भी अपनी आखों के सामने से गुजरने वाली चीजों के एक अंश से अधिक पूरी समझ के साथ नहीं देख पाता है। फिर भी तीवर और सटीक अवलोकन की यह क्षमता इतनी अधिक है। यह महत्व पूर्ण है कि नेत्रित्व करने का महत्वाकांक्षी कोई भी व्यक्ति इसकी उपेक्षा नहीं कर सकता। अगली बार जब आप कार में हों, तो अपने सामने बैठे लोगों को देखें और देखें कि आप उनकी आदतों, व्यवसायों, आदर्शों, राष्ट्रियताओं, पर्यावरण, शिक्षा आदी के बारे में क्या खोज सकते हैं। हो सकता है कि आप पहली बार में बहुत कुछ न देख पाएं, लेकिन अभ्यास से आश्चरिजनक परिणाम सामने आएंगे। पासेंट का वर्णन भी सार्वजनिक वक्ता के लिए उपयुक्त होना चाहिए। उनकी आँख एक सक्षन पंप की तरह है, जो सब कुछ अवशोशित कर लेती है। एक जेब कत्रे के हाथ की तरह हमेशा काम पर रहती है। उससे कुछ भी नहीं बचता, वह लगातार सामग करिये कत्र कर रहा है। नजरें, हावभाव, इरादे वह सब कुछ इकठा कर रहा है जो उसकी उपस्थिती में होता है। थोड़ी सी नजर, सबसे छोटा कार्य, सबसे छोटी सी बात। डी माव पासेंट स्वयम दस लाखवें व्यक्ती एक मास्टर थे। रसकिन ने एक सामान्य रॉक क्रिस्टल लिया और उसके स्थिर हृदय के भीतर छुपे हुए पाठों को देखा, जिन्होंने अभी तक लोगों के जीवन को प्रभावित करना बंद नहीं किया है। अधिकार हो गया। अधिकांश पुरुष अंधे होते हैं। बात रख सकता था। प्राप्त हुआ था। दिखें कि यह घटना उस समय अंतराल में कितनी बार होती है और आप गणना योग्य लाभांश तक पहुँच गए हैं। पंडित के अनुसार एक दयनिय छोटी सतह खरोंच से परे कुछ लोग वास्तव में हजारों में से केवल एक के बारे में ही सोचते हैं। जब तक शिक्षा की वर्तमान प्रणाली प्रचलित है और बच्चों को आँख के बजाए कान के माध्यम से पढ़ाया जाता है। जब तक उनसे अपेक्षा की जाती है कि वे अपने बारे में सोचने के बजाए दूसरों के विचारों को याद रखें। ये अनुपात जारी रहेगा, लाखों में से एक आदमी होगा, देखने में सक्षम और सोचने में हजारों में से एक। लेकिन मन कितना भी कम विचारशील क्यों न हो, जैसे ही मन को अपनी विचारशक्ती की कमी का पता चलता है, बेहतर चीजें होने का वादा होता है। पहला कदम विचार को दिमाग का जादू मानना बंद करना है बायरन की अभिव्यक्ती का उपयोग करना है और इसे विचार के रूप में देखना है जो वास्तव में विचारों का वजन करना और उन्हें एक दूसरे के साथ सम्बंधों में रखना है इस परिभाशा पर विचार करें और देखें कि क्या आपने कुशलता पूर्वक सोचना सीख लिया है? आदतन सोच बस एक आदत है एक काम को बार-बार करने की आदत आ जाती है निचली आदतें आसानी से प्राप्त हो जाती है उची आदतों को कायम रखने के लिए गहरे खांचे की आवश्यक्ता होती है तो हम पाते हैं कि विचार की आदत केवल द्रिड अभ्यास से ही आती है फिर भी किसी भी प्रयास से अधिक लाब नहीं मिलेगा अभ्यास में लगे रहें और जबकि आप किसी विशय में केवल एक इंच गहराई तक सोचने में सक्षम है आप जल्द ही पाएंगे कि आप उसमें एक फुट तक गहराई तक प्रवेश कर सकते हैं शायद यह घरेलू रूपक सुझाव देगा कि लगातार सोच का अभ्यास कैसे शुरू किया जाए जिसका अर्थ है कि कई अलग-अलग विचार कडियों को एक श्रंखला में जोड़ना जो टिकी रहेंगी एक समय में एक लिंक लें देखें कि प्रत्येक स्वाभाविक रूप से उन लोगों से संबंधित है जिन्हें आप इससे लिंक करते हैं और याद रखें कि एक भी गायब लिंक का मतलब कोई श्रंखला नहीं है सोचना सभी मानसिक अभ्यासों में सबसे आकरशक और उत्साह वर्दक है एक बार यह महसूस करें कि किसी विशय पर आपकी रायड़ के बीच आपके द्वारा चुने गए विकल्प का प्रतिनिधित्व नहीं करती है सेरेब्रम ने लिखा है और प्रोफेसर सेरिबैलम ने कहा है लेकिन यह आपकी अपनी इमानदारी से लागू मस्तिष्क उर्जा का परिणाम है और आप उस विशय पर बोलने की अपनी क्षमता में आत्म विश्वास हासिल कर लेंगे जिसे कोई भी हिला नहीं पाएगा आपके विशार ने आपको शक्ती और आरक्षित शक्ती दोनों दी होगी किसी ने विशार और ज्ञान के संबंध को इन तीखी घरेलू पंक्तियों में संक्षेपित किया है मुझे वह आदमी मत दो जो सोचता है कि वह जानता है बलकि मुझे वह आदमी दो जो जानता है कि वह सोचता है और मेरे पास वह आदमी है जो जानता है कि वह जानता है विचार के लिए प्रेरणा के रूप में पढ़ना चाहे गाय कितनी भी सूखी क्यों न हो नहीं दूध देने की हमारी क्षमता कितनी भी खराब क्यों न हो, फिर भी दूध देने वाला वह है जिसे हम पढ़ सकते हैं, जो दूसरों ने देखा है, महसूस किया है और सोचा है। अकसर वास्तव में ऐसे रिकॉर्ड हमारे भीतर एक आवश्यक और महत्वपूर्ण चिंगारी एक विचारक बनने की इच्छा को प्रज्वलित करेंगे। निम्न लिखित चयन डौ में से एक से लिया गया है। न्यूवेल ड्वाइट हिलिस के व्याख्यान जैसा कि ये मैंस वैल्यू टू सोसाइटी में दिया गया है। हिलिस सबसे धारा प्रवाह वक्ता हैं और वह कभी नोट्स का उलेख नहीं करते। उसके पास आरक्षित शक्ती है। उनका दिमाग वास्तव में तथ्यों और विचारों का खजाना है। देखें कि वह 15 अलग-अलग सामान्य या विशेश विशयों का ज्यान कैसे प्राप्त करता है। निश्चित रूप से यह जानने के लिए किसी आरशी की आवश्यक्ता नहीं है कि इस आदमी की आरक्षित शक्ती का रहस्य हमारे आटेशियन कुएं का पुराना रहस्य है जिसकी प्रचुरता अद्रिश्य गहराई से निकलती है। पुस्तकों और पढ़ने का उप्योग नौ प्रत्येक किंसले एक पत्थर के पास उसी तरह जाता है जैसे एक जोहरी छिपे हुए रतनों को खोलने के लिए एक ताबूत के पास जाता है। गी की कठोर कोईले के टुकडे को रसदार कली, मोटी गंध वाली पत्तियों, तीखी शाखाओं को तब तक उखाड़ने का कारण बनता है जब तक की कारबन का टुकड़ा एक उश्न कटी बंधीय जंगल की सुन्दरता में नहीं बढ़ जाता। ग्रांट एलन की वह छोटी किताब जिसका नाम है How Plants, ग्रो पेडों और जाडियों को खाने, पीने और शादी करने के रूप में प्रदर्शित करती है। हम फिलिस्तीन में कुछ खजूर के बाग देखते हैं और सौ मील दूर रेगिस्तान में अन्य खजूर के बाग देखते हैं और एक का पराग व्यापारिक हवाओं के माध्यम से दूसरे की शाखाओं तक ले जाता है। हम पेड को पानी के काम की अजीब प्रणाली के साथ देखते हैं जो पाइप और मेन के माध्यम से रस को पंप करता है। हम शाखाओं में रासायनिक प्रयोग शाला को एक टहनी में संतरे का स्वाद मिलाते हुए, दूसरी टहनी में अनानास का रस मिलाते हुए देखते हैं। हम पेड को एक मा के रूप में देखते हैं जो प्रत्येक शिशु बलूत को लंबी सर्दी के लिए तैयार करती है। उसे उनी कंबल की तरह नरम और गर्म कपड़े में लपेटती है। उसे बारिश से अप्रभावित कपड़ों से लपेटती है। और अंत में शिशु बलूत के फल को स्लीपिंग बैग में डाल देती है। जैसे जिन्हें ऐस। किमो ने डौ। केन अंत में हमें यह महसूस हुआ कि यूनानी यह सोचने में बिलकुल भी गलत नहीं थे। कि प्रत्येक पेड में एक ड्राइड होता है। उसे जीवंत बनाता है, उसे विनाश से बचाता है, जब पेड सूख जाता है, तो वह मर जाता है। कुछ फैराडे हमें दिखाते हैं कि पानी की प्रत्येक बूंद 800,000 लेडेंजार को चार्ज करने या लिवरपुल से लंदन तक इंजन चलाने के लिए परियाप्त विद्युत बलों के लिए एक आवरण है। कुछ सर विलियम थॉंसन हमें बताते हैं कि कैसे हाइड्रोजन गैस लोहे की एक बड़ी कील को उसी तरह चबा जाएगी जैसे एक बच्चे की दाढ़ें कैंडी की छड़ी के सिरे को चबा जाती हैं। इस प्रकार प्रत्येक नई पुस्तक, प्रकृती के कुछ नए और अब तक अग्यात क्षेत्र को खोलती है। इस प्रकार किताबें हमारे लिए उस चमतकारिक कांच की कथा को पूरा करती हैं जो अपने मालिक को दूर की सभी चीजें और छिपी हुई सभी चीजें दिखा इसलिए श्रीमती और हमें उस महान व्यक्ति के सामने खड़ा करते हैं जिसके मस्तिश्क में सिध्धान्त का उदय हुआ था। जैसे जैसे खोज करता हमें नील नदी के मुहाने से वापस न्यांज़ा के हेड़वाटर तक ले जाता है, वैसे वैसे किताबें महान विचारों और संस्थानों को प्रदर्शित करती हैं, जैसे जैसे वे आगे बढ़ती हैं, लगातार चौड़ी और गहरी होती जाती हैं, जैसे कुछ नील नदी कई सभ्यताओं को पोशन देती है। आज के सभी सुधार कल के कुछ सुधारों पर चलते हैं। मनुष्य की कला एथेंस और थेबस तक जाती है। मनुष्य के नियम ब्लैक स्टोन और जस्टीनियन तक चलते हैं। मनुष्य के रीपर और हल जंगली बैल द्वारा खींची गई अपनी काठेदार चड़ी से जमीन को खरोंचते हुए वापस चले जाते हैं। आजादी के नायक एक ठोस स्तंभ में आगे बढ़ते हैं। लिंकन ने वाशिंग गटन का हाथ पकड़ लिया। वाशिंग गटन को अपने हतियार, हेंपडेन और क्रॉमवेल के हाथों प्राप्त हुए। महान प्यूरिटन्स ने लूथर और सवोनारोला से हाथ मिला लिया। अखंड जुलूस हमें उसके करीब लाता है जिसका पहाड़ी उपदेश स्वतंतरता का चार्टर था। यह हमें यह अनुभव करने के लिए एक दिव्य मंत्र के अधीन कर देता है कि हम सभी महापुरुशों के सहकर्मी हैं। और फिर भी सभ्यता के ताने बाने में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। और जब किताबों ने हमें हमारे अपने युग से जोड़ा है और सभी युगों को ईश्वर से जोड़ा है जिसका विधान इतिहास की खाड़ी धारा है तो ये शिक्षक हमें नई और बड़ी उपलब्धियों के लिए प्रेरित करते हैं। अकेला मनुष्य एक बुजी हुई मौमबत्ती है। मन को अपनी क्षमताओं को प्रज्वलित करने के लिए किसी पुस्तक की आवश्यक्ता होती है। बाइरन लिखना शुरू करने से पहले किसी पसंदीदा अंश को पढ़ने में आधा घंटा लगाते थे। किसी महान लेखक का विचार बाइरन को रचनात्मक चमक देने में कभी असफल नहीं हुआ, जैसे माचिस की तीली से भठी पर दिया जलता है। इन ज्वलंत चमकदार मनोदशाओं में बाइरन के दिमाग ने अपना सर्वश्रेष्ट काम किया। सच्ची किताब दिमाग को वैसे ही उत्तेजित करती है, जैसे कोई शराब कभी भी खून को तेज नहीं कर सकती। यह पढ़ना ही है जो हमें अपना सर्वश्रेष्ट बनाता है और प्रत्येक संकाय को उसके सबसे सशक्त जीवन के लिए प्रेरित करता है। हम इसे शुद्ध क्रीम के रूप में पहचानते हैं और यदि पहली नजर में ऐसा लगता है कि इसका द्वितियक स्रोत मैत्रिपूर्ण दूध वाला है, तो हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि विशय किताबों और पढ़ने का उप्योग है। हिलिस देखता भी है और सोचता भी है। आत्म परीक्षा से गुजारें और यदि विचार से पढ़ना आलस से आपके पापों में से एक है, तो इसे स्वीकार करें। आपके अलावा कोई भी आपको इससे विचलित नहीं कर सकता। अपने दिमाग का उप्योग करके इसके लिए प्रायश्चित करें, क्योंकि यह एक ऐसा अपराद है जो विचार के विकास को बौना कर देता है और मानसिक स्वतंत्रता को नश्ट कर देता है। पहले तो प्रायश्चित की कोशिश होगी, लेकिन आखिर में आपको इसमें खुशी मिलेगी। पढ़ने से मनोरंजन होना चाहिए, जानकारी मिलनी चाहिए या विचार उत्तेजित होना चाहिए। हालां कि यहां हम मुख्य रूप से जानकारी और विचार की उत्तेजना से चिंतित हैं। जानकारी के लिए मुझे क्या पढ़ना चाहिए। जानका परियाप्त प्रिष्ट, जैसा की ग्रे हमें बताता है, समय की लूट से स्मृद्ध है और ये एक ठेटर टिकट की कीमत पर हमारे हैं। आप सुकरात और मार्कस ऑन्रेलियस को अपने पास बैठने और उनकी पसंद के बारे में चर्चा करने का आदेश दे सकते हैं। गेटिस्बर्ग में, लिंकन और एथेंस में पेरिकल्स को सुन सकते हैं। ह्यूगो के साथ बैस्टाइल पर धावा बोल सकते हैं और दांते के साथ स्वर्ग में घूम सकते हैं। आप स्टैनली के साथ सबसे गहरे अफ्रीका का पता लगा सकते हैं। शेक्स्पियर के साथ मानव हृदय में प्रवेश कर सकते हैं। कारलाईल के साथ नायकों के बारे में बातचीत कर सकते हैं और प्रेरित पॉल के साथ विश्वास के रहस्यों में उतर सकते हैं। सामान्य ज्ञान और प्रेरक विचार जो पुरुषों ने वर्षों के परिश्रम और प्रयोग से एकत्र किये हैं, वे आपके पूछने के लिए हैं। चेलसी के आरशी सही थे, इन दिनों का सच्चा विश्वविद्याले पुस्तकों का संग्रह है। किसी मूल्यवान पुस्तक पर महारत हासिल करने का मतलब इसके अलावा और भी बहुत कुछ पर महारत हासिल करना है। हालां कि हम में से कुछ ही लोग किसी किताब पर भौतिक रूप से कबजा किये बिना उस पर पूरी तरह कबजा कर लेते हैं। उधार ली गई किताब को पढ़ना एक आनंद हो सकता है, लेकिन अपनी खुद की किताब को अपनी अलमारियों में जगह देना, चाहे वे कम हो या बहुत से, किताब को पसंद करना और उसके घिसे पिटे कवर को महसूस करना, उसे धीरे धीरे पेज दर पेज पलटना, सहमती या विरोध में इसके हाशिये पर पेंसिल डालना, इसकी याद की गई तीखेपन के साथ मुस्कुराना या रोमांचित करना, कोई भी मात्र पुस्तक उधार लेने वाला कभी भी उस खुशी को महसूस नहीं कर सकता है, जिस पाठक के पास इस दोहरे अर्थ में किताबें ह पास हैं और जो खंड उसके जीवन को सबसे मजबूती से पकड़ते हैं, वे संभवतह वही होते हैं जिन्हें रखने के लिए उसे कुछ त्याग करना पड़ता है, ये हलके ढंक से शीर्शकों से आते हैं, जो श्रीमान हैं। बलकि हम जैसे अन्य लोगों के जीवन में स्वागत किया जाता है, जो एक साथ गरीब हैं और अधिक अमीर। इसलिए यह कहना मुश्किल है कि उन सभी तरीकों में से जिनमें एक स्वामित्व वाली पुस्तक एक मानव मित्र के समान होती है, सबसे सच्चे तरीके ये हैं। एक मित्र, पाने और बनाए रखने दोनों के लिए बलिदान देने योग्य है, और हमारा प्यार उन लोगों के लिए सबसे प्रिय है, जिनके अंतरतम जीवन में हमने इमानदारी से प्रवेश किया है। जब आपके पास किताबों को परखने के लिए समय की कसोटी का लाब नहीं है, तो आप जो किताबें पढ़ते हैं, उनके अधिकार की यथा संभव गहन जाँच करें जो कुछ मुद्रित होता है और उसमें करंट प्रवाहित होता है, वह नकली होता है मैंने इसे एक किताब में पढ़ा कई लोगों के लिए सत्य की परियाप्त गारंटी है, लेकिन विचारक के लिए नहीं कौन सी किताब? सावधान मन पूछता है, इसे किसने लिखा, वह इस विशय के बारे में क्या जानता है और उसे इस पर बोलने का क्या अधिकार है, उसे अधिकार के रूप में कौन माननिता देता है, वह किन अन्य माननिता प्राप्त प्राधिकारियों से सहमत या असहमत है अंजाने में भी नकली धन को पार करने की कोशिश में पकड़ा जाना एक अप्रिय स्थिती है सावधान रहें, कहीं आप नकली सिक्का न चला लें सबसे बढ़कर ऐसा पढ़ने का प्रयास करें जो आपको अपने दिमाग का उपयोग करने में सक्षम बनाए अपने पढ़ने को केवल वही तक सीमित न रखें, जो आप पहले से जानते हैं, जिससे आप सहमत होंगे विपक्ष जगाता है, दूसरी सड़क बहतर हो सकती है, लेकिन आप इसे तब तक कभी नहीं जान पाएंगे, जब तक की आप इसे एक बार आजमा न दें अपनी सारी सोच विचार और जाँच पड़ताल दिये, गए प्रश्न के सामने न करें और D, S, केवल अपने प्रमे और आप जो सिद्ध करना चाहते हैं, कि बीच भरने के लिए कारणों को इकठा करना आपको कहीं नहीं ले जाएगा प्रत्येक विशय पर खुले दिमाग से विचार करें और एक बार आश्वस्त हो जाएं कि आपने उस पर पूरी तरह से विचार किया है और इमानदारी से अपने विचार के निर्णय पर कायम रहने का साहस रखते हैं लेकिन बाद में इसके बारे में डीन गेन मत मारो यदि आप टैरिफ के बारे में कुछ नहीं जानते हैं तो सार्वजनिक भाषन पर कोई भी किताब आपको टैरिफ पर चर्चा करने में सक्षम नहीं बनाएगी दूसरे आदमी की तुलना में इसके बारे में अधिक जानना ही दूसरे आदमी को आपकी बात सुनने के लिए प्रेरित करने की आपकी एकमात राशा होगी व्यक्तियों के एक समूह को लीजिये जो किसी सरकारी नीती पर चर्चा कर रहा है जिसके बारे में कोई कहता है यह समाजवादी है यह श्रीमान की नीती की सराहना करेगा एक जो समाजवाद में विश्वास करता है लेकिन श्रीमान की निंदा करता है बी कौन नहीं करता? हो सकता है कि दोनों में से किसी ने भी इस नीती पर यह ध्यान देने से परे विचार किया हो कि इसका सतही रंग समाजवादी था इसके अलावा संभावना यह है कि न तो श्रीमान एक न ही श्रीमान भी समाजवाद वास्तव में क्या है? इसका एक निश्चित विचार है, क्योंकि Robert Lewis Stevenson कहते हैं, मनुष्य केवल रोटी से नहीं, बलकि मुख्य रूप से आकरशक शब्दों से जीता है. यदि आप लोगों के इस समूह में से हैं और इस प्रस्तावित सरकारी नीती को देखा है और इसकी जांच की है और इसके बारे में सोचा है, तो आपको जो कहना है वह उनके सम्मान और अनुमोदन को प्राप्त करने में विफल नहीं हो सकता है. क्योंकि आपने उन्हें दिखाया होगा कि आपके पास क्या है अपने विशय पर पकड़ और कुछ हद तक अत्यधिक अभिव्यंजक कठ बोली भाशा को अपनाना. अध्याय अठारा विशय और तैयारी अपने विशयों को अपनी क्षमता के अनुरूप बनाएं और अपने विशय और उसकी लंबाई पर अच्छी तरह से विचार करें, नहीं अपना भार उठाएं. इससे पहले कि आप पूरी तरह से जान लें कि आपके कंधे कितना भार उठाएंगे या नहीं उठाएंगे. बायरन, होरेस से संकेत. आज के दिन को देखो, क्योंकि यह जीवन ही जीवन है. इसके संक्षिप्त पाठिक्रम में आपके अस्तित्व की सभी वास्तविक्ताएं और वास्तविक्ताएं निहित हैं. विकास का आनंद, कार्रवाई की महिमा, सौंदर्य की महिमा. क्योंकि ब इसलिए इस दिन को अच्छा दिखें। ऐसा ही भोर का नमस्कार है संस्कृत से। पूर्ण आत्मा बनना चाहते हैं तो आपको लगातार ग्रहन करना और आत्म साथ करना होगा। क्योंकि इस तरह से आप केवल वही देने की आशा कर सकते हैं जो सुनने लायक है। लेकिन सामान्य जानकारी के अधि ग्रहन को विशिष्ट ग्यान की महारत के साथ भ्रमित न कर जानता है। ज्यान संगठित सूचना है। ज्यान किसी तथ्य को अन्य तथ्यों के संबंध में जानता है। अब यहां महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको अपने बारे में चीजों को सह संबंधित करने और सारवजनिक भाशन में उपयोग के लिए संग्रहीत करने के वि अधलों और ध्वनियों का चैन करना चाहिए, साथ ही अनियोजित ज्ञान प्राप्त करने के लिए तैयार रहें। एक सार्वजनिक वक्ता के रूप में आपके जीवन में आकरशक तत्वों में से एक शक्ती में सचेत वृद्ध होगी जो आकस्मिक दैनिक अनुभवलाती है। तैयारी में समय की बचत। लेकिन आप कहते हैं मेरे पास तैयारी के लिए इतना कम समय है कि मेरा दिमाग अन्य मामलों में ही लगा रहता है। डैनियल वेबिस्टर ने अपने भाशनों के लिए सामगरी इकठा करने का कोई मौका कभी नहीं जाने दिया। जब वह एक लड़का था जो चीर घर में काम करता था तो वह एक हाथ से किताब पढ़ता था और दूसरे हाथ से खुद को किसी यांत्रिक कारे में व्यस्त रखता था। युवा वस्था में पैट्रिक हेंरी एक वक्ता के रूप में अपनी बाद की सेवा के लिए अंजाने में सामगरी और छापें इकठा करते हुए कई दिनों तक एकांत में खेतों और जंगलों में घूमते रहे। डाना ने कहा किसी भी जीवित आदमी की तुलना में अधिक श्रोताओं को संबोधित किया था, वह रात में न्यू इंगलैंड के शांत जंगलों में उबलते सिरफ पैन की देखभाल करते हुए मिल्टन के लंबे अंशों को याद करता था। आधुनिक नियोकता करतव्य के प्रति असावधानी के लिए आज के एक वेबिस्टर को बर्खास्त कर देगा, और निस संदेह उसे उचित ठहराया जाएगा, और पैट्रिक हेंरी उन आसान दिनों में भी केवल एक बेकार आदमी लग रहा था, लेकिन सच्चाई ये है, जो लोग शक्ती लेते हैं और इसका कुशलता से उपयोग करने का उद्देश्य रखते हैं, वे एक दिन उस स्थान पर पहुँच जाएंगे, जहां वह संग्रहीत शक्ती प्रभाव के महान पहियों को घुमाएगी। नेपोलियन ने कहा था कि सवा घंटे राष्ट्रों की नियती तै करते हैं, हम कितने चौथाई घंटे लक्ष यहीन तरीके से बरबाद कर देते हैं। के बारे में साक्ष थे। एमर्सन कहते हैं, कलाज जैसा ही होगा। जब हम जीने की तैयारी कर रहे होते हैं, तो जीवन स्वयम को बरबाद कर देता है। इधर उधर पढ़ कर ध्यान दें कि आप कितनी जल्दी दुनिया के सर्वश्रेष्ट भाषणों से खुद को परिचित करा सकते हैं। यदि आप अपनी पुस्तक को खराब नहीं करना चाहते हैं, तो इसे अपने साथ ले जाईए। अधिकांश युग निर्मान पुस्तकें अब छोटी मात्रा में मुद्रित होती हैं। ओकला होमा क्षेत्रों में प्राकृतिक गैस का दैनिक अप्षिष्ट 10,000 टन कोईले के बराबर है। इसके लिए अधिक शोक व्यक्त किया जा सकता है। जिसे यदि सनरक्षित किया जाए तो वक्ता की शक्तियां उनकी NTA डिग्री तक बढ़ जाएंगी। वैग्यानिक मक्य की तीन बालियां उगा रहे हैं, जहां पहले एक उगती थी। दक्षता इंजीनियर हमारे कारखानों से बेकार गतियों और उत्पादों को खत्म कर रहे हैं। युग की भावना को पकड़ें और अपने पास मौझूद सबसे मूल्यवान संपत्ति समय के उपयोग में दक्षता लागू करें। आप कपड़े पहनने या शेविंग में जो समय बिताते हैं, उसका मानसिक रूप से क्या करते हैं। कोई विशय लें और एक सब्ताह के लिए उस पर अपनी उर्जा केंद्रित करें। केवल उन खाली क्षणों का उपयोग करें, जो अन्यथा बरबाद हो जाएंगे। परिणाम देखकर आप आश्चर्य चकित रह जाएंगे। प्रतिदिन किताबों का एक अंश, किसी मास्टर माइंड का एक स्वर्निम अंश, आपके स्वयंग के बारे में एक पूर्ण विचार, इस प्रकार आपके जीवन के खजाने में जोड़ा जा सकता है। अपना समय ऐसे कामों में बरबाद न करें जिससे आपको कोई लाबना हो। अक्षम्य मिनट को 60 सेकंड की दूरी की दौर से भरें और प्लेट फॉर्म पर आप अत्यधिक लाभानवित होंगे। हालां कि इसका कोई भी शब्द मनोरंजन के मूल्य को कम नहीं करता है। एक कर्मचारी के लिए आराम से अधिक महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं है। फिर भी शिरकर के लिए कुछ भी इतना अरुचिकर नहीं है। सुनिश्चित करें कि आपका मनोरंजन पूर्ण निर्मित हो। परिश्रम के बीच में एक ठहराव नए प्रयास के लिए ताकत जुटाता है। गलती है बहुत देर तक रुकना या अपने विरामों को ऐसे विचारों से भरना जो जीवन को नीरस बना देते हैं। विशय का चयन, विशय और सामगरी एक दूसरे को अत्यधिक प्रभावित करते हैं। ये इस तथ्य से उत्पन्न होता है कि किसी विशय को चुनने के दो अलग-अलग तरीके हैं। मनमाने विकल्प से या विचार और पढ़ने से विकास द्वारा। मनमाना चयन, एक संख्या में से एक विशय पर इतने महत्वपूर्ण विचार शामिल होते हैं कि कोई भी वक्ता उस व्यक्ती की संतुष्टी के स्वर की सराहना करने से नहीं चूकता, जो विजय रूप से घोशना करता है, मेरे पास एक विशय है, मुझे एक विशय कर दिया जाता है, क्योंकि शिक्षक जान सकता है, लेकिन अपूर्ण रूप से कि छात्र के दिमाग में क्या है, इस तरह से किसी विशय का सुझाव देना उस सडक को खोजने की कोशिश करने जैसा है, जिस पर एक खोया हुआ बच्चा रहता है, कई सडकों का नाम करण करक जब तक कि कोई छोटे बच्चे के कान में परिचित न लगे, विकास द्वारा चयन एक बहुत ही अलग प्रक्रिया है, यह नहीं पूछता, मैं क्या कहूँ, यह मन को अपनी ओर मोडता है और पूछता है, मैं क्या सोचता हूँ, इस प्रकार कहा जा सकता है कि विशय को ना होगा, क्योंकि विचार करने या पढ़ने की प्रक्रिया में एक विशय प्रमुखता से उभरता है और एक जीवित रोगानू बन जाता है, जो जल्द ही प्रवचन में विकसित हो जाता है, जिसने चिंतन करना नहीं सीखा, वह वास्तव में अपने विचारों से परिच जानता है, जिसने उसके विशय को जन्म दिया, यह कोई विरोधा भास नहीं, बलकि गंभीर सत्य है, यह पहले से ही स्पष्ट होना चाहिए, कि विकास द्वारा किसी विशय का चुनाव सचेत चयन की तुलना में संग्रह को अधिक महत्व देता है, विशय दिमाग में कौ प्रशिक्षित विचारक की बुद्धी में यह एक प्रक्रिया द्वारा केंद्रित होता है, जिसे हमने उन तथ्यों और सत्यों को शामिल करते हुए देखा है, जिन्हें वह पढ़ता और सोचता रहा है, यह प्राय एक क्रमिक प्रक्रिया होती है, बिखरे हुए विचार पहले अस्पष्ट रूप से जुड़े हो सकते हैं, लेकिन अधिक से अधिक वे एकाग्र हो जाते हैं और एक रूप धारन कर लेते हैं, जब तक कि अंततह एक मजबूत विचार आत्मा को अप्रतिरोध्य शक्ती से पकड़ लेता है और जोर से चिल्लाने लगता है. उठो, मैं तुम्हारा विचार हूँ, अब से, जब तक तुम मुझे अपनी आंतरिक अगनी की कीमिया से महत्वपूर्ण वानी में परिवर्तित नहीं करोगे, तब तक तुम्हें कोई शांती नहीं मिलेगी. तो फिर, वह वक्ता खुश है, क्योंकि उसे एक ऐसा विशय मिल गया है, जो उसे पकड़ लेता है. बेशक, अनुभवी वक्ता चैन के दोनों तरीकों का उप्योग करते हैं. यहां तक की एक पढ़ने वाला और चिंतनशील व्यक्ती भी कभी-कभी डैन से लेकर बेरशेबा तक के विशय की तलाश करने के लिए मजबूर हो जाता है, और फिर सामगरी इकठा करने का काम गंभीर हो जाता है. लेकिन ऐसे मामले में भी एक भावना है जिसमें चैन विकास से होता है, क्योंकि कोई भी सावधान वक्ता ऐसे विशय पर निर्णाय नहीं लेता है, जो कम से कम कुछ परिपक्व विचार का प्रतिनिधित्व नहीं करता है. दस विशय वस्तू पर निर्णाय लेना, यहां तक कि जब आपका विशय किसी अन्य व्यक्ति द्वारा आपके लिए चुना गया हो, तब भी विशय वस्तू के चुनाओ के लिए आपके पास एक बड़ा क्षेत्र रहता है. वास्तव में वही विचार जो किसी विशय को चुनने में आपको नियंत्रित करेंगे, सामग्री के चैन में भी मार्क दर्शन करना चाहिए. अपने आप से या किसी और से ऐसे प्रशन पूछें. अवसर की सटीक प्रकृती क्या है? कितने बड़े दर्शक वर्ग की अपेक्षा की जा सकती है? वे जीवन के किस क्षेत्र से आते हैं? विशय के प्रती उनका संभावित द्रिश्टिकोन क्या है? और कौन बोलेगा? क् कि कुछ संशोधन किया जाए? तो क्या विशय को अधिक प्रभावी ढंक से संभाला जा सकता है? मुझे वास्तव में कितना समय भरना है? यह स्पष्ट है कि विशय, वक्ता, अवसर और स्थान के अनुरूप कई भाशन ऐसे प्रासंगिक प्रश्न पूछने में विफलता क कारण होते हैं. क्या कहा जाना चाहिए? किस के द्वारा और किन परिस्थितियों में सार्वजनिक संभोधन में 90 प्रतिशत दक्षता का गठन होता है? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप से कौन पूछता है? गोल छेद में चौकोर खूटी बनने से इनकार करें. किसी कि 10 मिनट का मतलब न तो 9 और नही 11 है, हालांकि सभी घटनाओं में 11 से 9 बहतर है. आप किसी आदमी की घड़ी नहीं चुराएंगे, अब आपको आने वाले वक्ता या श्रोता का समय नहीं चुराना चाहिए. यदि आप अपनी तयारी परियाप्त करते हैं और अपने विश जो संक्षिप्त भाषन देता है क्योंकि उसे फिर बोलने के लिए आमंतरित किया जाएगा. एक और महत्वपूर्ण बात ये है कि आपके संबोधन का कौन सा हिस्सा सबसे अधिक जोर देने की मांग करता है. एक बार यह निर्णाय लेने के बाद आपको पता चल जाएगा कि उस महत्वपूर्ण भाग को कहां रखा जाए ताकि इसे सबसे बड़ा रणनीतिक मूल्य दिया जा सके और उस केंद्रिये विचार को किस स्तर की तैयारी दी जानी चाहिए ताकि महत्वपूर्ण हिस्सा गैर जरूरी चीजों में डूबना जाए. कई वक्ताओं ने यह पाया है कि उन्होंने 10 मिनट के भाषण में से 8 मिनट केवल जोश में आकर बरबाद कर दिये हैं. यह आपके भवन निर्मान का 80% धन घर के बरामदे पर खर्च करने जैसा है. अनुपात की वही भावना आपको ठीक उसी समय रुकने के लिए कहती है जब आप समाप्त हो ज जाते हैं. और यहाँ आशा की जाती है कि आप अपने दर्शकों से पहले उस अवधिके आगमन का पता लगा लेंगे. मूल स्रोतों का दोहन भाषण सामगरी में जान डालने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप पहले से ही अपने तथियों को इकठा कर लें. आपके शब्द अधिकार के वजन के साथ आते हैं जब आप कह सकते हैं. मैंने इस जिले की प्रत्येक मिलके रोजगार रोल की जाँच की है और पाया है कि नियोजित बच्चों में से 32 प्रतिशत कानूनी उम्र से कम हैं. अधिकारियों का कोई भी उध्धरन इसकी बराबरी नहीं कर सकता. आपको रिपोर्टर के तरीकों को अपनाना चाहिए और अपने तर्क या अपील में अंतर नहित तत्यों का पता लगाना चाहिए. ऐसा करना श्रम साध्य साबित हो सकता है, लेकिन यह कष्ट प्रद नहीं होना चाहिए, क्योंकि तत्य की महान दुनिया रुचि से भरी है, और सबसे उपर शक्ति की भावना है जो मूल जाँच से आपके पास आएगी. जिन तत्यों पर आप चर्चा कर रहे हैं, उन्हें देखने और महसूस करने से आप पर अधिक शक्तिशाली प्रतिक्रिया होगी, बजाए इसके कि आप तत्यों को दूसरे हाथ में रख लें. ऐसे लोगों के बीच सक्रिय जीवन जहें, जो सार्थक काम कर रहे हैं, सच्चाई को आत्मसाद करने के लिए आखें और कान तथा दिमाग और दिल खुले रखें, और फिर जो चीजें आप जानते हैं, उनके बारे में ऐसे बताएं, जैसे कि आप उन्हें जानते हों. दुनिया सुनेगी, क्योंकि दुनिया वास्तविक जीवन से ज्यादा किसी चीज से प्यार नहीं करती। प्रस्तुत किया गया है, जिनके शीर्षक कभी भी ऐसे विषयों का सुझाव नहीं देंगे। प्रिष्ठों पर नजर डालें, जो सामगरी दिल्चस्प और उपयोगी लगे, उसके मानसिक या भौतिक नोट्स बनाएं। अधिकांश पुस्तकालयों में ऐसे खंड होते हैं जिन्हें मालिक किसी दिन पढ़ने जा रहा है। यहां तक कि अपनी अलमारियों पर रखी ऐसी पुस्तकों की सामगरी से भी परिचित होने से आप मदद चाहने पर उन्हें देखने में सक्षम हो जाएंगे। बहुत समय पहले पढ़ी गई रचनाओं को उसी तरह से व्यभार किया जाना चाहिए। हर अध्याय में कुछ आश्चर्य आपको प्रसन्न करने के लिए छिपे होते हैं। सबसे पहले आप अपनी पुस्तक के शीरशकों को देखें और वहाँ शेफर की थिंकिंग एंड लर्निंग टू थिंक है। इसके पास क्रेमर की अध्ययन की कला पर छात्रों से बातचीत है जो कुछ सामगरी प्रदान करने की संभावना रखती है और यह प्रदान करती है। स्वाभाविक रूप से आप मनोविज्यान पर अपनी पुस्तक के बारे में सोचते हैं और वहाँ मदद मिलती है। यदि आपके पास मानव बुद्धी पर वॉलियूम है तो आप पहले ही इसकी ओर रुख कर चुके होंगे। अचानक आपको अपना विश्वकोश और उद्धरणों का शब्दकोश याद आ जाता है और अब आपके उपर सामगरी की वर्षा होने लगती है। समस्या यह है कि क्या उप्योग नहीं करना चाहिए। विश्वकोश में आप हर उस संदर्भ की ओर मुडते हैं जिसमें सोच शामिल है या स्पर्ष करता है या सुझाव भी देता है और उद्धरणों के शब्दकोश में भी आप ऐसा ही करते हैं। बाद वाला खंड आपको विशेश रूप से उप्योगी लगता है क्योंकि यह आपको ऐसे कई खंड सुझाता है जो आपकी अपनी अलमारियों में हैं। आपने इस विशेपर संदर्भ के लिए उनमें देखने के बारे में कभी नहीं सोचा होगा। यहां तक की कथा साहि प्रत्य भी सहायता प्रदान करेगा लेकिन विशेश रूप से निबंध और जीवनी की पुस्तकें। अपने स्वयम के संसाधनों के प्रति जागरूक रहें। अपनी लाइब्रेरी के लिए एक सामान्य अनुक्रमनिका बनाने से उन अलग-अलग संसक्रणों को अनुक्र अरमित नहीं है। आरंभ करने के लिए अपने पास एक नोटबुक रखें या आपकी जेब में और आपके डेस्क पर छोटे कार्ड और पेपर कटिंग भी काम आएंगे। वही नोटबुक जो आपके अपने अनुभवों और विचारों की छापों को दर्ज करती है वही द आलस्य अतियात्म विश्वास का अपना भाई है और दोनों आपके कट्टर दुश्मन हैं हालां की वे सुख दायक दोस्त होने का दिखावा करते हैं। प्रत्येक अच्छे विचार को कार्डों पर अनुक्रमित करके अपनी सामगरी को सनरक्षित करें इस प्रकार HWS की समा समाजवाद और मताधिकार फोर्ब्स प्राचीन जीवन में समाजवाद मूल सुश्री पर्यावरन एक सो सो दो ऊपर दर्शाय गए कार्ड पर कतरनों को उस लिफाफे की संख्या देकर अनुक्रमित किया जाता है जिसमें वे दाखिल किये गए हैं। लिफाफे किसी भी व अरज की गई एक कतरन का प्रतिनिधित्व करेगा जिसे निश्चित रूप से मनमाने ढंक से क्रमांकित किया गया है। भिन्न आपकी लाइब्रेरी में पुस्तकों को संदर्भित करते हैं। अंश पुस्तक संख्या है, हर प्रिष्ठ को संदर्भित करता है। इस प्रकार एक ब्रांती, छिनाईसी, दोधा आपकी लाइब्रेरी में खंड चियांडस के प्रिष्ट दोधस को संदर्भित करता है। की कालपनिक पुस्तक की तरह दर्शाया जा सकता है। यदि आप लेखों को क्लिप करते हैं, तो उन्हें लिफाफा प्रणाली के अनुसार अनुक्रमित करना बहतर होता है। लेखों के अनुक्रमण के लिए कारड के समान उद्देश्यप्रदान करता है। उन लिफाफों में सनलग्न किया जा रहा है, जो उन्हें अनुक्रमित करते हैं और सभी को वरणा अनुक्रम में दाखिल किया जाता है। जब आपके कार्ड एक ही वर्ण माला के तहट तयार संदर्भ को कठिन बनाने के लिए जमा हो जाते हैं, तो आप प्रत्येक अक्षर को स्वरों A, E, I, O, U द्वारा चेहनित अधीनस्त गाइड कार्ड द्वारा उप विभाजित कर सकते हैं। इस प्रकार पुरावशेश को A में I के तहट दर्ज किया जाएगा, क्योंकि A शब्द से शुरू होता है और दूसरा अक्षर N वर्ण माला में स्वराई के बाद आता है, लेकिन O से पहले आता है। नोट्स लिखते समय सर्वोत्तम परिणाम मिलते हैं। अन्य लोग तब तक कागज पर कलम नहीं लिखते, जब तक कि पूरे भाशन पर विचार न कर लिया जाए। जब तु उसके मार्ग पर विचार करना न भूलो, क्योंकि वह तुम्हारे मार्ग से भी उत्तम हो सकता है। जो लोग नोट्स बनाते हैं और उनकी सहायता से भाशन लिखते हैं, उनके लिए ये सुझाव मददगार साबित हो सकते हैं। परियाप्त पढ़ने और सोचने के बाद अपनी सामगरी के बड़े केंद्रिये विचारों को अलग-अलग कार्ड या कागज की पर्चियों प जवस्थित करें कि वे प्रभावी ढंग से आपके मन में आने वाले परिणाम तक ले जाएं, ताकि भाशन तर्क में, रुची में, शक्ती में, एक तथ्य को ढेर करके या चर मोतकर्ष तक दूसरे पर अपील करके आगे बढ़ सके। आपके दर्शकों पर प्रभाव का उ पास अपने पते का एक धांचा या रूप रेखा है, जो अपने परिश्कृत रूप में या तो भाशन के लिए संक्षिप्त या पांडुलिपी नोट्स के रूप में या मार्ग दर्शक रूप रेखा के रूप में काम कर सकता है, जिसे आप लिखित पते में विस्तारित यदि यह लिखा जाना है. रूप रेखा का सबसे सरल रूप प्लेटफॉर्म पर उपयोग के लिए बहुत उपयुक्त नहीं है तथा पी निम्न लिखित है। समरिध्धि क्यों आ रही है? समरिध्धि का क्या अर्थ है? समरिध्धि की असली परीक्षा, इसका आधार मिट्टी है। अमेरिकी क्रिशि प्रगती, खेती में नई रुची, हमारे क्रिशि उत्पादों का अत्यधिक मूल्य, व्यापार पर पारसपरिक प्रभाव, विदेशी देश प्रभावित, हमारी नई आंतरिक अर्थ व्यवस्था, बैंकिंग और बड़े व्यवसाय के विनियमन का धिपर प्रभाव, हमारे व्यापारिक समुद्री बाजारों सहित, विदेशी बाजारों के प्रती, हमारे संशोधित रवईये का प्रभाव, सारांश, जाहिर है यह अत्यंत सरल रूप रेखा, तथियों, तरकों, अनुमानों और उदाहरणों को जोड़ कर प्रत्येक शी कई अप्रवासी व्यावारिक रूप से कंगाल हैं, साक्ष, जिसमें आंकडे या अधिकारियों के बयान शामिल हों, द्वितिये, प्रभाव के रूप में तथ्य, वे देर सबेर हमारे भिक्षा ग्रह भर देते हैं और सार्वजनिक शुल्क बन जाते हैं, आज साक्ष, ज जिसमें आंकडे या अधिकारियों के बयान शामिल हों, द्वितिये, कारण के रूप में तथ्य, उनमें से कुछ अपराधी हैं, हाल के मामलों के उदाहरण, चतुर्थ, प्रभाव के रूप में तथ्य, वे आपराधिक वर्गों को मजबूत करते हैं, हमारे नागरिक जी ऐसे आप्रवासी हमारी राजनीती में सबसे खराब तत्व की भरती करते हैं, प्रमाण, तब विशयों और उपविशयों का अधिक उच्च क्रमबद्ध समुहन निम्न लिखित में दिखाया गया है हमारा एक ईसाई राष्ट्र परिचय, विशय सामय क्यों है? प्रभाव आज इस विवाद के विरुद्ध सक्रिये हैं द्वितिये, अमेरिका के प्रारंभिक इतिहास में ईसाई धर्म की अध्यक्षता की गई 1. किसी ईसाई खोज करता द्वारा पहली व्यावारिक खोज, कोलंबस ने नई धर्ती पर ईश्वर की अराधना की 2. कैवलियर्स 3. फ्रांसीसी कैथोलिक निवासी 4. हुगुएनोट्स 5. प्यूरिटन, तृतिये 5. हमारे राष्ट्र का जन्म ईसाई तत्वावधान में हुआ था 1. वाशिंगटन का ईसाई चरित्र 2. अन्य ईसाई देश भक्त 3. हमारे क्रांतिकारी संघर्ष में चर्च, मोहलेंबर्ग, चतुर्थ 5. हमारे बाद के इतिहास ने केवल हमारे राष्ट्रिय द्रिष्टिकोन पर ही जोड दिया है 6. विदेशी राष्ट्रों के साथ व्यवहार के उदाहरण ईसाई उदारता दर्शाते हैं चीनी क्षतिपूर्थी लोटाना, रेड क्रोस को बढ़ावा देना बेल्जियम के प्रतिरवया में हमारे सरकारी स्वरूप और हमारे कई कानून ईसाई प्रवृत्ति के हैं 1. सार्वजनिक तरीकों, शपतों, आधी में बाइबल का उप्योग 2. हमारे स्कूलों में बाइबल 3. इसाई पादरी हमारे कानून बनाने वाले निकायों, हमारी सेना और हमारी नौसेना की सेवा करते हैं 4. इसाई सब्बात को आधिकारिक तोर पर और आम तोर पर माननेता प्राप्त है 5. इसाई परिवार और नैतिक्ता की इसाई विवस्था हमारे कानूनों के आधार पर है हम लोगों का जीवन इसाई धर्म की शक्ती की गवाही देता है दान, शिक्षा, आदी इसाई स्वर है 7. अन्य राष्ट्र हमें इसाई लोग मानते हैं 8. निशकर्ष एक इसाई राष्ट्र के रूप में हमारी प्रतिष्ठा के सनरक्षन से संबंधित प्रश्णों के प्रती सभी अच्छे नागरिकों से जिस रवईये की अपेक्षा की जा सकती है लेखन और पुनरीक्षन रूप रेखा तैयार हो जाने के बाद भाषन लिखने का समय आता है यदि आपको इसे लिखना ही होगा फिर आप जो भी करें उसे पूरी गर्मजोशी के साथ लिखें किसी भी चीज के बारे में बहुत अधिक न सोच कर बलकि अपने विचारों की मजबूत आकर्शक अभिव्यक्ति के साथ अंतिम चरण है काट छाँट करना पुनराव लोकन करना फिर से देखना जैसा कि शब्द से पता चलता है जब भाषन के सभी हिस्सों की सपष्टता परिशुधता, बल, प्रभावशीलता उपयुक्तता, अनुपात तारकिक चर्मोतकर्ष के लिए निश्पक्ष रूप से जाच की जानी चाहिए और इस सब में आपको अपने आपको अपने दर्शकों के सामने होने की कलपना करनी चाहिए क्योंकि एक भाषन एक निबंध नहीं है और जो एक में विश्वास दिलाएगा और जगाएगा वह दूसरे में प्रबल नहीं होगा शीर्शक प्रायह सबसे अंत में वह आएगा जो एक अर्थ में सबसे पहले शीर्शक होता है वह नाम जिससे भाषन जाना जाता है कभी-कभी यह संबोधन का सरल विशय होगा जैसे हेंरी वाटरसन द्वारा लिखित दी न्यू अमेरिकनिज्म या यह रसेलेच द्वारा लिखित एकर्स ओफ डाइमेंड्स के रूप में संबोधन की भावना को दर्शाने वाला थोड़ा सा प्रतीकवाद हो सकता है कॉन्वेल या यह अलबर्ट जे द्वारा लिखित पास प्रॉस्परिटी अराउंड जैसे संबोधन के मुख्य भाग से लिया गया एक अच्छा वाक्यांश हो सकता है पेवरिज कुल मिलाकर चाहे किसी भी उद्देश्य से चुना गया हो शीर्शक, ताजा, संक्षिप्त, विशय के अनुकूल और रुची जगाने वाला होना चाहिए अध्याय उन्नीस प्रदर्शन द्वारा प्रभावित करना जब तक तुम्हारे पास बोलने को कुछ नहो तब तक किसी भी प्रकार से मत बोलो सार्वजनिक भाषणों की अलंकारिक संरचना की संपूर्ण चर्चा के लिए एक पूर्ण ग्रंथ की आवश्यक्ता होती है जो इस प्रकृति के किसी कार्य में नहीं किया जा सकता है फिर भी इस अध्याय में और विवरण, वर्णन, तर्क और परागे के अध्यायों में विनती करते हुए अंतर नहित सिध्धानतों को कार्य साधक ज्यान के लिए आवश्यक्तानुसार पूरी तरह से दिया और समझाया गया है और उन लोगों के लिए परियाप्त पुस्तक संदर्भ दिये गए हैं जो अलंकारिक कला में खुद को निपुन करेंगे प्रदर्षनी की प्रकृति एक्स्पोजिशन शब्द में उजागर करना, उजागर करना, वास्तविक आंतरिक्ता को दिखाना हम एक्स्पोजिशन के मूल विचार को देखते हैं यह सपश्ट और सटीक सेटिंग है कि वास्तव में विशय क्या है, यह सपश्टी करण है. प्रदर्शनी कोई चित्र नहीं खींचती क्योंकि वह वर्णन होगा. सठीक शब्दों में यह बताना की ओंटो मोबाइल क्या है, इसके विशिष्ट भागों के नाम बताना और उनकी कार्य प्रणाली की व्याख्या करना प्रदर्शनी होगी, तो डर की प्रकृती की व्याख्या होगी. लेकिन किसी विशेश ओंटो मोबाइल की चमकदार बॉड़ी, सुन्दर रेखाएं और महान गती के साथ एक मानसिक चवी बनाना वर्णन होगा, और इसी तरह रात में एक बच्चे की भावनाओं पर अभिनाए करने वाले डर का चित्र भी होगा. व्याख्या और विवरण अक्सर आपस में मिलते जुलते और ओवर्लैप होते हैं, लेकिन मूल रूप से वे अलग-अलग होते हैं. उनके मतभेदों को विवरण अध्याय में फिर से चुआ जाएगा. इसके अलावा, प्रदर्शनी में इस बात का विवरण शामिल नहीं ह कि घटनाएं कैसे घटित हुई, जो की वर्णन है. जब पीरी ने अपनी ध्रुविये खोजों पर व्याख्यान दिया, तो उन्होंने अक्षांश और देशांतर को निर्धारित करने के लिए उपयोग किये, जाने वाले उपकरणों के बारे में बताया, जो की प्रदर्श किया. फिर भी उन्होंने पूरे व्याख्यान में इन सभी रूपों को मिला दिया. नहीं व्याख्या उन कारणों और निशकर्शों से निपटती है, जो तर्क का क्षेत्र है. संबंधित बयानों की एक श्रंखला, जिसका उद्देश्य, संभावित खरीदार को यह विश् स्पष्ट तथ्य लगभग हमेशा तर्क का आधार होते हैं. फिर भी प्रक्रियाएं एक नहीं होती हैं. सच है. एक भी अन्य शब्द जोड़े बिना किसी एक महत्वपूर्ण तथ्य का कथन विश्वसनिय हो सकता है. लेकिन एक पल के विचार से पता चलेगा कि अनुमान जो तर्क की श्रंखला को पूरा करता है, श्रोता के दिमाग में बनाया गया है और अन्य तथ्यों को मान लिया गया है विचार हीनता. 12. इसी तरह ये स्पष्ट है कि अनुमान का क्षेत्र अभिव्यक्ति के लिए खुला नहीं है, क्योंकि व्याख्या पूरी तरह से एक बौधिक प्रक्रिया है, जिसमें कोई भावनात्मक तत्व नहीं है. 12. प्रदर्शनी का महत्व 12. प्रभावी धंग से बोलने के लिए आपको अपने विशय को स्पष्ट और व्यापक रूपर नहीं है. 14. इस रास्ते के दोनों और खत्रे हैं. 15. बहुत कम व्याख्या करने से आपके दर्शकों को संदेह होगा कि आपका मतलब क्या है. 15. किसी प्रशन पर बहस करना बेकार है, यदि यह पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है कि प्रशन का क्या मतलब है. 15. क्या आप बातचीत में कभी अंधे रास्ते पर नहीं आये, जब आपने पाया कि आप किसी मामले के एक पहलू के बारे में बात कर रहे थे, जबकि आपका दोस्त दूसरे के बारे में सोच रहा था? 15. यदि दो संगीतकार की अपनी परिभाशाओं में सहमत नहीं है, तो किसी निश्चित व्यक्ति के शीर्शक का दावा करने के अधिकार पर विवाद करना बेकार है. 15. रास्ते के दूसरी और बहुत अधिक समझाने की ठकाव खाई है, यह अपमान जनक है, क्योंकि इससे सुनने वालों पर यह प्रभाव पड़ता है कि या तो आप उनकी बुद्धिमत्ता का सम्मान नहीं करते हैं, या हवा के जोके को बवंडर में बदलने की कोशिश कर 15. अपने श्रोताओं के संभावित ज्यान का सावधानी पूर्वक आकलन करें, सामानने रूप से और उस विशेश बिंदू के बारे में जिसे आप समझा रहे हैं, सरल बनाने की कोशिश में मूर्खता पूर्ण होना घातक है, अपने तर्क या अपील के प्रयोजनों के ल प्रदर्शनी के कुछ उद्देश्य जो कहा गया है, उससे यह स्पष्ट होना चाहिए कि मुख्य रूप से प्रदर्शनी आपके और आपके दर्शकों के बीच समझ की डोर बुनती है, इसके अलावा यह तथ्य की नीव रखता है, जिस पर बाद के बयानों, तरकों और अपीलों का निर्मान किया जा सकता है, वैज्ञानिक और विशुद्ध रूप से सूचना भाषणों में व्याख्या स्वयम और स्वयम के लिए मौजूद हो सकती है, जैसे कि जीव विज्ञान या मनो विज्ञान पर व्याख्यान में, लेकिन अधिकांश मामलों में इसक उप्योग प्रवचन के अन्य रूपों के लिए रास्ता तयार करने और साथ देने के लिए किया जाता है, स्पष्टता, परिशुद्धता, सटीकता, एकता, सच्चाई और आवश्यकता ये निरंतर मानक होने चाहिए, जिनके द्वारा आप अपनी व्याख्याओं की दक् लागू न करें, बलकि अभिव्यक्ति के तरीकों के आपके उप्योग पर भी समान रूप से लागू होने दें। और प्राथमिक व्याख्यात्मक विधी, सटीक सीमाओं का एक विवरण है। महत्व, विशेश्ताओं और असर को सामने रखना है। अरलो बेट्स, अंग्रेजी लेखन परवारता, कंट्रास्ट और एंटिथिसिस शाल सट का उप्योग अकसर परिभाशा को बढ़ाने के लिए प्रभावी ढंक से किया जाता है। जैसा की इस वाक्य में है जो तुरंत उपरोक्त उद्रित परिभाशा का अनुसरण करता है। इसलिए व्याक्या विवरण से भिन्न है क्योंकि यह सीधे अपने विशय के अर्थ या इरादे से संबंधित है न कि उसकी उपस्थिती के साथ। यह विरोधा भास परिभाशा का विस्तार बनाता है और इस तरह इसे और भी बढ़ाया जा सकता है। वास्तव में यह सार्वजनिक भाशन में अक्सर होने वाली प्रथा है, जहां सुनने वालों का मन अक्सर किसी विशय को उसके कई पहलूँ में समझने में मदद करने के लिए दोहराव और विस्तारित कथन की मांग करता है। यह उन सभी शर्टों को बढ़ाने और स्पष्ट करने के लिए प्रदर्शनी का मूल है जिनके दोहरा किसी मामले को परिभाशित किया जाता है। किसी परिभाशा को बढ़ाने या किसी विचार को अधिक पूर्ण रूप से समझाने का एक और तरीका है। निम्न लिखित वाक्य श्रीमान के तुरंत बाद आते हैं। उसके क्रोध का जोखिम उठाने को तयार है, तो आप अपनी सर्वोत्तम क्षमता के अनुसार उसे इस परिचित अदभुत मशीन के बारे में बताएंगे। यदि आप उसे यह समझाते हैं, तो आप इसका वर्णन नहीं कर रहे हैं, बलकि इसकी व्याख्या कर रहे हैं। उदाहरण का मुख्य मूल्य यह है कि यह मन को ज्यात की और संदर्भित करके अज्यात को स्पष्ट करता है। एक में पिघलते हैं, प्रत्येक भाग दूसरे को सबसे अधिक सहायक रूप से पूरक करता है। हाउन्ज साद्रिश्य जो वस्तूओं में समान संबंधों पर ध्यान आकरशित करता है, जो अन्यता समान नहीं है। व्याख्या के सबसे उपयोगी तरीकों में से एक है। निम्नलिखित आकरशक नमूना बीचर के लिवरपुल भाशन से है। एक जंगली व्यक्ती एक मंजिल का आदमी है, और वह एक मंजिल का तहखाना है। जब कोई आदमी सभ्य होने लगता है, तो वह दूसरी कहानी खड़ा कर देता है। जब आप मनुष्य को इसाई बनाते हैं और सभ्य बनाते हैं, तो आप कहानी पर कहानी डालते हैं, क्योंकि आप एक के बाद एक क्षमता विक्सित करते हैं, और आपको अपनी प्रस्तुतियों के साथ हर कहानी उपलब्ध करानी होगी। त्यागना शाप्त प्लेटफॉर्म स्पष्टी करण का एक कम सामान्य रूप है। इसमें संबंधित विचारों को दूर करना शामिल है ताकि चर्चा किये जाने वाले मुख्य विचार पर ध्यान केंद्रित किया जा सके। वास्तव में यह सबसे महत्वपूर्ण होते हुए भी व्याक्या में एक नकारात्मक कारक है क्योंकि एक जटिल रूप से संबंधित मामले पर विचार करने के लिए यह मौलिक है कि मुख्य मुद्दे को सामने लाने के लिए अधीनस्त और पार्ष्व प्रश्नों को अलग रखा जाना चाहिए यहां विधी का एक उदारण दिया गया है मैं इस जूरी के समक्ष एक मात्र मुद्दे से खुद को अलग नहीं होने दे सकता यह विचार करना उचित नहीं है कि यह कैदी एक तूटे हुए दिल वाली महिला का पती है और उसके बच्चे अपने बेटे के अपमान के बारे में जानने से पहले ही दया करके अपने पास रख लिया था दिल के इन मामलों का क्या मतलब है उसके दोस्तों के मुर्जाय चेहरों का क्या मतलब है कैदी के लंबे और सम्मान जनक करियर का इस बार के सामने क्या कहना है जब आप अपने सामने प्रत्यक्ष साक्ष को तौलने की शपत लेते हैं। सारवजनिक भाषण में मुद्दे को वांचित चरण तक सीमित करने में वर्गी करण उपयोगी है। यह किसी चीज को अन्य चीजों के साथ संबंध में या सह संबंध में दिखाने के लिए भी उतना ही मूल्यवान है। वर्गी करण, परिभाषा और विभाजन के समान है। श्रीमान, शराब की तसकरी का यह प्रश्न हर समय के गंभीर नैतिक मुद्दों के बगल में अपना स्थान लेता है। इसका आर्थिक महत्व जो भी हो और हमारी राजनीतिक व्यवस्था पर इसका जो भी महत्व पूर्ण प्रभाव हो, उस पर सवाल उठाने वाला कौन है और क्या कोई है जो इससे इंकार करेगा। लाइसंस शुदा सैलून का प्रश्ण शीग्र ही सुलजाया जाना चाहिए क्योंकि दुनिया ने अपनी प्रगती में जनता के लिए समवय धानिक सरकार, अफीम तसकरी, दास और दास के प्रश्णों को आर्थिक और राजनीतिक समीचीनता के मामलों के रूप में नहीं, बलकि सही और गलत के प्रश्ण। शनात्मक व्याख्या का एक उतकृष्ट उदाहरण निम्न लिखित है, दर्शन शास्त्र में मनुष्य के चिंतन या तो ईश्वर तक पहुंचते हैं, या प्रकृती की परिधी में आते हैं, या स्वयम पर प्रतिभिंबित या उलटे होते हैं, जिन में से कई जिग्यासा से तीन ग्यान उत्पन्न होते हैं, दिव्य दर्शन, प्राकृतिक दर्शन और मानव दर्शन या मानवता, क्योंकि सभी चीजें इश्वर की शक्ती, प्रकृती के अंतर और मनुष्य के उप्योग के इस त्रिगुण चरित्र से चिहनित और अंकित हैं, लौड बेकन, लिखने की उन्नती, सोला, विभाजन, छू, केवल विशलेशन से भिन्न होता है, क्योंकि विशलेशन किसी विशय के अंतर नहित विभाजनों का अनुसरन करता है, जैसा कि पूर्वगामी परिछेद में दर्शाया गया है, जबकि विभाजन मनमाने ढंग से उपचार की स प्रकार की कुदारण नहीं है, नागरिक के लिए इतिहास, यह तीन प्रकार का होता है, तीन प्रकार की तस्वीरों या छवियों के साथ तुलना करने के लिए अयोग्य नहीं है, चित्रों या छवियों में हम देखते हैं कि कुछ अधूरे हैं, कुछ परिपूर्ण हैं औ और पुरावशेश इतिहास को विकृत कर दिया गया है। या इतिहास के कुछ अवशेश हैं जो लापरवाही से समय के जहाज की तबाही से बज गए हैं। लॉर्ड बेकन, सीखने की उन्नती सोला ए च्छा सामान्य इकरण एक व्यापक सिध्धान्त या एक सामान्य सत्य बताता है जो काफी संख्या में व्यक्तिगत तथ्यों की जांच से प्राप्थ होता है। यह सिंथेटिक व्याक्या तरक पूर्ण सामान्य करण की समान नहीं है जो प्रमान में उदारणों का अवाला देकर एक सामान्य विवाद का समर्थन करता है देखिए कि कैसे होम्स एक थत्य से शुरू करता है और दूसरे को जोडते हुए पूर्णता तक पहुंचता है इसके बाद पानी को एक फ्लैट प्लेट या पिस्टन से ढग दें जो सिलेंडर के अंदरूनी हिस्से में पूरी तरह फिट बैठता है फिर पानी में गर्मी डाले और हम निम्न लिखित घटनाएं देखेंगे कुछ मिनट बीतने के बाद पानी उबलना शुरू हो जाएगा और उपरी सतह पर जमा होने वाली भाप पिस्टन को थोड़ा उपर उठा कर अपने लिए जगह बना लेगी जैसे जैसे उबलना जारी रहेगा अधिक से अधिक भाप बनेगी और पिस्टन को उपर और उपर उठाएं जब तक की सारा पानी उबलना जाए और सिलेंडर में भाप के अलावा कुछ भी न बचे अब यह मशीन जिसमें सिलेंडर, पिस्टन, पानी और आग शामिल है अपने सबसे प्रारंभिक रूप में भाप इंजन है भाप इंजन को पानी पर लागु गर्मी के माध्यम से काम करने के लिए एक उपकरण के रूप में परिभाशित किया जा सकता है और चूंकि पिस्टन जैसा वजन उठाना काम करने का एक रूप है, यह उपकरण भले ही अनाडी और असुविधा जनक हो परिभाशा का सटीक उत्तर देता है सत्रह अनुभव का संदर्ब भावनाओं और घटनाओं को शामिल किया गया है, जो उसके लिए वास्तविक हैं अनुभव के संदर्ब का अर्थ है श्रोता के जीवन में आना सविज्ञान द्वारा प्राप्त किये गए विशाल परिणाम, किसी भी रहस्यमयक शमता, किसी भी मानसिक प्रक्रिया द्वारा नहीं जीते जा सकते हैं प्रेरण और निगमन की वह प्रक्रिया, जिसके द्वारा एक महिला अपनी पोशाक पर एक विशेश प्रकार का दाग पाकर यह निशकर्ष निकालती है, कि किसी ने उस पर स्याही के स्टैंड को परेशान कर दिया है, किसी भी तरह से उस प्रक्रिया से भिन्न नहीं है, ज जिन्हें हम सभी आदतन और हर पल लापरवाही से उप्योग करते हैं, थॉमस हेंरी हक्सले, ले उपदेश, क्या तु अपना नाम जवानी की उस पुस्तक में लिखता है, जो बुढ़ापे के सब अक्षरों के साय लिखी जाती है, क्या आपकी आँखनम नहीं है, सूखा ह जिए क्सार विखी आपकी वारे में हर हिस्सा पुरातनता से भरा हुआ है, और क्या तुम अब भी अपने आपको जवान कहोगे, फई, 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 सर जॉन, शेक्सपिर, विंड सर की मीरा पतनियां, अंत में व्याख्यात्मक सामगरी तयार करते समय अपने आप से अपने विशय के संबंध में ये प्रश्न पूछें, यह क्या है और यह क्या नहीं है, यह कैसा और कैसा भिन्न है, इसके कारण और प्रभाव क्या है, इसे कैसे विभाजित किया जाएगा, इसका संबंध किन विशयों से है, यह किन अनुभवों को याद करता है, कौन से उदाहरण से दर्शाते हैं अध्याए 20 वर्णन से प्रभावित करना इडन के उपवन अब इतने लंबे समय से गायब हैं विवरण में जीवित हैं और गीत में हरे दिखते हैं अलेक्जेंडर पोप विंड सरवन जिस क्षण हमारा प्रवचन परिचित तत्यों की जमीनी रेखा से उप भर जाता है यह खुद को छवियों में ढाल लेता है इमानदारी से बातचीत करने वाला एक व्यक्ति यदि वह अपनी बौधिक प्रक्रियाओं को देखता है तो पाएगा कि उसके दिमाग में हमेशा एक भौतिक छवियों भरती है कम या ज्यादा चमकदार हर विचार के स जो विचार का आवरण प्रदान करती है यह कल्पना स्वतह स्फूर्थ है यह मन की वर्तमान क्रिया के साथ अनुभव का मिश्रण है यह उचित रचना है राल्फ वाल्डो इमर्सन प्रकृती सार्वजनिक भाशन में अन्य मूल्यवान संसाधनों की तरह चरम सीमा तक ले क्या वर्णन को उसकी उचित और महत्वपूर्ण सीमाओं के भीतर रोका जाएगा या दंगा भढ़काने के लिए प्रोतसाहित किया जाएगा यह प्रत्येक वक्ता के सामने आने वाली व्यक्तिगत पसंद है क्योंकि मनुष्य की सबसे प्रारंभिक साहित्तिक प्रवृत वर्णन की प्रक्रती वर्णन करने का अर्थ है श्रोता के मन में एक चित्र अंकित करना विवरण की बात करते समय हम स्वाभाविक रूप से चित्रन रेखांकन रंग भरने और चित्र चित्रकार के सभी उपकरणों के बारे में बात करते हैं वर्णन करने का अर्थ कल्पन इसलिए हमें वर्णन को एक सचित्र प्रक्रिया के रूप में देखना चाहिए, चाहे लेखक सामगरी से संबंधित हो या आध्यात्मिक वस्तूओं से. इसके तंत्र का संपूर्ण और विस्तृत विवर्ण दें, या फिर इसे वद्ध के एक भयानक इंजन के रूप में वर्णित करें. इसकी संरचना के बजाए इसके प्रभावों पर ध्यान केंद्रित करना. इन प्रक्रियाओं में से पहला व्याख्या है, दूसरा सच्चा विवर्ण है. प्रदर्शनी का संबंध सामान्य से अधिक होता है, जबकि विवर्ण का संबंध विशेश से होना चाहिए. प्रदर्शनी विचारों को स्पष्ट करती है, विवर्ण चीजों का व्यभार कर प्रदर्शनी का संबंध अमूर्थ से है, वर्णन का ठोस से, व्याख्या का संबंध आंतरिक से है, विवरण का बाहिय से, व्याख्या गणनात्मक है, विवरण साहित्यक, व्याख्या बौध्धिक है, वर्णन समवेदी, व्याख्या अवययक्तिक है, वर्णन वययक्तिक. और नहीं कल्पना में। विशय और तयारी पर में की गई है और कल्पना का वर्णन। अगले अध्याय पंखों वाले घोड़े की सवारी में किया जाएगा। लेकिन यहां हमें चित्रमय मन पर विचार करना चाहिए। वह मन जो चीजों को सपष्ट रूप से देखने की दोहरी आदत बनती है। क्योंकि हम भौतिक आँखों की तुलना में दिमाग से अधिक देखते हैं। और फिर इन चीजों को श्रोताओं की दिमाग की आँखों के सामने लाने के उद्देश्च से उनकी दोबारा छवी बनाते हैं। जिस वस्तू, द्रिश्य, स्थिती, क्रिया, व्यक्ति का वर्णन किया जाना है, उसे सपष्ट रूप से देखने की आदत से अधिक उपयोगी कोई आदत नहीं है। जब तक वह प्राथमिक प्रक्रिया सपष्ट रूप से नहीं की जाती, तब तक सुनने वाले और देखने वाले के लिए तस्वीर धुंधली रहेगी। इस प्रक्रिती के कार्य में हम विवरण के अलंकारिक विशलेशन और इसके तरीकों से संबंधित हैं, केवल तब तक जहां तक वक्ता के व्यावहारिक उद्देश्यों के लिए आवश्यक हो सकता है। बीस इसलिए निम्न लिखित समूहन को पूर्ण नहीं माना जाएगा, नहीं यहां सपश्टी करण के एक शब्द से अधिक जोड़ना आवश्यक होगा। सार्वजनिक वक्ताओं के लिए विवरण वस्तूओं, फिर भी गति वाले द्रिश्यों में, फिर भी सहित क्रिया स्थितियां, पूर्व वर्ती परिवर्तन, परिवर्तन के दौरान, परिवर्तन के बाद क्रियाएं, मानसिक, शारिरिक व्यक्ति, आंतरिक, बाहरी पूर् पहरणों में ओवरलैप होंगी और सभी में पाए जाने की अधिक संभावना है अकेले की तुलना में संयोजन। जब विवरन का उद्देश्य केवल नवीनतम जहपेलिन हवाई पोत के तकनीकी निर्मान के बजाए उपस्थिती को चित्रित करने के लिए सटीक जानकारी देना होता है तो इसे वैज्ञानिक विवरन कहा जाता है और यह प्रदर्शनी के समान है। जब इसका उद्देश्य एक ज्वलंत प्रभाव डालने के उद्देश्य से एक स्वतंत्र चित्र प्रस्तुत करना होता है तो इसे कलात्मक विवरन कहा जाता है। बलकि इसलिए कि यह बहुत जीवन्त होता है। क्योंकि यह एक एकी कृत ज्वलंत प्रभाव छोड़ती है और यही वह है जो हमें चाहिए। यहां वर्तमान समय का एक सुझाव दिया गया है। जनरल ट्रिंकल एक कठोर, ठोस और सुरक्षित व्यक्ती थे। आप हमेशा जानते थे कि उन्हें कहां पाया जाए। डिकेंस मिस पीचर को इस प्रकार प्रस्तुत करते हैं। एक छोटी सी पिन कुशन, एक छोटी सी ग्रिणी, एक छोटी सी किताब, एक छोटा सा काम का बक्सा, मेजों और बाटों और मापों का एक छोटा सा सेट और एक छोटी सी महिला। इर्विंग ने अपने नाइकर बॉकर के नियू यॉर्क का इतिहास में वाउटर वैन ट्विलर को एक मजबूत बीर बैरल स्किट्स पर खड़ा के रूप में चित्रित किया है। आप चाहे जिस भी प्रकार के विवरण की उपेक्षा करें, सुझाव देने की कला में महारत हासिल करना सुनिश्चित करें। विवरण साधारन संकेत द्वारा हो सकता है। लोवेल ने चौसर के बारे में बताते हुए इस प्रकार के चित्रांकन का एक सुखद उदाहरन नोट किया है। कभी-कभी वह मामूली संकेत से इसका विस्तृत वर्णन करता है। जैसे की जहां फ्रायर खुद को स्थापित करने से पहले बिल्ली को भगा देता है। बिना अधिक शब्दों की आवश्यक्ता के हम जानते हैं कि उसने सबसे आराम दायक कोना चुना है। विवरण किसी चीज को उसके प्रभाव से चित्रित कर सकता है। मोजले अपने निबंध में कहते हैं, जब दर्शक की आँखें चौंधिया जाती हैं और वह उस पर चाया डालता है, हम एक शानदार वस्तु का विचार बनाते हैं, जब उसका चेहरा पीला पड़ जाता है एक भयानक रूप में, उसके त्वरित आश्चर्य और प्रशंस अब पारंपरिक योगिक हैं, लेकिन जब होमर ने पहली बार उन्हें जोड़ा, तो वे काफी ताजा थे। सदियों से अभी तक पहिए गोल, बेशर्म, आठ तीलियों वाले या ढालें चिकनी, सुन्दर, बेशर्म, अच्छी तरह से हतोडी वाली में सुधार नहीं विल लेविंग्टन कमफर्ट के डी फाइटिंग डेथ में विशेशन के प्रभावी उपयोग पर गौर करें, जब वह फिलिपीन की जड़प में सैनिकों के बारे में बात करते हुए कहते हैं कि वे चट्टान के खिलाफ जोग खा रहे हैं, विवरण में अलंकारों का प् विश्चिंत रहें, एक शानदार लेकिन सावधानी पूर्वक सैयमित आलंकारिक शैली, संक्षिप्त, तीखी, मजाकिया और विनोधी तुलनाओं और चरित्र चित्रन द्वारा चेहनित शैली, सभी प्रकार के मंच कारियों के लिए एक अदभुत संसाधन है, विवरण प्रत्यक्ष हो सकता है, यह कथन बिना किसी सपष्टिकरण के बिल्कुल सपष्ट है, अपने स्वयम के निर्णय का उपयोग करें कि क्या चित्रन में आपके लिए बहतर होगा, कि आप सामान्नि द्रिष्टिकोंड से विवरण की ओर बढ़ें या पहले विवरण दें और इस प्रकार सामान्नि चित्र बनाएं, लेकिन हर तरह से संक्षिप्त रहें। उसका सिर एक आदर्श गोला था, और इतने शानदार आयामों का कि डेम नेचर अपनी सारी लिंग की सरलता के साथ उसे सहारा देने में सक्षम गर्दन बनाने के लिए परेशान हो जाती, इसलिए उसने समझदारी से इस प्रयास को अस्वीकार कर दिया, और उसे उसकी री आदेश दिया था, यह देखते हुए कि वह गतिहीन आदतों वाला व्यक्ति था और चलने के निश्क्रिय श्रम से बहुत विमुख था। को एतिहासिक वर्तमान के संयमित उपयोग द्वारा ज्वलंत बनाया जा सकता है। विजली की तरह चमकती है, हड़ ताल, दूर यह उँची उडान भरता है, उच्चतर, उच्चतर, दोड़ना, एक और आधार, और तेज, और तेज, अच्छा, एक ही जटके में चारों और। उस उलेखनीय तरीके का निरीक्षन करें, जिसमें व्याख्याता ने वक्ता, दर्शकों, दर्शकों और खिलाडियों को एक उत्साहित परमानंद में एक जुट कर दिया। जैसे आपने गेंद की डिलीवरी पर तीन ओन और दो डाउन के साथ अपनी सीट पर आगे बढ़ना शुरू कर दिया है। इस बात पर भी गौर करें कि कैसे शायद अंजाने में टेलमिज ने इस द्रिश्य को होमर की विशिष्ट शैली में चित्रित किया। ऐसा नहीं कि जैसा की पहले ही घटित हो चुका है, बलकि ऐसा जैसा की आपकी आँखों के सामने घटित हो रहा है। यदि आपने कई यात्रा वारताओं में भाग लिया है, तो आप उन दर्दनाक चरम सीमाओं से प्रभावित हुए होंगे, जिनमें व्याख्याता कुछ उलेखनीय अपवादों को छोड़ कर चले जाते हैं, उनकी भाशा या तो अत्यधिक अलंकृत या अप्रिश्कृत ह यदि आप द्रिश्यों, हाँ, यहां तक की घरों को भी कविता और मानवी आकर्शन से सराबोर करने के लिए शब्दों की शक्ति सीखेंगे, तो लाफकाडियो हर्ण, रॉबर्ट लुई स्टीवेंसन, पियरे लौटी और एड्मंडो डी एमेसिस को पढ़ें, नीला दू नोहर्ण, चीनी भूत, तारे साफ, रंगीन और रत्न जैसे थे, लेकिन ठंडे नहीं थे, हलकी चांदी जैसी भाप आकाश गंगा का प्रतीक थी, मेरे चारों और काले देवदार के बिंदू सीधे और स्टॉक में खड़े थे, पैक काठी की सफेदी से मैं मॉडस टाइन को उसके बंधन की लंबाई पर गोल-गोल घूमते हुए देख सकता था, मैं उसे लगातार तलवार चबाते हुए सुन सकता था, लेकिन पत्थरों के उपर से दोडने की अवर्ण निये शांत बातचीत के अलावा कोई और ध्वनी नहीं थी, रॉबर्ट लॉइस स्टीव में भी उदास दिख रही थी, दिन ही धुंधल के जैसे लग रहे थे, अथाह बादल धीरे धीरे गुजरते हुए भरी दोपहर में अचानक अंधेरा ला देंगे, हवा लगातार विलाप कर रही थी, यह कुछ दूरी पर एक महान गिरजा घर के अंग की आवाज की तरह थ मैं महान रिफेक्टरी देखता हूँ, 22 जहां एक बटालियन ने ड्रिल किया होगा, मैं लंबी मेजें, प्लेटों के उपर जुके हुए 500 सिर, 500 कांटों की तेज गती, 1000 हाथों और 16,000 दातों को देखता हूँ, नौकरों का जुंड इधर उधर दौरता, बुलाता, डांट जल्दी करता, हर तरफ से एक साथ, मैं बरतनों की खड़-खड़ाहट, गगन भेदी शोर, भोजन से घुटी हुई आवाजें सुनता हूँ, जो चिल्ला रही हैं, ब्रेड ब्रेड, और मैं एक बार फिर, उन दूर के दिनों की प्रचंड भूख, जबडे की जबरदस्त उल्ला स्पूर्ण जीवन और उत्साह को महसूस करता हूँ, फतिस एड्मंड और फ्रेंड्स, कॉलेज फ्रेंड्स, विवरण के उपियोग के लिए सुझाव, विवरण शुरू करते समय यह तय करें, कि आप अपने श्रोताओं से क्या दृष्टिकोंड चाहते हैं, कोई व्यंग्यात्मक, उपहास किया गया, अतिशयोक्ति पूर्ण, बचाव किया, या निश्पक्ष रूप से वर्नित है, अपने मूड के बारे में भी सुनिश्चित रहें, क्योंकि यह वर्नित किये जाने वाले विशय को रंग देगा, उदासी गुलाब के बगीचे को धू वहीन, ठोस से अमूर्थ, भौतिक से मानसिक, समय में पीछे और आगे की ओर न जाएं, लेकिन अपने चुने हुए आदेश का पालन करें। पोस्टर कलाकार द्वारा उपयोग किये गए कुछ स्ट्रोक से सबक सीखें, यह निर्धारित करने में कि क्या वर्नन करना है और क्या नाम देना है, अपने दर्शकों के ज्ञान को पढ़ने का प्रयास करें। आनसिक चित्र में प्रत्येक तत्व या तो मदद करता है या बाधा डालता है। सुनिश्चित करें कि वे बाधा न डालें, क्योंकि वे किसी भी प्रवचन में निश्क्रिय रूप से उपस्थित नहीं हो सकते। साइड टिपपणियां करने के लिए विवरण में व्यवधान एकता को नश्ट करने के लिए उतने ही शक्तिशाली हैं जितने बिखरे हुए वर्णनात्मक वाक्यांश हैं। एक मात्र द्रिश्य प्रभाव जो प्रभावी हो सकता है वह एक ही कृत है। अधिक गर्म प्रभाव कुछ भी नहीं छोड़ता है। चित्रण के अंत में एक तेज और स्पष्ट सामान्य द्रिश्य दें। पहला और अंतिम प्रभाव सबसे लंबे समय तक रहता है। मन को किसी विशय के विशिष्ट बिंदूओं को ग्रहन करने के लिए प्रशिक्षित किया जा सकता है। ताकि एक ही द्रिश्य, क्रिया, अनुभव या चरित्र में संपून की एक ही कृत छाप देखी जा सके। किसी चीज का समग्र रूप से वर्णन करने के लिए आपको पहले उसे समग्र रूप में देखना होगा। उस कला में महारत हासिल करें और आप अंतिम डिगरी तक विवरण में महारत हासिल कर लेंगे। लोगों के घरों के अभ्यास के लिए चयन मैं पिछले दिनों वाशिंग्टन गया था और मैं कैपिटल हिल पर खड़ा था। जब मैंने अपने देश की राजधानी के विशाल संग मरमर को देखा और मेरी आँखों में धुंड चा गई। जब मैंने इसके जबरदस्त महत्व और सेनाओं और राजकोश और न्यायाधीशों और राश्ट्रपती और कांग्रेस और अदालतों के बारे में सोचा तो मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। और वह सब वहाँ इकत्र किया गया था। और मैंने महसूस किया कि सूरज अपनी पूरी गती के साथ गणतंत्र के उस राजसी घर से बहतर दृष्ष नहीं देख सकता था जिसने दुनिया को स्वतंत्रता का सबसे अच्छा पाठ पढ़ाया था। और मैंने महसूस किया कि यदि सम्मान और ग्यान और न्याय वहां कायम रहे तो दुनिया अंततह उस महान घर का अरणी होगी जिसमें मेरे देश की वाचा का संदूक रखा गया है। इसका अंतिम उठान और इसका उठान होगा। दो दिन बाद मैं देहात में अपने एक मित्र से मिलने गया, जो एक शांत देहाती घरवाला एक विनम्र व्यक्ति था। यह बस एक साधारन साधारन घर था, जो बड़े-बड़े पेड़ों से घिरा हुआ था, घास के मैदानों से घिरा हुआ था और फसल के वादे से सम्रिद्ध था। सामने के आंगन में गुलाबी और हॉली हॉक की खुश्बू, बगीचे और बगीचों की सुगंध के साथ मिल गई थी, और मुर्गों की आवाज और मधुमक्षियों की गुंजन के साथ गुंज रही थी, अंदर शांती, स्वच्छता, मितवीयिता और आराम था। वहाँ वह पुरानी घड़ी थी, जिसने परिवार में आने वाले प्रत्येक नवागंतुक का लगातार स्वागत किया था, जिसने मृतकों की अंतिम विदाई दी थी और बिस्तर के पास निगरानी रखने वाले का साथ दिया था। वहाँ बड़े आराम दायक बिस्तर और पुरानी खुली चिमनी और पुरानी पारिवारिक बाइबिल थी, जो अभी भी हाथों की उंगलियों से ठपठपाई गई थी और लंबे समय से बंद आँखों के आंसुओं से भीगी हुई थी, परिवार के सरल इतिहास को पकड़ नहीं था, वह अपनी जमीन का मालिक था और खुद का मालिक था, वहाँ उसका बुढ़ा पिता था, एक बुढ़ा कांपता हुआ आदमी, लेकिन अपने बेटे के दिल और घर में खुश था, और जैसे ही वे अपने घर की ओर जाने लगे, बुढ़े व्यक्ती के हाथ यु पुर्यास्त का आभास लिये हुए आई, और उसकी गहरी, धहर्यवान आखें चमक उठी, जबकि उसके होंट, उसके दिल के समरिध संगीत से कांपते हुए अपने पती और बेटे को उनके घर में स्वागत करने के लिए कह रहे थे, परे वह ग्रहनी थी, जो अपने घरेल घर की ओर दोड रहे थे, और भटकते हुए पक्षियों की तरह अपने घर के घोंसले की शांती तलाश रहे थे, और मैंने रात को उस घर पर आते देखा, अद्रिश्य कबूतर के पंखों की तरह धीरे-धीरे गिरते हुए, और बूढ़े आदमी ने जंगल से एक चौका ह पक्षी बोला, और पेड जिंगुर की आवाज से गूंज रहे थे, और आकाश में तारे घूम रहे थे, उसने परिवार को अपने पास बुलाया, और मेज से पुरानी बाइबिल लेते हुए उन्हें बुलाया उनके घुटने, छोटा बच्चा अपनी मा की पोशाक की पर दुन्दला हो गया, इसके खजाने और इसकी महिमा को भुला दिया गया और मैंने कहा, ओ, निश्चित रूप से यहां लोगों के घरों में इस सरकार की ताकत और जिम्मेदारी, इस गनतंत्र की आशा और वादा छिपा हुआ है, हैनरी डबल्यू, ग्रैडी, विचारो ते एक स्थान काम का सुझाव देता है, दूसरा आलस्य का, तीसरा जल्दी उठने का, और उसमें लंबे समय तक इधर उधर भटकने का, रात का प्रभाव, किसी बहते पानी का, रोशन शहरों का, दिन की जहांक का, जहाजों का, खुले समुद्र का, मन में गुमना और सुखों की एक सेना खड़ी हो जाती है, हमें लगता है कि कुछ होना चाहिए, हम नहीं जानते कि क्या है, फिर भी हम इसकी तलाश में आगे बढ़ते हैं, और जीवन के सबसे सुखत घंटों में से कई स्थान और क्षण की प्रतिभा पर इस व्यर्थ उपस्थिती में ह मेरी जाती के सदस्यों के साथ कुछ घटित हुआ होगा, और जब मैं बच्चा था, तो मैंने उनके लिए उपयुक्त खेलों का आविशकार करने की कोशिश की थी, जैसे मैं अब भी व्यर्थ ही उन्हें उचित कहानी के साथ फिट करने की कोशिश करता हूँ, कुछ स्था फिर से अपनी नियती का पालन करते प्रतीत होते हैं, विचारो तेजक और अभेद्य, मिचिंग मैलेचो, बर फोर्ड ब्रिज की सराय, अपने महराबों और हरे भरे बगीचे और शांत बहती नदी के साथ, हालां कि यह पहले से ही उस जगह के रूप में जानी जाती है, ज पुराने हरे शटर के पीछे कुछ और व्यवसाय सुलग रहे हैं, जो अपने समय की प्रतीक्षा कर रहे हैं, क्वीन्स फेरी पर स्थित पुराना हावे सिन मेरे मन में इसी तरह का आकर्शन पैदा करता है, वहां यह खड़ा है, शहर से अलग, घाट के बगल में, अपने स पहले से ही लवेल और ओल्डबक की खातिर तलाश रहे हैं, जिन्होंने एंटिक्वेरी की शुरुआत में वहां भोजन किया था, लेकिन आपको मुझे यह बताने की जरूरत नहीं है, कि यही सब कुछ नहीं है, कुछ ऐसी कहानी है, जो दर्ज नहीं है, या अभी तक पू जग रहा था, कुछ साहसिक कार्य जो उस स्थान को उचित ठहराना चाहिए, लेकिन हालां की उस एहसास ने मुझे रात में सोने पर मजबूर कर दिया, और सुबह मुझे आनंद और रहस्य के एक अटूट दौर में फिर से बुलाया, लेकिन मुझे टिपणी के लायक फोड में सराय में हरे शटर पर अपने चाबुक से खडखडा हट करेगा, आर, एल स्थी वेंसन, रोमान्स पर इक गप्षप, मिडनाइट इन लंडन से बजना, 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 आग की घंटिया, बिंग, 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 अलार्म, एक पल में शांती हंगामे में बदल शोर, उत्तेजना, कोलाहल का विसफोर्ट शुरू हो गया, बिंग, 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 खडखडा हट, टक्राव, और खडखडा हट, दरवाजे खोलो, उड़ो, बहादुर लोग अपने बक्सों को ऊपर उठाते हैं, बिंग, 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 वे बंध हैं, घोड़े अगलपन से घोड़ों को उड़ाओ, बिंग, बिंग, घंटा, ज्वर ग्रस्त क्रोध के पंखों पर सवार घोड़ों को दूर भगाओ, मशीन चक्कर लगाती हुई, सड़कों के नीचे, कोनों के आसपास, इस रास्ते से उपर और उस पार, अंधेरे की गहराईयों में घ घर घराहट, घर घराहट, धेर से लाखों चिंगारियां निकालती हुई, सितारों की आकाश गंगा के साथ चौका देने वाली रात का मार्ग प्रशस्त करती हुई, उत्तर की ओर घर की छत के उपर से ज्वाला मुखी की ज्वाला फूटती है, जो चका चौंध कर देने व आकाश प्रज्वलित है। गेरती, निचोडती, पकड़ती, अपने सामने आने वाली हर चीज को गरम के साथ निगल लेती एक भयावह राक्षस का लाल चीमू। और अपने काटने वाले किनारों को हर वस्तू के चारों और घुमाती है। एक दुरघटना, एक नीरस, विस्फोटक ध्वने और धुएं का गुबार बाहर निकलता है। चट के सबसे उंचे स्थान पर एक अंधकार मयाकरती खड़ी है, जिसके हाथ उनमत्त मुद्राएं बना रहे हैं। भुजाएं बे तहाशा जूल रही हैं और फिर उसका शरीर भयानक गडगड़ाहट के साथ फुटपार्ट पर गिरता हुआ भया आवह स्थान में चला जाता है। जैसे ही वह नीचे गिरता है, आदमी का हाथ एक दर्शक पर हमला करता है। भीड कांपती है, हिलती है और दया और भय की धीमी आवाज में बढ़बढाती है। कमजोर दिलवाले दर्शक अपना चेहरा छिपा लेते हैं। एक महिला बेहोश हो गई। बेचारा, मर गया। एक मजदूर आदमी के शरीर को देखते हुए चिलाता है। हाँ, जो, और मैं भी उसे अच्छी तरह से जानता था। वह पांच उडान पहले मेरे बगल में रहता था। वह अपने पीछे एक विधवा मां और दो अनात बच्चे छोड़ गया है। मैंने एक पकवाड़े पहले उसकी पत्नी को दफनाने में उसकी मदद की थी। आह, जो, लेकिन यह अनातों के लिए कठिन राहे हैं। एक भयानक घंटा आगे बढ़ता है, आतंक की अपनी रेजिमेंट को अपने रास्ते पर खींचता है, और रात के रास्ते पर क्रूरता के लाल धब्बे छोड़ता है। क्या वे सभी बाहर हैं, फायर मैन? हाँ, हाँ, श्रीमान जी, नहीं, वे नहीं हैं। उपर की खिडकी में दाहिनी और कोने में एक महिला अपनी गोद में एक बच्चे को उठाए हुए हैं। सीढियां, वहां, बचाव करने वाले आदमी को सौ पाउंड, एक दरजन शुरुआत, एक व्यक्ति, दूसरों की तुलना में अधिक लचीला और अपनी बहादुरी में लापरवा होकर सीढिय के शीर्ष पायदान पर चड़ जाता है। बहुत छोटा, वह रोता है, दूसरे को फैराओ, उपर यह जाता है, वह खिड़की पर चड़ता है, रस्सी बांधता है, माँ और बच्चे को कोड़े मारता है, उन्हें बदसूरत शून्य में जुला देता है और अपने साथियों द्वारा बचाए जाने के लिए उन्हे नीचे छोड़ देता है, शाब बाश, फायर मैन, भीड चिलाती है, लकडियों के चटकाने के शोर के बीच एक दुरगटना होती है, उपर जीवित देखो, हे भगवान, छत गिर गई है, दीवारें गगन भेदी गरजना के साथ हिलती, हिलती और गिरती है, दर्शकों की स पोज से दबी हुई थी, चिलाती, बढ़बढाती, और हाथ मरोडते हुए और अपने दुख का हृदय खोलती हुई आग की रेखा के पार चली जाती है, पेचारा जौन, वह सब कुछ मेरे पास था, और वह एक बहादुर लड़का भी था, लेकिन वह अब चला गया है, दो और लोगों को बचाने में उसने अपनी जान गमवा दी, और अब वह वही है, दूर वहाँ, वह क्रूर ओवन की ओर इशारा करते हुए दोहराती है, इंजन अपना काम करते हैं, आग की लपटें बुझ जाती हैं, खंड़हरों पर भयानक अंधकार एक भयानक काले प् अंडरा रहा है, और दो पहर का पहर बीद गया, अरदेन नेस जोन्स फोस्टर, प्रश्न और उत्तर, इन में से किसी एक पर दो पैरग्राफ लिखें, रेस का घोडा, मोटर बोट, गोल्फिंग, टेनिस, पहले को शुद्ध व्याख्या, और दूसरे को शुद्ध विवर प्रस्तुत करें, चार, A. इसके दोश बताएं, B. इसे अधिक प्रभावी शैली में पुणह तैयार करना, C. दिखाएं कि कैसे एक दूसरे से आगे निकल जाता है, 5. दस विशेओं की एक सूची बनाएं, जिनका वर्णन आपकी पसंद की शैली में किया जा सके 6. उन में से किसी एक पर मुख्य रूप से, लेकिन केवल विवरण का उप्योग करके दो मिनट का भाशन दें 7. एक मिनट के लिए किसी भी वस्तू, द्रिश्य, क्रिया, चित्र या आपके द्वारा चुने गए व्यक्ति को देखें, अपने विचारों को व्यवस्थित करने के लिए दो मिनट का समय लें, और फिर लिखित नोट्स बनाए बिना एक संक्षिप्त विवरण दें 8. किस अर्थ में वर्णन अभिव्यक्ति से अधिक व्यक्तिगत है? 9. वैज्ञानिक और कलात्मक विवरण के बीच अंतर स्पष्ट करें 10. डिकेंस और इर्विंग प्रिष्ट 244-235 की शैली में प्रत्येक के लिए एक वाक्य का सुझाव देकर पांच वर्णों का वर्णन करने वाले पांच अलग-अलग वाक्य लिखें 11. चौसर के तरीके के अनुसार संकेत के माध्यम से किसी चरित्र का वर्णन करें 1235 वाली भाव भंगिमा पर विशेश ध्यान देते हुए निम्नलिखित को जोर से पढ़ें उनका गला ही नैतिक था आपने इसका अच्छा खासा हिस्सा देखा आपने सफेद क्रैविट की एक बहुत ही नीची बाढ़ को देखा जिस पर किसी भी आदमी ने कभी टाई नहीं देखी थी क्योंकि उसने इसे पीछे से बांधा था और वहाँ कॉलर की दो उभरी हुई उंचाईयों के बीच एक घाटी थी जो आपके सामने शांत और मूँच रहित थी ऐसा प्रतीत होता है श्रीमान की ओर से पेक्सनिफ, देवियों और सज्जनों कोई धोखा नहीं है सब शांती है एक पवित्र शांती मुझ में व्याप्त है उसके बाल भी वैसे ही थे बस लोहे की भूरे रंग से चमक रहे थे जो उसके माथे से पूरी तरह से साफ हो गए थे और सीधे खड़े थे या उसकी भारी पलकों के साथ समान क्रिया में थोड़ा जुका हुआ था उसका व्यक्तित्व भी वैसा ही था जो चिकना तो था यद्यपी मोटा पे से मुक्त था उसका व्यवहार भी वैसा ही था जो नरम और तैलिये था एक शब्द में यहां तक की उसका सादा काला सूट और विधुर की स्थिती और लटकता हुआ डबल आई ग्लास सभी एक ही उद्देश्य के लिए थे और जोर से चिल्लाए नैतिक पेकसिनिफ को देखो. चार्ल्स डिकेंस, मार्टिन चजलविट तर्टीन आप निम्न लिखित में से किसे पसंद करते हैं और क्यों? वह 18 साल की ताजा खिलती हुई लड़की थी, तीतर की तरह मोटी, पकी और पिघली हुई और अपने पिता की आडू की तरह गुलाबी गाल वाली. इर्विंग वह एक शानदार स्त्री लड़की थी, नवंबर पिप्पिन की तरह स्वस्थ और खिडकी के शीशे से ज्यादा रहस्यमय नहीं. ओ, हेन्री, मिस पीचर, छोटी, चमकीली, साफ सुत्री, व्यवस्थित और चुस्त दुरुस्थ थी, चेरी गाल और सुरीली आवाज. डिकेंस, 14. पाँच विशेशनों का आविशकार करें और उन्हें अपनी पसंद के अनुसार लागू करें, प्रीकी. दो सो पैटीस, 15. ए, भाशन के पाँच आँकड़ों की एक सूची बनाए, बी, उन्हें परिभाशित करें, सी, प्रत्यक के अंतरगत एक उदाहरण दे, अधिमान तह मूल. 16. प्रिष्ट दो सो चालीस पर ग्रैडी के संबोधन में भाशन के आँकड़े चुने, 17. ग्रैडी के भाशन में किसी एक की जगह लेने के लिए एक मूल आकृती का आविशकार करें. 18. प्रिष्ट 242 पर स्टीवेंसन के चैन में आपको किस प्रकार के आँकड़े मिलते हैं? 19. वह वर्णन की कौन सी विधियाँ पसंद करता प्रतीत होता है? 20. इस अध्याए में उद्रित किसी भी लेखक की नकल में बिना नोट्स के और वर्णनात्मक इशारों के साथ एक विवरण लिखें और वितरित करें. 21. अपने पिछले भाशनों में से किसी एक की दोबारा जांच करें और वर्णनात्मक कारे में सुधार करें. 22. लंदन में आधी रात की शैली में किसी भी नाटकिये द्रिश्य का वर्णन करते हुए एक तातकालिक भाशन दें. 22. डौ की शैली में अपने पसंदीदा खेल की किसी घटना का वर्णन करें. 22. डिलीवरी को प्रभावी बनाने के लिए सावधान रहें. 24. हाल ही में आपने जो भी यात्रावारता सुनी हो, उसके वर्णन की अनुकूल या प्रतिकूल आलोचना करें. 25. एक संक्षिप्त मौलिक यात्रावारता प्रस्तुत करें, जैसे कि आप चित्र दिखा रहे हों. 26. बातचीत को पूनः प्रस्तुत करें, और इसे बिना चित्रों के प्रस्तुत करें. 21. कथन द्वारा प्रभावित करना. कथन की कला कांटों और आँखों से लिखने की कला है. सिध्धान्त में उचित विचार को उचित विचार, उचित तथ्य को उचित तथ्य का पालन कराना शामिल है पहले मन को उसके लिए तैयार करना जो आने वाला है और फिर उसे आने देना हमारा भाशन ही आश्चर्य जनक रूप से एतिहासिक है आप देख सकते हैं कि अधिकांश पुरुष केवल वर्णन करने के लिए बोलते हैं उन्होंने जो सोचा है उसे बताने में नहीं जो वास्तव में अक्सर एक बहुत छोटी बात होती है बलकि जो कुछ उन्होंने जेला है या देखा है उसे प्रदर्शित करने में जो की काफी असीमित है बात करने वाले फैल जाते हैं हमें कथा से अलग कर दें तो बातचीत की धारा यहां तक की सबसे बुद्धिमानों के बीच अलग मुठी भर में कैसे लुप्थ हो जाएगी और मूर्खों के बीच पूरी तरह से लुप्थ हो जाएगी इस प्रकार, चूंकि हम इतिहास का अभिनाई करने के अलावा कुछ नहीं करते हैं, हम कहते कम हैं, लेकिन उसका पाठ करते हैं कथन के महान क्षेत्र का केवल एक छोटा सा खंड सार्वजनिक वक्ता को अपने संसाधन प्रदान करता है और इसमें उपाख्यान, जीवनी संबंधी तथ्य और सामान रूप से घटनाओं का वर्णन शामिल है किसी घटना या तथ्यों और घटनाओं के समूह को इस तरह सुनाना कि वह वांचित प्रभाव पैदा कर सके वर्णन को महारत हासिल करने की तुलना में अधिक आसानी से परिभाशित किया जा सकता है कथन के नियम कम है, लेकिन इसके सफल अभ्यास में पहले की तुलना में अधिक कला शामिल है वास्तव में हम यहां इसकी तकनीक को छूब भी नहीं सकते हैं लेकिन उप्योग किये गए कथन के कुछ उदाहरणों की जांच के साथ खुद को संतुष्ट करना होगा सार्वजनिक भाशन में प्रारंभिक तरीके से ध्यान दें कि सार्वजनिक वक्ता द्वारा कथा का उप्योग कहानिकार के अधिक सीमित दाइरे, विस्तारित समवाद और चरित्र चित्रन की अनुपस्थिती और विस्तार के विस्तार से स्वतंतरता से कितना भिन्न होता है जो मंच कथा की विशेष्टा है दूसरी ओर पधधती में कई समानताएं हैं व्याख्या, विवरण, तर्क-वितर्क और विनती के साथ कथन का लगातार संयोजन सामगरी की व्यवस्था में बढ़ती गई सावधानी ताकि समापन, चर्मोतकर्ष पर एक मजबूत प्रभाव पैदा किया जा सके प्रभावी क्षन तक किसी कहानी के बिंदू, अंत को छुपाने की बहुत सामान्य प्रथा और अनावश्यक और इसलिए हानिकारक, विवरणों का सावधानी पूर्वक दमन तो हम देखते हैं कि चाहे पत्रिका के लिए हो या मंच के लिए, कथन की कला में इतिहास के पाठ से कहीं अधिक शामिल है, दर्ज की गई घटनाओं के क्रम को वास्त्विक प्रभाव से सामने लाने के लिए एक योजना की आवश्यक्ता होती है यह भी ध्यान दिया जाएगा कि मंच कर्थन में साहित्तिक शैली या तो कम परिश्कृत और प्रकाशन के लिए इच्छित की तुलना में अधिक जोड़दार नाटकिये होने की संभावना है या फिर अधिक उत्साही और उंचे स्वर में हालां की इस बाद के संबंध में आज का सबसे अच्छा मंच पिछली पीड़ी के मौडलों से भिन्न है जिसमें अत्यधिक गरिमा मैं और कभी-कभी आडंबर पूर्ण शैली को सारवजनिक उधार के लिए एक मात्र उपयुक्त पोशाक माना जाता था महान, उदात और प्रेरक क्योंकि ये पुराने स्वामी अपनी उदात और भावपूर्ण वाकपटुता में थे हमें कभी-कभी उत्पिडित किया जाता है जब हम उनकी ध्वनी अवधी को किसी भी लंबे समय तक पढ़ते हैं यहां तक की वक्ता की उपस्थिती, आवाज और आग को याद करने से हम जो कुछ भी खो देते हैं उसे भी छोड़ देते हैं तो आईए हम पुराने स्कूल के प्रती अपनी प्रशंसा को कम किये बिना अपने मंच कथन को भाशन के अन्य रूपों की तरह आधुनिक लोगों के प्रभावी संबोधनों पर आधारित करें किस्सा एक किस्सा एक घटना का एक संक्षिप्त वर्णन है जिसे एक बात सामने लाने के लिए काफी प्रभावशाली बताया गया है बात जितनी गहरी होगी, रूप उतना ही सगन होगा और जितना अधिक अचानक अनुप्रयोग सुनने वाले पर प्रभाव डालेगा, कहानी उतनी ही बेहतर होगी एक किस्से को एक उधाहरण के रूप में मानने के लिए एक व्याख्यात्मक चित्र हमें उसके वास्तविक उद्देश्य तक ले जाने में Мदद करेगा क्योंकि एक उद्देश शेहीन कहानी मंच पर सभी अपराधों में से सबसे अधिक अस्वाभाविक है एक पूरी तरह से पूंजी गत मजाक तब असफल हो जाएगा जब चर्चा के तहट विशय पर स्पष्ट प्रभाव डाले बिना इसे बीच में ही खींच लिया जाएगा दूसरी ओर एक उप्युक्त किस्से ने कई भाषणों को विफल होने से बचाया है चतुराई के प्रदर्शन के लिए किसी प्रवचन में मजाकिया या विनोधी कहानियों को शामिल करने से बेहतर कोई अफसर नहीं है बुद्धी तेज है और एक बलातकारी की तरह गहराई तक छेद करती है कभी-कभी दिल तक भी हास्य अच्छे स्वभाव का होता है और घाव नहीं करता बुद्धी दो विचारों के बीच मौझूद एक अप्रत्याशित संबंध की अचानक खोज पर आधारित है हास्य असंगत चीजों से संबंधित है डगलस जेरोल्ड में यह बुद्धी मत्ता थी कि उसने एक अजनबी के कंधे पर जिसे उसने परिचित रूप से दोस्त समझ कर थपड मारा था तमाचा मारा था मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ मुझे लगा कि मैं आपको जानता हूँ लेकिन मुझे खुशी है कि मैं नहीं जानता दक्षणी वक्ता जॉन वाइज का एक प्यूरिटन लड़की के साथ शाम बिताने के आनंद की तुलना सर्दियों में बर्फ की एक सिल्ली पर बैठ कर अपने दांतों के बीच ओले चटकाने के आनंद से करना हास्य था 24 उपरोक्त उद्धरन मुख्य रूप से एक तीखी कहावत को मूर्त रूप देने वाले एकल वाक्य के पहले और सरल्तम रूप को चित्रित करने के लिए पेश किया गया है दूसरा सरल रूप वह है जो अनुप्रयोग की आवशक्ता के बिना अपना अर्थ बताता है जैसा की पुराने उपदेशक कहा करते थे जॉर्ज एडे ने इसे अब तक सुने गए सबसे अच्छे चुटकुले के रूप में उद्रित किया है दो गंभीर दिखने वाले सज्जन एक रेलवे गाड़ी में एक साथ यात्रा कर रहे थे एक सज्जन ने दूसरे से कहा क्या आपकी पत्नी इस गर्मी में मनोरंजन कर रही है इस पर दूसरे सज्जन ने उत्तर दिया बहुत नहीं अन्य उपा ख्यानों को उस विशेश सत्यका उपयोग करने की आवश्शकता है जिसे वक्ता अपनी बातचीत में साथ रखना चाहता है कभी-कभी कहानी सुनाये जाने से पहले आवेदन किया जाता है और दर्शकों को बिंदू-दर-बिंदू तुलना करने के लिए तैयार किया जाता है जैसा कि चित्रण में बताया गया है ग्रैडी ने इस पद्धती का उपयोग अपने महान तातकालिक संबोधन D. New South को देते समय बताये गए एक उपाख्यान में किया था उम्र सभी चीजों को ताकत और गुण प्रदान नहीं करती है नहीं सभी नई चीजों का तिरसकार किया जाना चाहिए जिस मोची ने अपने दर्वाजे पर John Smith की दुकान 1760 में स्थापित लिखा था वह सड़क पर उसके युवा प्रतिद्वंद्वी से कहीं अधिक मेल खाता था जिसने यह चिन्ह लटका दिया था बिल जोंस 89-86 में स्थेपित इस दुकान में कोई पुराना स्टॉक नहीं रखा गया है दो उपाख्यानों में The New South में भी बताया गया है श्रीमान ग्रैडी ने आवेदन को लागू करने का एक और तरीका बताया दोनों उदाहरणों में उन्होंने उस विचार को विभाजित किया जिसे वह घर ले जाना चाहते थे कहानी सुनाने से पहले का हिस्सा और कहानी सुनाने के बाद का हिस्सा लेकर आए तथ्य ये है कि वक्ता ने उत्पत्ती के शब्दों को गलत तरीके से उद्रित किया जिसमें संधूक का वर्णन किया गया है इस से कहानी के बोजिल हास्य में कोई कमी नहीं आई मैं आज रात आपके शिष्टाचार की चरम सीमा के बारे में प्रार्थना करता हूँ मैं उन लोगों के बारे में परेशान नहीं हूँ जिनसे मैं आया हूँ आपको वह आदमी याद है जिसकी पत्नी ने उसे दूद का घड़ा लेकर पडोसी के पास भेजा था जो उपर की सीड़ी पर लड़ खड़ा कर इतनी आकस्मिक रुकावटों के साथ तहखाने में गिर गया और खुद को उठाते हुए खुशी का अनुभव किया अपनी पत्नी को पुकारते हुए सुना जॉन क्या तुमने घड़ा तोड़ दिया? नहीं, मैंने नहीं तोड़ा, जॉन ने कहा लेकिन अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा, तो मुझे अपमानित किया जाएगा तो, जबकि जो लोग मुझे पीछे से बुलाते हैं, वे मुझे उर्जा से प्रेरित कर सकते हैं यदि साहस से नहीं, तो मैं आपसे कृपा पूर्वक सुनने की अपेक्षा करता हूँ मैं विनती करता हूँ कि मैं जो कहूंगा, उस पर आप अमेरिकी निश्पक्षता और स्पष्टता में अपना पूरा विश्वास रखेंगे एक बार एक बूढ़ा उपदेशक था, जिसने कुछ लड़कों को बाइबल का पाठ बताया, जो वह सुभह पढ़ने जा रहा था लड़कों ने जगह ढूंटते हुए, जुडने वाले पन्नों को एक साथ चिपका दिया अगली सुभह उसने एक प्रिष्ट के नीचे पढ़ा, जब नूह 120 वर्ष का था, तब उसने एक पत्नी को अपने पास रखा, जो फिर प्रिष्ट पलट कर 140 हाथ लंबी, 40 हाथ चोड़ी, बनी हुई थी गोफर की लकड़ी, और अंदर और बाहर पिछ से ढखा हुआ इस परवह स्वाभाविक रूप से हैरान था, उन्होंने इसे फिर से पढ़ा, सत्यापित किया और फिर कहा, मेरे दोस्तों, यह पहली बार है जब मुझे बाइबल में यह मिला है, लेकिन मैं इसे इस दावे के प्रमान के रूप में स्वीकार करता हूँ कि हम भयभीत और आश्चर्य जनक रूप से बने हैं, यदि मैं आपको रात तक ऐसा विश्वास बनाए रखने में सक्षम कर सका, तो मैं उस कार्य को खुशी से आगे बढ़ा सकता हूँ, जिसे मैं अन्यथा समर्पन की भावना के साथ करता हूँ, कभी कभार कोई वक्ता बिना किसी परिच आश्चरों वाला अंधेरा जुका हुआ था, जब कैनिंग फैक्टरी में दोपहर की सीटी बजी, और हाथ तेजी से अपनी ग्रब बाल्टियाओं लेकर बाहर आ गए, अंधेरा तब तक सुनता रहा, जब तक की रॉकेट की गूंज पूरी तरह से शांत नहीं हो गई, फ गैरा, निस संदेह मंच पर उपाख्यान का सबसे अधिक उप्योग मंच पर होता है, उपदेश चित्रन हालांकि हमेशा सकती से कथात्मक रूप में नहीं होता है, लेकिन विस्तारित तुलना की ओर जाता है, जैसा की डौ से निम्नलिखित है, अलेक्जेंडर मैकलारेन, पुरुष भारतिये फकीरों की तरह अपनी बाहों को अपने सिर के उपर रख कर तब तक खड़े रहेंगे, जब तक की वे वहां अकड़ना जाएं, वे शिमोन स्टाइलाइट्स की तरह खंभों पर वर्षों तक बैठे रहेंगे, जब तक की पक्षी उनके बालों में अपने आपको कोडे मारेंगे, वे उपवास करेंगे और स्वयम का इंकार करेंगे, वे गिरजागरों का निर्मान करेंगे और चर्चों का समर्थन करेंगे, वे वैसा ही करेंगे जैसा आप में से बहुत से लोग करते हैं, अपने आपको स्वर्ग के लिए तैयार करने और विनम्र संदेश सुने, जिसमें कहा गया है, आपको कुछ भी धोने की जरूरत नहीं है, क्या यह तुम्हारा स्नान है या पानी है जो तुम्हें शुद्ध करेगा? धोलो और स्वच्छ हो जाओ. नामान की सफाई केवल उसकी आज्याकारिता की परीक्षा थी, और एक संकेत था कि यह परमेश्वर ही था जिसने उसे शुद्ध किया था. जॉर्डन के जल में कुष्ठ रोग का दाग हटाने की कोई शक्ती नहीं थी. हमारी शुद्ध यीशु मसीह के उस रक्त में है जिसमें सभी पापों को दूर करने की शक्ती है, और हमारे बीच सबसे गंदे को भी शुद्ध और स्वच्छ बनाने की शक्ती है. उपाख्यान के परिचय के बारे में एक अंतिम शब्द अवश्य कहा जाना चाहिए. एक अनाड़ी, अनुचित परिचय घातक है, जबकि एक भी उपयुक्त या मजा की अवाक्य रुची जगाएगा और अनुकूल सुनवाई तयार करेगा. अंग्रेजी हास्यकार, कैप्टन हैरी ग्राहम द्वारा निम्न लिखित चरम चित्रन लडखडाते तरीके पर व्यंगे करता है. सबसे अच्छी कहानी, जो मैंने कभी सुनी, वह वह थी जो मुझे एक बार 1905 या शायद 1906 के पतन में सुनाई गई थी. जब मैं कम से कम बोस्टन का दौरा कर रहा था, मुझे लगता है कि ये बोस्टन था, ये संभवत वाशिंग्टन रहा होगा, मेरी याददाश्ट बहुत खराब है. मैं एक अत्यंत मनोरंजक व्यक्ति के संपर्क में आया, जिसका नाम मैं विलियम्स या विल्सन या विल्किन्स भूल गया हूँ. कुछ इस तरह का नाम और उसने मुझे यह कहानी तब सुनाई, जब हम एक ट्रॉली कार का इंतजार कर रहे थे. मुझे अब भी याद है कि मैं उस समय कितने दिल खोल कर हसा था, और फिर उस शाम, बिस्तर पर जाने के बाद, मैं इस अविश्वस्निय रूप से हास्यप्रत कहानी के हास्य को याद करते हुए कैसे हसा? यह सच मुझ काफी असाधारन रूप से मज़ेदार था. वास्तव में मैं सच्चाई से पुष्टी कर सकता हूँ कि यह अब तक की सबसे मनोरंजक कहानी है जिसे सुनने का स्वभाग्य मुझे मिला है. दुर्भाग्य से मैं इसे भूल गया हूँ. जीवनी संबंधी तत्य सार्व जनिक भाषन का व्यक्तित्व से बहुत संबंध होता है. इसलिए स्वाभाविक रूप से दिल्चस्प तत्यों के पाठ के बीच उपाख्यानों सहित जीवनी संबंधी विवरणों की एक श्रंखला का वर्णन, स्तुती, समारक संबोधन, राजनीतिक भाषन, उपदेश, व्याख्यान और अन्यमंच भाषनों में एक बड़ी इस्तारित किस्सा है, जो एक श्रंखला में एक कड़ी बनाता है, जेल में मारियस रोमन मन की विशिष्ट उदात्ता उनकी कविता में खुद को व्यक्त नहीं करती है, नहीं इसे खोजा जाना चाहिए। ओपोटेरे स्टैंटेम मोरी की कहावत की तुलना में की सीजर को खड़े होकर मरना चाहिए, सामराज जिवादी भव्यता का भाषन। इसका तातपर्य यह है कि वह जो इस दुनिया का सबसे अग्रणी व्यक्ति था, और अन्य सभी राष्ट्रों के संबंध में अपने मारोह में इसके विशिष्ट गुण को व्यक्त करना चाहिए, उसे सीमा पर मरना चाहिए और अंतिम दुश्मन से मिलना चाहिए पहले के रूप में, एक रोमन चेहरे के साथ और एक सैनिक के रवाइये में। यदि इसमें एक सामराज जिवादी था, तो इसके बाद एक का मिशन के साथ भेजा गया था, ये लोग थे, श्रेष्ट और निराश मानवता के दो छोर, उसका वंचित और पीछे का व्यक्ती, एक रोमन कॉंसल और एक घ्रिनित दास, लिकिन एक दूसरे के प्रती, उनके स्वाभाविक संबंध, भागे की सनक के कारण, राक्षसी रू मिशेशाधिकारों में पुनस्थापित किया, स्वर्ग से या प्रित्वी से खींचे गए किस चमतकार से, उसने पलक छपकते ही, खुद को फिर से बैंगनी रंग में समाहित कर लिया, और अपने और अपने हत्यारे के बीच कई छायादार लिक्टर्स रख लिये, कमजोर दिमागों पर महान दिमागों के महज कोरे वर्चस्व से, उसने दास को ऐसे मोहित कर लिया, जैसे रैट अलसनेक पक्षी को, टैनरिफ की तरह खड़े होकर, उसने उसे अपनी आँख से मारा और कहा, ट्यून, होमो, ओडेस, ओन की डेरेसी, मरियम, क्या तुम, साथ ही, कै कैस मारियस को मारने का अनुमान लगा रहे हो? वहीं सरी सिर्प आवाज के नीचे काँप रहा था, नहीं कांसुलर आँक का अपमान करने की हिममत कर रहा था, धीरे से जमीन पर गिर गया, और अपने हाथों और पैरों पर गोल हो गया, और रेंगते हुए बाहर निकल गया किसी भी अन्य कीडे मकोडे की तरह जेल में, मारियस को कैपिटल की तरह एकांत में स्थिर और अच्चल खड़ा छोड़ दिया गया क्विंसी के थॉमस, यहां एक समानुदाहरण दिया गया है, जो एक सामान्य एतिहासिक कथन से शुरू होता है और आत्मक अथात्मक विवरण के साथ समाप्त होता है लेक्सिंग्टन की एक याद वसंत की एक कच्ची सुबह, इस महीने के 19 वेंदिन हैंकॉक और एडम्स, उस महानुददार के मूसा और हारून को 80 साल हो जाएंगे दोनों लेक्सिंग्टन में थे, उन्होंने बहादुरी भरे शब्दों से एक अधिकारी को रोका भी था ब्रिटिश सैनिक 1000 की संख्या में उन्हें पकड़ने और परीक्षन के लिए समुद्र के पार ले जाने के लिए आए और इस प्रकार शुरुआती वसंत में शुभ रूप से खुलने वाली स्वतंतरता की कली को कुचल दिया शहर की मिलिशिया दिन के उजाले से पहले एक साथ आई, प्रशिक्षन के लिए एक महान, लंबा आदमी, बड़ा सिर और उंची, चौड़ी भौह वाला, उनका कप्तान, जिसने सेवा देखी थी, उन्हें सत्तर की संख्या में लाइन में खड़ा किया और आदेश दिया कि हर आदमी अपने टुकडे को पाउडर और गेंद से भर दे मैं पहले आदमी को गोली मारने का आदेश दूँगा जो भाग जाएगा, उन्होंने कहा, जब कुछ लोग लड़ खड़ा गए जब तक गोली न चलाई जाए, तब तक गोली मत चलाना, लेकिन अगर वे युद्ध करना चाहते हैं, तो इसे यहीं से शुरू होने दें सम्मान को अमेरिका की स्वतंतरता के लिए गिरवी रख दिया था, और उस दिन उन्होंने अपना जीवन भी दे दिया था, मैं उस छोटे से शहर में पैदा हुआ था, और उस दिन की यादों के बीच बड़ा हुआ, जब एक लड़का था, मेरी मा ने एक रविवार को मु और रोम के कई प्राचीन शहरों के समारकिये पत्थरों का अधेयन किया है, बलकि मिस्र के समारक स्तंभों पर पढ़ा है कि मिस्र से इसरायल का नेतरित्व करने के लिए मूसा को शाश्वत रूप से खड़ा करने से पहले क्या लिखा गया था, लेकिन कोई छेनी वाला पत मेरे बच्पन के दिल में जल्दी ही आग की तरह भड़क उठे, वह समारक मेरे अपने रिष्टेदारों की हड़ियों को ढखता है, यह उनका खून ही था जिसने लेक्सिंग्टन की लंबी हरी घास को लाल कर दिया, यह मेरा ही नाम था जो उस पत्थर पर गड़ा हुआ है वह लंबा कैप्टन जिसने अपने साथी किसानों और मेकेनिकों को कड़ी कतार में खड़ा कर दिया, और ऐसे साहसी और खतरनाक शब्द कहे जिन्होंने अमेरिकी स्वतंतरता के युद्ध की शुरुआत की, मैदान छोड़ने वाले आखिरी व्यक्ती मेरे पिता के पिता मैंने उसकी बाइबिल पढ़ना सीखा और उस दिन उसने दुश्मन से जो बंदूक छीनी थी, उससे मैंने एक और धार्मिक सबक सीखा कि अत्याचारियों के प्रति विद्रोह ईश्वर की आज्याकारिता है। प्रवचन के अन्य रूपों का बहुत अधिक मिश्रण मिलता है क्योंकि इस सच्चाई पर बहुत अधिक जोर नहीं दिया जा सकता है। कुशल वक्ता एक भाशन के लिए रूप से अलग हो जाता है। बड़ा मुक्त प्रभाव। वर्तमान विशलेशन आपको रूप से परिचित कराने के अलावा किसी अन्य उद्देश्य के लिए नहीं है। ऐसे किसी भी मॉडल को आपकी गर्दन पर बोज के रूप में लटकने की अनुमती ना दे। जॉर्ज विलियम कर्टिस की पॉल रिवेर्स राइट से घटनाओं का निम्न लिखित शुद्ध वर्ण उनके प्रसिद्ध भाषण के अन्य हिस्सों में जीवनी वर्णन को बदलता है। उस शाम दस बजे लेफटिनेंट कर्नल स्मित के नेतरित्व में आठ सौ ब्रिटिश सैनिकों ने नावली कॉमन के तलपर और कैम्बरिज तट को पार किया। गेज ने सोचा कि उसका रहस् जहर नहीं छोड़ेगा। लेकिन जैसे ही सैनिकों ने नदी पार की, एबेनेजर डोर, हैंकॉक और एडम्स को एक संदेश के साथ नेक पर सवार होकर रॉक्सबरी की ओर जा रहे थे। और पॉल रेवरे लालटेन दिखाने के लिए अपने दोस्त रॉबर्ट न्यूमैन क के साथ सहमत होकर चाल्स टाउन की ओर नदी पार कर रहे थे। अंग्रेजों के मार्च के संकेत के रूप में ओल्ड नॉर्थ चर्च के घंटा घर से एक अगर जमीन से और दो अगर समुद्र से। उसी भाशन से निमनलिखित वर्णन के साथ वर्णन को खूबसूरती से ज खिले हुए बगीचों से हवा मधुर थी। पहले से ही लुटेरों ने सीटी बजाई। ब्लू बर्ड्स ने गाना गाया और शान्ती का आशीरवाद परिद्रिश्य पर छागया। बादल रहित चंद्रमा के नीचे सैनिकों ने चुप-चाप मार्च किया और पॉल, रेव परिश्ती दल से बच निकले, जिन्हें समाचार रोकने के लिए भेजा गया था। श्रीमान के दूसरे उधरण में। यूवा और एक नौकरानी की चायादार आकृतियाम मिलती हैं। कुछ रहस्यमय आकरशन टकटकी को स्थिर कर देता है और भटकने वालों के दिलों को शान्त कर देता है। और उनका विस्मय विस्मय में गहरा हो जाता है क्योंकि वे धीरे-धीरे खुद को वैसे ही पहचा का उल्लास। वे स्वयम उशाकाल की महिमा से प्रफुलित और दीप्तिमान है। यहां जीवित लोगों का गुन-गुनाता हुआ शहर, वहां मृतकों का शान्तिपूर्ण शहर। हम केवल इन ही तक या मुख्य रूप से नहीं लौटते हैं, बलकि स्वयम की ओर भी लौटते हैं जैसे हम एक बार थे। यह साल के मुस्कुराते हुए नए छात्र नहीं है यहां आपके अपने दाढ़ी रहित और बिना जुर्रियों वाले चहरे हैं जो यूनिवर्सिटी हॉल और होप कॉलेज की खिडकियों से देख रहे हैं। पहाडी पर पेड़ों के नीचे आप आप ही हैं जिनहें आप आशाओं और सपनों से भरे हुए, सचेतन शक्ती से चमकते हुए और एक उतक्रिष्ट युवा का पोशन करते हुए चलते हुए देखते हैं और इस परिचित मंदिर में जो निश्चित रूप से आपके आरंभिक भाशनों की तरह इतनी जोशीली और प्रेरक वाकपटुता से कभी नहीं गूंजा है। वहां दीरगाओं में खूबसूरत माताओं और दादी से बड़बडा रख। हे हैं तस्वीर में दिख रहे घिसे पिटे और ठके हुए पुरुष और महिला खुश हैं क्या उन्होंने महसूस किया होगा कि उनकी बूढ़ी आँखें अभी भी पहले वाली रोशनी से चमक रही हैं और उनके दि असी मिताशा, द्रढ संकल्प, युवाओं का अटूट विश्वास लेकर आते हैं। प्रत्व को दबा देना चाहिए। इससे बड़ी कोई गलती नहीं हो सकती। यदि स्रिष्टी करता ने मनुष्य को सोचने, महसूस करने और इच्छा करने की शक्ति प्रदान की है, तो मन की इन कई गतिविधियों को संगर्ष में होने के लिए डिजाइन नहीं किया गया ह और जब तक उन में से किसी को भी विकृत नहीं किया जाता है या अत्यधिक मात्रा में चलने की अनुमती नहीं दी जाती है या आवश्यक रूप से दूसरों को उनके सामान्य कारियों में सहायता और मजबूती प्रदान करता है। शेफर, सोचना और सोचना सीखना जब हम किसी दे गए विचार को तौलते हैं, तुलना करते हैं और उसके मूल्य पर निर्णाय लेते हैं तो हम तर्क करते हैं। जब कोई विचार बिना किसी विचार विमर्ष के हमारे अंदर एक राय या कार्रवाई उत्पन्न करता है, तो हम सुझाव से प्रेरित होते हैं। पहले मनुष्य को एक तर्क शील प्राणी माना जाता था, जो अपने कारियों को प्राकृतिक तर्क के निशकर्शों पर आधारित करता था। पर आधारित नहीं है, बलकि सुझाव का परिणाम है। वास्तव में कुछ अधिकारी ये घोशना करते हैं कि ओसत दिमाग में शुद्ध तर्क का कार्य बहुत दुरलब है। पहले से आखरी तक ठंडे तर्क पर आधारित है। सुझाव का आधार हमें सुझाव को प्रभाव और कारण दोनों के रूप में सोचना चाहिए। प्रभाव के रूप में या वस्तुनिष्ठ रूप से सुनने वाले में कुछ ऐसा होना चाहिए जो उसे सुझाव प्राप्त करने के लिए प्रेरित करता हो। एक कारण के रूप में या व्यक्ति परक रूप से कुछ ऐसे तरीके होने चाहिए जिनके द्वारा वक्ता श्रोता के उस विशेश रूप से समवेदन शील रवईये पर आगे बढ़ सके। इसे इमानदारी और निश्पक्षता से कैसे किया जाए यह हमारी समस्या है। इसे बे इमानी और चालाकी से करना, सही और सच्चाई के आधार के बिना और बुरे कारण में दोश सिध्धिय और कारवाई लाने के लिए सुझाव का उप्योग करना, उस भयानक जिम्मेदा इसे इसे इमानदार लोग सुझाव का उप्योग न करने का तिरसकार किया, ताकि वह लोगों को उनके लाब के लिए प्रेरित कर सके। लेकिन प्रत्येक शातिर चालबाज ने निम्न लक्षियों तक पहुँचने के लिए समान साधन अपनाए हैं। इसलिए ईमानदार ल हम सभी को सुझाव के प्रती समवेदन शील बनाती हैं। हम स्वाभाविक रूप से अधिकार का सम्मान करते हैं। हर मन में यह केवल डिगरी का प्रश्ण है। विशय से लेकर जिसे आसानी से सम्मोहित किया जा सकता है से लेकर जिद्धी मन तक जो अपनी राय पर हर हमले के साथ खुद को और अधिक मजबूती से मजबूत करता है। बाद वाला प्रकार सुझाव के प्रती लगभग प्रतिरक्षित है। सुझाव के बारे में एक अनोखी बात ये है कि यह शायद ही कभी एक निश्चित मात्रा होती है। जो मन किसी व्यक्ति विशेश के प्राधिकार के प्रती ग्रहन शील है, वह दूसरे व्यक्ति के प्रती अनम्य साबित हो सकता है। मूड और वातावरण जो एक उदाहरण में आसानी से सम्मोहन उत्पन्न करते हैं। दूसरे में पूरी तरह से निश्क्रिय हो सकते हैं। और कुछ दिमागों को शायद ही कभी इस तरह प्रेरित किया जा सकता है। हालां कि हम जानते हैं कि विशय की यह भावना कि अधिकार प्रभाव, शक्ति, प्रभुत्व, नियंत्रण, जो भी आप इसे कहना चाहते हैं, सुझाव देने वाले के व्यक्तित्व में निहित है, सभी सुझावों का आधार है। इस प्रभाव की चरम शक्ति को सम्मोहन में प्रदर्शित किया जाता है। सम्मोहित व्यक्ति को बताया जाता है कि वह पानी में है, वह कथन को सत्य मानता है और तैराकी प्रस्ताव देता है। उसे बताया गया कि एक band The Star Spangled Banner बजाते हुए सडक पर मार्च कर रहा है। वह घोशना करता है कि वह संगीत सुनता है, उठता है और सिर जुका कर खड़ा हो जाता है। उसी प्रकार कुछ वक्ता अपने श्रोताओं पर एक संशोधित सम्मोहक प्रभाव प्राप्त करने में सक्षम होते हैं। श्रोता उन उपायों और विचारों की सराहना करेंगे जिन्हें व्यक्तिगत चिंतन के बाद वे अस्वीकार कर देंगे, जब तक कि ऐसा चिंतन यह विश्वास नहीं दिलाता कि पहली धारणा सही है। दूसरा महत्वपूर्ण सिध्धांत यह है कि हमारी भावनाएं, विचार और इच्छाएं कम से कम प्रतिरोध की रेखा का अनुसरण करती हैं। एक बार मन को एक भावना के प्रभाव के लिए खोल दें और इसे दूर करने के लिए भावना, विचार या इच्छा शक्ती या यहां तक की तीनों की एक बड़ी शक्ती की आवश्शक्ता होती है। हमारी भावनाएं, हमारे निर्णयों और इच्छाओं को जितना हम स्वीकार करना चाहते हैं, उससे कहीं अधिक प्रभावित करती हैं। यह बात इतनी सच है कि दर्शकों को उस विशय पर निश्पक्षता से तर्क करने के लिए तयार करना एक अलौकिक कार्य है जिस पर वे गहराई से महसूस करते हैं। इस संबंध में हमारी भावनाओं के बारे में जो सच है वह हमारे विचारों पर भी लागू होता है। और यदि हमें उस अंतिम आग्रह पूर्ण विचार के तनाव में रहते हुए कार्य करने के लिए प्रेरित किया जा सकता है तो हम प्रती प्रभावों की अंदेखी कर देते हैं। तथे ये है कि हमारे लगभग सभी निर्णय यदि उनमें विचार शामिल हो इस प्रकार के होते हैं, निर्णय के क्षण में चिंतन के तहत कारवाई की दिशा ध्यान खींच लेती है और परस पर विरोधी विचार विचार से बाहर हो जाते हैं। एक बड़े प्रकाशन ग्रह के प्रमुख ने हाल ही में टिपपनी की थी कि सदस्यता से किताबें खरीदने वाले 90 प्रतिशत लोगों ने उन्हें कभी नहीं पढ़ा। वे इसलिए खरीदते हैं क्योंकि सेल्समेन अपने माल को इतनी कुशलता से प्रस्तुत करता है कि पुस्तक के आकरशन को छोड़ कर हर विचार दिमाग से निकल जाता है और वह विचार कारवाई के लिए प्रेरित करता है। मन में प्रवेश करने वाला प्रतियक विचार कारे में परिणित होगा जब तक कि उसे प्रतिबंधित करने के लिए कोई विरोधाभासी विचार उत्पन्न न हो। संगीत के पैमाने पर गाने के बारे में सोचें और इसका परिणाम यह होगा कि आप इसे गाएंगे जब तक कि इसकी निरर्थक्ता या बेतुकेपन का प्रतिविचार आपके कारे को बाधित न कर दे। यदि आप घोडे के पैर पर पट्टी बांधेंगे और उसका डॉक्टर करेंगे तो वहल लंगड़ा हो जाएगा। आप उस प्रक्रिया में उपयोग की जाने वाली मानस्पेशियों को प्रभावित किये बिना निगलने के बारे में सोच भी नहीं सकते। आप वानी की मानस्पेशियों में हलकी सी हलचल के बिना हैलो कहने के बारे में सोच भी नहीं सकते। बच्चों को यह चेतावनी देना कि उन्हें अपनी नाक के उपर सेम नहीं डालना चाहिए। ऐसा करने का सबसे अचूग तरीका है। आपके दर्शकों के मन में उठने वाला प्रत्येक विचार या तो आपके पक्ष में या आपके विरुद्ध काम करेगा। विचार मृत पदार्थ नहीं हैं। वे गतिशील उर्जा प्रसारित करते हैं। सभी विचार क्रियानवित होते हैं। विचार भाग्य का दूसरा नाम है। अपने श्रोताओं के विचारों पर हावी हों, सभी विरोधा भासी विचारों को दूर करें और आप उन्हें अपनी इच्छा नुसार प्रभावित कर लेंगे। इच्छाएं, भावनाएं और विचार कम से कम प्रतिरोध की रेखा का अनुसरन करते हैं। वही आदत बनाती है। एक आदमी को सुझाव दें कि अपना मन बदलना असंभव है और ज्यादातर मामलों में ऐसा करना अधिक कठिन हो जाता है। अपवाद वा आदमी है जो स्वाभाविक रूप से इसके विपरीत कूदता है। जवाबी सुझाव ही उस तक पहुँचने का एक मात्र रास्ता है। सूक्ष्मता से और लगातार सुझाव दें कि दर्शकों में से जो आपके विचारों का विरोध कर रहे हैं उनकी राय बदल रही है। और इसके लिए वास्तव में इच्छा शक्ती के प्रयास की आवश्यक्ता है। परिवर्तन की लहर को रोकने के लिए भावना, विचार और इच्छा शक्ती की शक्तियों को बुलाने की आवश्यक्ता है। अवचेतन रूप से स्थापित हो गया है। लेकिन न केवल हम अधिकार से प्रेरित होते हैं और कम से कम प्रतिरोध वाले चैनलों की और प्रवृत होते हैं, हम सभी अपने वातावरण से प्रभावित होते हैं। भीड के प्रभाव से उपर उठना कठिन है, इसके उत्साह और भय संक्रामक होते हैं, क्योंकि ये संकेत आत्मक होते हैं। बहुत से लोग जो महसूस करते हैं, हम स्वयम से कहते हैं, उसका कुछ न कुछ सत्य आधार अवश्य होना चाहिए। दस गुना दस एक सौ से अधिक बनता है। आस और संकल्प का संचार करेंगे, जैसा कि दस छोटे समूह नहीं कर सके। हम सभी संख्याओं के उत्साह के बारे में सच्चाई जानते हैं। भीड को प्रभावित करना, विशय पर अध्याय देखें। पर्यावरण हमें नियंत्रित करता है जब तक कि इसके विपरीत द्रिड़ता से सुझावना दिया जाए। एक उदास दिन, एक नीरस कमरे में जहां श्रोताओं की संख्या बहुत कम है, मंच पर आपदा को आमंत्रित करता है। हर कोई इसे हवा में महसूस करता है, लेकिन वक्ता को सीधे मुद्दे पर आने दें और अपनी पूरी भावना, तरीके और शब्दों से सुझाव दें कि यह हर महत्वपूर्ण अर्थ में एक महान सभा होने जा रही है। और देखें कि अधिक शक्तिशाली के आगे बढ़ने से पहले पर्यावरण की विचारोत तेजक शक्ती कैसे कम हो जाती है। यदि वक्ता ऐसा करने में सक्षम है तो सुझाव दें। प्रेरक या व्यक्तिपरक ताकतें जो उसे सुझाव का प्रभावी ढंक से उप्योग करने में सक्षम बनाती है। वक्ता कैसे सुझाव को प्रभावी बना सकता है, हमने देखा है कि आधिकारिक सुझाव के प्रभाव में श्रोता वक्ता के कथन को बिना तर्क और आलोचना के सुवीकार करने के इच्छुक होते हैं. लेकिन श्रोता इस मानसिक स्थिती में तब तक नहीं होते जब तक उन्हें वक्ता पर पूरा भरोसा न हो. यदि उन्हें उसमें विश्वास की कमी है, उसके उद्देश्यों या ग्यान पर सवाल उठाते हैं, या यहां तक की उसके तरीके पर भी आपत्ती करते हैं, तो वे उसके सब से तारकिक निशकर्ष से प्रभावित नहीं होंगे और उसे उचित सुनवाई देने में विफ इतना चाहिए, उसके सुझावों को उसके श्रोताओं के दिलों में जगह बनाने से पहले उसे एक बड़ा लाभ बिंदु हासिल करना होगा। इसमें शामिल विशाल हित अपने अप्रयुक्त हाथ की निंदा की और अपनी विनम्रता का इजहार किया। उस छोटी नौकरानी की उलजन की सराहना करता हूँ, जिसे तैरना सीखने के लिए कहा गया था, फिर भी उसे स्वीकार नहीं किया गया। अब जाओ मेरे प्रिय, अपने कपड़े एक हिकोरी अंग पर लटकाओ और पानी के पास मत जाओ। वे कहते हैं, चर्च का सबसे मजबूत प्रेशित, मिश्णरी है और मिश्णरी, जहां भी वह अपना जंडा फहराता है, खुद को मुझसे ज्यादा कार्रवाई और संबोधन की जरूरत में कभी नहीं पाएगा, जिसे आज रात दक्षणी डेमोक्रेट के मानक को स्थाप करने के लिए बुलाया गया है, बोस्टन के बैंक्वेट हॉल और फिलिप्स और सुमनेर के घर में दौड की समस्या पर चर्चा करने के लिए, लेकिन श्रीमान, अध्यक्ष महोदय, यदी उद्देश्य पूर्ण स्पष्टता और इमानदारी से बोलना है, यदी इसमें शामिल विशाल हितों की गहरी समझ हो, यदी इस बात का पवित्र भाव हो कि किस प्रकार की विपत्ती आगे चलकर गलत फेहमी और अलगाव का कारण बन सकती है, यदी इन्हें स्थिर अनुशासनहीन भाशन और एक अप्रयुक्त हात को मजबूत करने के लिए गिना जा सक तो श्रीमान, मुझे आगे बढ़ने का साहस मिलेगा। यह जानते हुए कि मानवता को अपने अधिकारों के चैंपियन पर भरोसा होने की संभावना है। यह परिचय श्रोताओं पर पूरी तरह हावी हो गया और भाशन ने श्रीमान को। पूरे देश में सब से विनम्र नागरिक, जब एक धार्मिक कारण के कवच में पहना जाता है, तो तुरुटि के सभी सेनाओं से अधिक मजबूत होता है। मैं आपसे स्वतंतरता के मुद्दे, मानवता के हित जैसे पवित्र मुद्दे के बचाव में बात करने आया हूँ। कुछ वक्ता अपने व्यवहार से ही आत्मविश्वास जगाने में सक्षम होते हैं, जबकी अन्य नहीं। आत्मविश्वास सुरक्षित करने के लिए आश्वस्त रहें। आप दूसरों से उस संदेश को स्वीकार करने की उम्मीद कैसे कर सकते हैं, जिसमें आपको स्वयम विश्वास की कमी है, या ऐसा प्रतीत होता है कि उसमें विश्वास की कमी है. आत्म विश्वास बीमारी की तरह संक्रामक है. नेपोलियन ने एक अधिकारी को उसकी उपस्थिती में असंभव शब्द का प्रयोग करने के लिए डांटा जो वक्ताहार का कोई विचार नहीं रखता, उसके सुनने वालों के मन में उसकी जीत का विचार उत्पन्न हो जाता है लेडी मैकबेथ को सफलता का इतना भरोसा था कि मैकबेथ ने हत्या करने का अपना मन बदल लिया कोलंबस अपने मिशन में इतना आश्वस्त था कि रानी इसाबेला ने उसके अभियान को वित्तपोशित करने के लिए अपने गहने गिर्वी रख दिये अपने संदेश को अंतर नहित आश्वासन के साथ व्यक्त करें और आपका अपना विश्वास उसे घर तक पहुँचाने के लिए बारूद की तरह काम करेगा विज्यापन दाताओं ने लंबे समय से इस सिद्धान्त का उपयोग किया है मशीन आप अंततह खरीदेंगे उस आदमी से पूछें जिसके पास यह मशीन है उसमें जिब्राल्टर की ताकत है ये प्रचार नारे इतने आत्मविश्वास से भरे हैं कि वे पाठक के मन में आत्मविश्वास पैदा करते हैं ये होना चाहिए लेकिन हो सकता है नहीं ये कहने की आवश्वक्ता नहीं है कि आत्मविश्वास के लिए योग्यता का ठोस आधार होना चाहिए अन्यथा एक हास्यासपद दुरगटना होगी स्पेल बाइंडर के लिए उन सभी परिक्षेत्रों पर दावा करना बहुत अच्छी बात है जिनकी आधिकारिक गिनती ठीक आगे है अति आत्मविश्वास और अति सुझाव के विरुध प्रतिक्रिया से उन लोगों को सावधान होना चाहिए जिनकी मुख्य संपत्ती महस धोखा है कुछ समय पहले एक सारवजनिक वक्ता क्लब में खड़ा हुआ और उसने जोर देकर कहा कि घास बीज की सहायता के बिना मिट्टी पर छिड़की गई लकडी की राख से पैदा होगी इस विचार का हंसी के साथ स्वागत किया गया लेकिन वक्ता अपनी स्थिती के प्रती इतना आश्वस्त था कि उसने इस कथन को कई बार जोरदार धंक से दोहराया और प्रमान के रूप में अपने व्यक्तिगत अनुभव का हवाला दिया दर्शकों में सबसे बुद्धिमान व्यक्तियों में से एक जिसने पहले इस विचार का उपहास किया था अन्ततह इस पर विश्वास करने लगा जब उनसे उनके अचानक बदले हुए रवाईये का कारण पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया क्योंकि वक्ता बहुत आश्वस्थ है वास्तव में वह इतना आश्वस्थ था कि उसे यू एस से एक पत्र लेना पड़ा एस क्रिश्य विभाग उनकी गलती दूर करे यदि एक वक्ता के विश्वास से बुद्धिमान लोगों को इस तरह के बेतुके सिध्धानतों पर विश्वास करने के लिए मजबूर किया जा सकता है तो आत्म निर्भरता की शक्ती कहां समाप्त हो जाएगी जब प्रशंसनिय प्रस्ताव विचाराधीन होंगे भाशन की पूरी शक्ती के साथ उननत होंगे इन चैनों में पूर्ण आश्वासन पर ध्यान दें मैं नहीं जानता की दूसरे क्या रास्ता अपनाएंगे लेकिन जहां तक मेरी बात है तो मुझे आजादी दो या मुझे मौत दो पैट्रिक हेनरी मैं कभी भी तुमसे क्वार्टर नहीं मांगूंगा और मैं कभी भी तुम्हारा गुलाम नहीं बनूंगा लेकिन मैं वद्ध के समुद्र में तब तक तैरता रहूंगा जब तक मैं उसकी लहरों के नीचे न डूब जाऊंगू पैटन सब लोग आओ मेरे देखते ही यह चटान अपने दृढ आधार से उड़ जाएगी सर वॉल्टर स्कॉट इन विक्टस उस राद से जो मुझे ढखती है गढ़े से लेकर धुरुव तक काली मैं अपनी अजे ये आत्मा के लिए जो भी भगवान हो उन्हें धन्यवाद देता हूँ परिस्थिती की गिरफ्त में मैं न तो घबराया हूँ और नहीं जोर से रोया हूँ संयोग की मार से मेरा सिर लहू लुहान है लेकिन जुका हुआ नहीं है क्रोध और आंसुओं के इस स्थान से परे केवल छाया की भयावाहता मंडराती है और फिर भी वर्षों का खत्रा मुझे ढूंडता है और मुझे निडर पाएगा इस से कोई फर्क नहीं पड़ता कि गेट कितना तंग है सज्जाओं का बोज कितना है मैं अपने भाग्ये का स्वामी हूँ मेरी आत्मा पर मेरा हक है विलियम अर्नेस्ट हैनले सुझाओं में अधिकार एक कारक है हम आम तौर पर किसी प्राधिकारी के शब्दों को बिना किसी आलोचना के सत्य के रूप में स्वीकार करते हैं जब वह बोलता है तो उसके द्वारा सुझाए गए कार्य को बाधित करने के लिए विरोधा भासी विचार शायद ही कभी मन में उत्पन्न होते हैं सर्वोच्य न्यायालय के एक न्यायाधीश के पास उसके शब्दों की शक्ती उसके पद के गुण से कई गुना अधिक होती है यू के विचार आप प्रवासन आयुक्त अपने विशय में साबुन निर्माता की तुलना में कहीं अधिक प्रभावी और शक्ती शाली हैं हालां की बाद वाला एक सक्षम अर्थ शास्त्री हो सकता है इस सिध्धान्त का उप्योग विज्यापन में भी किया गया है हमें बताया गया है कि दो राजाओं के चिकित्सकों ने सन्नाटो जेन की सिफारिश की थी हमें सूचित किया गया है कि अमेरिका का सबसे बड़ा बैंक टिफनी एंड कंपनी और राज, युध और नौसेना विभाग सभी Encyclopedia Britannica का उप्योग करते हैं चतुर प्रमोटर समुदाय के प्रभावशाली बैंकरों या व्यवसाईयों को अपनी कंपनी में स्टॉक देता है ताकि वह उनके उदाहरणों को बिक्री तर्क के रूप में उप्योग कर सके यदि आप सुझाव के माध्यम से अपने श्रोताओं को प्रभावित करना चाहते हैं यदि आप चाहते हैं कि आपके कथन आलोचना या तर्क के बिना स्वीकार किये जाएं तो आपको एक प्राधिकारी के प्रकाश में आना चाहिए और एक होना चाहिए जब तक प्राधिकारी के सुझावों का तत्यों के साथ तुरंत पालन नहीं किया जाएगा तब तक अज्ञानता और विश्वसनियता अपरिवर्तित रहेगी जब तक आप अपना लाइसेंस अपनी जेब में नहीं रखते अधिकार का दावा न करें सुझाव ने जो स्थिती ग्रहन की है उसका तर्क को समर्थन करने दीजिए विज्यापन आपकी प्रतिष्ठा स्थापित करने में मदद करेगा इसे बनाय रखना आप पर निर्भर है एक वक्ता ने पाया कि एक पत्र का लेखक के रूप में उनकी प्रतिष्ठा एक वक्ता के रूप में एक शानदार संपत्ती थी श्री, राश्ट्रपति पद के लिए तीन नामंकन और राज्य सचिव के रूप में उनकी स्थिती से प्राप्त ब्रायन का प्रचार, उन्हें एक वक्ता के रूप में बड़ी रकम हासिल करने में मदद करता है लेकिन इन सब के अलावा वह एक महान वक्ता है समाचार पत्र की घोशनाएं, सभी प्रकार के विज्यापन, आपचारिकताएं, प्रभावशाली परिचय, सभी का दर्शकों के द्रिष्टिकोन पर बड़ा प्रभाव पड़ता है लेकिन यह सब कितना हास्यासपद है अगर एक खिलोना पिस्तॉल को 16 इंच की बंदूक के रूप में विज्यापित किया जाए ध्यान दें कि वक्ता की अपील की ताकत का समर्थन करने के लिए निम्नलिखित में अधिकार का उप्योग कैसे किया जाता है प्रोफेसर आलफ्रेड रसेल वालेस ने हाल ही में अपना 91 जन्मदिन मनाया है चार्ल्स डार्विन के साथ विकास की खोज का सम्मान साज़ा करते हुए प्रोफेसर वालेस को हाल ही में वैज्यानिक समाजों से कई और महत्वपूर्ण सम्मान प्राप्थ हुए है लंदन में दिये गए रात्री भोज में उनका संबोधन काफी हद तक यादों पर आधारित था उन्होंने पिछली सदी के दौरान सभ्यता की प्रगति की समीक्षा की और 1813 के इंग्लेंड और 1913 की दुनिया के बीच शानदार और चौकाने वाले विरोधा भासों की एक श्रंखला बनाई उन्होंने पुष्टी की की हमारी प्रगति केवल दिखावटी है वास्तविक नहीं प्रोफेसर वालेस इस बात पर जोर देते हैं कि एथेंस और रोम के चित्रकार, मूर्तिकार, वास्तुकार आधुनिक मनुष्यों से इतने श्रेष्ट थे कि उनके संगमरमर और मंदिरों के टुकडे ही आज के कलाकारों की निराशा है वह हमें बताते हैं कि मनुष्य ने अपनी दूरबीन और चश्मे में सुधार कर लिया है लेकिन वह अपनी दृष्टी खो रहा है वह आदमी अपने करगे तो सुधार रहा है परन्तु अपनी उंगलियां सख्त कर रहा है अपने ऑंटो मोबाइल और अपने लोको मोटिव में सुधार कर रहे हैं लेकिन अपने पैर खो रहे हैं अपने भोजन में सुधार कर रहा है लेकिन अपना पाचन खो रहा है वह आगे कहते हैं कि आधुनिक श्वेद दास यातायात अनात आश्रम और फैक्टरी कस्बों में किराये के घर का जीवन बीसवी सदी के इतिहास में एक काला प्रिष्ट बनाते हैं फैक्टरी वर्ग के लोगों की गिरावट के कारणों पर संसद के आयोग की रिपोर्ट से प्रोफेसर वैलिस के विचारों को बल मिलता है हमारे अपने देश में प्रोफेसर जॉर्डन हमें युद्ध, असैयम, अत्यधिक काम करने, गरीब बच्चों को कम खाना खिलाने के खिलाफ चेतावनी देते हैं और अपने रक्त की फसल से हमारे संतोष को भंग करते हैं प्रोफेसर जैंक्स अधिक निराशावादी हैं, वह सोचता है कि शहरी जीवन की गती, जलवायू और तनाव ने प्यूरिटन स्टॉक को तोड़ दिया है, कि एक और सदी में हमारे पुराने परिवार विलुप्त हो जाएंगे और आप्रवासन की बाढ़ का मतलब है गंदे पानी का नियाग्रा, जो शुद्ध जर्नों को गंदा कर रहा है, अमेरिकी जीवन का नियू हेवन में अपने संबोधन में प्रोफेसर केलॉग ने जातिपतन के संकेतों के रोल को बताया और हमें बताया कि यह गिरावट नसल विलुप्त होने की और एक प्रवृत्ति का भी संकेत देती है हर तरफ से अमेरिकी लोगों को चितावनियान आ रही है हमारी चिकितसा पत्रिकाएं खत्रे के संकेतों से भरी पड़ी है नई किताबें और पत्रिकाएं प्रेश से ताजा हमें सपष्ट रूप से बताती हैं कि हमारे लोग एक सामाजिक संकट का सामना कर रहे हैं श्री में बताते हैं कि कागजी मुद्रा जारी करना बेंक का एक कार्य है और सरकार को बैंकिंग वियवसाय से बाहर हो जाना चाहिए। मैं उनके साथ नहीं बलकि जेफर्सन के साथ खड़ा हूँ और उन्हें बताता हूँ जैसा कि उन्होंने किया कि पैसे का मुद्दा सरकार का कार्य है और बैंकों को शासी व्यवसाय से बाहर जाना चाहिए। अधिकार संदेह के विरुद्ध महान हतियार है लेकिन इसकी शक्ती भी पूरवाग्र और निरंतर गलत प्रवृत्ति के विरुद्ध शायद ही कभी प्रबल हो सकती है। अधिकारोक्ती के बीच एक मध्य मार्ग है जो वक्ता में चातुर्य के लिए एक विस्तृत श्रंखला प्रदान करता है। कोई भी आपको सलाह नहीं दे सकता कि कब अपनी टोपी को रिंग में फेंकें और शुरुवात में ही निडरता से कहें। सज्जनों मैं यहां लड़ने के लिए हूँ। थियोडोर रूजवेल्ट ऐसा कर सकते हैं कि अगर बीचर ने लिवरपुल में उस शैली में शुरुवात की होती तो उन्हें घेर लिया गया होता। यह तय करना आपकी अपनी कुशलता पर निर्भर करता है कि आप हैनरी डबलू की निह शस्त्र कृपा का उपयोग करेंगे या नहीं। ग्रैडी का परिचय अभी उद्रित किया गया है। यहां तक की उस समय का घिसा पिटा चुटकुला भी सरल था और ऐसा प्रतीत होता था कि वह कहता है सज्जनों मैं आपके पास बिना सावधानी से उच्छा ले गए सिक्कों के साथ आता हूं या क्या श्रीमान का गंभीर गृत्व था। कन्वेंशन से पहले ब्रायन अधिक प्रभावी साबित होंगे। केवल यह सुनिश्चित करें कि आपका प्रारंभिक द्रिष्टिकोन अच्छी तरह से सोचा गया है। और यदि यह आपके विशय के बारे में जानकारी प्राप्त करने के साथ बदलता है, तो इस बदलाव के कारण अपने दर्षकों में घ्रणा की भावना पैदा ना होने दें। उदाहरण सुझाव का एक सशक्त माध्यम है। जैसा कि हमने दर्षकों पर परियावरण के प्रभावों के बारे में सोचते समय देखा, हम बिना किसी हिच की चाहट और आलोचना के वही करते हैं जो दूसरे कर रहे हैं। पैरिस कुछ टोपियां और गाउन पहनता है, बाकी दुनिया नकल करती है। बच्चा माता-पिता के कारियों, उच्चारण और स्वर की नकल करता है। यदि कोई बच्चा कभी किसी को बोलते हुए न सुने, तो वह कभी भी बोलने की शक्ति प्राप्त नहीं कर पाएगा, जब तक की अत्यंत कठिन प्रशिक्षन न दिया जाए और तब भी केवल अपूर्ण रूप से। संयुक्त राज्य, अमेरिका के सबसे बड़े डिपार्टमेंट स्टोरों में से एक-एक विज्यापन नारे पर पैसा खर्च करता है, हर कोई बड़े स्टोर में जा रहा है, इससे हर कोई जाना चाहता है, आप यह दिखा कर अपने संदेश की शक्ति को सुद्रढ कर सकते ह कि इसे व्यापक रूप से स्वीकार किया गया है। प्रशंसा पत्र का उपयोग करते हैं। देखें कि इस सिध्धान्त को निम्नलिखित चैनों में कैसे लागू किया गया है, और सुझाव के माध्यम से प्रभावित करने के अपने प्रयासों में हर संभव अवसर पर इसका उपयोग करें, युद्ध वास्तव में शुरू ह उत्तर की ओर से आने वाली अगली आधी हमारे कानों में गूंचती भुजाओं की टकराहट लाएगी। करने के लिए इस देश के लोग, इस मुकाबले में भाई को भाई से, पिता को बेटे से भिडाया गया है, प्रेम, परिचय और संगती के सबसे मधुर संबंधों की उपेक्षा की गई है, पुराने नेताओं को किनारे कर दिया गया है, जब उन्होंने उन लोगों की भाव करनाओं को अभिव्यक्ति देने से इनकार कर दिया, जिनका वे नेत्रित्व करेंगे, और सत्य के इस उद्देश को दिशा देने के लिए नए नेता सामने आए हैं। तोर पर विवाद किया जा सके। यह दर्शकों के मन में कोई विरोधा भासी विचार पैदा नहीं करता है, जिससे सुझाव की बुनियादी आवश्यक्ताओं में से एक को पूरा किया जाता है। सेंट में नामांकित किया गया था। लुईस ने एक मंच पर स्वर्ण मानक को तब तक बनाए रखने की घोशना की, जब तक कि इसे अंतरराष्ट्रिय समझोते द्वारा द्विधात तुवाद में नहीं बदला जा सके। श्री, मैं के किनले रिपब्लिकन के बीच सबसे लोग प्रिय व्यक्ती थे और तीन महीने पहले रिपब्लिकन पार्टी में हर किसी ने उनके चुनाव की भविश्यवानी की थी। आज का दिन कैसा है? क्यों? जो आदमी कभी यह सोच कर खुश होता था कि वह नेपोलियन जैसा दिखता है, वही आदमी आज काँ पुठता है जब उसे याद आता है कि वाटरलू की लड़ाई की साल गिरह पर उसे नामांकित किया गया था। इतना ही नहीं, बलकि जब वह सुनता है तो वह बढ़ती हुई स्पष्टता के साथ लहरों की आवाज को सुन सकता है जो सेंट के एकाकी तटों से टकराती हैं। क्यों? जूठा आदमी इंट का घर नहीं बना सकता। यदि वह मोरतार, पकी हुई मिट्टी और जिस चीज में वह काम करता है उसके गुणों को सही माइने में नहीं जानता और उसका पालन नहीं करता है तो वह जो घर बनाता है वह कोई घर नहीं है बलकि एक कूड़े का अधेर है, 180 करोड लोगों को आश्रह देने के लिए यह 12 शताब्दियों तक खड़ा नहीं रहेगा, यह सीधे गिर जाएगा, मनुष्य को स्वयम को प्रकृति के नियमों के अनुरूप बनाना चाहिए, प्रकृति और चीजों की सच्चाई के साथ वास्तव में जुड़ सर, मैं नहीं जानता कि दूसरों को कैसा महसूस हो सकता है, लेकिन जहां तक मेरी बात है, जब मैं अपनी मात्र संस्था को सीनेट हाउस में सीजर की तरह घिरा हुआ देखता हूँ, जो लोग एक के बाद एक वर करते जा रहे हैं, मैं नहीं चाहता कि वह अपने दाहिने हा साहस नहीं करना चाहिए, हालां कि किसी विशय पर बहस करने से आपके दर्शकों के मन में विरोधा भासी विचार अवश्य पैदा होंगे, जब ततकाल कार्रवाई या अनुनय वांचित होता है, तो सुझाव तर्क की तुलना में अधिक प्रभावशाली होता है, जब दो यह सामान्य अवलोकन और अनुभव का उत्पाद है, यह विनम्र, साधा और अप्रिश्कृत है, वह सबकी आँखों से देखता है और सबके कानों से सुनता है, इसमें कोई मनमौजी भेद नहीं है, कोई उल्जन नहीं है और कोई रहस्य नहीं है, यह कभी भी गोल-मोल ब अधिकांश युवा वक्ताओं के लिए तर्क का नाम ही अद्भुत है, लेकिन जैसे ही उन्हें यह एहसास होता है, कि इसकी प्रक्रियाएं भले ही सबसे जटिल हों, सामान्य ज्यान द्वारा लागू किये गए सत्य के तकनीकी बयान मात्र हैं, तो इसका भय खत्म हो क्योंकि यह उन सिध्धान्तों की व्याख्या करता है, जो तर्क और प्रमान के उपयोग को नियंतरित करते हैं, तर्क तर्क के माध्यम से द्रढ विश्वास उत्पन्न करने की प्रक्रिया है, द्रढ विश्वास उत्पन्न करने के अन्य तरीके हैं, विशेश रूप से विचार विमर्ष करने का दावा करने से पहले उसके एक से अधिक पक्षों पर विचार किया जाना चाहिए, हमें दो पहलूओं के तहट तर्क के बारे में सोचना चाहिए, एक तर्क का निर्मान करना और एक तर्क को तोड़ना, यानि आपको न केवल अपने तर्क की संरचन की स्थिर्टा की जांच करनी चाहिए ताकि यह उस प्रस्ताव का समर्थन कर सके जिसकी आप जांच करना चाहते हैं। और फिर भी यह इतना ठोस हो कि विरोधियों द्वारा इसे उखाड फेंका न जा सके बलकि आपको इसका पता लगाने के लिए भी इतना उत्सुक होना चाहिए। तर्क में दोश जा इससे आप अपने विरुध तर्क करने वालों के कमजोर तर्कों को ध्वस्त करने में सक्षम होंगे। हम जॉर्ज पी जैसे उत्कृष्ट कारियों पर सूक्षम और तकनीकी चर्चा छोड़कर केवल आम तौर पर तर्क वितर्क पर विचार कर सकते हैं। बेकर की तर्क के सिध्धान्त और जॉर्ज जैकब होलियोके की सार्वजनिक भाशन और बहस। कोई भी अच्छा कॉलेज बयान बाजी भी इस विशय पर मदद करेगी। विशेश रूप से जॉन फ्रैंक्लिन जैनूंग और एडम्स शर्मन हिल के काम। विद्यार्थी से आग्रह किया जाता है कि वह इन में से कम से कम एक पार्ट से परिचित हो जाए। आशा है कि प्रश्णों की निम्न लिखित श्रिंखला तीन उद्देशियों की पूर्ती करेगी। प्रमान के स्वरूपों के साथ साथ उनका उप्योग करने के तरीकों का सुझाव देना, वक्ता को अपने तर्कों की ताकत का परीक्षन करने में मदद करना, और वक्ता को अपने प्रतिद्वंध्वी के तर्कों पर उत्सुकता और न्याय दोनों के साथ हमला करने में सक्षम बनाना। एक तर्क का परीक्षन आई चर्चा आधीन प्रश्ण 1. क्या यह स्पष्ट रूप से कहा गया है? A. क्या कठन की शर्तों का प्रत्येक विवाद करता के लिए समान अर्थ है? उदाहरण के लिए सज्जन शब्द के अर्थ पर परस्पर सहमती नहीं हो सकती है. B. क्या इसके उद्देश्य को लेकर भ्रम पैदा होने की संभावना है? 2. क्या यह उचित रूप से कहा गया है? A. क्या इसमें परियाप्त मात्रा शामिल है? B. क्या इसमें बहुत अधिक शामिल है? C. क्या यह इसलिए कहा गया है ताकि जाल बिछाया जा सके? 3. क्या यह एक विवादास्पद प्रश्ण है? 4. पूरे प्रश्ण में महत्वपूर्ण बिंदु क्या है? 5. अधीनस्त बिंदु क्या है? द्वितिय, साक्ष्य ये, तथ्यों के अनुसार, गवाह, A. क्या प्रत्य गवाह निश्पक्ष है? प्रश्ण गत विशय से उसका क्या संबंध है? B. क्या वह मानसिक रूप से सक्षम है? C. क्या वह नैतिक रूप से विश्वस्निय है? D. क्या वह तथ्य जानने की स्थिती में है? क्या वह चश्मदीद गवाह है? E. क्या वह एक इच्छुक गवाह है? च, क्या उसकी गवाही का खंडन किया गया है? च, क्या उसकी गवाही प्रमानित है? ज, क्या उसकी गवाही प्रसिद्ध तत्यों या सामान्य सिध्धान्तों के विप्रीत है? I, क्या यह संभव है? Do, साक्षिके रूप में उद्रित प्राधिकारियों A. क्या प्राधिकारी इस रूप में अच्छी तरह से मान्यता प्राप्त है? अस B. उसे एक प्राधिकारी क्या कहते हैं? C. क्या मामले में उनकी रुची निश्पक्ष है? D. क्या वह अपनी राय सकारात्मक और स्पष्ट रूप से बताता है? E. क्या गैर व्यक्तिगत प्राधिकारियों, किताबें आदी का हवाला दिया गया है? विश्वसनिय और निश्पक्ष 3. सबूत के तौर पर पेश किये गए तथ्य A. क्या सबूत बनाने के लिए उनकी संख्या परयाप्त है? B. क्या वे चरित्र में काफी वजन्दार है? C. क्या वे तर्क के अनुरूप है? D. क्या वे परसपर सामंजस सिपूर्ण या विरोधा भासी है? E. क्या उन्हें स्वीकार किया गया है? उन पर संदेह किया गया है? या विवादित है? 4. साक्षे के रूप में प्रस्तुत सिद्धांत A. क्या वे स्वयन सिद्ध है B. क्या वे सामान्य अनुभव के सत्य है C. क्या वे विशेश अनुभव के सत्य है D. क्या ये प्रयोग द्वारा प्राप्त सत्य है क्या ऐसे प्रयोग विशेश थे या सामान्य क्या प्रयोग आधिकारिक और निर्णायक थे? तर्क 1. प्रेरण A. क्या तथ्य इतने अधिक हैं कि सामान्य इकरण को निर्णायक मानने की आवश्यक्ता है? अजबी, क्या इस पष्टी करण के आलोक में निशकर्ष के रूप में विचार करने पर ही तथ्य सहमत होते हैं? C. क्या आपने किसी विरोधा भासी तथ्य को नजर अंदाज किया है? D. क्या इस अनुमान को सत्य मानने पर विरोधा भासी तथियों को परियाप्त रूप से समझाया गया है E. क्या सभी विपरीत स्थितियां अपेक्षा कृत अस्थिर दिखाई गई है C. क्या आपने मात्र राय को तथि मान लिया है 2. कटौती A. क्या कानून या सामान्य सिध्धान्त अच्छी तरह से स्थापित है C. क्या कानून या सिध्धान्त में सपष्ट रूप से वह तथ्य शामिल है जो आप उससे निकालना चाहते है या क्या आपने निशकर्ष पर दबाव डाला है C. क्या कानून या सिध्धान्त का महत्व इतने महत्वपूर्ण निशकर्ष की गारंटी देता है? D. क्या कटौती को बहुत अधिक साबित करने के लिए दिखाया जा सकता है? 3. समानांतर मामले 4. निशकर्ष A. क्या पूर्ववर्ती स्थितियां ऐसी हैं जो आरोब को संभावित बनाती है? 5. उदाहरण के लिए अभियुक्त का चरित्र और अवसर B. क्या वे संकेत जो अनुमान की ओर इशारा करते हैं या तो स्पष्ट हैं या इतने अधिक हैं कि इसे तथ्थि के रूप में स्वीकार करने की गारंटी दी जा सके? C. क्या संकेत संचई हैं और एक दूसरे से सहमत हैं? D. क्या संकेत विपरीत निशकर्ष की ओर इशारा करने के लिए बनाए जा सकते हैं? 5. सिलोगिज्म A. क्या सिलोगिज्म में कोई चरंट छोड़ा गया है? जैसे कि एन्थाइमें में एक सिलोगिज्म में यदि हाँ तो ऐसे किसी भी शब्दांश को भरकर परीक्षन करें B. क्या आप ऐसा निशकर्ष बताने के दोशी हैं जो वास्तव में पालन नहीं करता है? एक गयर अनुक्रमिक C. क्या आपकी सिलोगिज्म को बेतुकेपन में बदला जा सकता है? Reductio ad absurdum अध्याय 24. अनुनाय द्वारा प्रभावित करना उसके पास सम्रिद्ध कला है जब वह तर्क और प्रवचन के साथ खेलेगी और अच्छी तरह से मना सकती है Shakespeare माप के लिए माप हम उसे एक कलाकार कहते हैं जो लोगों की सभा में एक मास्टर के रूप में पियानो बजाता है जो लोगों को क्रोधित देखकर नरम हो जाता है और उन्हें संगीत बद्ध करता है जब चाहे उन्हें खीचता है हसी और आंसु बहाता है उसे अपने दर्शकों के पास लाएं और चाहे वे कोई भी हों असभ्य या परिशकृत प्रसन या अप्रसन रूठे हुए या जंगली एक विश्वास पात्र के रूप में अपनी राय रखते हुए या अपने बैंक तिजोरियों में अपनी राय के साथ वह उन्हें प्रसन करेगा और जैसा वह चुनता है वैसा ही विनोधी होता है और जो कुछ वह उनसे कहे वे उसे पूरा करेंगे और पूरा करेंगे भाशन के किसी भी अन्य रूप की तुलना में अनुनय से अधिक अच्छा और अधिक बुरा प्रभाव पड़ा है यह सुनने वाले द्वारा महत्वपूर्ण समझे जाने वाले किसी विशेश हित की अपील के माध्यम से प्रभावित करने का एक प्रयास है इसका उद्देश्य उच्च या निम्न, उचित या अनुचित, इमानदार या बेईमान, शांत या भावुक हो सकता है और इसलिए सारवजनिक बोलने में इसका दायरा अडवितिय है मैथ्यू अर्नोल्ड की अभिव्यक्ति का उपियोग करने के लिए यह विश्वास की प्रेरणा स्वाभाविक रूप से एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें आमतोर पर तर्क वितर्क शामिल होता है और अक्सर सुझाव को नियोजित किया जाता है जैसा की अगले अध्याय में बताया जाएगा वास्तव में इस नाम के लायक बहुत कम सारवजनिक भाशन है जो कुछ हद तक प्रेरक नहीं है क्योंकि पुरुष शायद ही कभी पुरुषों की राय को बदलने के लिए बोलते हैं जिसका गुप्त उद्देश्य लगभग हमेशा काररवाई होता है अनुनाय की प्रकृती पूरी तरह से बौधिक नहीं है बलकि काफी हद तक भावनात्मक है यह सार्वजनिक रूप से बोलने के हर सिध्धान्त और हर प्रवचन के रूप का उप्योग एक वक्तृता की अभिव्यक्ति का उप्योग करने के लिए करता है लेकिन विशेश अपील द्वारा पूरक तर्क इसकी विशिष्ट गुणवत्ता है इसे हम अनुनाय के तरीकों की जाँच करके सबसे अच्छी तरह से देख सकते हैं उच्च विचारधारा वाले वक्ता अक्सर अपने उच्च तम उद्देश्यों जैसे की स्वतंतरता के प्यार के लिए अपील करके अपने श्रोताओं को काररवाई के लिए प्रेरित करना चाहते हैं फिलिपीन प्रश्ण पर काररवाई की वकालत करते हुए सीनेटर होर ने इस पद्धती का उप्योग किया व्यावहारिक राजनेता कौशल क्या रहा है जो आपके आदर्शों और आपकी भावुकताओं से आता है आपने लगभग 600 करोड का खजाना बरबाद कर दिया है आपने हमारे युवाओं के फूल लगभग 10,000 अमेरिकी जीवन का बलिदान दिया है आपने प्रांतों को तबाह कर दिया है आपने उन हजारों लोगों को मार डाला है जिनका आप लाब उठाना चाहते हैं आपने पुनर एकागरता शिविर स्थापित किये है आपके सेनापती अपनी फसल काटने के बाद घर आ रहे हैं और अपने साथ हजारों बीमारों, घायलों और पागलों की शकल में शरीर और दिमाग से बरबाद दैनिये जिन्दगियों को बाहर निकालने के लिए पूलियां लेकर आ रहे हैं आप असंख्य लोगों की नजर में अमेरिकी जंडे को इसाई चर्चों में अपवित्रता, मानव आवासों को जलाने और जल यातना की भयावहता का प्रतीक बनाते हैं आपकी व्यावाहारिक राजनीती जो जॉर्ज वाशिंग्टन और अब्राहम लिंकन या क्रांती या ग्रहयुद्ध के सैनिकों को मॉडल के रूप में लेने से कतराती है ने कुछ मामलों में आपके उदाहरण के लिए स्पेन की ओर देखा है मेरा मानना है कि नहीं, मैं जानता हूँ कि सामान्य तोर पर हमारे अधिकारी और सैनिक मानविये हैं लेकिन कुछ मामलों में उन्होंने अमेरिकी चतुराई और कैस्टिलियन क्रूर्ता के मिश्रण के साथ आपके युद्ध को आगे बढ़ाया है आपकी व्यावाहारिक राजनीती उन लोगों को परिवर्तित करने में सफल रही है जो तीन साल पहले अमेरिकी के परिधान के दामन को चूमने और एक मुक्तिदाता के रूप में उनका स्वागत करने के लिए तैयार थे जो आपके लोगों के पीछे उमड पड़े थे जब वे उन द्वीपों पर उतरे आशीरवाद और कृतजिता के साथ उदास और असहनीय शत्रूओं में ऐसी घ्रणा से युक्त जिसे सदियों तक मिटाया नहीं जा सकता श्री अध्यक्ष महोदय यह मानव स्वभाव का शाश्वत नियम है आप इसके खिलाफ संघर्ष कर सकते हैं आप इससे बचने की कोशिश कर सकते हैं आप खुद को समझा सकते हैं कि आपके इरादे उदार हैं कि आपका जुआ आसान होगा और आपका बोज हलका होगा लेक प्रश्न का उत्तर मिल गया है, वे अब इसका उत्तर दे सकते हैं, इसके बारे में सोचने में उन्हें 10 साल या 20 साल या एक पीड़ी या एक सदी लग सकती है, लेकिन नीचे नहीं गिरेंगे, अंत में उन्हें इसका उत्तर अवश्य देना होगा, क्या आप कानूनी रूप स पैसे से खरीद सकते हैं, या हथियारों के बल पर अनिच्छुक लोगों को अपने अधीन रखने का अधिकार प्राप्त कर सकते हैं, और उन पर ऐसा सम्विधान लागू कर सकते हैं, जैसा वे नहीं, बलकि आप ही सोचते हैं, उन्हें, इसके बाद सीनेटर होर ने तथ्य और अनुभव की अपील करते हुए एक और तरह की अपील की, हमने पहले भी कई बार इस प्रश्न का उत्तर दिया है, 1776 में पिताओं ने इसका उत्तर दिया और उनके उत्तर पर गणतंत्र की स्थापना की, जो आधार शिला रही है, जॉन क्विंसी एडम्स और जेम्स मोन ने मोन्रो सिध्धान्त में फिर से इसका उत्तर दिया, जिसे जॉन क्विंसी एडम्स ने केवल शासितों की सहमती का सिध्धान्त घोशित किया, रिपब्लिकन पार्टी ने इसका उत्तर तब दिया, जब उसने सभी विधाई इतिहास में सबसे शांदार अवधी की शुर जब आपने स्वयम इसका उत्तर स्वयम दिया, जब आपने कहा कि क्यूबा, जिसके पास फिलिपीन द्वीप, समूहु के लोगों की स्वतंतरता से अधिक अधिकार नहीं है, को स्वतंतर और स्वतंतर होना चाहिए। मैं इस पद्धती का सबसे नाठकी ये धंग से उपयोग किया। मैं तुझ से उस प्रेम के द्वारा जो स्त्री में कभी कम नहीं होता, अर्थात अपनी संतान के प्रेम का आहवान करता हूँ। उन्हें सिखाएं जैसे वे आपके घुटनों पर चड़ते हैं या आपकी छाती पर जुकते हैं। स्वतंतरता का आशीरवाद। उन्हें वेदी पर शपठ दिलाएं। जैसा कि उनकी बप्तिस्मा संबंधी प्रतिज्याओं के साथ होता है, कि वे अपने देश के प्रति सच्चे रहेंगे और उसे कभी नहीं भूलेंगे या उसका त्याग नहीं करेंगे। हे नवयुवकों, मैं तुमसे आहवान करता हूँ, स्मरण रखो कि तुम किस के पुत्र हो, जिसकी विरासत तुम्हारे पास है। जीवन कभी भी छोटा नहीं हो सकता, जो अपमान और उत्पीडन के अलावा कुछ नहीं लाता। यदि आपके देश की स्वतंतरता की रक्षा के लिए आवश्यक हो, तो मृत्यू कभी भी जल्दी नहीं आती। हे बूढो, मैं तुम्हे तुम्हारी सलाह, तुम्हारी प्रार्थनाओं और तुम्हारे आशीरवात के लिए पुकारता हूँ। ऐसा नहो कि तुम्हारे सफेद बाल इस स्मरण के साथ कि तुम व्यर्थ जी रहे हो, दुख के साथ कब्र में चले जाओ, ऐसा नहो कि आपका आखिरी सूरज गुलामों के देश में पश्चिम में डूब जाए। नहीं, मैं अपने देश की किसमत में कहीं बहतर उम्मीदें, कहीं ज्यादा उज्ज्वल सपने पढ़ता हूँ। हम, जो अब यहां इकठे हुए हैं, जल्द ही अन्य दिनों की मंडली में इकठा होना चाहिए। जीवन के रंग मंच पर अपने बच्चों के लिए रास्ता बनाने के लिए हमारे प्रस्थान का समय निकट आ गया है। इश्वर उन्हें और उनके साथियों को शीगरता प्रदान करें। हो सकता है कि वह जो एक और सदी की दूरी पर इस दिन का जश्न मनाने के लिए यहां खड़ा हो, अभी भी स्वतंत्र, खुश और सदाचारी लोगों को देख रहा हो। हो सकता है कि उसके पास भी हमारी तरह खुश होने का कारण हो। क्या वह सत्य के साथ साथ कविता के पूरे उत्साह के साथ कह सकता है कि यह अभी भी उसका देश है। जोसेफ कहानी, पूर्वा ग्रह के प्रती अपील प्रभावी है, हालांकि अक्सर नहीं, यदी कभी हो तो उचित नहीं, फिर भी जब तक विशेश अनुनाय कायम रहेगा, तब तक इस प्रकार के अनुनाय का सहारा लिया जाएगा। रुडियाड किपलिंग, महान यूरोपिय युद्ध पर चर्चा करने में, दोनों पक्षों के कई अन्य लोगों की तरह इस पद्धती का उप्योग करते हैं। विशेशील अपील का एक उलेखनिय उदाहरण है, जो एक निम्न उद्धेश्य से शुरू होता है और एक उच्च उद्धेश्य के साथ समाप्त होता है, ताकि पूरवाग्रह की सभी ताकतों को ले जाया जा सके और फिर भी देश भक्ती के उत्साह का पूरा मूल्य हासि विशेश्य के जा सके बिना किसी गलती या हमारी इच्चा के हम जर्मनी के साथ युद्ध में हैं, वह शक्ती जिसका अस्तित्व तीन सुविचारित युद्धों के कारण है, वह शक्ती जिसने पिछले 20 वर्षों से स्वयं को इस युद्ध के आयोजन और तैयारी में समर कर दिया है, वह शक्ती जो अब सब भी दुनिया को जीतने के लिए लड़ रही है। पिछली दो पीडियों से जर्मनों को उनकी पुस्तकों, व्याख्यानों, भाशनों और स्कूलों में सावधानी पूर्वक सिखाया गया है कि इस विश्व विजय से कम कुछ भी उनकी त देश नहीं था। जर्मन का वास्तविक उदेश्य, जैसा कि उसने हमेशा हमें बताया है, इंग्लैंड है और इंग्लैंड की संपत्ती, व्यापार और विश्व व्यापी संपत्ती है। यदि आप एक पल के लिए यह मान लें कि हमला सफल हो जाएगा, तो इंग्लैंड कम नहीं हो जाएगा जैसा कि कुछ लोग कहते हैं, दोयम दर्जे की शक्ती के पद पर आ जाएगा, लेकिन एक राष्ट्र के रूप में हमारा अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। जैसे उन्होंने हमारे पिताओं की परीक्षा ली थी। यह एक लंबी और कठिन सडक होगी, कठिनाईयों और निराशाओं से भरी होगी, लेकिन हम इस पर एक साथ चलेंगे और हम इसे अंत तक एक साथ चलेंगे। प्रत्येक व्यक्ति के नग्न हृदय को छूती है। सामान्य रूप से मानविय मकसद का गहरा घ्यान और संबोधित विशेश श्रोताओं की समझ की आवश्यक्ता होती है। वे कौन से उद्देश्य हैं जो मनुष्यों को कारे करने के लिए प्रेरित करते हैं। उनके बारे में इमानदारी से सोचें, उन्हें अपने दिमाग की पट्टियों पर रखें, अध्यान करें कि उन्हें योग्य तरीके से कैसे आकरशित किया जाए। फिर आपके श्रोताओं को कौन से उद्देश्य पसंद आएंगे? जीवन में उनके आदर्श और रुचियाओं क्या हैं? आपके अनुमान में गलती से आपका केस बरबाद हो सकता है। हर इमानदार संसाधन से उसे लौ में बदल दें। आपके दर्शक जितने बड़े होंगे, आप अपील का सार्व भौमिक आधार ढूंडने में उतने ही अधिक आश्वस्त होंगे। आकार और रेटिंग या उनके उपचार की प्रभाव कारिता पर चर्चा करते तो आप विज्यापन कभी नहीं पड़ते। अगर वे आपको यह सोचने पर मजबूर कर दें कि आपको घबराहट की परिशानी है तो आप इसके इलाज के लिए भी गुहार लगाएंगे, उन्हें इसे बेचने की कोशिश नहीं करनी पड़ेगी। पेटेंट चिकितसक आपसे विनती कर रहे हैं कि आप अपना पैसा उनकी वस्तू में निवेश करें, फिर भी वे ऐसा करते नहीं दिख रहे हैं। वे बाढ़ के आपके पक्ष में आ जाते हैं और आपके हितों के लिए अपील करके उनके नथुनों की इच्छा जगाते है हाल ही में एक पुस्तक विक्रेता ने न्यू यॉर्क में एक वकील के कारियालाय में प्रवेश किया और पूछा, क्या आप एक किताब खरीदना चाहते हैं? अगर वकील को कोई किताब चाहिए होती, तो वह शायद किताब बेचने वाले के बुलावे का इंतजार किये बिन वकील को अपने तरकों को अपने श्रोताओं के लाब के संदर्भ में परिवर्तित करना चाहिए. मानवजाती अभी भी स्वार्थी है, वे इस बात में रुची रखते हैं कि उन्हें किस चीज से लाब होगा. अपनी व्यक्तिगत चिंता को दूर करें और सामान्य भलाई के संदर्भ में अपनी अपील प्रस्तुत करें. और ऐसा करने के लिए आपको निष्ठा हीन होने की आवश्यक्ता नहीं है. क्योंकि आपके लिए बेहतर होगा कि आप ऐसे किसी भी कारण की पैरवी न करें जो सुनने वालों की भलाई के लिए न हो. ध्यान दें कि कैसे सीनेटर थर्स्टन ने क्यूबा और श्रीमान में हस्तकशेप की अपनी आचिका में? ब्रायन ने अपने क्रॉस ओंफ गोल्ड भाशन में खुद को मानवता का प्रेरित बताया. उपदेश अपील का एक अत्यंत भावपूर्ण रूप है जिसका उपयोग मंच द्वारा अकसर पुरुशों में कर्तव्वे की भावना जगाने और उन्हें अपने व्यक्तिगत पाठिकरम तय करने के लिए प्रेरित करने के प्रयासों में किया जाता है और जूरी को प्रभावित करने के लिए वकील द्वारा किया जाता है. महान उपदेशक, महान जूरी वकीलों की तरह हमेशा अनुनय विनय में माहिर रहे हैं इन चार उपदेशों के बीच अंतर पर ध्यान दें और जिन उद्देशियों की अपील की गई है उनका विशलेशन करें बदला के बारे में तलाश, जलाना, आग, मारना, मार डालो, किसी गद्दार को जिन्दा मत रहने दो शेक्स्पियर, जूलियस सीजर, अंतिम सशस्त्र शत्रू के समाप्त होने तक हरताल करें अपनी वेदियों और अपनी आग के लिए हरताल करें अपने संतों, भगवान और अपनी जन्म भूमी की हरी कबरों के लिए हरताल करें यकीन मानिये, सज्जनों, अगर वे बच्चे न होते, तो वह इस तरह का पारिश्रमिक मांगने के लिए आज यहां नहीं आते यदि ऐसा नहीं होता, तो अपने फैसले से आप उन छोटे निर्दोश ठगे गए दरिंदो को इस धर्ती पर भटकते भिखारी साथ ही अनाथ बनने से रोग सकते थे ओ, मैं जानता हूँ कि मुझे आपकी दया से यह फैसला मांगने की जरूरत नहीं है मुझे इसे आपकी करुणा से बाहर निकालने की आवश्यक्ता नहीं है मैं इसे आपके न्याय से प्राप्त करूँगा मैं आपको पिता के रूप में नहीं, बलकी पतियों के रूप में, पति के रूप में नहीं बलकी नागरिकों के रूप में, नागरिक के रूप में नहीं, बलकी पुरुषों के रूप में, पुरुषों के रूप में नहीं, बलकी ईसाईयों के रूप में, आपके सभी दाइत्वों सार्वजनिक, निजी, नैतिक और धार्मिक द्वारा प्रेरित करता हूं। इस उदाहरण की शर्म और पाप और दोग से बचाओ। चार्ल्स फिलिप्स, गुथरी की ओर से जूरी से अपील। इसलिए मैं उन रेश्मी नली वाले लोगों से अपील करता हूँ, जो गुलामों द्वारा बनाए गए संगीत पर नृत्य करते थे और इसे स्वतंत्रता कहते थे, बेल क्राउन टोपी पहने हुए उन लोगों से जिन्होंने हेस्टर प्रिंट को शर्मसार किया और इसे धर्म कहा, उस अमेरिकी वाद से अपील की, जो मारने के लिए अपनी बाहें पहलाता है, तरक और सत्य के साथ गलत, दोनों की शक्ती में सुरक्षित। मैं न्यू इंग्लैंड के कुलपतियों से लेकर न्यू इंग्लैंड के कवियों तक से अपील करता हूँ, एंडिकॉर्ट से लोवेल तक, विंथ्रोप से लॉंग फेलो तक, नॉर्टन से होम्स तक, और मैं प्योरिटन और कैवेलियर दोनों के पीछे उस सामान्य मूल की सामान्य नागरिक्ता के नाम और अधिकारों के लिए अपील करता हूँ, जिसके प्रती हम सभी का कर्तव्य मृत अतीत को जो अपने शहीदों के खून से पवित्र किया गया था, अपनी क्रूर नफरतों से नहीं, राजाकला और पुरोहिती द्वारा समान रूप से अंधकारमय कर दिया गया, मृत अतीत को अपने मृतकों को दफनाने दें, वर्तमान और भविश्य को गायकों के ग आहिने हाथ पर बैठ कर प्रेम पूर्ण वचनों से मार्ग का मार्ग दर्शन करना, धन्य है वह सब जो हमें सच्चे धर्म, सच्चे गणतंत्रवाद और सच्ची देशभक्ती के लक्ष के करीब लाता है, निगरानी शब्दों और लेबलों, ढोंगियों और नायकों पर अपने देश और खुद पर विश्वास, यह कॉटन माधेर नहीं, बलकि जॉन ग्रीन लीफ भिटियर था जो चिलाया, प्रिय भगवान और हम सभी के पिता, क्रूर जूट में हमारे विश्वास को माफ कर दें, उस अंधिपन को माफ कर दें, जो इनकार करता है, हमारी मू अपनी कविता में मैंने कभी भी शर्मिंदगी महसूस नहीं की है, बिना नफरत के मैं नफरत के गीत कैसे लिख सकता था, नहीं किसी ऐसे उद्देश्य के लिए पूरी दक्षता के साथ वकालत करना संभव है, जिसके लिए आप गहराई से महसूस नहीं करते हैं, भावना संक्रामक है, जैसे विश्वास संक्रामक है, जो वक्ता अपने विश्वासों के प्रती सच्ची भावना से निवेदन करता है, वह अपने श्रोताओं में अपनी भावनाएं उत्पन्न कर देता है, इमानदारी, शक्ती, उत्साह और सब से उपर, भावना ये ऐसे गुण ह जो लोगों को प्रभावित करते हैं और अपील को अनूठा बनाते हैं। वे प्रस्तुती के तक्नीकी सिध्धानतों, हाव भाव की कृपा या परिश्कृत उच्चारण से कहीं अधिक महत्वपूर्ण हैं क्योंकि इन सभी तत्वों पर निस्संदेह विचार किया जाना चाहिए। अपनी अपील को तर्क पर आधारित करें, लेकिन इसे तहखाने में समाप्त न करें, इमारत को गहरी भावना और महान अनुनय से भरपूर होने दें। अध्याय 25 भीड को प्रभावित करना अंतिम विशलेशन में व्यवसाय में सफलता भीड की कलपना को छूती है। जुड़ गए हैं। जुलाई 1914 के आरंभ में पेरिस में फ्रांसीसी लोगों का या बरलिन में जर्मनों का एक संग्रह मनोवैज्यानिक अर्थ में भीड नहीं था। प्रत्येक व्यक्ति की अपनी विशेश रुचियां और जरूरतें थी और उन्हें एक जुट करने के लिए कोई शक्तिशाली सामान्य विचार नहीं था। तब एक समूह केवल व्यक्तियों के एक समूह का प्रतिनिधित्व करता था। भीड कभी तरक नहीं करती। यह केवल महसूस होता है। एक व्यक्ति के रूप में हमारे कारियों से जिम्मेदारी की भावना जुड़ी होती है जो हमारी कई उत्तेजनाओं को रोकती है लेकिन भीड में इसकी संख्या के कारण जिम्मेदारी की भावना खो जाती है भीड अत्यधिक विचारों तेजक है और सबसे जंगली और सबसे चरम विचारों पर कार्य करेगी भीड का दिमाग आदिम होता है और वह योजनाओं को प्रोटसाहित करेगा और ऐसे कार्य करेगा जिन्हें उसके सदस्य पूरी तरह से अस्वीकार कर देंगे भीड केवल अत्यधिक घड़ी हुई भीड होती है रसकिन का वर्णन उपयुक्त है आप भीड से किसी भी विशय पर बात कर सकते हैं उसकी भावनाएं आम तोर पर समग्र, उदार और सही हो सकती हैं लेकिन उनके लिए उसका कोई आधार नहीं होता उन पर कोई पकड़ नहीं होती आप अपनी इच्छा नुसार इसे किसी भी चीज से छेड या गुदगुदी कर सकते हैं यह संक्रमन से सोचता है अधिकांश भाग के लिए सर्दी की तरह एक राय को पकड़ता है और ऐसा कुछ भी छोटा नहीं है जिसके बारे में यह खुद को जंगली रूप से नहीं दहारता है जब फिट होता है तो इतना बड़ा कुछ भी नहीं है लेकिन यह एक घंटे में भूल जाएगा जब फिट अतीत है 28 सितिहास हमें दिखाएगा कि भीड का दिमाग कैसे काम करता है मध्ययुगीन दिमाग को तर्क करने की अनुमती नहीं थी मध्ययुगीन व्यक्ति अधिकार की अभिव्यक्ति को बहुत महत्व देता था उनका धर्म मुख्यतह भावनाओं को चूता था इन स्थितियों ने भीड के मन के प्रचार प्रसार के लिए एक सम्रिद्ध भूमी प्रदान की जब ग्यारहवी शताबदी में ध्वजवाहक एक स्वेच्छिक आत्मकोडे बाजी भिख्शूओं द्वारा प्रचारित की गई थी सुधारकों द्वारा दंडात्मक भजनों के पाठ के स्थान पर ध्वजा रोहन की वकालत की गई थी एक पैमाना तयार किया गया जिसमें एक हजार स्ट्रोक को दस स्तोत्र के बराबर या पूरे स्तोत्र को पंद्रह हजार के बराबर बनाया गया यह सनक तेजी से और भीड में फैल गई ध्वजवाहक बिरादरी उभरी पुजारी बैनर लेकर सडकों पर प्रार्थना करते हुए बड़े जुलूसों का नेत्रित्व करते थे और अपने खूनी शरीरों को चार लोहे की नोकों से सुसजित चमडे की पेटियों से मारते थे पोप क्लेमेंट ने इस प्रथा की निंदा की और उनमाद को उखाड फेंकने से पहले इन जुलूसों के कई नेताओं को दाव पर जलाना पड़ा क्रूसेडरों के उपदेश से पूरा पश्चमी और मध्य यूरोप भीड में बदल गया और शान्ति के राजकुमार के लाखों अनुयाई अन्यजातियों को मारने के लिए पवित्र भूमी की ओर दोड़ पड़े यहां तक की बच्चों ने भी सारा सेंस के खिलाफ धर्म युद्ध शुरू कर दिया भीड की भावना इतनी प्रबल थी कि घरेलू सनेह और अनुनय इसके विरुद्ध प्रबल नहीं हो सके और पवित्र कब्रगाह तक पहुँचने और उसे छुडाने के प्रयास में हजारों शिशुओं की मृत्यू हो गई अठारहवी शताबदी के आरंभ में इंग्लैंड में साउथ सी कम्पनी की स्थापना हुई ब्रिटैन अतिलाब की आशा से होने वाले व्यापार की मंडली बन गया साउथ सी कम्पनी का स्टॉक जनवरी में 12812 अंक से बढ़कर मई में 550 हो गया और जुलाई में 1000 अंक हो गया इस प्रीमियम पर 5 मिलियन शेयर बेचे गए अठकलों ने हंगामा मचा दिया सैकणों कम्पनियाओं संगठित की गई एक का गठन सतत गतिके एक पहिये के लिए किया गया था दूसरे ने कभी भी अपने ग्राहकों के पैसे लेने के लिए कोई कारण बताने की जहमत नहीं उठाई उसने केवल यह गोशना की कि यह एक योजना के लिए आयोजित किया गया था जिसे इसके बाद प्रख्यापित किया जाएगा मालिकों ने बेचना शुरू कर दिया भीड ने सुझाव को पकड़ लिया भगदड मच गई साउथ सी कमपनी का स्टॉक कुछ ही दिनों में 800 अंक गिर गया और उनमादी अठकलों के इस युग में एक अरब डॉलर से अधिक का नुकसान हुआ सेलम में चुडैलों को जलाना क्लोंडाइक सोने की सनक और 1913 में सन्युक्त राज्य अमेरिका में भीड द्वारा मारे गए 48 लोग ऐसे उदाहरण हैं जिन से हम अमेरिका में परिचित हैं भीड का एक नेता अवश्य होना चाहिए भीड या भीड का नेता उसका निर्धारक कारक होता है वह उस विचार से आत्म सम्मोहित हो जाता है जो उसके सदस्यों को एक जुट करता है उसका उत्साह संक्रामक होता है और उनका भी भीड उसके सुझाव के अनुसार कार्य करती है लोगों का बड़ा समूह अपने छोटे से क्षेत्र के बाहर किसी भी विशय पर बहुत तेजी से निकाले गए निशकर्ष नहीं निकालता है लेकिन जब वे एक भीड बन जाते हैं तो वे बनी बनाई राय को स्वीकार करने के लिए पूरी तरह से तयार हो जाते हैं वे श्रमिक समस्याओं में हर कीमत पर एक नेता का अनुसरण करेंगे वे अकसर अपनी सरकार का पालन करने को प्रात्मिक्ता देने के लिए एक नेता का अनुसरण करते हैं युद्ध में वे आत्मरक्षा को जाडियों में फेंक देंगे और बंदूकों के सामने एक नेता का अनुसरण करेंगे जो एक सेकंड में चौदह बार फायर करती है भीड इच्छा शक्ती से वंचित हो जाती है और अपने ताना शाह के प्रती अंध आग्याकारी हो जाती है रूसी सरकार ने अपनी निरंग कुष्टा के लिए भीड मन के खत्रे को पहचानते हुए पहले सार्वजनिक समारों पर रोक लगा दी थी इतिहास ऐसे ही उदाहरणों से भरा पड़ा है भीड कैसे बनाई जाती है आज भीड हमारे सामाजिक जीवन में उतनी ही वास्त्विक कारक है जितनी की धनकुबेर और एकाधिकारवादी ये इतनी जटिल समस्या है कि इसकी केवल निंदा या प्रशंसा ही नहीं की जा सकती इस पर विचार किया जाना चाहिए और इसमें महारत हासिल की जानी चाहिए वर्तमान समस्या यह है कि भीड की भावना से अधिक्तम और सर्वश्रेष्ट कैसे प्राप्त किया जाए और सार्वजनिक वक्ता को यह विशिष्ट रूप से उसका अपना प्रशन लगता है यदि वह केवल अपने दर्शकों को भीड में परिवर्तित कर सके तो उसका प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है उनकी पुष्टी ही उनका निशकर्ष होना चाहिए इसे दर्शकों के दिमाग और जरूरतों को एक जुट करके और उनकी भावनाओं को जगा कर पूरा किया जा सकता है उनकी भावनाओं को न कि उनके कारण को महत्व दिया जाना चाहिए यह उस पर निर्भर है कि वह ऐसा नेक धंक से करे मंच पर तर्क का अपना स्थान है लेकिन यहां तक की इसकी शक्तियों को भी अपने दर्शकों पर कब्जा हासिल करने के लिए वक्ता की हमले की योजना को कम करना चाहिए भावना और उत्साह, अध्याय को दोबारा पढ़ें दर्शकों की भावनाओं को प्रभावित किये बिना उन्हें भीड बनाना असंभव है क्या आप कलपना कर सकते हैं कि ड्राइ फ्लाइ फिशिंग या मिस्र की कला पर व्याख्यान सुनते समय औसत समूह भीड बन जाता है दूसरी ओर, 1914 में Home Rule Act पर चर्चा करके आलस्टर में किसी भी श्रोता को भीड में बदलने के लिए विश्व प्रसिद्ध वाकपटुता की आवश्यक्ता नहीं होती भीड की भावना काफी हद तक उस विशय पर निर्भर करती है जिसका उप्योग उनके व्यक्तित्व को एक चमकदार संपूनता में जोडने के लिए किया जाता है ध्यान दें कि जूलियस सीजर में शेक्स्पियर द्वारा दिये गए प्रसिद्ध अंतिम संसकार भाषण में एंटनी ने अपने श्रोताओं की भावनाओं के साथ कैसे खिलवाड किया लोग बड़बडाने वाली इकाईयों से एक इकाई, एक भीड बन गए सीजर के शव पर एंटनी का भाषण, मित्रों, रोमनों, देशवासियों मुझे अपने कान उधार दो, मैं सीजर को दफनाने आया हूँ, उसकी प्रशंसा करने नहीं मनुष्य जो बुराई करते हैं, वह उनके पीछे जीवित रहती है अच्छाई अक्सर उनकी हड़ियों में छिपी होती है, तो इसे सीजर के साथ ही रहने दो नोबल बुरूट्स हैथ ने आपको बताया कि सीजर महत्वा कांक्शी था यदि ऐसा था, तो यह एक गंभीर गलती थी, और सीजर ने इसका उत्तर गंभीरता से दिया यहाँ, बुरूट्स और बाकी लोगों की अनुमती के तहट, क्योंकि बुरूट्स एक सम्माननिय व्यक्ती है वैसे ही वे सभी, सभी सम्माननिय व्यक्ती है, मैं सीजर के अंतिम संसकार में बोलने के लिए आया हूँ वह मेरा दोस्त था, मेरे प्रतिवफादार और न्याय प्रिय था, लेकिन बुरूट्स का कहना है कि वह महत्वा कांक्शी था, और बुरूट्स एक सम्माननिय व्यक्ती है वह कई बंदियों को रोम में घर ले आया है, जिनकी फिरौती से सामान ने खजाना भर गया क्या सीजर में यह महत्वा कांक्शी लग रहा था, जब कंगाल रोय तो कैसर भी रोया, महत्वा कांक्शा कठोर चीजों से बनी होनी चाहिए, फिर भी बुरूट्स कहते हैं, वह महत्वा कांक्शी थे, और बुरूट्स एक सम्माननिय व्यक्ती है आप सभी ने देखा कि लुपरकल पर मैंने उसे तीन बार राजसी मुकुट भेंट किया, जिसे उसने तीन बार अस्वीकार कर दिया क्या यह महत्वा कांक्शा थी? फिर भी बुरूट्स का कहना है कि वह महत्वा कांक्शी था, और निश्चित ही वह एक सम्माननिय व्यक्ती है मैं ब्रूट्स ने जो कहा उसका खंडन करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, बलकि यहां मुझे वही बोलना है जो मैं जानता हूँ तुम सबने उससे एक बार प्रेम किया था, अकारण नहीं, फिर कौन सा कारण तुम्हें उसके लिए शोक करने से रोकता है हे न्याय, तु भाग गया है पशु जानवरों के पास और मनुष्य अपना विवेक खो चुके हैं धैर्य रखने के लिए अनुरोध मेरा दिल सीजर के साथ ताबूत में हैं और मुझे तब तक रुकना चाहिए जब तक वह मेरे पास वापस ना आ जाए रोता है वन प्लेबियन मुझे लगता है कि उनकी बातों में बहुत सारी वजहें है तो प्ली यदि आप इस विशय पर ठीक से विचार करें तो सीजर ने बहुत गलत किया है त्रीन प्ली क्या उसके पास स्वामी है? मुझे डर है कि उसकी जगह इससे भी बुरा कुछ आएगा चार प्ली क्या आपने उसके शब्दों को चिन्हित किया है? वह ताज नहीं लेगा इसलिए यह निश्चित है कि वह महत्वा कांग्शी नहीं थे एक प्ली यदि ऐसा पाया जाता है तो कुछ लोग इसका पालन करेंगे दो प्ली बेचारी आत्मा उसकी आँखें रोते-रोते आग की तरह लाल हो गई है तीन प्ली रोम में एंटनी से बढ़कर कोई महान व्यक्ति नहीं है चार प्ली अब उसे चिहनित करें वह फिर से बोलना शुरू करता है चीन्टी परन्तु कल कैसर का वचन जगत के विरोध में ठहर सकता था अब वह वहीं पड़ा है और कोई इतना कंगाल नहीं कि उसका आदर कर सके ओ स्वामी यदि मैं आपके दिल और दिमाग को विद्रोह और क्रोध के लिए उकसाने के लिए तैयार होता तो मुझे ब्रूट्स को गलत करना चाहिए और कैसियस को गलत करना चाहिए जो आप सभी जानते हैं सम्माननिय व्यक्ती है मैं उनके साथ अन्याय नहीं करूँगा मैं ऐसे सम्माननिये लोगों के साथ अन्याय करने के बजाए, मृतकों के साथ अन्याय करना, अपने आप पर और आप के साथ अन्याय करना पसंद करता हूँ लेकिन यहाँ सीजर की मुहर के साथ एक चर्म पत्र है मैंने इसे उसकी अलमारी में पाया यह उसकी इच्छा है आम लोगों को इस वसीयत को सुनने दो मुझे क्षमा करें मुझे पढ़ने का इरादा नहीं है और वे जाकर मृत सीजर के घावों को चूमेंगे और अपने नैपकिन को उसके पवित्र रक्त में डुबोएंगे हाँ, स्मृति के लिए उसके एक बाल की आचना करो और मरते समय अपनी वसीयत में इसका उलेक करो इसे अपने मुद्दे के लिए एक सम्रिद्ध विरासत के रूप में वसीयत करो हम वसीयत सुनेंगे, इसे पढ़ें मा केंटनी सभी, इच्छा, हम सीजर की इच्छा सुनेंगे मुझे इसे नहीं पढ़ना चाहिए ऐसा नहीं है कि आप जानते हैं कि सीजर आपसे कितना प्यार करता था तुम लकडी नहीं हो, तुम पत्थर नहीं हो, बलकि मनुष्य हो और मनुष्य होकर सीजर की इच्छा सुनकर ये तुमें भढ़काएगा ये तुम्हें पागल कर देगा, अच्छा हुआ कि तुम नहीं जानते कि तुम उसके वारिस हो, यदि आपको चाहिए, ओ, इससे क्या होगा? फोर पली, वसीयत पढ़ें, हम इसे सुनेंगे, एंटनी, आप हमें वसीयत पढ़ेंगे, सीजर की इच्छा, चीन्टी, क्या आप धैरे रखेंगे, क्या आप थोड़ी देर रुकेंगे, आपको इसके बारे में बताने के लिए मैंने खुद को तयार कर लिया है, मुझे डर ह कि मैंने उन सम्माननिय लोगों के साथ अन्याय किया है, जिनके खंजर ने सीजर को घायल कर दिया था, मुझे इससे डर लगता है, चार पली, वे गद्दार थे, माननिय पुरुष, सभी, इच्छा, वसीयत नामा, टू पली, वे खलनायक हत्यारे थे, इच्छा, वसीयत पढ़ें, चीन्टी, तो फिर आप मुझे वसीयत पढ़ने के लिए बाध्य करेंगे, फिर सीजर की लोद के चारों और एक घेरा बन तो पली, उतरना, वह रोस्ट्रम से नीचे आता है, तीन पली, तुम्हें छुट्टी मिल जाएगी, चार पली, एक अंगुठी, गोल खड़े रहो, एक पली, शव वाहन से खड़े हो जाओ, शरीर से खड़े हो जाओ, दो पली, एंटनी के लिए जगह, सबसे महान एंटन चिन्टी, नहीं, मुझ पर इतना दबाव मत डालो, दूर खड़े रहो, सभी, पीछे हटो, कमरा, पीछे हटो, चिन्टी, यदि आपके पास आंसु हैं, तो उन्हें अभी बहाने के लिए तयार हो जाएए, आप सभी इस आवरण को जानते हैं, मुझे याद है, पहली बा पर कैसी असका खंजर चला दिया गया, देखो, इरश यालू कासका ने कितना बड़ा हमला किया, इसके माध्यम से, प्रिय ब्रूट्स ने छुरा गोंपा, और जैसे ही उसने अपने शापित स्टील को उखाड़ा, मार्क कैसे सीजर के खून ने उसका पीछा किया, सीजर ने उससे कितना प्यार किया, यह सभी में से सबसे निर्दई कटोती थी, जब माहान सीजर ने उसे छुरा गोंपते देखा, तो कृता अग्नता, गदारों की भुजाओं से भी अधिक मजबूत, ने उससे पूरी तरह से हरा दिया, फिर उसके शक्तिशाली दिल को त और उसके चोगे में उसका चेहरा दब गया, यहां तक कि पोंपी की मूर्ती के आधार पर भी, जिस पर पूरे समय खून बहता रहा, महान सीजर गिर गया, वाह, क्या गिरावट थी मेरे देशवासियों, तब मैं और तुम और हम सब गिर पड़े, जबकि हमारे उपर खू सीजर के वस्तर को घायल देखते हो, तुम यहां देखो, यहां वह खुद है मर्द, जैसा कि आप देख रहे हैं, गद्दारों द्वारा, एट पली, ओ, दयनिय तमाशा, दो पली, ओ, महान सीजर, तीन पली, ओ, मनहूस दिन, चार पली, ओ, गद्दारों, खलनायकों, एट पली, ओ, सबसे खूनी द्रिश्य, दो पली, हम बदला लेंगे, सभी, बदला, सीख बर्न फायर किल्डे के बारे में, किसी गद्दार को जिन्दा मत रहने दो, चीन्टी, ठहरो देशवासियों, ओ, ओ, पली, वहां शांती, नेक एंटनी को सुने, दो पली, हम उसे सुनें हम उसका अनुसरण करेंगे, हम उसके साथ मरेंगे, चीन्टी, अच्छे दोस्त, प्यारे दोस्त, मैं आपको विद्रोह की ऐसी अचानक बाढ़ के लिए उत्तेजित नहीं कर रहा हूँ, जिन लोगों ने यह काम किया है, वे सम्मान निये हैं, अफसोस, उनके पास कितने निजी दोख हैं, मैं नहीं जानता, इसने उनसे ऐसा करवाया, वे बुद्धिमान और प्रतिष्ठित हैं, और निह संदे तुम्हें उचित उत्तर देंगे, मित्रो, मैं तुम्हारा हृदय चुराने नहीं आया हूँ, मैं कोई वक्ता नहीं हूँ, जैसा बूट्स है, ले कि मेरे पास न तो बुद्धी है, न शब्द, न मूल्य, न कार्य, न ही कथन और न वानी की शक्ती, जो मनुष्यों का खून भढ़काए, मैं तो केवल ठीक ही कहता हूँ, मैं तुमसे वही कहता हूँ, जो तुम आप ही जानते हो, अपने प्यारे सीजर के घाव दिखाओ, बेचारे, गरीब, गूंगे मुँ, और उनसे मेरे लिए बोलने को कहो, लेकिन क्या मैं ब्रूट्स और ब्रूट्स एंटनी, एक एंटनी था जो आपकी आत्माओं को जगजोर देगा, और सीजर के हर घाव में एक जीब डाल देगा, जो रोम के पत्थरों को उठने और व चींटी, फिर भी, मेरी बात सुनो, देशवासियों, फिर भी मुझे बोलते हुए सुनो, सभी, शान्ती, हो, सुनो एंटनी, सबसे महान एंटनी, चींटी, क्यूं दोस्तों, आप नजाने क्या क्या करने जाते हैं, सीजर, इस प्रकार आपके प्रेम का पात्र कहां है, चलो रुकें और वसियत सुने, चीन्टी, यहाँ वसियत है और सीजर की मुहर के तहट, वह प्रत्येक रोमन नागरिक को, प्रत्येक अनेक व्यक्ति को 75 द्राख्मा देता है, दो पली, सबसे महान सीजर, हम उसकी मौत का बदला लेंगे, तीन पली, हे शाही सीजर, चीन्टी धैर्य पूर्वक मेरी बात सुनो, सभी, शान्ती, हो, चीन्टी, और उसने अपकी सारी भूमी और अपके निज जंगल और नए लगाय हुए बाग भी तुम्हारे लिते तिब्र के इसपार छोड़ दिये हैं, उसने उन्हें तुम्हारे और तुम्हारे उत्तरा धिकारिय के लिए, सदा के लिए, सुख के लिए छोड़ दिया है, कि वे विदेश में घूमें और अपना मनोरंजन करें, यहां एक सीजर था, ऐसा दूसरा कब आता है? एक पली, कभी नहीं, कभी नहीं, आओ, दूर, दूर, हम उसके शरीर को पवित्र स्थान पर जला देंगे, और ब्रांडों से गद्दारों के घरों में आग लगा देंगे, शरीर उठाओ, दो पली, जाओ, आग ले आओ, तीन पली, बेंचों को गिराओ, चार पली, फॉर्म, खिड़कियां, कुछ भी गिरा दो, निश्पादित, नागरिक, शरीर सहित, चिंटी, अब इसे काम करने द तुम शरारत कर रहे हो, तुम जो मार्ग चाहो ले लो, एकल, लेखा परिक्षकों को एक भीड में एक जुट करना, उनकी सामान्य जरूरतों, आकांकशाओं, खत्रों और भावनाओं को व्यक्त करना, अपना संदेश देना, ताकि एक के हित सभी के हित प्रतीत हों, एक व प्रासदी को सार्वभॉमिक बना दिया, फिर मैं और आप और हम सभी गिर गए, जबकि खूनी राजद्रों हमारे उपर पनप रहा था, तालियां, आम तोर पर भावना का संकेत, दर्शकों को एक जुट करने में मदद करती है, तालियों की गड़गडाहट से भीड की प् ग्यापन डाला गया, तो किसी ने तालियां बजाना शुरू कर दिया, और भीड भेड की तरह आँख मूह कर तब तक नकल करती रही, जब तक कि किसी ने चुटकुले को नहीं देख लिया, और हसे, तब भीड ने फिर से एक नेता का अनुसरण किया, और अपनी मूर्खता पर हसे और सराहना की, अभीनेता कभी-कभी अपनी पंक्तियों पर उंगलियां चटका कर तालियां बजाना शुरू कर देते हैं, पहली कुछ पंक्तियों में से कोई इसे हलकी तालियां समझने की भूल करेगा, और पूरा थेटर तालियां बजाने लगेगा, एक चौकस ल सीन आलोचकों का दर्शक है, लेकिन एक बार उन्हें एक साथ हंसने के लिए तयार करें और प्रत्येक एक हंसी कई अन्य लोगों को अपने साथ ले जाती है, जब तक कि पूरा थेटर गूंज न जाए और मनोरंजन करने वाले ने स्कोर न कर लिया हो, निश्चित रूप से ये दिखावटी योजनाएं हैं और प्रेरणा का जरा भी स्वाद नहीं लेते हैं, लेकिन हजारों वर्षों में भीड ने अपने स्वभाव में कोई बदलाव नहीं किया है, और सबसे महान उपदेशक और सबसे छोटे स्टंप वक्ता के लिए एक ही कानून लागू होता है, आपको अपने दर्शकों को एक जुट करना होगा या वे आपके संदेश को पसंद नहीं करेंगे, महान वक्ता के उपकरण वाडे विले मोनोलोजिस्ट के समान सपष्ट नहीं हो सकते हैं, लेकिन सिध्धान्त वही है, वह कुछ सार्व भौमिक नोट पर प्रहार करने की कोशिश करते हैं, जिससे उनके सभी श्रोता एक ही समय में एक जैसा महसूस करेंगे, प्रचारक को यह तब पता चलता है, जब वह संबोधन से ठीक पहले एकल कलाकार से कोई मार्मिक गीत गाता है, या वह पूरी मंडली को गाने के लिए कहेगा, और यही मनो विज्ञा अब हर कोई गाए, क्योंकि वह जानता है कि जो लोग गीत में शामिल नहीं होंगे, वे अभी भी भी भीड से बाहर हैं, कई बार लोकप्रिय प्रचारक अपनी बात के बीच में रुख गए, जब उन्हें लगा कि उनके श्रोता पिघले हुए द्रव्यमान के बजाए इक और एक समवेदन शील वक्ता उस स्थिति को सबसे निराशा जनक रूप से महसूस कर सकता है, और अचानक मांग की कि हर कोई उठे और गाए, या किसी परिचित अंश को जोर से दोहराएं, या एक स्वर में पढ़ें, या शायद उन्होंने अपने प्रवचन के सूत्र को ए एक ऐसी कहानी बताने के लिए छोड़ दिया है, जो लंबे अनुभव से, उन्हें पता था कि उनके श्रोताओं को एक सामान्य भावना में लाने में विफल नहीं होगी, ये चीजें वक्ता के लिए महत्वपूर्ण संसाधन हैं, और वह खुश है जो इनका उपियोग यो प्रकृती के शाश्वत नियमों को पहचानना चाहिए, आप से किसी भी तरह से मंच पर चालबाज बनने का आग्रह नहीं किया जाता है, लेकिन अपनी वानी की गरिमा को नश्ट मत करो, पूरी तरह से सही होना उतना ही मूर्खता पूर्ण है जितना की शेखी बगारना, ऐसा न करें, बलकि अपने दर्शकों में उन विश्व पुराने तत्वों से अपील करें, जिन्हें डेमोस्तनीज से लेकर सैम स्मॉल तक सभी महान वक्ताओंने पहचाना है, और यह सुनिश्चित करें कि आप अपने श्रोताओं को अयोग्य रूप से उत्तेजित करके अपनी शक्तियों को कमजोर न करें, बिखरे हुए दर्शकों में उत्साह जगाना उतना ही कठिन है जितना बिखरी हुई लकडियों से आग जलाना, दर्शकों को भीड में परिवर्तित करने के लिए उन्हें भीड के रूप में प्रदर्शित करना होगा, ऐसा तब नहीं सघंता से बैठाए, कितने ही उपदेशकों ने उस विशाल भवन पर शोक व्यक्त किया है, जिस पर आम तोर पर एक बड़ी मंडली होती थी, जो रविवार के बाद रविवार को ठंडे और ठंडे एकांत में बिखरी रहती थी, बिशप ब्रूक्स स्वयम सेंट की विशा जमने होती है, जबकि अन्य समय में छोटे पार्श्व चैपलों का उपयोग किया जाता है। क्रॉम्वेल की रेजिमेंटों ने लड़ाई से पहले प्रार्थना की और भजन गाते हुए लड़ाई में शामिल हुई। 1914 में मार्सिलेज गाते हुए फ्रांसीसी कोर ने जर्मनों पर एक व्यक्ति के रूप में आरोप लगाया। इस तरह के एक जुट करने वाले उपकरण भावनाओं को जगाते हैं, सैनिकों को कट्टर भीड बनाते हैं और अफसोस अधिक कुशल हत्यारे बनाते हैं। अध्याए 26, पंकों वाले गोडे की सवारी。 सोचना और महसूस करना प्रतिभाशाली व्यक्तिうों के दो बड़े विभाग हैं, तर्कशील व्यक्ति और कल्पना शील व्यक्ति। इसाहाक, डिसराइली, प्रतिभाशाली व्यक्तियों का साहित्यक चरित्र और जैसे ही कलपना अज्ञात चीजों के रूप सामने लाती है, कवी की कलम उन्हें आकार में बदल देती है और हवादार कुछ भी नहीं देती, एक स्थानिय निवास और एक नाम. जो लोग मुख्य रूप से जीवन की व्यवहारिकताओं से निपटते हैं, उनके बीच यह सोचना आम बात है कि प्रत्यक्ष सोच की तुलना में कलपना का कोई महत्व नहीं है. वे सहिशनूता के साथ मुस्कुराते हैं जब एमर्सन कहते हैं कि विज्ञान कलपना के प्रती अपना कर्तव्य नहीं जानता, क्योंकि ये एक कालपनिक निबंधकार, एक दार्शनिक, एक कवी के शब्द हैं. लेकिन जब सामराज्जियों के अदम में वेल्डर नेपोलियन ने घोशना की कि मानव जाती अपनी कलपना से संचालित होती है, आधिकारिक शब्द उनके सम्मान का कारण बनता है. सच है, इसे उस अन्य महत्वपूर्ण दल शुद्ध विचार में फिट होना चाहिए, लेकिन जब ऐसा होता है, तो यह सवाल उठाया जा सकता है कि मनुष्य की खुशी और भलाई के लिए महत्वपूर्ण परिणामों में से कौन अधिक उत्पादक है? जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, यह और अधिक स्पष्ट होता जाना चाहिए. यह शारिरिक यह आध्यात्मिक हो सकता है, यह दोनों मानसिक छवी एक ही समय में सबसे अराजक और सबसे कानून का पालन करने वाला बच्चा है, जो कभी भी मन से पैदा हुआ है. सबसे पहले, जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, कल्पना की प्रक्रिया के बारे में हम अब एक प्रक्रिया के रूप में सोच रहे हैं, न कि एक संकाय के रूप में जो काम में स्मृती है. इसलिए हमें इसे मुख्य रूप से एक के रूप में मानना चाहिए. प्रजननात्मक कल्पना हम किसी चीज को देखते, सुनते, महसूस करते, छकते या सूंगते हैं और समवेदना समाप्थ हो जाती है. फिर भी हम इच्छा नुसार ऐसी भावनाओं को पुर्ण उत्पन्न करने की अधिक या कम क्षमता के प्रति सचेत हैं. आम तोर पर दो विचार, छवी की जीवन्तता को नियंत्रित करेंगे, जिससे मूल प्रभाव की ताकत पैदा होगी, और दूसरे की तुलना में एक दिमाग की प्रजनन शक्ति पैदा होगी. फिर भी प्रत्येक सामान्य व्यक्ति कुछ हद तक स्पष्टता के साथ छवियां उत्पन्न करने में सक्षम होगा. तथ्य यह है कि सभी दिमागों में यह इमेजिंग क्षमता समान माप में नहीं होती है. इस प्रश्ण के सार्वजनिक वक्ता की अध्ययन पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा. कोई भी व्यक्ति जो कम से कम कुछ काव्यात्म कावेगों को महसूस नहीं करता है, वह गंभीरता से कवी बनने की आकांक्षा रखता है. फिर भी कई लोग जिनकी इमेजिंग क्षमताएं इतनी निश्क्रिये हैं कि वास्तव में मृत्प्रतीत होती हैं, वे सार्वजनिक वक्ता बनने की आकांक्षा रखते हैं. ऐसे सभी लोगों से हम अत्यंत गंभीरता से कहते हैं, अपनी छवी बनाने के उपहार को जागरित करें, क्योंकि सबसे ठंडे तारकिक प्रवचन में भी यह निश्चित रूप से महान सेवा साबित होगा. यह महत्व पूर्ण है कि आप तुरंत पता लगा लें कि आपकी कलपना कितनी पूर्ण और कितनी भरोसे मंद है, और उत्सवों की पूर्व व्यवस्था करने में वे जो अनोखी क्षमता दिखाते हैं और रणनीती और रणनीती के लिए उनकी निस्संदेह प्रतिभा दर्शाती है, कि वे असामान्य स्पष्टता के साथ प्रभावों की भविश्यवानी करने में सक्षम हैं। सभी तकनीकी युक्तियों में उनकी सरलता उसी दिशा में एक अतिरिक्त प्रमान है और इसी तरह उनकी अभी व्यक्ति की विलक्षन स्पष्टता भी है। उनका वाक्यांश फिगर्ज वॉस या पिक्चर टू यॉर्सेल्फ उनकी धारणा के प्रमुख तरीके को व्यक्त करता प्रतीत होता है। छवी का हमारा समकक्ष अस्पष्ट है। लेकिन इस संबंध में व्यक्तियों में उतना ही अंतर है जितना उदाहरण के लिए डच्चों में फ्रांसीसी से होता है। और यह न केवल उन लोगों के लिए सच है जिन्हें उनके दोस्तों द्वारा क्रमशह कल्पनाशील या अकल्पनाशील के रूप में वर्गी कृत किया गया है, बलकि उन लोगों के लिए भी सच है जिनके गुण या आदतें अच्छी तरह से जात नहीं हैं। आईए प्रयोग के लिए 6 सबसे प्रसिद्ध प्रकार की इमेजिंग को लें और व्यवहार में देखें कि वे हमारे दिमाग में कैसे उत्पन्न होती हैं। प्रसिद्ध को फिर से कॉल करें, यह आज सुभ़ के नाश्ते की मेज के आसपास के द्रिश्य को और अधिक संकेत देता है। आप पर कितनी मजबूती से हावी हो रहा था। क्योंकि अक्सर हम जो देखते हैं उस पर इतने अधिक केंद्रित हो जाते हैं कि हम इस तथ्थि के बारे में कोई विशेश विचार नहीं करते हैं कि यह हमें प्रभावित कर रहा है। यह जानकर आपको आश्चर्य हो सकता है कि आप किसी द्रिश्य की छवी कितनी सठीकता से बना पाते हैं। जब छवी पर सचेत रूप से अपना ध्यान केंद्रित करने और मूल को देखने के समय के बीच काफी समय बीथ चुका होता है। बी, श्रवन छवी शायद हमारे याद किये गए अनुभवों में से अगली सबसे ज्वलंत है। यहां संगती समानताएं सुझाने में सक्षम है। बगल की सारी दुनिया को बंद कर दें और चट्टानी पहाणों के बीच तेज घडगडाहट की लकडी के खिलाफ लकडी की अजीब आवाज को सुनें। दस पिनों के खिलाफ गेंद की टककर इसका संकेत दे सकती है। मोटर छवी दूसरे स्थान के लिए श्रवण के साथ एक करीबी प्रतिसपर्धी है। क्या आप कभी रात में जगें हैं? आपकी सभी मानस्पेशियाँ तनी हुई हैं और प्रयास कर रही हैं। आपने अपने आपको विरोधी फुटबॉल लाइन के सामने तनाव महसूस करते हुए महसूस किया है जो पत्थर की दीवार की तरह या आपके बिस्तर के हेड़ बोर्ड की तरह मजबूती से पकड़ी हुई है। या स्वेच्छा से नाव की गति को याद करें जब आप अंदर से चिलाए ये सब मेरे उपर है। ट्रेन का खतरनाक ढंक से रुकना, लिफ्ट का अचानक डूब जाना या रॉकिंग चेर का अप्रत्याशित रूप से गिर जाना आगे के प्रयोगों के रूप में काम कर सकता है। D. स्वाद संबंधी चवी काफी आम है, जैसा कि नीम्बू खाने का विचार गवाही देगा। कभी-कभी एक आनंद दायक रात्रिभोज की आनंद दायक याद वर्षों बाद मुह में पानी ला देती है। या विशेश रूप से न्रिशंस दवा की चवी बचपन में एक दिन को मनहूस बनाने के बाद लंबे समय तक नाक पर जुर्रियां डालती है। E. ग्राण चवी और भी अधिक नाजुक है। कुछ ऐसे हैं जो कुछ गंधों की स्मृती से बीमारी से प्रभावित होते हैं। जबकि अन्य लोग मन भावन घ्राण चवीयों के उदै से सबसे मनोरम समवेदनाओं का अनुभव करते हैं। द्वाट एफ, स्पर्ष, छवी, किसी अन्य का नाम लेने के लिए बहुत शक्तिशाली है। क्या आप छोटी-छोटी कीलों वाली उंगलियों से रगड़े गए मखमल के बारे में सोचकर काँ पुठते हैं। या क्या आप कभी बर्फ के ठंडे चूले को छूने से जल गए थे? या सुखद स्मृती, क्या आप अभी भी किसी प्रियेजन के अनुपस्थित हाथ का स्पर्ष महसूस कर सकते हैं? ये याद रखें कि इन में से कुछ छवियां हमारे दिमाग में मौजूद हैं। सिवाए इसके कि दुरघटना ग्रस्त हिम्सखलन की दृष्य और ध्वनी एक ही है, हंटमैन की बंदूक की फ्लैश और रिपोर्ट भी हमारे लिए बहुत करीब आ गई है। इस प्रकार, इमेजिंग विशेश रूप से जागरूक प्रजनन कल्पना हमारी मानसिक प्रक्रियाओं का एक मूल्यवान हिस्सा बन जाएगी, जिस अनुपात में हम इसे निर्देशित और नियंतरित करते हैं। उपरोक्त सभी उदाहरण और निसंदेह आपके द्वारा स्वयम किये गए कई प्रयोग भी केवल प्रजननात्मक हैं। ये तैयार होने से पहले ही वह गुजर गया। परंतु उसका सिर बादलों को छेदता है, वह पृत्वी और स्वर्ग दोनों का पुत्र है। यहां एक तथ्य पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है। कलपना अनुपात में एक मूल्यवान मानसिक संपत्ती है, क्योंकि यह शुद्ध कारण की उच्च बौधिक शक्ति द्वारा नियंत्रित होती है। प्रकृती का अशिक्षित बच्चा अधिकतर छवियों में सोचता है और इसलिए उन्हें अनावश्यक महत्व देता है। वह आसानी से वास्त्विक को अवास्त्विक के साथ भ्रमित कर देता है, उसके लिए वे समान मूल्य के होते हैं। लेकिन प्रशिक्षन प्राप्त व्यक्ती आसानी से एक को दूसरे से अलग कर देता है और प्रत्येक का मूल्यांकन सही ढंक से नहीं तो कुछ हद तक न्याय के साथ करता है। तो हम देखते हैं कि अनियंत्रित इमेजिंग एक पतवार रहित स्टीमर का निर्मान कर सकती है। एक शक्तिशाली नाटक का समापन, एक आर्थिक बाधा पर काबू पाना, योजना एक उदात्त कविता के लिए और दर्शकों की सम्मोह घेराबंदी के लिए। वास्तव में प्रत्येक की कल्पना एक शवी में की जानी चाहिए। और कुछ आधुनिक कल्पना शील हीराम द्वारा ट्रेस्टल बोर्ड पर रखी गई योजनाओं और विशिष्टताओं के अनुसार वास्तविक्ता में ढाला जाना चाहिए। जो किसान अपने पास मौजूद बीज से संतुष्ट रहेगा, उसे कोई फसल नहीं मिलेगी। चवियों को याद करने की क्षमता से संतुष्ट न रहें। बलकि क्या है की नीव पर क्या हो सकता है का निर्मान करके अपनी रचनात्मक कल्पना को विक्सित करें। सार्वजनिक भाषण में इमेजिंग का उपयोग। इस समय तक आप मंच की कला में इन विचारों का कुछ सामान्य अनुप्रयोग पहले ही कर चुके होंगे, लेकिन अब हमें कई विशिष्ट उपयोगों का उलेक करना होगा। 8. भाषण की तैयारी में इमेजिंग ए तैयारी करते समय अपने दर्शकों की छवी अपने सामने रखें। यहां निराशा छिपी हो सकती है। और आप हर आपात स्थिती के लिए तैयार नहीं रह सकते हैं। लेकिन मुख्य रूप से आपको अपने दर्शकों से मिलना होगा। इससे पहले कि आप वास्तव में अवसर, विशय और वक्ता के प्रती संभावित मनुदशा और द्रिष्टिकोंड की कल्पना करें। बी, जब आप अपने भाशन के हिस्सों को तयार कर रहे हों तो समग्र रूप से कल्पना करें। अन्य था क्या आप यह नहीं देख पाएंगे कि इसके हिस्सों को एक साथ कैसे फिट किया जाएगा। सी, उस भाशा की छवी बनाएं जिसका आप उप्योग करेंगे, जहां तक लिखित या तातकालिक भाशन निर्देशित कर सकता है। पश्ट रूप से वास्तविक तुलना आपके विचार को उस तरह इंगित न कर दे जैसे स्टील तीर की नोक को इंगित करता है। ओ के आरंब से निम्नलिखित विवरन की ताजगी और प्रभाव शीलता पर ध्यान दें। हेंरी की कहानी दा हार्बिंगर यो केल की सुस्त छाती में वसंत ज्वार महसूस होने से बहुत पहले क्या शहरी आदमी जानता है कि घास की हरी देवी उसके सिंहासन पर है। वह अपने नाश्ते में अंडे और टोस्ट पत्थर की दीवारों के पास बैठता है, अपना सुभा का अख़बार खोलता है और देखता है कि पत्तरकारिता पोस्ट पर शब्दा डंबर छोड़ रही है। जबकि स्प्रिंग के कोरियर एक समय हमारी सूक्ष मिंद्रियों के प्रमान थे, अब एसोसियेटेड प्रेस ये काम करता है। पैर के साथ पालतू जंगली हंस की नियमित यात्रा, कांग्रेसी जिंक्स द्वारा सदन में कुनैन की कीमत बढ़ाने के लिए, ड्रग ट्रस्ट का मूल प्रयास, बिजली गिरने से गिरा पहला लंबा चिनार और शरण लेने वाले सामान्य रूप से स्तब्ध पिकनी कर, एले गेनी नदी में बर्फ के ढेर की पहली दरार, राउंड कॉर्णर के समवाद दाता द्वारा उसके काईदार बिस्तर में बैंगनी रंग की खोज, ये बढ़ते मौसम के उन्नत संकेत हैं, जो बुद्धिमानी से जुड़े हुए हैं, शेहर, जबकि किसान को अपने व और स्कॉयर पेटरग्रेव के चरागाह में मारे गए पांच फुट के जुनजुने की रिपोर्ट की अखबार में पुष्टी हो जाती है, एक घिसे पिटे लेखक ने शायद कहा होगा कि अखबार ने शेहर के लोगों को वसंत के बारे में बता दिया, इस से पहले की किसा इसका कोई सबूत देख पाता, लेकिन वसंत का असली अग्रदूत प्रेम था और वसंत में एक युवा व्यक्ति की कल्पना हलके से विचारों में बदल जाती है, प्यार. 2. भाशन देने में इमेजिंग जब एक बार भाशन देने का जुनून आप पर चड़ जाता है और आप शायद लोहा गर्म होने तक प्रहार करके गर्म हो जाते हैं ताकि गर्म होने पर आप प्रहार करने से न चूकें, आपका मूड दूर दर्शिता वाला होगा. फिर A. अतीत की भावना की फिर से छवी बनाएं जो अन्यत्र अधिक हो. अभिनेता जब भी अपनी कथनात्मक पंक्तियाओं प्रस्तुत करता है तो पुरानी भावनाओं को याद करता है. B. जिन दृशियों का आपको वर्णन करना है, उन्हें छवी में पुणह बनाएं. C. प्रकृती में उन वस्तुओं की छवी बनाएं, जिनके स्वर को आप चित्रित कर रहे हैं, ताकि असर और आवाज और अंदोलन, इशारे पूरी तरह से स्पष्ट रूप से चित्रित हो जाएं. केवल इस तथ्य को बताने के बजाए कि विसकी घरों को बरबाद कर देती है, संयम वक्ता एक शराबी को चित्रित करता है, जो अपनी पत्नी के साथ दुर्व्यवहार करने और अपने बच्चों को मारने के लिए घर आता है. यह सत्य को अमूर्थ शब्दों में कहने से कहीं अधिक प्रभावी है. युद्ध की क्रूर्ता को चित्रित करने के लिए इस तथ्य पर अमूर्थ रूप से जोर ना दें कि युद्ध क्रूर है. सैनिक को दिखाओ, जिसका एक हाथ फटने वाले गोले से उड़ गया था, युद्ध के मैदान में पानी की गुहार लगाते हुए लेटा हुआ था. बच्चों को आंसुओं से सने चेहरे, खिडकी के शीशे के सामने दबाए, अपने मृत पिता के वापस आने की निर्मान कर सकें. तृतिये, इमेजिंग आदत कैसे प्राप्त करें? क्या आपको वह अमेरिकी राजनेता याद है जिसने कहा था कि फिर से शुरू करने का तरीका फिर से शुरू करना है? आवेदन स्पष्ट है. इस अध्याय के पहले सरल विशलेशन से शुरुआत करते ह हुए छवी निर्मान के अपने गुणों का परीक्षन करें. एक-एक करके कई प्रकार की छवियों का अभ्यास करें. फिर संयोजन में दूसरों को भी जोडें. क्योंकि कई छवियां जटिल रूप में हमारे सामने आती हैं, जैसे एक उत्साही भीड का संयुक्त शोर और धक्का मुक्की और गर्मगंध. प्रजनन इमेजिंग पर अभ्यास करने के बाद उत्पादक की ओर मुडें. प्रजनन से शुरुआत करें और आविशकार की खेती के लिए उत्पादक विशेशताओं को जोडें. बार-बार, द्रिश्यों, ध्वनियों, द्रिश्यों को पूरी तरह से कालपनिक ताने बाने में बुन कर अपने मूल उपहारों को पूरी तरह से जीवन्त होने दें. कलपना की सारी सुन्दर दुनिया आपके पंखों वाले घोडे की यात्रा के लिए खुली है. इसी प्रकार अपने आपको आलंकारिक भाशा के प्रयोग में प् पहले भेद करना सीखें और फिर इसके विविध रूपों का उप्योग करना सीखें. अध्याय 27 शब्दावली का विकास पतंग उड़ाने वाले लड़के अपने सफेद पंखों वाले पक्षियों को ढोते हैं. जब आप शब्द उचाल रहे हों तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं. आग से सावधान रहें ये अच्छी सलाह है जिसे हम जानते हैं. शब्दों से सावधान रहें इससे दस गुना दो लोग नी है. अव्यक्त विचार कई बार मृत प्राय हो जाते हैं. परन्तु जब वे कहते हैं तो परमेश्वर स्वयम उन्हें मार नहीं सकता. शब्द शब्दावली का एक विशेश और सामान्य अर्थ भी है. सच है. सभी शब्दावलियां भाशा के रोजमर्रा के शब्दों पर आधारित होती हैं, जिनमें से विशेश शब्दावलियां हों विकसित होती हैं. लेकिन ऐसे प्रत्येक विशिष्ट समूह के पास इन शब्दों का उपियोग अन्य शब्दावलियों में भी किया जा सकता है। लेकिन यह तत्य कि वे अभिव्यक्ति के एक अद्वितिय क्रम के अनुकूल हैं। उन्हें किसी विशेश शिल्प या कॉलिंग के लिए विशेश मूल्य के रूप में चेहनित करते हैं। इस संबंध में सार्वजनिक वक्ता कवी, उपन्यासकार, वैज्यानिक, यात्री से बिलकुल भी भिन्न नहीं होता है। उसे अपने रोजमर्रा के स्टॉक में विचार की सार्वजनिक प्रस्तुती के लिए मूल्यवान शब्द जोड़ने चाहिए। प्रभावी वक्ताओं के प्रवचनों के अध्ययन से इस तथ्य का पता चलता है कि उन्हें शक्ती, विशालता, गती, क्रिया, रंग, प्रकाश और उनके सभी विप्रीतों को दर्शाने वाले शब्दों का शौक है। वे अकसर विभिन भावनाओं को अभिव्यक्त करने वाले शब्दों का प्रयोग करते हैं। वर्ण नात्मक शब्द संज्जा के साथ नए संबंधों में प्रयुक्त विशेशन और उपयुक्त विशेशनों का स्वतंत्र रूप से उप्योग किया जाता है। दरसल सारवजनिक भाषण की प्रकृती हलके अतिरंजित शब्दों के उपयोग की अनुमती देती है, जो श्रोता के निर्णय तक पहुँचने तक केवल एक उचित प्रभाव छोडेंगे। 32 बुक नोट आदत बनाए किसी शब्द को धारण करने में तीन चीजें शामिल होती हैं। उसके विशेश और व्यापक अर्थों को जानना, दूसरे शब्दों से उसके संबंध को जानना और उसका उपयोग करने में सक्षम होना। जब आप किसी अपरिचित अर्थ में प्रयुक्त किसी परिचित शब्द को देखते या सुनते हैं, तो उसे लिख लें। उस पर गौर करें और उस पर महारत हासिल कर लें। प्रोफेसर अलबर्ट ए, हैंकॉक कहते हैं, एक लेखक की शब्दावली दो प्रकार की होती है, अव्यक्त और गतिशील, अव्यक्त वेशब्द जिन्हें वह समझता है, गतिशील वेशब्द जिन्हें वह आसानी से उपयोग कर सकता है। प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ती उन सभी शब्दों को जानता है, जिनकी उसे आवश्यक्ता है, लेकिन हो सकता है कि उसके पास वे सभी सक्रिय सेवा के लिए तयार न हो। साहित्यक उच्चारण की समस्या अव्यक्त को गतिशील में बदलने में निहित है। आपकी गतिशील शब्दावली वह है जिसे आपको विशेश रूप से विक्सित करना चाहिए। A. College Magazine खंड, Memories and Portraits में अपने निबंध में, स्टीवेंसन ने दिखाया है कि कैसे वह शब्दों के उप्योग में नकल से मौलिक्ता की ओर बढ़े। उनकी साहित्तिक शैली के निर्माण में उनका विशेश संदर्भ था, लेकिन शब्द शैली के कच्चे माल हैं और उनके उतक्रिष्ट उदाहरण का सार्वजनिक वक्ता द्वारा विवेग पूर्ण तरीके से पालन किया जा सकता है। उनके संबंधों में शब्द अकेले समझे जाने वाले शब्दों की तुलना में कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। इस से प्रयास किया और फिर असफल रहा और हमेशा असफल रहा लेकिन कम से कम इन व्यर्थ मुकाबलों में मुझे लए, सामनजस्य, निर्मान और भागों के समनवय में कुछ अभ्यास मिला। इस प्रकार मैंने हेजलिट, लैंब, वर्ड्सवर्थ, सर, थॉमस ब्राउन, डेफो, हौथॉर्ण, मौन्टेंजी तक मोहक वानर की भूमिका निभाई है। यह पसंद है या नहीं? लिखना सीखने का यही तरीका है. चाहे मुझे लाब हुआ हो या नहीं, यही तरीका है. यह वह तरीका था जिससे कीट्स ने सीखा, और साहित्य के प्रती कीट्स से बेहतर स्वभाव कभी नहीं था. यह इन नकलों का महान बिंदू है कि छात्र की पहुँच से परे उसका अद्वितिय मॉडल अभी भी चमकता है. उसे अपनी इच्छानुसार प्रयास करने दें, उसे अभी भी असफलता का भरोसा है और यह एक पुरानी और बिलकुल सच्ची कहावत है कि असफलता ही सफल का एक मात्र रास्ता है. संदर्भ पुस्तक की आदत बनाएं किसी शब्द के अपने सामान्य ज्यान से तब तक संतुष्ट न रहें जब तक कि आप उसके अर्थ और उप्योग के अलग-अलग रंगों में महारत हासिल न कर लें. मात्र प्रवाह निश्चित रूप से घ्र करने का साहस नहीं कर सकता. उदाहरण के लिए मेंटल या मॉडल या मात्रा के विभिन अर्थों के बारे में सोचें. एक संक्षिप्त शब्द कोश का कोई भी देर से संस्करन अच्छा है और इसे अपने पास रखने के लिए त्याग करना उचित है. परियायवाची और व सेंधमार, बदमाश, लुटेरा, डाकू, लुटेरा, समुद्री डाकू और कई अन्य जैसे शब्द समुहों के बीच अर्थ के रंगों पर विचार करें या हिब्रू, यहूदी, इसराइली और सेमाइट के बीच अंतर. याद रखें कि परियायवाची शब्दों की कोई भी किताब तब तक भरोसे मंद नहीं होती, जब तक कि उसे शब्द कोश के साथ प्रयोग ना किया जाए. अंग्रेजी भाषा का एक थिसारस, डौ, द्वारा, फ्रांसिस ए, मार्च, महेंगा है, लेकिन पूर्ण और आधिकारिक है. परियायवाची और विलोम शब्द की छोटी-छोटी पुस्तकें बहुत आयत में हैं, तो तातीस अंग्रेजी भाषण के संयोजकों का अध्येयन करें. इस शीर्शक पर फरनल्ड की पुस्तक रतनों की खान है. अप्रत्याशित नुकसान और या के लिए, जबकी और कई पेचीदा छोटे संयोजकों के धीले उप्योग में नहित हैं, शब्द व्युत्पत्तियां सुझावात्मक्ता से भरपूर होती हैं. हमारी अंग्रेजी विदेशी भाषाओं की इतनी देन है और सदियों से इसमें इतनी बदलाव आ गया है कि संपूर्ण संबोधन एक प्राचीन शब्द मूल में छुपे एक ही मूल विचार से विक्सित हो सकते हैं. अनुवाद शब्दों पर महारत हासिल करने का उतक्रिष्ट अभ्यास है और व्युत्पत्तियों के अध्यन के साथ अच्छी तरह मेल खाता है. परिचित अभिव्यक्तियों की उत्पत्ति दिखाने वाली वाक्यांश पुस्तकें यह दिखा कर हम्में से अधिकांश को आश्चर्य चकित कर देंगी कि रोज मर्रा की बोली का उप्योग कितनी लापरवाही से किया जाता है. ब्रूर की ये डिक्ष्णरी औफ फरेज, एंड फेबल, एडवर्ड्स की वर्ड्स, फैक्ट्स, एंड फरेजस और थॉर्नटन की एन अमेरिकन ग्लोसरी सभी अच्छी है. तीन खंडों में एक महंगी कृती है, एक उपसर्ग या एक प्रत्याय अनिवार्य रूप से मूल की शक्ति को बदल सकता है. जैसे कि मास्टरफुल और मास्टरली, अवमानना योग्य और अवमानना पूर्ण, इर्शालू और इर्शालू. इस प्रकार शब्दों को उनके तने, उपसर्ग और प्रत्या के अनुसार समूहों में अध्ययन करना, उनके अर्थ के रंगों पर महारत हासिल करना है, और हमें अन्य संबंधित शब्दों से परिचित कराना है. एक समूह या प्रकार के शब्दों को दूसरे से अधिक पसंद न करें साथ साल और उससे भी पहले लॉर्ड ब्रोगम ने ग्लासगो विश्व विद्यालय के छात्रों को संबोधित करते हुए नियम बनाया था कि हमारी शब्दावली के मूल एंगलो सेक्सन हिस्से को प्राथमिक्ता दी जानी चाहिए उस दूसरे भाग की कीमत पर जो लैटन और ग्रीक से आया है यह नियम असंभव था और स्वयम लॉर्ड ब्रोगम ने कभी भी गंभीरता से इसका पालन करने का प्रयास नहीं किया नहीं सच में किसी महान लेखक ने यह प्रयास किया है न केवल हमारी भाषा अत्यधिक समग्र है बलकि घटक शब्द डी कुइनसी के वाक्यांश में खुशी से एक साथ आये हैं ओसिटी औरेशन में शब्दों का मजाक उड़ाना आसान है जैसे शब्दकोश शब्द और इसी तरह लेकिन यहां तक की लॉर्ड ब्रूगम के लिए भी आडंबर और कल्पना से दूर रहना मुश्किल रहा होगा 24 छोटे जोरदार एंगलो सेक्सन को हमेशा विशेश जोर और बल के मार्ग के लिए पसंद किया जाएगा जैसे लैटिन हमें बहती और चिकनी अभिव्यक्ति प्रदान करना जारी रखेगा हालां की सभी प्रकार के मिश्रण से विविधता मिलेगी और यही है सरवाधिक वांचित उन लोगों के साथ शब्दों पर चर्चा करें जो उन्हें जानते हैं क्योंकि मंच की भाषा रोज मर्रा के भाषन के उच्चारण का बारीकी से पालन करती है सुसंस्कृत लोगों के साथ बातचीत में कई उप्योगी शब्द प्राप्त किये जा सकते हैं और जब ऐसी चर्चा शब्दों के अर्थ और उप्योग के बारे में विवाद का रूप ले लेती है यह दो गुना मूल्यवान साबित होगा शब्द शक्ति का विकास, व्यक्तित्व के विकास के साथ-साथ होता है सही शब्द के लिए ईमानदारी से खोजें संदर्ब की पुस्तकों का मूल्य तीन गुना हो जाता है जब उनके मालिक को उनके खोल से गुठली निकालने का जुनून होता है दिन में 10 मिनट नट क्रैकर के लिए चमतकार करेंगे फ्लॉबर्ट कहते हैं मैं अपने लेखन को लेकर बहुत चिड़चिड़ा होता जा रहा हूँ मैं उस आदमी की तरह हूँ जिसका कान सच्चा है लेकिन जो वाइलिन को गलत तरीके से बजाता है उसकी उंगलियां उन ध्वनियों को सटीक रूप से पुण पेश करने से इनकार करती हैं जिनकी उसे आंतरिक समझ है तभी बेचारे खुरचनी की आँखों से आंसु छलक पड़ते हैं और उसके हाथ से धनुष गिर जाता है उसी प्रतिभाशाली फ्रांसीसी ने अपने शिष्य गाइडे मौपासंट को यह अच्छी सलाह भेजी कोई भी बात हो जिसे कोई कहना चाहता है उसे व्यक्त करने के लिए केवल एक शब्द है उसे चेतन करने के लिए केवल एक क्रिया है उसे योग्य बनाने के लिए केवल एक विशेशन है यह, इस शब्द, इस क्रिया, इस विशेशन को तब तक खोजना आवश्यक है जब तक कि उन्हें खोज न लिया जाए और किसी अन्य चीज से संतुष्ट न हो Walter Savage Lander ने एक बार लिखा था मैं जूठे शब्दों से नफरत करता हूं और सावधानी, कठिनाई और उदासी के साथ उन शब्दों की तलाश करता हूं जो बात में फिट बैठते हैं सेंटिमेंटल टॉमी ने भी ऐसा ही किया जैसा कि जेम्स एम ने बताया है बैरी ने अपने उपन्यास में अपने नायक का नाम शीर्षक के रूप में रखा है कोई आश्चर्य नहीं टी? सैंडिस एक लेखक और शेयर बन गए टॉमी एक अन्य लड़के के साथ विश्व विद्यालाय चात्र वृत्ती के लिए प्रतिस परधा में चर्च में एक दिन पर एक निबंध लिख रहा है वह तब तक बढ़िया ढंग से आगे बढ़ता है जब तक कि वह एक शब्द के अभाव में रुक नहीं जाता लगभग एक घंटे तक वह इस मायावी चीज की खोज करता है जब तक अचानक उसे बताया जाता है कि आवंटित समय समाप्त हो गया है और वह खो गया है बैरी बाकियों को बता सकता है निबंध यह एक टहनी एक पेड़ है से अधिक कोई निबंध नहीं था क्योंकि गौक उसके दूसरे प्रिष्ट के मध्य में अटक गया था हाँ, फंसना सही अभिव्यक्ती है जैसा कि लड़के से जिरह करने पर उसके नाराज शिक्षक को स्वीकार करना पड़ा वह अपनी कुछ चालों पर खरा नहीं उत्रा था वह अटक गया था और उसके स्पष्टी करन जैसा कि आप स्वीकार करेंगे केवल उसकी असमर्थता पर जोर दिया एक भी शब्द न बोलने के कारण उन्होंने स्वयम को सारवजनिक तिरसकार का पात्र बना लिया था कौन सा शब्द? उन्होंने गवाही देते हुए पूछा लेकिन अब भी वह नहीं बता सका वह एक स्कॉच शब्द चाहता था जो यह बताए कि चर्च में कितने लोग थे और यह उसकी जीब की नोग पर था लेकिन इससे आगे नहीं आता था पकल लगभग यही शब्द था लेकिन इसका मतलब इतने सारे लोगों से नहीं था जितना उसका मतलब था एक घंटा ऐसे ही बीट गया जैसे पलक जपकते अपने दिमाग में शब्द खोचते समय वह समय के बारे में सब कुछ भूल गया था अन्य पांच परीक्षक क्रोधित थे तुम छोटी टेटी डूली कैतरों ने दहारते हुए कहा अगर तुम में चापलूसी करने की बुरी इच्छा थी तो क्या धोखा देने के लिए एक दर्जन शब्द नहीं थे? मैंजी में तुम्हें क्या परेशानी थी? या मैंने मैंजी के बारे में सोचा टॉमी ने दूखी होकर उत्तर दिया क्योंकि वह खुद पर शर्मिंदा था लेकिन एक पागल एक जुंड है इसका मतलब ये होगा कि करक में लोग शांत बैठने के बजाए मधुमक्खियों की तरह एक साथ भिन भिना रहे थे भले ही इसका मतलब ये हो श्रीमान ने कहा डूथी ने अधीरता के साथ कहा इतना विशेश होने की क्या आवश्यक्ता थी निश्चित रूप से निबंध लिखने की कला पहले शब्द का उपयोग करने और जल्दी करने में निहित है मैंने ऐसा ही किया गर्वित मैकलोचलन टॉमी के सफल प्रतियोगी ने कहा मैं देख रहा हूँ श्रीमान ने हस्तक्षेप किया कलोग मैकलोचलन चर्च में लोगों के मुखोटे होने की बात करता है मास्क एक अच्छा स्कॉट शब्द है मैंने मास्क के बारे में सोचा टॉमी ने फुस फुस आया लेकिन इसका मतलब होगा कि किर्क भरा हुआ था और मेरा मतलब सिर्फ यह था कि यह बीच में भरा हुआ था फ्लो हो गया होगा श्रीमान ने सुझाव दिया लोनिमर टॉमी ने कहा प्रवाह केवल मुट्टी भर है कुरेन लगभग रोते हुए कहा श्री ओगिल्वी जो कठिनाई से अपनी प्रशंसा छिपा रहा था ने उसके लिए जाल फैलाया आपने कहा था कि आप एक ऐसा शब्द चाहते थे जिसका मतलब मध्यम पूर्ण हो अच्छा आपने यह क्यों नहीं कहा कि मिडिलिंग फुल या फॉल मास्क हाँ, क्यों नहीं मंत्रियों ने अंजाने में जाल में फंसते हुए पूछा मुझे एक शब्द चाहिए था टॉमी ने अंजाने में इसे टालते हुए उत्तर दिया तुम गहना श्रीमान बुदबुदाए ओगिलवी अपनी सांसों के नीचे लेकिन श्रीमान यदि मंत्रियों ने हस्तक्षेप न किया होता तो कैथरों ने लड़के का सिर पीट दिया होता श्रीमान ने कहा सही शब्द ढूणना भी बहुत आसान है ग्लोग यह नहीं है एक गिलहरी को मारना उतना ही कठिन है टॉमी चिल लाया और फिर मिस्टर ओगिलवी ने सहमती में सिर हिलाया और फिर एक अजीब बाद घटी जैसे ही वे स्कूल छोड़ने की तैयारी कर रहे थे कैथरों ने पहले टॉमी को गर्दन से पकड़ कर बाहर निकाला था दर्वाजा थोड़ा सा खुला और छेद में टॉमी का चहरा दिखाई दिया आंसूओं से सना हुआ लेकिन उत्साहित मैं अब इस शब्द को समझ रहा हूँ वह चिल लाया ये मेरे पास तुरंत आ गया ये हेंटल है श्री ओगिल्वी अपने आपसे परमानंद में कहा उसे इसके बारे में तब तक सोचना था जब तक कि उसे यह नहीं मिल गया और उसने इसे पालिया महिला एक प्रतिभाशाली है अध्याय 28 स्मृती प्रशिक्षन मस्तिश्क के अंगिनत कक्षों में सुप्थ हमारे विचार कई छिपी हुई श्रंखलाओं से जुड़े हुए हैं जागो लेकिन एक और लो कितने असंख्य लोग उड़ते हैं जैसे ही दूसरा उड़ता है प्रत्येक अपनी छवी पर मुहर लगाता है जै हो, स्मृति हो, जै हो तेरी अताहखान में युग युग तक असंख्य खजाने चमकते रहते हैं विचार और उसकी छायादार संताने आपकी पुकार का पालन करती हैं और स्थान और समय आपके अधीन है सैमॉल रॉजर्स, स्मृति का सुख ठाकरे जैसे कई वक्ता ने व्याख्यान कक्ष से घर जाते समय अपने भाशन का सबसे अच्छा हिस्सा अपने लिए बनाया है मार्क ट्वेन के अवलोकन के लिए मन की उपस्थिती को शरीर की अनुपस्थिती द्वारा बहुत बढ़ावा दिया गया है याद दाश्त में छेद होना किसी परेशानी से कम आम शिकायत नहीं है हैंरी वार्ड बीचर अपनी उतक्रिष्ट स्मृति के कारण लिवरपुल में दुनिया के सबसे महान भाशनों में से एक देने में सक्षम थे इस अवसर पर बोलते हुए श्रीमान बीचर ने कहा कि वे सभी घटनाएं, तर्क और अपीलें जो उसने कभी सुनी या पढ़ी या लिखी थी उसके दिमाग के सामने से वक्तरित्व पूर्ण हथियारों के रूप में गुजरती हुई प्रतीत होती थी और वहाँ खड़े होकर उसके पास केवल अपना हाथ बढ़ाने और हथियारों को जब्थ करने के लिए था क्योंकि वे धूम्रपान कर रहे थे बेन जॉन्सन वह सब दोहरा सकते थे जो उन्होंने लिखा था स्केलिगर ने इलियड को तीन सपताह में याद कर लिया विश्वस्निय स्मृती वक्ता के लिए एक अमूलि संपत्ती है हम एक क्षण के लिए भी असहमत नहीं होते जब हमें गंभीरता से कहा जाता है कि उनकी स्मृती एक भंडार ग्रह होनी चाहिए जहां से वे खुशी-खुशी तत्यों, कलपनाओं और द्रिश्टान्तों को निकाल सकें लेकिन क्या स्मृती को उन सभी सत्यों के सनरक्षक के रूप में कार्य करने के लिए प्रशिक्षित किया जा सकता है जो हमने सोचने, पढ़ने और अनुभव से प्राप्त किये हैं और यदि हां, तो कैसे? आओ देखते हैं 20 साल पहले एक गरीब आप्रवासी लड़का, जो नियू यॉर्क में डिश्वाशर के रूप में कारेरत था कूपर यूनियन में भटक गया और हेंरी जॉर्ज की प्रगती और गरीबी की एक प्रती पढ़ने लगा ज्यान के प्रती उनकी लगन जागरित हो गई और वे एक आदतन पाठक बन गए लेकिन उन्होंने पाया कि वह जो पढ़ते हैं उसे याद नहीं रख पा रहे हैं इसलिए उन्होंने अपनी स्वाभाविक रूप से खराब याददाश्त को प्रशिक्षित करना शुरू कर दिया जब तक कि वह दुनिया के सबसे महान स्मृति विशेशद नहीं बन गए यह व्यक्ति स्वर्गिय श्रीमान थे फेलिक्स बेरोल श्री बेरोल दुनिया के किसी भी शहर की आबादी पांच हजार से अधिक निवासियों को बता सकता है वह उन 40 अजनबियों के नाम याद कर सकता था जिनका अभी अभी उससे परिचय हुआ था और वह यह बताने में सक्षम था कि किसे तीसरे, आठोएं, सत्रहवें या किसी भी क्रम में प्रस्तुत किया गया था वह इतिहास की हर महत्व पूर्ण घटना की तारीख जानता था और ना केवल तत्थियों की एक अंतहीन श्रंखला को याद कर सकता था बलकि उन्हें पूरी तरह से सहसंबंधित भी कर सकता था किस हद तक श्रीमान? बे रोल की उलेखनिय स्मृती स्वाभाविक थी और इसके विकास के लिए केवल ध्यान देने की आवश्यक्ता थी सटीक्ता के साथ निर्धारित करना असंभव लगता है लेकिन सबूत स्पष्ट रूप से इंगित करते हैं कि उनकी स्मृती के कई कारणा में कितने भी बेकार थे एक अत्यधिक अवधारन स्मृती विकसित की गई थी जहां पहले केवल एक अच्छी भूलने की बीमारी थी अस्तित्व में था अजीब यादधाष्ट इसके लिए प्रयास करने लायक नहीं है लेकिन एक अच्छी कामकाजी यादधाष्ट निश्चित रूप से इसके लायक है एक वक्ता के रूप में आपकी शक्ती काफी हद तक छापों को बनाए रखने और अवसर की मांग होने पर उन्हें सामने लाने की आपकी क्षमता पर निर्भर करेगी और उस प्रकार की स्मृती मांस पेशियों की तरह होती है जो प्रशिक्षन के प्रति-प्रतिक्रिया करती है क्या न करें शब्दों को रटकर याद करने की शुरुआत करना सरासर गलत दिशा में किया गया प्रयास है क्योंकि यह शीर्ष पर एक पिरामिट बनाने की शुरुआत है वर्षों तक हमारे स्कूल इस दुष्ट प्रणाली द्वारा अभिशप्त रहे न केवल इसलिए कि यह अप्रभावी है बलकि इससे भी महत्वपूर्ण कारण यह है कि यह मन को चोट पहुँचाती है सच है, कुछ दिमाग मूल रूप से शब्दों, तत्थियों और आंकणों की श्रंखला को याद रखने की अद्भुत सुविधा से संपन्न होते हैं लेकिन ऐसे अच्छे तर्क करने वाले दिमाग शायद ही कभी होते हैं सामान्य व्यक्ति को इस कृत्रिम तरीके से स्मृति प्राप्त करने के लिए प्रयास करना चाहिए और उसे मजबूर करना चाहिए फिर शारीरिक कमजोरी या मानसिक ठकान के घंटों में याददाश्ट पर जोर डालना दुखद है स्वास्थिय सर्वोत्तम मानसिक क्रिया का आधार है और स्मृति का संचालन भी इसका अपवाद नहीं है अंततह किसी व्यवस्था के गुलाम न बने मन और स्मृति के कुछ सरल तथियों का ग्यान आपको ओपरेशन के सही अंत में काम करने के लिए तयार करेगा इन सिध्धानतों का उपयोग करें चाहे वे किसी प्रणाली में शामिल हो या नहीं लेकिन अपने आपको ऐसी पद्धती से न बांधें जो स्मृति के विकास की तुलना में याद रखने के तरीके पर अधिक जोर देती हो एक तथ्य को याद रखने के लिए दस शब्द याद करना हास्यासपद से कम नहीं है स्मृति के प्राकृतिक नियम उस समय केंद्रित ध्यान जब आप मन को संग्रहित करना चाहते हैं याद रखने में पहला कदम है और अब तक का सबसे महत्वपूर्ण कदम है आप उन वस्तूओं की सूची का चौथा भाग भूल गए जिन्हें आपकी पत्नी ने आपसे घर लाने के लिए कहा था क्योंकि जब वह आपको बता रही थी तो आपने अपना ध्यान एक पल के लिए भटकने दिया था ध्यान केंद्रित ध्यान नहीं हो सकता है जब साइफन को गैस से चार्ज किया जाता है तो उसके प्रभाव को महसूस करने के लिए यह परियाप्त रूप से कार्बोनिक एसिड वाश्प से भर जाता है किसी विचार से भरा हुआ दिमाग उसे धारन करने के लिए परियाप्त मात्रा में चार्ज किया जाता है बहुत अधिक चार्ज करने से साइफन फट जाएगा छोटी-छोटी बातों पर बहुत अधिक ध्यान देना पागलपन की ओर ले जाता है तो फिर परियाप्त ध्यान याद रखने का मूल रहस्य है आम तोर पर हम किसी तथ्य पर तब परियाप्त ध्यान नहीं देते जब वह महत्वपूर्ण नहीं लगता लगभग सभी ने देखा है कि सेब में बीज कैसे इंगित करते हैं और वाशिंग आटन की मृत्यू की तारीख को याद कर लिया है हम में से ज्यादा तर लोग शायद समझदारी से दोनों को भूल गए हैं एक पेड की छाल में मौजूद छोटा सा घाव एक मौसम में ठीक हो जाता है और नश्ट हो जाता है लेकिन गेटीजबर्ग के आसपास के पेड़ों में मौजूद घाव पचास वर्षों के बाद भी स्पष्ट हैं जो धारणाएं हलके ढंक से इकठी की जाती है वे शीघ्र ही नश्ट हो जाती है केवल गहरी छापों को ही इच्छानुसार याद किया जा सकता है हेनरी वार्ड बीचर ने कहा एक गहन घंटा स्वपनिल वर्षों से कहीं अधिक काम करेगा विचारों और शब्दों को याद करने के लिए उन पर तब तक ध्यान केंद्रित करें जब तक कि वे आपके दिमाग में द्रढ़ता और गहराई से स्थापित न हो जाएं और उन्हें उनका वास्तविक महत्वन न दे दें दिमाग से सुनो और तुम्हें याद रहेगा आप कैसे ध्यान केंद्रित करेंगे आप एक युद्ध योद्धा की युद्ध प्रभाव शीलता को कैसे बढ़ाएंगे एक महत्वपूर्ण तरीका यह होगा कि इसकी बंदूकों का आकार और संख्या बढ़ाई जाए अपनी याद दाश्त को मजबूत करने के लिए अपने मानसिक प्रभावों पर गेहनता से ध्यान देकर उनकी संख्या और शक्ती दोनों बढ़ाए डीला बिना सोचे समझे पढ़ने और पढ़ने की अनियमित आदतें स्मरण शक्ती को नश्ट कर देती है हाला कि चूंकी अधिकांश पुस्तकें और समाचार पत्र किसी अन्य प्रकार के ध्यान की आवश्यक्ता नहीं रखते हैं इसलिए पढ़ने की इस पद्धती की निंदा करना पूरी तरह से उचित नहीं होगा लेकिन जब आप याद करने की कोशिश कर रहे हों तो इससे बचें जब तक आप भीड में अकेले रहना और शोर शराबे से विचलित न होना सीख लेते हैं तब तक पर्यावरण का एकागरता पर गहरा प्रभाव पड़ता है जब आप किसी तथे या भाशन को याद करने के लिए निकलते हैं तो आपको सभी ध्वनियों और चलती वस्तूओं से दूर यह कारे आसान लग सकता है जिसे आप अपने मन में स्थापित करना चाहते हैं उसके प्रती सभी विदेशी धारणाओं को समाप्त कर देना चाहिए याद रखने में अगला बड़ा कदम है विशय के आवश्यक तत्वों को चुनना उन्हें क्रम में व्यवस्थित करना और उन पर ध्यान पूरवक ध्यान देना एक के बाद एक प्रत्येक आवश्यक चीज के बारे में सपष्ट रूप से सोचें किसी चीज को सोचना और मन को गैर जरूरी चीजों की ओर न भटकने देना वास्तव में याद रखना है स्मृती कार्य में विचारों के जुडाव को सार्व भौमिक रूप से आवश्यक माना जाता है वास्तव में स्मृती प्रशिक्षन की संपूर्ण प्रणालियां इसी सिध्धान्त पर स्थापित की गई है कई वक्ता केवल अपने संबोधन की रूप रेखा याद रखते हैं बोलते समय शब्दों को भरते हैं कुछ लोगों ने कमरे में मौजूद वस्तूओं के साथ विभिन्न बिंदूओं को जोड़कर रूप रेखा को याद रखना उप्योगी पाया है शांती पर बोलते हुए आप कुरूरता और युद्ध की विफलता की कीमत पर ध्यान केंद्रित करना चाह सकते हैं और इस प्रकार मध्यस्थता के न्याय की ओर ले जा सकते हैं मंच पर जाने से पहले यदि आप अपनी रूप रेखा के चार भागों को कमरे में मौजूद चार वस्तूओं के साथ जोड़ेंगे तो यह जुडाव आपको उन्हें याद करने में मदद कर सकता है आपको अपना तीसरा बिंदू भूलने की संभावना हो सकती है लेकिन आपको याद है कि एक बार जब आप बोल रहे थे तो बिजली की रौशनी विफल हो गई थी इसलिए मनमाने ढंग से बिजली की रौशनी ग्लोब आपको विफलता को याद रखने में मदद करेगी ऐसे संबंध अनोखे होने के कारण मन में घर कर जाते हैं हाल ही में चह प्रकार की कलपनाओं पर बोलते हुए वर्तमान लेखक ने उन्हें एक्रोस्टिक द्रिश्य, श्रवन, मोटर, स्वाद, ग्राण और स्पर्श में बनाया बकवास शब्द वाम गोट से सुसजित किया लेकिन चह बिंदू आसानी से याद हो गए उसी तरह जैसे बच्चों को चिड़ाने वाले शब्दों की वर्तनी को याद रखना सिखाया जाता है अलग-अलग सेपर से आता है और एक आंटो मोबाइल चालक को याद रहता है कि दो सी और फिर दो एच उसे कैस्टर रोड, कॉर्टमैन स्ट्रीट, हेंस स्ट्रीट और हेंरी स्ट्रीट में ले जाते हैं इसलिए महत्वपूर्ण बिंदू आपके संबोधन में आपके द्वारा आविशकार किये गए मन माने प्रतीकों द्वारा दिमाग में तै किया जा सकता है योजना तैयार करने का कार्य ही एक स्मृति क्रिया है मनो वैज्ञानिक प्रक्रिया सरल है यह उन चरणों को ध्यान से नोट करने में से एक है जिनके माध्यम से कोई तथ्य या सत्य या यहां तक की एक शब्द आपके पास आया है संगती द्वारा याद रखने की मन की इस प्रवृत्ति का लाब उठाए दोहराव स्मृति के लिए एक शक्तिशाली सहायता है पत्रकार और राजनीतिक नेता थुरलो वीड परिशान थे क्योंकि वह दिन प्रतिदिन मिलने वाले व्यक्तियों के नाम इतनी आसानी से भूल जाते थे प्रोफेसर विलियम जेम्स बताते हैं कि उन्होंने दिन में सुने गए नामों को ध्यान से सुनने और फिर हर शाम उन्हें अपनी पत्नी के सामने दोहराने की आदत डाल कर अपनी कमजोरी को सुधारा निसंदेह, श्रीमती वीड, वीर्ता पूर्वक सहनशील था लेकिन उपकरण ने सराहनीय धंक से काम किया जो अंश आपको याद होगा, उसे पढ़ने के बाद पुस्तक बंद करें, विचार करें और यदि संभव हो तो सामगरी को जोर से दोहराएं सोच समझकर जोर से पढ़ना, कई लोगों द्वारा एक उपयोगी स्मृती अभ्यास माना गया है जो आप याद रखना चाहते हैं, उसे लिखें, यह आपके प्रभाव के सभी तरीकों का उपयोग करके आपके मानसिक प्रभावों की संख्या और ताकत बढ़ाने का एक और तरीका है यदि आप किसी भाषन को जोर से बोलते हैं, सुनते हैं, लिखते हैं और ध्यान से देखते हैं, तो यह आपके दिमाग को ठीक करने में मदद करेगा फिर आपने स्वर, श्रवण, मानस्पेशियों और द्रिश्य प्रभावों के माध्यम से इसे अपने दिमाग पर अंकित कर लिया है कुछ लोगों की श्रवण संबंधी स्मृतियां विशेश रूप से विशिष्ट होती हैं, वे देखी हुई चीजों की तुलना में सुनी हुई चीजों को ज्यादा बेहतर तरीके से याद रख पाते हैं दूसरों के पास दिरश्य स्मृति है, वे दिरश्य चापों को याद करने में सबसे अच्छे हैं जब आप अपने साथ की गई सेर को याद करते हैं, तो क्या आप दिरश्यों या ध्वनियों को बेहतर ढग से याद कर पाते हैं? पता लगाएं कि आपकी स्मृति किस प्रकार के चापों को सबसे अच्छे से बरकरार रखती है और उनका सबसे अधिक उप्योग करें. किसी विचार को मन में स्थापित करने के लिए हर संभव प्रकार की धारणा का उप्योग करें. दैनिक आदत एक महान स्मृति साधक है मैराथन धावक से सबक सीखें नियमित व्यायाम हालां की प्रति दिन इतना कम नहीं आपकी याददाश्ट को आश्चर्य जनक रूप से मजबूत करेगा सडक पर जिन लोगों से आप गुजरते हैं उनकी पोशाक, रूप और आचरण का विस्तार से वर्णन करने का प्रयास करें जिस कमरे में आप हैं उसका निरीक्षन करें अपनी आखें बंद करें और उसकी सामगरी का वर्णन करें परिद्रिश्य को बारीकी से देखें और उसका विस्तरित विवरन लिखें आपने कितना मिस किया? सडक पर शो विंडो की सामगरी पर ध्यान दें आप कितनी विशेशताएं याद कर पाते हैं इस उपलब्धि में निरंतर अभ्यास से आप में उतनी ही उलेखनी ये दक्षता विकसित हो सकती है जितनी रॉबर्ट हॉडन और उनके बेटे में हुई थी साहित्य में एक खूबसूरत अंश को रोजाना याद करने से न केवल स्मृती को ताकत मिलेगी बलकि दिमाग में उद्धरण के लिए रत्न जमा हो जाएंगे लेकिन अभ्यास द्वारा प्रति दिन अपनी स्मरण शक्ति को चाहे थोड़ा या अधिक बढ़ाएं दर्वाजे से बाहर याद करो जंगल की उच्छाल, किनारे या सुनसान सड़कों पर तूफानी रात आपके दिमाग को उसी तरह तरोताजा कर सकती है जैसे यह अंगिनत अन्य लोगों के दिमाग को करती है अंत में डर को बाहर निकालें अपने आप से कहें कि आप याद रख सकते हैं, करेंगे और याद रखेंगे स्वार्थवाद के शुद्ध अभ्यास से अपनी प्रभुता सिद्ध करो भूलने के डर से ग्रस्त रहें और आप याद नहीं रख पाएंगे इसके विपरीत अभ्यास करें अपनी पांडुलिपी बैसाखियों को एक तरफ फेंग दें आप एक या दो बार गिर सकते हैं लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है क्योंकि आप चलना, छलांग लगाना और दोड़ना सीखने जा रहे हैं भाशन को याद करना अब आईए उपरोक्त सुझावों को व्यवहार में लाने का प्रयास करें सबसे पहले इस अध्याय को दोबारा पढ़ें उन नौ तरीकों पर ध्यान दें जिनसे याद रखने में मदद मिल सकती है फिर बीचर के निम्नलिखित चैन को पढ़ें जितना संभव हो उतने सुझावों को लागू करें जैन की भावना को अपने मन में द्रड़ता से स्थापित कर लें यदि आपको विचारों का अनुकरम लिखना है तो उसे मानसिक रूप से नोट कर लें जब आपने दिशाओं पर सबसे अधिक ध्यान देकर यह सब किया है तो आपको याद रखना आसान नहीं होगा जब तक कि आपने पहले अपनी याददाश्ट को प्रशिक्षित न किया हो या यह स्वाभाविक रूप से याद रखने योग्य न हो लगातार अभ्यास से ही याददाश्ट मजबूत होगी और इन्ही सिध्धानतों का लगातार पालन करने से ही वह मजबूत बनी रहेगी हालां कि आपने शुरुआत कर दी होगी और यह कोई छोटी बात नहीं है आम लोगों का शासन मुझे नहीं लगता कि अगर आप जाकर अमेरिका में स्वशासन के प्रयोग को देखेंगे तो आपको इसके बारे में बहुत उची राय मिलेगी अगर मैं सिर्फ चीजों की सतह को देखूं तो मेरे पास भी नहीं है क्यों? लोग कहेंगे यह उचित है कि साथ हजार हजार कानून से अनभिज समवैधानिक इतिहास से अनभिज, न्याय शास्त्र से अनभिज, वित्त और करों और टैरिफ और मुद्रा के रूपों से अनभिज साथ हजार हजार लोग जिन्होंने कभी इन चीजों का अध्यान नहीं किया, वे शासन करने के लिए उपयुक्त नहीं है आपकी कूट नीती हमारी तरह ही जटिल है और यह पृत्वी पर सबसे जटिल है क्योंकि सभी चीजें जटिलता में बढ़ती हैं क्योंकि वे उच्च स्थिती की और विकसित होती है इन लोगों में कौन सी फिटनेस है? खैर, यह केवल लोकतंत्र नहीं है, यह एक प्रतिनिधी लोकतंत्र है हमारे लोग किसी भी चीज के लिए सामूहिक रूप से मतदान नहीं करते हैं वे विचार के कर्णधारों को चुनते हैं, वे ऐसे लोगों को चुनते हैं जो जानते हैं और वे उन्हें उनके लिए सोचने के लिए विधान मंडल में भेजते हैं और फिर लोग बाद में उनकी पुष्टी करते हैं या उन्हें अस्वीकार करते हैं लेकिन जब आप विधान मंडल में आते हैं तो मैं यह स्वीकार करने के लिए बाद धि हो जाता हूं कि बाहर से चीजें ज्यादा उत्साहजनक नहीं लगती क्या वे सचमुच सर्वश्रेष्ट व्यक्तियों का चैन करते हैं? हाँ, खत्रे के समय में वे आम तौर पर ऐसा करते हैं, लेकिन सामान्य समय में चुम्बन फायदेमंद साबित होता है आप जानते हैं कि एक नियमित रिपब्लिकन डेमोक्रेटिक विधायक का करतव्य क्या है? इसे अगली सर्दियों में फिर से वापस आना है उसका दूसरा करतव्य क्या है? उनका दूसरा करतव्य खुद को उस असाधारन प्रावधान के तहत रखना है जो विधायकों के वेतन का खयाल रखता है भविश्य वक्ता और भोजन और तेल का पुराना चमतकार हमारे दिनों में बहुत अधिक हो गया है क्योंकि वे वहाँ एक वर्ष तक गरीब रहते हैं और अमीर होकर घर जाते हैं चार साल में वे साहुकार बन जाते हैं यह सब उस दयालू विधान पर भरोसा करके जो विधायकों के वेतन का खयाल रखता है इसके बाद उनका अगला करतव्य उस पार्टी की सेवा करना है जिसने उन्हें उपर भेजा है और फिर यदि उनके पास कुछ भी बचा है तो वह राष्ट्र मंडल का है किसी ने बहुत बुद्धिमानी की बात कही है कि यदि यात्रा करने वाला कोई व्यक्ती अपने रात्री भोजन का आनंद लेना चाहता है तो बहतर होगा कि वह रसोई में यह देखने के लिए न जाए कि यह कहां पकाया गया है यदि कोई व्यक्ती कानून का सम्मान करना और उसका पालन करना चाहता है तो बहतर होगा कि वह विधान मंडल में यह देखने न जाए कि यह कहाँ पक रहा है। 886 में Great Britain के अपने अंतिम दौरे के दौरान Exeter Hall लंदन में दिये गए एक व्याख्यान से। परेशानी की स्थिती में लेकिन अगर आपके सभी प्रयासों के बावजूद आप अपनी बातें भूल जाएं और आपका दिमाग एक मिनट के लिए खाली हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। ये एक निंदनी अस्थिती है जो कभी-कभी उत्पन्न होती है और इससे निप्टा जाना चाहिए। जाहिर है आप बैठ सकते हैं और हार स्वीकार कर सकते हैं। ऐसी परिणती को श्रद्धा पूर्वक त्यागना चाहिए। प्लेट फॉर्म पर धीरे धीरे चलने से आपको खुद को संभालने, अपने विचारों को व्यवस्थित करने और आपदा से बचने का समय मिल सकता है। शायद सबसे सुरक्षित और सबसे व्यावारिक तरीका अपने अंतिम महत्वपूर्ण शब्द के साथ एक नया वाक्य शुरू करना है। भाशन लिखने की एक विधी के रूप में इसकी वकालत नहीं की जाती है। यह केवल एक चरम उपाय है जो आपको कठिन परिस्थितियों में बचा सकता है। यह अगनिश्मन विभाग की तरह है। जितना कम आपको इसका उप्योग करना होगा, उतना बहतर होगा। यदि इस पद्धती का बहुत लंबे समय तक पालन किया जाता है, तो आप स्वयम को सबसे अप्रत्याशित तरीके से प्लम पुडिंग या चाइनीज गौर्डन के बारे में बात करते हुए पाएंगे। इसलिए निश्चित रूप से आप अपनी पंक्तियों में उसी क्षण वापस आ जाएंगे जब आपके पैर मंच पर आ गए होंगे। आईए देखें कि यह योजना कैसे काम करती है, जाहिर है आपके तातकालिक शब्दों में कुछ हद तक चमक की कमी होगी, लेकिन ऐसे में असावधानी असफलता से बेहतर है। अब आप यह कहने के बाद एक मृत दीवार पर आ गए हैं। जोन ओफ आर्क ने स्वतंतरता के लिए लड़ाई लड़ी। इस पद्धती से आपको कुछ इस तरह मिल सकता है। स्वतंतरता एक पवित्र विशे शाधिकार है जिसके लिए मानव जाती को हमेशा संघर्ष कर को हडपने की कोशिश की है। मध्ययुगीन युग के दौरान शक्ति भाले और मजबूत महल के साथ भूमी के मालिक को प्राप्त हुई। लेकिन बारूद की खोज के बाद मजबूत महल और भाले का कोई फायदा नहीं हुआ। बारूद स्वतंतरता का अब तक का सबसे ब और इसलिए आप कहते हैं बारूद के साथ सारी भूमी का सबसे विनम्र दास भी ऐसा कर सकता है। महल की दीवारों के पीछे अत्याचारी बैरन के जीवन को समाप्त कर दो। बारूद की सहायता से स्वतंतरता के संघर्ष ने सामराज्यों को नश्ट कर दिया और समस्त मान जाती के लिए एक नए युग का निर्मान किया। व्यक्तिकता को कुचलता है, वह निरंग कुष्टा है, चाहे इसे किसी भी नाम से पुकारा जाए। जौन स्टुवार्ट मिल, उन लिबरटी दूसरों से अलग बनाता है, स्वयम की वह विशिष्ट शक्ती जो उन लोगों पर प्रशंसनिय रूप से कार्य करती है, जिनके जीवन को हम छूते हैं। यह व्यक्तित्व ही है, जो हमें उच्चतर चीजों के लिए लालायत करता है। कोई भी बुद्धिमान इंसान मूर्ख बनने के लिए सहमत नहीं होगा, कोई भी प्रशिक्षित व्यक्ति ऐसा नहीं करेगा। अज्ञानी हो, भावना और विवेक वाला कोई भी व्यक्ति स्वार्थी और नीच नहीं होगा। भले ही उसे यह विश्वास दिलाया जाना चा सुकरात बनना बेहतर है, और यदि मूर्ख या सुवर की राय भिन्न है, तो यह केवल इसलिए है क्योंकि वे प्रश्ण का केवल अपना पक्ष जानते हैं। तुलना करने वाला दूसरा पक्ष दोनों पक्षों को जानता है। अब यह ठीक इसलिए है क्योंकि सुकरात प् उसके दूख, उसकी उपलब्धियां, उसकी असफलताएं, उसका आकर्शन, उसकी कमजोरी, सभी आश्चरे जनक रूप से बड़े पैमाने पर उसकी सोच के प्रत्यक्ष परिणाम हैं। विचार और हृदय मिलकर सही सोच उत्पन्न करते हैं। मनुष्य जैसा अपने हृ प्रवक साधना से व्यक्तित्व का विकास किया जा सकता है और उसकी छिपी हुई शक्तियों को बाहर लाया जा सकता है। हमने लंबे समय से यह विश्वास करना बंद कर दिया है कि हम संयोग के दाएरे में रह रहे हैं। प्रकृती के नियम इतने सपष्ट और सटीक हैं कि हम कई साल पहले ही एक निश्चित धूम केतु की उपस्थिती और सूर्य के ग्रहन के क्षण की भविश्यवानी कर देते हैं। और हम अपने सभी भौतिक क्षेत्रों में कारण और प्रभाव के इस नियम को समझते हैं। हम आलू नहीं बोते और जल कुम्भी तोड़ने की उम्मीद नहीं करते। कानून सार्व भौमिक है। ये हमारी मानसिक शक्तियों, नैतिकता, व्यक्तित्व पर लागू होता है। उतना ही स्वरगिय पिंडों और खेतों के अनाज पर भी लागू होता है। मनुष्य जो कुछ बोएगा, वही काटेगा और कुछ नहीं। च इमर्सन कहते हैं, कोई भी वास्तव में दुनिया के सामने एक वक्ता के रूप में खड़ा नहीं हो सकता, जब तक कि वह गहराई से जीवंत और इमानदारी से सोचने वाला ना हो। इमर्सन कहते हैं, चरित्र प्रकाश और गर्मी की तरह एक प्राकृतिक शक्ती है, और सा प्रकृत्य अस्तित्व का शिखर है, न्याय इसे मामलों में लागू करना है, सभी व्यक्तिगत प्रकृतियां उनमें मौजूद इस तत्व की शुद्धता के अनुसार एक पैमाने पर खड़ी होती हैं, शुद्ध की इच्छा अन्य प्रकृतियों की ओर बहती है, जैसे पानी उंचे से निचले बरतन की ओर जाता है, इस प्राकृतिक शक्ति का किसी भी अन्य प्राकृतिक शक्ति से अधिक मुकाबला नहीं किया जा सकता, चरित्र ही सर्वोच रूप में प्रकृती है, अपवित्र, पाशविक और स्वार्थी विचारों का प्रेम पूर्ण औ और सेवा पूर्ण विचारों के लिए निम्न और दुष्ट चरित्र को सामने लाना पूरी तरह से असंभव है, या तो विचार या भावनाएं हमारे सभी कारियों से पहले आती हैं और उन्हें निर्धारित करती हैं, कार्य आदतों में विकसित होते हैं, आदतें चरित्र का निर्मान करती हैं और चरित्र भाग्य का निर्धारन करता है, इसलिए अपने विचारों की रक्षा करना और अपनी भावनाओं पर नियंत्रन रखना ही हमारी नियती को आकार देना है, सिलोगिज्म पूर्ण है और पुराना होने के बावजूद यह अभी भी सत्य है, चूंकि चरित्र सर्वोच रूप में प्रकृती है, चरित्र का विकास प्राकृतिक आधार पर आगे बढ़ना चाहिए, जिस बगीचे को यूँ ही छोड़ दिया जाए, उसमें घास फूस और पतले पौधे उगाएंगे, लेकिन सावधानी से उगाई गई गई पूलों क क्यारियां सुगंध और सुन्दर्ता में खिल जाएंगी, जैसे कॉलेज में प्रवेश करने वाला च्छात्र मुख्य रूप से पाठ्ठिक्रम के विभिन पाठ्ठिक्रमों में से चैन करके अपना व्यवसाय निर्धारित करता है, उसी प्रकार हम अपने विचारों को जोते हैं, वह इस बात का प्रतीक है कि हमें क्या प्राप्ठ होगा? हमारे विचारों की रेल गाडियां हमें हमारे भाग्य की ओर तेजी से ले जा रही हैं. जब आप जण्डे को दक्षण की ओर लहराते हुए देखते हैं, तो आप जानते हैं कि हवा उत्तर से आ रही है. जब आप तिनकों और कागजों को उत्तर की ओर ले जाते हुए देखते हैं, तो आपको एहसास होता है कि हवा दक्षण की ओर बह रही है. किसी व्यक्ति के चरित्र की प्रवृत्ती को देखकर उसके विचारों का पता लगाना उतना ही आसान है. एक पल के लिए भी यह संदेह न किया जाए कि यह सब नैतिकता के प्रश्ण पर केवल एक उपदेश है. यह वह है, लेकिन उससे भी कहीं अधिक, क्योंकि यह पूरे मनुष्य को उसकी कलपना शील प्रकृती, उसकी भावनाओं को नियंत्रित करने की क्षमता, उसकी सोच लगातार यह मानती है कि इच्छा शक्ती मन, विवेक और हृदय के आदेशों को क्रियानवित करने के लिए विराजमान है. इस सुझाव को एक पल के लिए भी बरदाश्त न करें कि आपकी इच्छा शक्ती बिलकुल कुशल नहीं है. संकल्प का रास्ता संकल्प है और पह सकते. आपको इसे जीतना ही होगा, एक पल के लिए भी विचलित नहों, लेकिन यदि यह आपको मार भी दे, तो उस संकल्प को कायम रखें. ऐसा नहीं होगा, लेकिन तुम्हें ऐसे लड़ना होगा, जैसे कि जीवन जीत पर निर्भर हो, और वास्तव में आपका व्यक्त वास्तव में अधर में लटक सकता है. एक वक्ता के रूप में आपकी सफलता या विफलता काफी हद तक आपके विचारों और आपके मानसिक द्रिष्टिकोंड से निर्धारित होगी. वर्तमान लेखक ने सीमित शिक्षा वाले एक छात्र को अपनी एक कक्षा में भाषन देने के लिए प्रवेश दिलाया. वह बहुत खराब वक्ता साबित हुआ और प्रशिक्षक इमानदारी से गलतियान बताने के अलावा कुछ नहीं कर सका. हालां कि युवक को निराश्ट न होने की चेतावनी दी गई. अपनी आवाज में दूख और आँखों से ज एक विश्वसनिय वक्ता के रूप में विक्षित हुए. सितारों के नीचे ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो उस मनो वृत्ति वाले व्यक्ति को हरा सके. जो अपने हृदय की गहराईयों में इमानदारी से बोलने में सुविधा पाने की इच्छा रखता है और आवश्यक बलि होता है जो भाशन शक्ति प्राप्त करेंगे. आपको उस पुरसकार का एहसास नहीं होगा जिसकी आप निडरता से इच्छा करते हैं. लेकिन जिस लक्षे को आप उस पुराने रक्षक की भावना के साथ प्राप्त करना शुरू करते हैं जो मर जाता है. लेकिन कभी आत्म समर्पन नहीं करता है। आप निश्चित रूप से उस तक पहुँच जाएंगे। आपकी क्षमता में आपका विश्वास और उस विश्वास के लिए बलिदान देने की आपकी इच्छा आपकी भविश्य की उपलब्धियों का दोहरा सूच कांक है। लिंकन ने एक वक्ता के रूप में अपनी संभावनाओं का सपना देखा था। उन्होंने उस सपने को केवल इसलिए जीवन में बदल दिया क्योंकि वह किताबें उधार लेने के लिए कई मील चल कर आये थे जिन्हें वह रात में लकडी की आग की रोशनी में पढ़ते उन्होंने अपने दृष्टिकोंड को साकार करने के लिए बहुत त्याग किया। लिविंग स्टोन को अफरीका की वंचित जातियों की सेवा करने की अपनी क्षमता पर बहुत भरोसा था। उस विश्वास को साकार करने के लिए उन्होंने सब कुछ त्याग दिया। डार उसने अंग्रेजों को लॉयर से आगे खदेड दिया और चार्ल्स के राज्याभिशेक के समय वह उनके साथ खड़ी रही। जो आपको लंबे समय से आपके आदर्शों की बाधा लग रहा था और खुद को दर्शकों के सामने पाएंगे। और अब आप उस्ताद बन गए हैं जिसने हाल ही में भेडें हांकते हुए बड़े बड़े सपने देखे थे। आप दुनिया के पुनरुथान को अपने उपर लेने के लिए आरी और विमान बिछा देंगे। अध्याय तीस रात्रि भोज के बाद और अन्य सामेक भाषणों के बाद हास्यास्पद की धारणा विवेक की प्रतिग्या है। राल्फ वाल्डो इमर्सन निबंध और उसे यह सुनिश्चित करना चाहिए कि अन्य लोगों को बोलने का समय दिया जाए। फ्रांसिस बेकन नागरिक और नैतिक प्रवचन पर निबंध शायद सभी भाषणों में सबसे शानदार और निश्चित रूप से सबसे मनोरंजक, रात्रि भोज और अन्य विशेश अवसरों के बाद दिये गए भाषण है। पूर्व में अच्छी तरह से खिलाई गई सामगरी की हवा और बाद में अच्छी तरह से तयार की गई प्रत्याशा एक दर्शक वर्ग को तयार करती है, जो हालां की आसानी से नहीं जीता जाता है, फिर भी सर्वश्रेष्ट के लिए तयार किया जाता है, जबकि वक्ता क खुद इस बात का पूरा यकीन है कि उसे उसके उपहारों के लिए चुना गया है। 35. कोई भी सामिक संबोधन तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक वह अवसर के अनुरूप न हो। कई प्रमुख व्यक्तियों ने प्रतिष्ठा खोदी है क्योंकि वे इतने लापरवाह या बहुत व्यस्त थे या इतने आत्म विश्वासी थे कि वे उन सटीक परिस्थितियों को सीख कर अवसर और दर्शकों का सम्मान नहीं कर सके जिनके तहत उन्हें बोलना था। फिलहाल बहुत कुछ छोड़ना एक लंबा जोखिम उठाना है और आम तोर पर इसका मतलब विफलता नहीं तो कम प्रभावी भाशन होता है। सभी के हित का दावा किया और पूरे सैन्ने शब्दों का विनोधी उप्योग श्रीमान अध्यक्ष एवं सज्जनों बच्चे। अब यह कुछ ऐसा है। हम सभी को महिला होने का सौभाग्य नहीं मिला है। हम सभी सेनापती, कवी या राजनेता नहीं रहे हैं। लेकिन जब टोस्ट बच्चों के लिए काम करता है, तो हम आम जमीन पर खड़े हो जाते हैं, क्योंकि हम सभी बच्चे हैं। यह शर्म की बात है कि हजारों वर्षों से दुनिया के भोजों ने बच्चे को पूरी तरह से नजर अंदाज कर दिया है, जैसे कि उसके पास कुछ भी नहीं था। यदि आप सज्जनों एक मिनट रुकें और सोचें कि क्या आप अपने शुरुवाती विवाहित जीवन में पचास या सौ साल पीछे जाएंगे और अपने पहले बच्चे के बारे में दोबारा सोचेंगे, तो आपको याद आएगा कि वह एक अच्छा सौदा था और उसस निश्चित रूप से कभी कभार दिया जाने वाला संबोधन वक्ता की बुद्धिमत्ता की कड़ी परीक्षा देता है। किसी गंभीर अवसर पर तुच्छ बनना, किसी भोज में अतिश्योक्ति पूर्ण होना, हमेशा लंबी बातें करना ये मूर्खता के लक्षण हैं। कुछ अविवेकी आत्माएं विवाद के बम विस्फोट के लिए रात रिभोज के बाद के सबसे अनुकूल अवसरों का चयन करती प्रतीत होती हैं। खाने की मेज के आसपास राजनीतिक शत्रूओं का भी यह रिवाज है कि वे अपनी नफरतें किसी सुविधाजनक जग के अच्छे अवसर प्रदान करते हैं। विशेश रूप से मज़ेदार कहानी क्योंकि वास्त्विक बिंदु वाला हास्य कोई मामूली बात नहीं है। लेकिन हास्य प्रत ताने बाने का एक पूरा गुच्छा मत काटो जिसका बेहूदा और बेतुके से अधिक कोई संबं के रूप में दर्शकों के दिल में उतर जाए। एक विशाल भोज हौल में बिखरे हुए भोजन करता, रात्री भोज के बाद की सुस्ती, ट्रेन के अंतिम समय के करीब आने की चिंता, पूर्ण वक्ताओं की पूरी सूची, ये सभी वक्ता के लिए एक चुनोती पेश कर करते हैं कि वह रुचिपूर्ण सुनवाई जीतने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करें। और जब सफलता मिलती है तो यह आम तोर पर गंभीरता और हास्सिके सुखद मिश्रण के कारण होती है। अकेले हास्सिके लिए शायद ही कभी इतना भारी स्कोर मिलता ह जितना की दोनों मिलकर प्राप्त करते हैं। जबकि ऐसे अवसरों पर पूरी तरह से गंभीर भाशन कभी नहीं मिलता है। अगर एक से बढ़कर एक जगय है जहां पुरानी राय और बेतु की बातें अवांचित हैं तो वह है रात के खाने के बात का भाशन। चाहे आप तोस्ट मास्टर हो या आधी रात को घटती भीड को थामने की कोशिश करने वाले आखिरी वक्ता हो जितना हो सके मौलिक रहें। उन गुणों को संक्षेप में प्रस्तुत करना कैसे संभव है जो रात के खाने के बाद के भाशन को अच्छा बनाते हैं जब हम मार्क ट्व अमेरिका वास्तव में ऐसे प्रसन्य वक्ताओं में सम्रिद्ध है जो बकवास के साथ वास्तविक अर्थ को विरामित करते हैं और इसलिए दोनों को प्रभावी बनाते हैं। समारक अवसर, अनावरण, प्रारंब, समर्पन, स्तुतियां और विशेश सार्वजनिक समारोहों की सभी श्रंखलाएं, अवसर, विशय और दर्शकों को संभालने में चातुर्य और अच्छी समझ के प्रदर्शन के लिए दुरलब अवसर प्रदान करती हैं। कब गरिमा पूर्ण होना है और कब बोलचाल में, कब उड़ना है और कब अपने श्रोताओं के साथ हाथ मिला कर घूमना है, कब भड़कना है और कब शांत करना है, कब निर्देश देना है और कब एक शब्द में मनोरंजन करना है। उपयुक्तता का पूरा मामला लगातार ध्यान में रहना चाहिए। ध्यान रखें कि आप अपना भाषण पानी पर न लिखें। अंत में परमानंद को याद रखें। धन्य है वह व्यक्ति जो छोटे भाषण देता है क्योंकि उसे फिर से बोलने के लिए आमंतरित किया जाएगा। परेड के समापन पर यूनियन सेना के एक शानदार ब्रास बैंड ने बड़ी भावना के साथ देशभक्ति पूर्ण धुने, हेल कोलंबिया और यांकी डूडल बजाएं। जिस पर संगीय सेनिकों ने देशभक्ति पूर्ण नारे के साथ जवाब दिया। फिर उसी बैंड ने आत्मा को जगजोर देने वाला डिक्सी गाना बजाया। जिस पर दस हजार दक्षणी सेनिकों की ओर से जबरदस्त प्रतिक्रिया आई। कुछ क्षण बाद जब तारे गवाह बनकर सामने आये और जब सारी प्रकृति में सामनजस्य था उसी बैंड से पुरानी धुनाई। होम, स्वीट होम जैसे ही इसके परिचित और दयानिये स्वर्प पानी पर लुढकते थे और सैनिकों की आत्माओं को रोमांचित करते थे, पहाडियां दोनों सेनाओं की एक जुट आवाजों की गडगड़ाहट से गूंज उठती थी। इस पुराने पुराने संगीत में ऐसा क्या था, जो सहनुभूति के तारों को इतना छू लेता, आत्माओं को इतना रोमांचित कर देता और वीरों के शरीर को भावनाओं से कमपा देता। आत्मादी के चारों और जुक रहे थे और अनुपस्थित सैनिक लड़के के लिए भगवान से देखभाल मांग रहे थे। एक लीग के माध्यम से तूट गई थी और तितर बितर हो गई थी कि जिन महापुरुषों ने उनका नेत्रित्व किया और जिनोंने हमारी परिशदों, हमारे वाशिंग्टन, हमारे फ्रैंकलिन और अमेरिकी कैंग्रिस के आधरणी अध्यक्ष को प्रभावित किया, उन्ह से हमारे अपने देशवासी स्थापित करना चाहते थे, तो क्या उस गणतंत्र में कोई भी आतित्य इतना सोहार्द पूर्ण होता, कोई भी सहानुभूती बहुत गहरी है, उनके गौरवशाली लेकिन दुरभाग्यपूर्ण कारण के लिए कोई उत्सा है, इतना उत्सा ह या इतना सक्रिय है कि इन प्रतिष्ठित भगोडों के प्रति दिखाया जा सके? सज्जनों, जो मामला मैंने सोचा है, वह आपके सामने हैं. वाशिंग्टन, फ्रैंकलिंस, हंगरी के हैंकॉक्स, जो यहाँ पहले से कहीं ज्यादा बुरे अत्याचार से निकाले गए थे, विदेशी भूमी में भटक रहे हैं. उनमें से कुछने हमारे देश में शरण मांगी है. कोई इस कंपनी के साथ रात में हमारे महमान के रूप में बैठता है और हमें अपने करतव्य को उसी मानक के आधार पर मापना चाहिए, जिसे हम इतिहास में लागू करते, यदि हमारे पूरवजों को उनके जैसा भाग् विलियम कुलेन ब्रायंट ग्रिणा या अनुभागिय गुस्से के करीब एक पिच पर डिजाइन करने की कला से प्रेरित होते हैं, तो मैं हमारे विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को अमेरिकी भाईचारे और भ्रात्र निर्भरता के नाम पर अलार्म बजाऊंगा. जब लोगों को इस विश्वास में बहकाने की कोशिश की जाती है कि उनके मताधिकार राष्ट्रिय कानूनों के संचालन को बदल सकते हैं, तो मैं अपने विश्वविद्यालयों और कॉलेजों से यह घोशना करवाऊंगा कि वे कानून कठोर हैं और राजनीतिक नियंत्र और कॉलेजों से लोगों को पार्टी लूट की मांग को त्यागने के लिए राजी करूंगा और उन्हें निह स्वार्थ और देश भक्तिपूर्ण प्रेम के लिए प्रेरित करूंगा। मनुष्यों के मामलों में उनके हस्तक्षेप की घोशना करने में शर्म ना करें। उनके कानूनों का ऐसा पालन करें जो राश्ट्रिय शाश्वत्ता और सम्रिध्ध के मार्ग को प्रकट करता है। मुण ज्वार से इसकी आशाओं, इसकी आकांक्षाओं, इसकी जीत से मृत्यू की द्रिश्य उपस्थिती में धकेल दिया गया और वह बटेर नहीं किया। केवल उस एक छोटे से क्षण के लिए नहीं, जिसमें स्तब्ध और स्तब्ध होकर उसने अपनी जान दे दी। इसके त्याग के बारे में उसे बमुश्किल पता चला, बलकि घातक सुस्ती के दिनों के दौरान, हफ्तों की पीड़ा के दौरान वह कम पीड़ा नहीं थी, क्योंकि उसे चुप-चाप सहन किया गया। स्पष्ट दृष्टी के साथ और शान्त साहस के साथ। उसने अपनी खुली कबर में देखा। जो अपने शुरुवाती परिश्रम और आंसुओं का पूरा सम्रिद्ध सम्मान धारण किये हुए थी। उसकी युवावस्था की पतनी, जिसका पूरा जीवन उसमें निहित था, छोटे लड़के अभी तक बचपन की मौज, मस्ती के दिनों से उभरे नहीं हैं। गोरी जवान बेटी, मजबूत बेटे, निकटतम साहचर्य में आ रहे हैं। हर दिन और हर दिन एक पिता के प्यार और देखभाल को पुरस्कृत करने का दावा कर रहे हैं। और उसके हृदय में सभी मांगों को पूरा करने की उत्सुक प्रसन्शक्ती है। उसके सामने वीरानी और घोर अंधकार और उसकी आत्मा नहीं हिली। उनके देशवासी ततकाल, गहन और सार्वभौमिक सहानुभूती से रोमान्चित थे। अपनी नश्वर कमजोरी में पारंगत होकर वह पूरे विश्व की प्रार्थनाओं में स्थापित होकर राष्ट्र प्रेम का केंद्र बन गया। लेकिन सारा प्यार और सारी सहानुभूती उसके साथ अपना दुख साजह नहीं कर सकी। वह अकेले ही वाइन प्रेस चलाता था। उन्होंने अटल साहस के साथ मृत्यू का सामना किया। अमोग कोमलता के साथ उन्होंने जीवन से विदाली। हत्यारे की गोली की राक्षसी फुसफुसाहट के ऊपर उसने भगवान की आवाज सुनी। साधारण त्याग पत्र के साथ उन्होंने इश्वरीय आदेश के आगे सिर जुका दिया। जेम्स जी। बलेन, यू, एस, द्वारा आयोजित स्मारक सेवा में दिया गया। एस, सीनेट और प्रतिनिधी सभा। ली की स्तुती, उद्धरण, सभी सच्ची वीरता के मूल में निहा स्वार्थता है। इसकी सर्वोच्च अभिव्यक्ति बलिदान है। दुनिया को प्रशंसित नायकों पर संदेह है। और हम जानते हैं कि वह वास्तव में यहां है। आह! कैसे मनुश्यों के हृदय उसका स्वागत करने के लिए उछल पड़ते हैं। हम इश्वर के सर्वोत्तमकार्य, मजबूत, इमानदार निडर, इमानदार व्यक्ति का कितनी श्रद्धा पूर्वक्त स्वागत करते हैं। रॉबर्ट ली हमारे और मानव जाती के लिए एक ऐसे नायक थे। और क्या हम उन्हें लड़ाई लड़ने और अपने लोगों के दुखों को साझा करने के लिए संगीय सेना की कमान कम करते हुए देखते हैं। गेटिसबर्ग के सामने उचाईयों पर यह घोशना करते हुए कि आपदा का दोश उसका अपना था। युद्ध के संकट में अग्रणी आरोप बिना किसी शिकायत के विजय के जुए के नीचे चलना या यहां आने और अपने देश के युवाओं को करतव्य के पत पर प्रशिक्षित करने के लिए भाग्य को नकारते हुए वह हमेशा एक ही नम्र, भव्य, आत्म बलिदान की भावना रखते हैं. यहां उन्होंने संगर्ष के व्यापक और खुले रंगमंच पर प्रदर्शित गुणों से कम योग्य और वीरता पूर्ण गुण प्रदर्शित नहीं किये, जब राष्ट्रों की निगाहें उनके हर कार्य पर नजर रखती थी. यहां नागरिक और घरेलू करतव्यों के शांत विश्राम में और निरंतर कार्यों की कठिन दिंचर्या में उन्होंने इतना उच्च जीवन जिया, जब दिन बदिन वह मार्शलिंग करते थे और अपनी पतली और बरबाद हो रही लाइनों का नेत्रित्व करते थे और रा नहीं, युग जवाब देते हैं क्योंकि वे समय की खाई से उपर उठते हैं, जहां राज्यों और संपत्यों के मलबे जूट बोलते हैं, उनके हाथों में उनकी एक मात्र ट्राफियां होती हैं, उन लोगों के नाम जिन्होंने भगवान के प्यार और भय में मनुष्य के लिए काम किया है और अपने साथ ही पुरुशों के लिए निडर होकर प्यार करें, नहीं, वर्तमान उत्तर देता है, उसकी कब्र के पास जुक कर, नहीं, भविश्य उत्तर देता है जैसे सुभ़ की सांसें अपने उज्ज्वल माथे को निहारती हैं, और उसकी आत्मा ली के प्यारे जीवन से मीठी प्रेरणाएं पीती है, नहीं, मुझे लगता है कि स्वर्ग भी प्रतिध्वनित होता है, जैसे उनकी गहराईयों में श्रद्धापूर्ण प्रेम के शब्द पिघलते हैं, जो टिम्टिमाते सितारों के प्रति मनुश्यों के दिलों की आवाज निकालते हैं, आईए हम उस दिन निश्ठावान प्रेम से अपनी यादों को पवित्र करें, अपनी आशाओं को शुद्ध करें, उसकी आत्मा के साथ समवाद करके सभी अच्छे इरादों को मजबूत करें, जो मरकर भी बोलता है, आओ बच्चे अपनी बेदाग मासूमि आओ नागरिक, आओ सिपाही, आईए हम उसकी कबर के चारों और जून के गुलाब और गेंदे बिखे रहें, क्योंकि उसने उनकी तरह अपने जीवन में प्रकृती की उपकारिता को बाहर निकाला है, और कबर ने उस जीवन को पवित्र किया है और हम सभी को दिया है, आओ कि प्रकृती स्वयम इसमें शामिल हो सके उसकी गंभीर प्रार्थना, आओ क्योंकि वह यहीं विश्राम करता है, और इस हरे तट पर इस सुन्दर जलधारा के किनारे हम एक मननत का पत्थर स्थापित करते हैं, ताकि स्मृती उसकी कर्मों को मुक्ति दिला सके? जब हमारे पिताओं की तरह हमारे बेटे चले गए। निबंध, वृत, डबलू के पिता, और ग्लैड्स्टोन, बातचीत को एक कला और एक उपलब्धी दोनों मानते थे, उनके घर में खाने की मेज पर लगातार किसी स्थानिय या राश्ट्री एहित के विशय या किसी विवादित प्रश्न पर चर्चा हो रही थी, इस तरह परिवार के बीच बातचीत में वर्चस्व के लिए एक मैत्री पूर्ण प्रतिद्वंदविता पैदा हुई, और सड़क पर देखी गई एक घटना, एक किताब से प्राप्त एक विचार, व्यक्तिगत अनुभव से लिया गया निशकर्ष, पारिवारिक आदान के लिए सामगरी के रूप में सावधानी पूर्वक संग्रहित किया गया, इस प्रकार सुरूचिपूर्ण बातचीत में उनके शुरुवाती वर्षों के अभ्यास ने युवा ग्लैड स्टोन को एक नेता और वक्ता के रूप में अपने करियर के लिए तयार किया, एक ऐस पर जो कहते हैं, उसके लहजे और गुणवत्ता पर निर्भर करते हैं। बेहद प्रभावित हुई। पर ध्यान पुर्वक विचार किया हो। इसके लिए तंत्रिका अहंकार का रूप वह दोनों है जो अचानक हडबडाहट में समाप्त हो जाता है। जब महत्वपूर्ण शब्दों को बोलने की आवश्यक्ता होती है, यह आने वाली हार का संकेत है, क्योंकि बातचीत अकसर एक प्रतियोगिता होती है। यदि आप महसूस करते हैं कि यह प्रवृत्ती आपको शर्मिंदा कर रही है, तो होम्स की सला को अवश्य सुने। और जब आप बातचीत के दौरान अटके रहते हैं, तो अपने रास्ते को उन भयानक उर्स से न बिखेरें। यहां अपनी इच्छा शक्ती को क्रियानवित करें, क्योंकि आपकी परेशानी भटकता हुआ ध्यान है। यहां असफल होना प्रभाव शीलता को पूरी तरह से खोना है। एक आगरता, बातचीत के आकरशन और दक्षता का मूल मंत्र है। और अभिव्यक्ती की बेतर्तीब आदत, जिसमें गोली की आवश्यक्ता होने पर पक्षी की गोली का उप्योग किया जाता है, खेल को चूकना सुनिश्चित करता है, क्योंकि सभी प्रकार की कूट नीती सटीक शब्दों के सटीक अनुप्रयोग पर टिकी होती है। खास कर यदि कोई उन संकटों में टैली रैंड को परिभाशित कर सकता है, जब भाशा का उप्योग छिपाने के लिए नहीं किया जाता है, सोचा। हमक सर शब्द व्युत्पत्तियों को देख कर पुराने विश्यों पर नई रोश्नी प्राप्त कर सकते हैं। बातचीत मूल रूप से विचारों के आदान प्रदान के बारे में एक मोड का प्रतीक है, फिर भी अधिकांश लोग इसे एक एक आलाप के रूप में मानते हैं। ब्रोंसन ओलकॉट कहा करते थे कि बहुत से लोग बहस कर सकते हैं, लेकिन बातचीत कम ही करते हैं। बातचीत में याद रखने वाली पहली बात ये है कि सम्मान जनक, सहानुभूति पूर्ण, सतर्क सुनना न केवल हमारे साथी बातचीत करने वाले के कारण बलकी स्वयम के कारण भी है। बहुत से उत्तर अपनी बात खो देते हैं, क्योंकि वक्ता जो कुछ कहने जा रहा है, उसमें उसकी इतनी अधिक रूची होती है कि वह वास्तव में कोई उत्तर ही नहीं, बलकी केवल एक चिड़-चिड़ाहट और अपमान जनक अप्रासंगिकता है। आत्म अभिव्यक्ति आनंद दायक है। उसे एक अच्छा बात चीत करने वाला माना जा सकता है, क्योंकि वह अपने साथियों को आत्म अभिव्यक्ति के माध्यम से खुद को खुश करने की अनुमती देता है। आपकी मदद नहीं कर सकता, लेकिन एक बार अपनी कमजोरियों का निदान करें और आप चार चीजें करके उन्हें दूर कर सकते हैं। इस प्रकार अपने आपको आश्वस्त करने के बाद उन लोगों के डर को दूर करें जो आपकी बात सुनते हैं। वे केवल इंसान हैं और आपके शब्दों का सम्मान करेंगे। यदि आपके पास वास्तव में कहने के लिए कुछ है और इसे संक्षेप में सरल और स्पष्ट रूप से कहें। 4. अंग्रेजी भाषा का अध्ययन करने का साहस तब तक रखें जब तक कि आप कम से कम इसके सरल रूपों में पारंगत न हो जाएं। 5. समवादात्मक संकेत कोई ऐसा विशय चुने जो पूरे समूह के लिए सामान्य रुची का साबित हो। 6. दोपहर की चाय में गैस इंजन के तंत्र या स्टैग पार्टी में हॉली हॉक की संस्कृति की व्याख्या न करें। 6. किसी आदमी के लिए सार्व जनिक रूप से अपनी बाह को उजागर करना और घाव या विक्रती दिखाना अच्छा नहीं माना जाता है। उसके लिए अपनी परेशानियों या किसी और के चरित्र की विक्रती का दिखावा करना भी उतना ही बुरा रूप है। जनता ऐसे नाटकों और कहानियों की मांग करती है जिनका अंत सुखद हो। सारी दुनिया खुशी की तलाश में है। वे लंबे समय तक आपकी बुराईयों और परेशानियों में दिल्चस्पी नहीं ले सकते। जोर्ज कोहन ने 30 साल की उम्र से पहले ही मनोरंजक नाटक लिखकर खुद को करोड़पती बना लिया था। में भी शाश्वत मैं की अनुमती नहीं है। यदि आप आदतन अपनी बातचीत को अपने हितों के इर्द गिर्द बनाते हैं, तो यह आपके श्रोता के लिए बहुत ठकाव साबित हो सकता है। जब आप चौथे आयाम या ककडी लोशन के गुणों पर चर्चा कर रहे हों, तो वह शायद पक्षी कुत्तों या सूखी मक्षी मचली पकड़ने के बारे में सोच रहा होगा। आकरशक वारताकार अपने श्रोता की रुची के अनुसार बात करने के लिए तयार रहता है। अपने से कहीं अधिक योग्य पुरुशों को आकरशित कर सकता है। यही आदमी शायद उब जाएगा और बोर हो जाएगा अगर उसे संगीत या मेड़ा गासकर के बारे में बात चीत करने के लिए मजबूर किया जाए। मामूली बातों और घिसी पिटी बातों से बचें। यदि आप स्टेट स्ट्रीट पर या पाइक पीक पर केवकुक के किसी मित्र से मिलते हैं तो यह देखना आवश्यक नहीं है। आखिर यह दुनिया कितनी छोटी है। यह अवलोकन निस संदेह पाइक पीक के निर्मान से पहले किया गया था। यह पुरानी दुनिया हर दिन बेहतर होती जा रही है। फैनर की पत्नियों को पहले की तरह कड़ी मेहनत नहीं करनी पड़ती। यह जीवनियापन की इतनी अधिक लागत नहीं है जितनी उच्च जीवनियापन की लागत है। इस तरह की टिपणियां उसी स्तर की प्रशंसा के बारे में उत्साहित करती हैं जो 1903 मॉडल ट्यूरिंग कार की उपस्थिती से उत्पन्न होती है। यदि आपके पास कुछ भी ताजा या दिल्चस्प नहीं है तो आप हमेशा चुप रह सकते हैं। आप उस अखबार को कैसे पढ़ना पसंद करेंगे जो बोल्ड शीर्शकों से छपता हो। हमारे यहां मौसम अच्छा है या जिसमें रोजाना उसी पुरानी सामगरी को कॉलम दिया गया हो जिसे आप सपताह दर सपताह पढ़ रहे थे।